नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCERT बुक्स के बारे में तो याद रखिए कच्छा चटवी की सभी बुक्स हम लोग देख चुके हैं जो हमारे लिए सेविल सर्विस या फिर एश्टेट पीची एस के लिए जो ज़रूरी हैं बुक्स टिक कच्छा साथवी की भी हम लोग सभी बुक्स देख चुके हैं कच्छा आठवी की सभी बुक्स देख चुके हैं और कच्छा नौवी में हम लोग आपकी लोगतांत्रिक राजी इती फश्ट सम्कालीन भारत फश्ट अरद सास्त इतीन बुक्स देख चुके हम लोग कच्छा नौबी की अब हम बात करने बाल है कि अप्षा नौबी की चौथरी बुक के बारे में यह आपकी भारत और समकाली विस्ट के बारे में ठीए तो याद रखिए एक बात हमें से आप लोग कि यगर आप सिविल सर्विस या फिर किसी स्टेट पीचेस की तैयारी का रहें तो आपको एंसीई आईटी पढ़ना जरूरी है जरूरी का मतलब जरूरी है समझे इन्हें छोड़कर आप किसी भी हाल में स्टेट पीचेस हो सकता है कि आप निकाल लें लेकिन सिविल सर्विस निकालना यानि कि आईएस बनना मुस्कल है तो इसलिए समय रहते हुए इन्हें आप लोग पढ़ लें अच्छे से और यो कप्छा चटवी साथ भी आठ भी की है अगर इन्हें पढ़ लें तो अच्छी बात है और आपके पा क्लियर हो जाएगा और मेरा जो कर्तब था यानि कि मुझे तो कख्छा चटवी से आप सभी से वादा किया था तो मैंने तो सभी आपकी कख्छा चटवी की बुक्स कवर की हुई है कख्छा साथ भी कख्छा भी और मैं इस तरह से कख्छा बार्वी तक कि आपकी सभी बुक अगर आप लोग ध्यान से और धैर पुर्वक पढ़ते हैं एड़ेस्ट करकर तो आपका कोई भी सब्द ऐसा नहीं होगा जो आपको समझ में ना आए बस आपको धैर के साथ पढ़ना होगा ठीक वो सिविल सर्वेस के लिए धैर बहुत बड़ा सब्द आपको धैर रखना हो ठीक तो इसलिए पढ़ लीजे आप लोग एंसी यह आटी पढ़ लीजे समय रहते हुए चिम्झी समय निकल जाएगा उसके बाद आप लोग पढ़ेंगे और आपको देखित होगी तो चलिए हम लोग बात करते हैं भार और समकाली मिस फर्ष्ट इसमें हमें पढ़ना क्य क्या क्या है कक्षनौवी के लिए है इदियास की बुस्त तक ही तो इसमें हम लोग पढ़ेंगे क्या क्या और याद रखें आपके यतनी भी बुक्स होती है सभी टेलीगराम पर डाल दी जाती है वहां से आप लोग डाउनलोड करके रख लेजे टेलीगराम पर डालने का अब देश इतना है कि आप डाउनलोड तो हर जगे से कर सकते हैं लेकिन आपको यह पता नहीं होगा कि कौन सी बुक्स आपके लिए जरूरी है कौन सी नहीं तो टेलीगराम पर आपके लिए जो जरूरी है वही बुक्स से डाले गई है इसे देख लिजे बारत का समिधार उद्देश का आपको मौक्रिक याद हो जाएगी इतने बार हम लोग इसका रिवीजन करेंगे कप्छा चटवी से जबसे हम लोगों ने सुरूं किया पड़ना तभी से इसके बारे में पढ़ दे आ रहे हैं उद्देश का हम भारत की लोग भारत को एक संपूर प्रवुत संपन, समाजवादी, पंतने रिपेच, लोग तांतरग, तंतराक्म, गड़राच बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक राजनेति, नियाय, विचार अभी वेक्ति, विश्वास, धरम, उपासना की सुधनता और पितिष्ठा और आउसर की स समता पराप्त कराने के लिए तथा उन सम्में ब्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंदुता बढ़ाने के लिए दर्ड संकल्प होकर अपनी समिधान सभावें आज तारीक यानी की 26 नवंबर 1949 को मिती मार्ष मार्ग्र सेस सु सब्सक्राइब को इद्धत द्वारा इस समिधान को अंगे के अधीने में और आत्मर्पिज करते हैं हम सभी लोग जाते हैं कि समिधान के कुछ प्राहोधान आपके 26 नवंबर 1949 को लागू हुए थी लेकिन पूरी तरह से आपका समिधान 26 जन्मरी 1950 को लागू हुए था ठ सिर्टी की बुक्स हैं जो इंडिया में रह रहा है बारती है उन सब को पढ़ेन च 팔ạt रही की पता है इसमें बहुत कुνο समझाए गया सम самой Knärard में आप जैसे मौली का लिकार ले सकते हैं मौली कर्दब ले सकते हैं हमें पता तौना चाहिए कि हमारे मौली के दिकार क्या है मौली कलतब क्या है भोगोली किस्तिति क्या है हमारी राजनिति क्या है हमारे यहां की ठीक है लेकिन आप लोगों को तो जरूरी पढ़ना है इसमें अगर विसे बस्तू की बात करें कि पढ़ेंगे क्या क्या हम लोग तो यह आपकी विश्य सूची इसमें बात करेंगी हम लोग खंड एक यानि की काई एक माली जीशे घटनाय और पिक्रियाय इसमें पहला अध्याय होगा हमारा फ्रांसी सी किरांती दूसरा अध्याय होगा हमारा यूरोब में समाजबाद एवं रोसी किरांती तीसरा अध्याय नात्सीवाद और हिटलाय का उदय आपके लिए इसलिए बोल लाओं कि कच्छा नौवी से वारवी की जरूरी है क्योंकि कच्छा अटवी की बहुत सरल सब्दों में लिखी है और आप चाहें तो उसे दस दिर में पूरा कतम कर सकते हैं बिल्कुल पतली पतली हैं उसाधार अट सब्द लखे गया बस वहां आपका सब्द की परिवासा बताने के लिए बता गई है कि परयावन होता क्या है इस तरह से आपकी कॉंसेट सब्द का कॉंसेट के लिए करने के लिए लेकिन कप्छा नौभी से जो आपकी आगे है इन्हें आपको बड़े देहानिक से पढ़ना है क्योंकि इन्हीं से हमारे जो भी कुर्चन सों में बनेंगे ठीक है पर चाहें आपकी प्रेलियम से में हो पर चाहें आपकी में समय हो खंड दो यानि की काई दो में पढ़ेंगी जीवी का अर्थ विवस्ता एवं समाज इसमें अध्याय चार होगा हमारा वर्न समाज और उपने वेस बाद पांच बाद्य है आधुनिक विस्व में चरवाहे चटवात्य होगा किसान और कास्तकार तीसरी ही काई होगी रोजना की जिंदगी, संस्किती और राजमिती इसमें हम बात करेंगी इतिहास और खेल किर्किट की कहानी पहनावे का सामाजीक इतिहास भी हम लोग देखेंगे इस तरह से आपके आठ अध्याय होंगे इस बुक्स में और चेप्टर वाई चेप्टर हम लोग पढ़ेंगे क्या होंगे चेप्टर वाई चेप्टर आपके पढ़ते जाएंगे नमस्कर दोस्तों तो छली हम लोग बात कर रहे थी चेप्टर वाई चेप्टर वाई तो इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ना है वो देख चुके थी सब कुछ आज बात करेंगे पहले अध्यार हमारा फ्रांसी सी करांती तो इसे बड़े ध्यार के साथ सुनिए ऐसा कुछ भी नहीं रहेगा जो आपको समझ में ना आए तो चली कि हम लोग सुरू करते हैं 14 जुलाई 1789 की सुबए पैरिशनगर में आतंग का महौल था समराट में सैना को सहर में गुसने का देश दे दिया था अपवाहत ही कि उए सैना को नागरेकों पर गोलियां चलाने का देश देने बाला है लगबक साथ हजार मर्द और और औरतने टाउन हौल के सामने एकत्तित हुए और उन्होंने एक जन सैना का गठन करने का नेड़े किया हत्यारों की खोज में बेबहुत से सरकारी भावनों में जवरन प्रवेश कर गए अंतता सैकड़ों लोगों का एक समूब पैरिश नगर के पूरी विभाग की ओर चल पड़ा और वह बास्तिल किले की जेल को तोड़ डाला जहां भारी मात्रा में गोला वारुद मिलने की संभाव ना थी हत्यारों पर कजे की ससक्त लड़ाई में बास्तिल का कमांडर मारा गय और कैदी छुड़ा लिये गया यह पी उनकी संख्या के बद साथ थी समराट की निरंकुस सक्तियों का पिती होने के कारण बास्तिल किला लोगों की घेला का कैंद था इसलिए किले को ढया कर ढहा दिया गया उसके अउसे इस बाजार में उन लोगों को बेंच दी गए जो इस ध्वेंस को बातोर इश्मिती चिन्न सजुना चाहते थे इस घटना के बाद कई दनों तक पैरिश तथा देश के देहाती चेत्रों में कई और संगर सुर अधिकास जनता पाव रोधी की महेंगी कीमितों का विरोध कर रही थी बाद में इस दोर का सिंगाहो लुकन करती हुई इतिहास कारों ने इससे एक लंबे घटना किरम की एक सुरुवाती कड़ियों की रोब में देखा जिनकी परिनती फरांस के समराट को फासी दिये जाने में हुई हलाकि उस समय अधिकाहस लोगों को ऐसे नतीजे की उम्मीद नहीं थी ऐसा क्यों हुए और कैसे हुए जानते हैं चलिए यह आपका है चित दिख रहा है यह बास्तील का ध्वंस है बास्तील ध्वंस के बाद चितकारों ने इस घटना की याद में कई चित भी बनाई अठा सोलेवा फ्रांस की राजगत्दी पर आसीन हुए यानि की बैठा उस समय उसकी उम्म केवल 20 साल की थी उसका विवा और टिया की राध्धानी मेरी एंतो एनेत से हुआ राज रोहन की समय उसने राजकोस खाली गाया लंबी समय तर चलिए उद्धों के कारण फ्रांस की वि साल महल और राजगरवार की सानो सोकत बना रखने की फिजूल कर्ची का बोज अलग से था लुई सोलेवे की सासनकाल में फ्रांसमने अमेरिका के 13 उपनिवेसों को सांजा सत्रों बैटें से आजाद कराने में साहता दी थी इस से उद्धिके चलते फ्रांस पर 10 अरव पोर्ष पड़ा हुआ थे सरकार ने कर्च जाता अब 10-30-20 की मांग करने लगी थी फ्रांसिसी सरकार अपने बजट का बहुत बड़ा हैसा दिनों दिन बढ़ते जा रहे कर्च को चुगाने की पर मजबूर थी अपने नेमित खर्चों जैसे सेना की रख राखाओं हो गई परियाय कदम भी नाकाफी था अठारीवी सदी में फ्रांसिसी समाज तीन एस्टेटरस में बटा था और एक केवल तीसरे एस्टेट के लोग जन साधान ही कर अधा करते थे आपने भारत में भी पहले बहुत लोग अभी 2014 से पहले भी आपके यहां बहुत कमी लोग कर अधा यानि की टैप्स देती थे लेकिन 2014 की बाद कुछ बदला अब बहुत ठीक ठाक मात्रा में लोग देने लगी फिर भी अभी बहुत कम है बर्गों में विभाजिक फ्रांसीसी समाज मद्यकालीन सामंदी ववस्ता का अंग था प्राचीन राच्तन पदका प्रियोग सामानता सन 1989 से पहले के फ्रांसीसी समाज एवं संस्थाओं के लिए होता था चित्थ टो चित्थ दो में एस्टेटस का समाज ध्यानने की तिद स्टेट में कुछ लोग अमीर और कुछ गरीब भी थें पित्तम स्टेट撲 में पादी धुट्र रहता था दुटीय जो स्टेट है इसमें आपका कुलीन बार रहता था जो आपका तितिय स्टेट था इसमें बडे व्याबारी अधालती करमचारी वपकीर्द इसमें आपके किसान और कारियर भी रहते थे छोटे किसान भूमिहीन और मजदूर नौकर भी आपकी रहा करते थे तितियर इस्टेटमेंट फ्रांसीसी समाज की वर्ण विवस्ता को दर्जाता है पूरी आबादी में लगबग 90-30 किसान थे लेकिन जमीन के माले किसानों की संख्या बहुत कम थी लगबग 60-30 जमीन पर कुलीनों, चर्च और तीसरे इस्टेट के अमीरों का अधिकार था पिथम दो इस्टेट्स, खुलीन मरग एवं पादवी वर्ण की लोगों को कुछ विसेसदिकार जन्म ना प्राप्त थे इन में से सबसे मत्मूर विसेसदिकार था, राज को दिये जाने बाले करों से चूट पुलीन बरक को कुछ अन्न साम molarBU से जदिकार सामिलensa वाय किसानों के से सामतिकार में वसूल करता था किसान अपने स्वामी की सेवा स्वामी के घर एवं खेतों में काम करता था सेल सेवाय देना अत्वासरमकों के निर्माण में शहयोग आधी करने के लिए बाद थे आपने देखा होगा, आपके आभी कुछ समय तब ब्रहमण हो गए, सासक हो गए, तर जो सामनती लोग थे, बड़े लोग थे, वो कल से छूट रहते थे, और जमीन की अल्दिकान सिथा इनी लोगों के पास रहता था, ठील, तो इसी तरह वहाँ भी पादरी लोगों का, कुल में वसुद्धा था, उबर से तीतरे एस्टेट के तमाम लोगों को, सरकार को तो कर चुकाने ही होता था, इन करों में टाइटल, टाइल, यानि की पित्यक्षकर, और अनेक आपित्यक्षकर भी सामिल थी आपके, आपित्यक्षकर उत्तमाकू जैसी, रोजना उभवो की व फिर पित्यक्षकर का, इन डारेक्ष, और डारेक्षकर का मतलब सीधा सा है, कि अगर आप लोग आए कर देते हैं, तो उसे डारेक्षकर में जोड़ देते हैं, और पित्यक्ष, आपित्यक्षकर का मतलब है, आपको इसामान खरीद रहे हैं, तो उसका भी तो आप कर दे र रहें लेकिन आप दुकानदार को गूंगते हुए इस तरह दे रहें तो यह आपका पत्यक्षकर में सामिल किया जाता है ठीक है लिब्रे यह फ्रांस की मुद्दा है जिसे 1794 में समाप्त कर दिया गए जो आपने यहां देखा न लिब्रे से भी अधिक दसरव लिब्रे से भी अधिक कर था फ्रांस बग यहां की मुद्दा थी एक फ्रांस की जिसे 1794 में समाप्त कर दिया गए ए श्टेट की बात करें तो करांती कारी करांती पूर फ्रांस इसी तमाज में सत्ताओ सामाजिक खैसियत को अभी वेक्त करने वाली एर सेंडी होती थी जो आपके पादरी थे पादरी वर्ग ये चर्च के विसेश कारेयों को करने वाले व्यक्तियों का समोग होता था यानि कि आप मंदिर के जिस तरह को जारी होती थे उसी तरह चर्च के पादरी वर्ग होती थे ताइद चर्च द्वारा बसूल किया जाने बाला कर यह कर किसी उपज के दस्बेश से के बरावत होता था है टाइल, सीधे राज्जी को अधा किया जाने बाला गर होता था आपका टाहिल, टिक, इसे देख लिएजे, कुलिण बैकती मकडा है और किसान मक्डी, कुलीन व्यक्ति क्या था मगड़ा किसान व्यक्ति मकड़ी सैतान को जितना दो उसका लाजाज उतना ही बढ़ता जाता है बिचारा गरीब अनाजफल पैसाद सलाद सब कुछ लाता है मौटू जमीदार सब कुछ सुईकार करने को तयार बैठा है पर हुए उसका एक नजर द में ही देखता है देख रहे हैं आगे चलते हैं दो मकड़ा मक की एक अनाम उतकीन चित जीने का संगर्स फ्रांस की जन संख्या सन 1715 में 2.3 यानि की 2.3 करोड थी जो सन 1789 में बढ़कर आपकी 2.8 करोड हो गए पैडाम ता अनाज उत्पादन की दुल्ला में उसकी मांग का पी तेजी से बढ़ी अधिकांस लोगों के मुख खाद पावरोटी की कीमत में तेजी से बिद्दी वे अधिकतर कामगार कारखानों में मजदूरी करते थे उनकी मजदूरी मालिक तै करते थे लेकिन मजदूरी महेंगाई की दर से नहीं नहीं बढ़ रही थी महेंगाई क जब सूखे या ओले के पिरकोप से पैदावाल गिल जाती है इसे रोजी रोटी का संकट पैदा हो जाता है ऐसे जीवी का संकट प्राचिन राज्टन्त के दौरान प्रांस में काफी आम थे जीवी का संकट ऐसी चरह में इस्तिती जब जीवित रहने के नियुनतम साधन भी खत्रे में पढ़ने लगते हैं अनाम जिसका नाम मालूम नहीं हो से कहते हैं अनाम एक बाद आप लोग जाते हैं कि आप लोग आपने दिखा होगा कई बार आप छोटे बच्चों को कई बार अगर उन्हें मारती रही है मारती रही है वो भी एक बार मारने के लिए दोड़ जाते हैं वस्ते में तो हम किसी पर भी जुलम ढाएंगे एक हद होती है किसी भी जुलम की आप सोचिए कि अगर आप किसी पर जुलम करे ही जा रहे हैं करे ही जा रहे हैं तो एक ना एक दिन वह आप से लड़ बैठीगा तो इसी तरह जंता का भी हालता किसानों का भी हालता कि एक हद होती है सहने की उसके वाद करांती होती है विद्रोव होते हैं ठीक है जीवका का संकट कैसे उत्पन होता है खरा फसल अब गरीब गुर्वा पारोटी नहीं खरेद पाएंगे जब फसल खरा होगी तो कई लोगों मजदूरीक भी करते होंगे फसल से उनका जीवका भी चलती होगी तो अब जीवन यापन नहीं कर पाएंगे जीवन नहीं यापन नहीं कर पाएंगे तो इस तरह की महावारी को बोशन फैलते हैं आपने देखा यह होगा जीवर्थे मध्य बर्ग में ने विश्य सदिकारों के अंध की कलपना की पहले भी कर बढ़ने अकाल के समय किसान और कामकार बिद्रो कर चुके थें आपने अपने देश में भी सुनाओगा 1857 का विद्रो किसान विद्रो कामगार विद्रो आदिवासी विद्रो ठीक तो इस तरह की विद्रो उधिरेट थें परन्तु उनके पास सामाजी केवं आर्थिक बेवस्ता में बुनियादी बलाओ लाने के साधन एवं कारिकरम नहीं थे एजिम्मेदारी तीसरे एश्टेट के उन समुवों ने उठाई जो समर्द और सिक्षित होकर नए विचारों के संपर्ग में आ सके थे अठारेवी सदी में एक नए सामाजीक समुव का उदय हुए जिसे मध्यमबर कहा गिर जिसने पहलते समुद्याय समुद्य पारिय विपार और उनी तथा रेश्मी वस्तों के उत्पादन के पल पर संपत्ती अर्जित की उनी वर रेश्मी कपनों का या फिर तो निर्यात किया जाता था या फिर समाज के संबर्द लोग उसे खड़ीद लेते थे तीसरे श्टेट में इन सौधागरों एवं निर्माताओं के लावा पिसासनिक सिवा बाबकील जैसे पेसे बलोग भी जामिलते यह सबी पड़े संब्क लिके थे और इनका मानना था कि समाज के किसी भी संबुग के पास 뭐 जर्मना विसे सदिकार यानि कि जर्म से विसे सदिकार नहीं होने चाहिए इस तरह से जर्मा अधीकार कहां सकता है आप लोग्या को यह आपने देखा हुए राजा का मेर्धर राजा वनने के जनम अधिकार विसेस अधिकार नहीं होने चाहिए किसी भी बैक्ति की सामाजी ख्यासियत का आधार उसकी यवगता ही होने चाहिए सुतंता समान नीमों तता समान आवस्वरों के विचार पर आधारी समाज की यह परीकलपना जॉन लॉप ज्याज्याक रोसो जैसे दार्शनेकों और पिस्तुत की थी अपने टूट टिट्राई जैज ओफ गवर्नमेंट में लॉप ने राजा के देवी उन्निरंकों सधिकारों की सिध्धान्त का खंडंडिया रोसो ने इसी बिचार को आगे बढ़ाते हुए जनता उसके पितिने दियों के बीच एक सामाजी अनुबंद पर आधारी सरकार क का पिस्ताव रखा मौन्तेस की उने दा इस्परेट आउप्दा लॉज नामक रचनावैं सरकार के अंदर विदायका कारेपालिका नियापालिका की सत्ता विभाजन की बात की आप भी अपने भारत में विदायका कारेपालिका नियापालिका की बारे में सुनते रहते हैं नितिक चिंतकों के लिए अमेरिकी समिधान और उसमें दी गई ब्यक्तिकरत अधिकारों की गारंटी पेड़ना का एक मत्कूं सरोत थी यानि कि कोई भी आपने देखा होगा कि आपके गाउं में कोई अधिकारी बन जाता है तो आपका भी पेड़ना उससे मिलने लगती है कि तो इसी तरह से आपने देखा कि और यही परिडाम था हमारे भारत में किरांती होने का कि जब अमेरिका समिधार अमेरिका आजाद हो गया फ्रांस की किरांती हुई जापान तो हमें भी लगने लगा कि हम भी हो सकते हैं हम भी कुछ कर सकते हैं हमारे यहां भी लोगों में जागरूपता बड़ी, जागरूपता ये बहुत बड़ा सब्द है, आप लोग देखना में छोटा लगता है, लेकिन किसी भी काम के पिती अगर बेक्ती जागरूप हो जाता है, तो कोई भी काम हो सकता है, फिरहाल आपने देखा होगा स्वक्षभारत अभियान के तहेत, ल पिचाही कोई भी बिदानुत्री आता रहता, दारसिन्योकों के इस बिचारों पर काफी हाउसों बस सेलोन की गष्टियों में गर्मा-गर्म भैस हुआ करती थी, पुस्तकों एवं अकवारों के माध्यम से इनका ब्यापक प्रिचार पिसार हुआ, पुस्तकों एवं पर भी उन्हें समझ सकें, इसी समय लुई सोलेवा द्वारां राज के खर्चों को पूरा करने के लिए फिर से करल लगाने, यानि की टेक्स लगाया जाने के खबार से से बिसेस्तादिकार वाली वेवस्ता के विरुत, गुस्ता बढ़ा बोटा, प्राचीन राजतन्त में हुए अनुभवों का एक बितान थे, आगे चलकर किरांतिकारी राजनीती में सक्रिय होने वाले जोर्ज दानतन ने अपनी पढ़ाईपूरी होने के बाद के समय को याद करते हुए, सन उन्नीस सत्रह सो तेरानमे में अपने एक पित्त को लिखाए, बितानत, मैं पैलिसिस के आवास ये कोलेज में था, वहां मुझे कई मत्पूर लोगों का सनित्त मिला, पढ़ाई पूरी होने के बाद बेकारी के दनों में मैं नौकरी की तलास में जोट गया, पैरिस के नियालाय में नौकरी मिलनी असंभव थी, सेना में नौकरी का विकल्प भी मेरे लिए नह क्योंकि मैं ना तो जनमजाद कुलीन था और ना ही मेरा कोई सनग छक्ता, चर्ट भी मुझे आसना नहीं दे सका, मैं कोई ओहदा भी खरीदने की स्तिती में नहीं था, क्योंकि मेरी जेब में एक सू यानि की फ्रांसी सी पैसा तक नहीं था, पुराने दोस्तों ने भी मु जब तक आपको मौका नहीं मिलता है, आपकी युगता धरी की धरी रह जाती है, मैं भी नितत करने की पूरी चमता है, आप एक देश को, मुझे लगता है कि आप नरण मौदी और अवे साहे से बहतर आप काम कर सकते हैं, पंडे जवाल लाल लाहरू से बहतर काम कर सकते हैं कई लोग हमारे देश में ऐसे पड़े हुए हैं, लेकिन उन्हें मौका मिले तब तो, बताइए आप ही बुलिए, अब जो वाँ बैठे हुए हैं, जो उनके नेदाओं के बैटे हैं, उनको तो मौका मिलेगा, आपको हकीएत में कुछ और है, मानिया ना मानिया, आपको उ बहुत मौस्पिल है, आर्थर यंग, नाम के एक अंग्रेज ने 1787 से 89 के दोरान, फ्रांस की यात्रा की और अपनी यात्रा का विस्तित बितांत लिखा, इस बितांत में उसकी अटिपडी दिज्चस्व है, सेवा टहल में लगे अपने गुलाहों, खास तोर पर उनके साथ गुरा विवहार करने वालों को पता होना चाहिए, कि इस तरह है वह अपनी जिन्दगी की को ऐसी स्तिति में डाल रहा है, जो इस्तिती से पिल्कुर बिर्न होती हैं, जिसमें उसने मुक्त लोगों की सिवाय ली होती हैं, उनके बेहतर बच्चाव बर्ताव करता हैं, जो अपनी पीड़तों की तरह सुनते हुए बोज उड़ाना पसंद करते हैं उन्हें दंगे के दोरान अपनी बेटी के अपरण या बेटी का गला रेद दिये जाने का दोखड़ा नहीं हो रोना चाहिए ठीक है फिर आपका क्रांती की सुरुवात चलते हैं आगे बढ़ते हैं क्रांती की सुरुवात की पिछले भाग में आप देव चुके हैं कि किन कारणों से लुई सोलेवे ने कर बढ़ा दिये थे क्या आप सो सकते हैं कि उसने ऐसा कैसे किया हुआ प्राची राज्तन्द के तहर फ्रांसेसी समराट अपनी मर्जी से कर नहीं लगा सकता था इसके लिए उसे एस्टेट जैनराल पितिनी जी सभा की बैटक बुलाकर नए करों के अपने पिस्ताओं पर मंजूरी लेनी पड़ती थी इस तरह से ले सकते हैं से आप जिसके इस सरकार कोई एक तरफा फैसला नहीं ले सकती है उसके लिए आपके शन्सत्थ से मंजूरी मिलनी जरूरी होती है तो इसे भी आपकी पिती निदी सभा से मंजूरी लेनी पड़ती थी एस्टेट्स जेनराल एक राजनितिक संस्था थी जन में तीनों एस्टेट्स अपने अपने पितिनी दी भीजते थे लेकिन समराट ही यह नेड़ करता था कि इस संस्था की बैटक कब बुलाई जाए इसकी अंतर बैटक सन 1614 में बुलाई गई फ्रांसेसी समराट लुई 16 में ने 5 मई 1789 को नए करों के बिस्ताओं के अनुमोदन के लिए एस्टेट्स जनराल की बैटक बुलाई इतिनी दियों की मेजबानी के लिए वरसाइक एक अलीसान भवन को सजाए गया पहले वो दूतरे इस्टेट ने इस बैटक में अपने 3300 पिती ने थी बेजे जो आमने सामने की कतारों में बैठाओं गे तीसरे एस्टेट के 600 पिती निदी उनके पीछे खड़े किये गए तीसरे एस्टेट का पिती निदी इसके अफेक्चा किट संबरद देवं सिक्षिद वर्ग कर रहे थे किसानों औरतों एम कारीगरों का सभा में पिरवेश वर्जित था फिर भी लगबग 40,000 पत्रों के माद्रम से उनकी सिकायतों एम मांगों की सूची बनाईगी जिसे पिती निदी अपने हाँ साथ लेकर आये थे इस्टेट जेनराल के नेमों के नुसार पितिक बर्ग को एक मत देने का अधिकार था इस बार भी लूई सोलेविक इसी पिता का पालन करने के लिए देन पितिक था परंथ उस तीसरे बर्ग के पितिनी दियों ने माग रखी कि अपकी बार पूरी सभादवारा मत दान कराया जाना चाहिए जिसके पितिक सदस को एक मत देने का अधिकार होगा या एक लोगतांत्रिक सिद्धान था जिसे मिसाल के तौर पर रूसों ने अपनी पुस्तग दा सोसल कॉंटेक्ट में पिस्तुत किया था जब समराट ने इस पिस्ताओ को आस्वीकार कर दिया तो तीसरे एस्टेट के पिति निदी विरोध जता आते हुए सभासी बाहर चले गए तीसरे एस्टेट की पिति निदी खुद को समपूर प्रांशिसी राष्ट का प्रवक्ता मांते थे 20 जून को ये पितिनी थी वर्साय के इंडूरिक टैनिक कोट में जमा हुए उन्होंने अपने आपको नैसनल असेम्बली घोसित कर दिया और सपत ली कि जब तक समराट की सक्तियों को कम करने वाला सम्मिधान तेयार नहीं किया जाता तब तक असेम्बली भांग नहीं हो उनका नेतत मराव्यों और आवे सिये ने किया मराव्यों का जनम कुलीन परिवार में हुआ था लेकिन वैसामान्ती विसे सदिकारों बाले समाज को खतम करने की जरूद से सहमत था उसने एक पत्तिका निकाली और वार्षाय में जूटी भीड के समक जोड़दार भासर भी दिये आवे सिये मूलता पादरी था उसने तीसरा इस्टेट क्या है सीशक से एक अतेंद प्रवासाली पिर चार खुश्तिका पैम्पलेट लिखी थी यह आपके कुछ पॉइंट दिये गए हैं नेभी या तकी आपको कुछ मत्मूरते थी हैं सत्तरे सु चुहत्तर लुई सोलेवे फ्रांस का राजा बनता है सरकारी खजाना खाली हो चुका होता है इस समय प्राचीन राजतन्त के समाज में आसंतोस गहराता जा रहा है राज ये भी है कि उसे अपनी सेना पर बड़ा खर्च करने की जरूरत नहीं पड़े रख्चाचित के लिए कोई जरूरत नहीं पड़ती है ठीक है और आप लोग देखे रहते हैं कई देशें जो आपकी अपनी GDP का 3-4% सेना पर खर्च करते हैं इसके बड़े कुछ मिलता भी तो नहीं है बस देश की रख्चाच अब आप सोचिए कि इसकी जरूरत ही ना पड़े अब हमारे यहां पाकिस्तान और शीन जो भी आपके पड़ोसी देशें यह इमानदार हों मतलब हमें सेना रखने की जरूरत ना पड़े तो सुची हम लोग कहां बढ़ सकते हैं लेकिन हम क्या करते हैं आदा खर्च तो इसी में करते हैं लड़ाई हों 1789 एस्टेट जनरल जनराल कायान तितिये एस्टेट नेसनल असेमली का गठन करता है और वास्तील बर हमला देहात में किसानों का विद्रोब होता है 1791 में समराट की सक्तियों पर अंकुस लगाने और समी मनोस्तों को मूलभूत अधिकार पिदान करने के लिए समीधान बनाए जाता है 1792-93 में फ्रांस गड़राज बनता है सिर काटकर राजा को मात दिया जाता है जिकोविन गड़राजी का पतन फ्रांस पर डिरेक्टरी का सासन होता है 1804 में नेपोलियन फ्रांस का समराट बंदा है ये उरोप के विसाल भूभाग पर कपजा कर लेता है 1815 में वाटरलू में नेपोलियन की हाज होती है ठीए 1815 में टैनिस कोट में सपत देखिए एक विसाल पेंटिंग के लिए जाक लुई डेविड द्वारा बनाये गया शुरूआत तीर एकांकर है यह तस्पीर नेशनल असेम्बली में लगाई जानी थी जिस बक्त नेशनल असेम्बली समिधार का प्यारू तियार करना में बैस थी पूरा प्रांस अंदोलित हो रहा था कडाके की ठंड के कारण फसल मारी गे थी और पाव रोटी की कीमतें आसमान चूड़ रही थी बैकरी मालिक इस्तिती का फायदा उठाते हुए जमाख खोरी में जुटे हो थी जमाख खोरी का मतलब होता है सीधा सा किसी वस्तू का जमाख करने लगना बैसने की जगह उनका स्टॉप करने लगता जिससे कीमत बढ़ जाती है उसके बाद ये लोग बैसते हुआ आपना नहीं सोचा होगा प्याज की जमाख खोरी होगी अपने आग इस तरह की सब्दा आप लोग सुनते लेगते हैं बैकरी की दुकानों पर घंटों के इंतजार के बाद गुसाई औरतों की भीड ने दुकान पर धावा बोल दिया दूसरी तरफ समराट ने सेना को पैरिस में प्रिवेश करने का आदिश दे दिया था कुरोध भीड ने 14 जुलाई को बास्तील पर धामा बोलकर उसे नेस्त ना बूद कर दिया देहाती इलाकों में गाओं गाओं यह बबा फ्यल गई कि जागीरों के मालिकों ने भाड़े पर लठेतो लुठेरों के गिरोव गुडा लिया जो पकी फसलों को तवा करने निकल पड़े कई जिलों में भाय को आकरांत होकर किसानों ने कुदालों और बैल्चों से गिरामीट किलों पर आकमर्ड कर दिया उन्होंने अंडबंडारों को लूट लिया लगान समंदी दस्ताविजों को जलाकर राफ कर दिया कुलीन बड़ी संख्या में अपनी जागिरें छोड़कर भाग गए बहुतों ने तो पड़ोसी देशों में जाकर सरण ली अपनी विद्रोही प्रजा की सत्ति खानमान करके लूई सुलेविन ने अंतता नेशनल असेम्बली कुमानता दे थी और यह भी मान लिया कि उसकी पाली सामंती विवस्ता के उनुग लंका आदिस पारिक की पादरी बग के लोगों को भी अपने विशे सद्क्यारों को छोड़ दैने के लिए विवस्त किया गया दार में कर्ग समाप्त कर दिया गया चर्च के स्वामित वाली बुमी जब्त कर लिए इस पेकार कम से कम 20 अ किसानों के जत्ते एक जगे से दूसरे जगे हिलते चले जा रहे थे प्रांस सम्मिधानिक राज्टन बन गया नेशनल असेमली ने 1791 में सम्मिधान का प्यारू पूरा कर लिया इसका मुख कुद्देश था कि समराट की सक्तियों को सीमित करना एक बैक्ती के हाथ में कैंद इधाइका, कारिपालका और नियाइपालका में विभाजित हस्तांतरित कर दिया गया इस पिकार फिरांस में सम्मिधानिक राज्टन की नियू बड़ी चित्त साथ दिखाता है कि नई राजनितिक विवस्ता कैसे काम करती थी नियाइपालका, नियाइदीज, बोट, सक्क्रे रांगरे, मताधिकार पर आप लोग 2.8 यानि की 2.8 करोड की जनसल्ख्या में लगभग 4,40 लाग लोग, बोट, इनके बोट, निर्वाचक, 50,000 पुरुस, बोट, नैशनल असेम्बली, 745 अदर, यह आपकी विदायका है, फिर आपकी समराट, नियंतर्ण में, नियंतर्ण में मंत्री भी होते थे, यह आपकी कारिपालिका की द्वारा, ठीक है, निस्क्रिये नागरेकों क आपका मतादिकार देने का, यानि कि आप बोट देने का अदिकार था, वो जो निस्क्रिये नागरेकों थी, इन्हें बोट देने का अदिकार नहीं था, लगबक 30,000,000 पुरुस, पुरुसों महलाओं बच्चों और 25 बर से कम उम्म के विद्थियों को मतादिकार पराप्त नहीं था इसमें, तो आप समझ सकते हैं, लेकिन हमारे वारत में जब आपके बोट देने का अदिकार आया, तो उसमें आपका किसी से कोई बेदभाव नहीं किया गया, फिर चाहे वो महलाएं हो, फिर चाहे गरीब हो, चाहरामीर हो, सब खुब बराबर का हग दिया गया, यह आपका 1791 की समिधान के अंतगत राजनितिक विवस्ता थी, आगे चलते हैं लोग, सन 1791 की समिधान ने कानून बनाने का रिका नेशनल असेंबली को सम्पतिया, नेशनल असेंबली आपित्यक चुरूप से चुनी जाती थी, इसे आप लोग राजिसाबा की इस तरह माल सकते हैं, ठीक है, कि जन्ता द्वारा ना चुन के बिधायकों द्वारा चुनना, यह आपित्यक चुरूप से चुनी जाती थी, सरब पित्यक नागरिक एक निर्वाचक सम्गू का चुनाव करते थे, जो पुना असेंबली के सदस्तों को चुनते थे, जिस तरह से आप लोग बिधायक को चुनते हैं, बिधायक आपके राजसादबा सदस्तों को चुनते हैं, सभी नागरिकों को मद्दान यानि कि बोलतेने का अधिकार नहीं था इस तरह, 25 वर्ष से अधिक उम्मिक वाले केवल ऐसे पुर्सों को ही सख्री नागरिक यानि कि जन्हें मद्देने का अधिकार था का दर्जा दिया गया था, जो कम से कम, तीन देन की मजदूरी के बराबर कर चुकाते थे, सीधा समतलब कह लीजे, कि जो लोग टेक्स देते थे, उन्हें ही बोलत देने का मद्दा, यही बात हमारे भी जब हमारा भारत आजा दुगा, तो यही बात हमारे देश में भी उठी, कि उन्हें को बोट का अधिकार दिया जाए, जो लोग कर देते हैं, यानि की टेक्स देते हैं, लेकिन हमारे पंडिल जवाहल दाल नहीं, इस पर सहमत नहीं थे, ठीक, उन्हें का यहदान रहा गी आपके हां, सब को बोट का अधिकार मिला, और बिविन पार्टियों को अस्तित में आने का अधिकार मिला, बरना कई आपके निता ऐसे भी थे, जो एक ही पार्टि को रखना चाहिए थे, हमारे दिसमें, बहुत दलिये विवस्था की बिरोज में थे वोजू, सेस परोसों और महलाओं को निस्क्रिये नागरिक के रूमें वर्गिकित किया गया था, निर्वाचक की योगता पराप्त करने, तथां असेम्ली का सदस होने के लिए, लोगाँ का करदताओं की उचितम सेड़ी में होना ज़रूई होता था, परोस एवं नागरिक अधिकार गोष्णापत, 1790 में ले बार्वी ये द्वारा बनाये गया चित, दाई ओर की आक्ति फ्रांस को वबाई ओर की कानून को निरूपित कर दी हैं, ये देख लिजे, समिदान पुरुस एवं नागरिक अधिकार गोष्णापत के साथ सुरू हुआ था, जीवन के अधिकार अभी व्यक्ति की सुदंदा के अधिकार और कानूनी बराबरी के अधिकार को ने सर्गी एवं अहरनिये अधिकारी के रूम में इस्थाफित किया गया, अर्थाते अधिकार पिदेग व्यक्ति को जन्मना यानि की जन्म से प्राप्त थी, पर इन अधिकारें को चीना नहीं जा सकता था। राज का ये करता बमाना गया कि वह पिदेग नागरिक के ने सर्गीक अधिकारों की रख्षा करें। वेवस्ता को सरक्षित रखना है। ये अधिकार सुतन्ता संपत्ति सुरक्षा एवं सोचनड के पिती रूत का अधिकार है। समग्गस संप्रभूत तकस रूत राजमने कोई भी समूग या व्यक्ति ऐसा अनाधिकार प्रियोग नहीं करेगा जिसे जन्ता की सत्ता की अधिकार कानून के बास्ता है। लेकिन कानून द्वारा निर्धारित पिक्रिया किता है। ऐसी सुतन्ता के दुरूपयोग जिम्मेदारी भी उसी की होगी। सार्वजनिक सेना अत्वापिसासन की कर्चे चलाने के लिए एक समान कर लगाना आपर इहार है। सभी नागरेकों पर उनकी आय के अमसाल समान रूप से कर लगाया जाना चाहिए। चोकि संपत्तिकादिकार एक पावन एवं अनुलंगनी है अधिकार है अता किसी भी व्यक्ति को इससे बंचित नहीं किया जा सकता है। जब तक की विधी द्वारां इस्थावित पेक्किरिया केता है साहजवन सार्वजनिक आवस्तक्ता के लिए संपत्तिकादिकरण करना आवस्तक ना हो। ऐसे मामले में अग्यम मुआबजा जरूर देना चाहिए। क्रांतिकारी पत्तकार ज्यापोल मारा ने अपने अख़वार लामिदा पॉपल जन्ता कमित मैं नेशनल असेमली द्वारां तेयार किये गए समीधान पर एक टिपड़ी की थी। जन्ता के पितिनी दित्य का कारभार अमीरों को सौम दिया गया। गरीवों और सोचतों की दसा केबल सांतिपूर तरीके से कभी नहीं सुदर सकती। या इस बात का अखंड प्रमाड है कि धनन यानि कि बड़े बरग कानून को कैसे प्रभावित करता है। फिर भी ये कानून तभी तक चलेंगे जब तक लोग ने मानेगे। जिस तरह उन्होंने कुलीनों द्वारा ला दे गए जुए को उतार पिका है। एक दन वही हर्ष अमीरों का भी करेंगे। ये समाचार पत्र लामीदा अब प्लिस ही उद्देत है। यानि कि लिखा गया था। ये है आपका राजनितिक पितीकों के मायन है। अठारेवी सदी में जादातर इस्तरी प्रोस पड़े नहीं थे। इसलिए मात्मून विचारों के प्रचार करने के लिए छपवे हुए सब्दों के बजाए अक्सर आक्रिप्तियां या प्रितीकों का प्रियोग किया जाता था। ले वारबिये ने अपनी पैंटिंग चित्दार्ट में अधिकारों के गोश्नापत को लोगों तक पहुचाने के लिए अनेक पितीकों का प्रियोग या आई-एन पितीकों को समझने की कौसित करते हैं। टोटी हुई जंजीर। दासों को बादने के लिए जंजीर्परों का प्रियोग होता था समय। टोटी हुई हदकडी। उनकी या जंजती का पितीक होता था। कि मतलब आप लोग मुख थे हैं। छड़ों का बर्चिदा गठर। अकेली छड़ को आसानी से तोड़ा जा सकता है। पर पूरे गठर को नहीं तोड़ा जा सकता है। एक तामें ही बल है। इस तरह से समझाएगा। आपने एक कहानी भी पढ़ी होगी आपने कि किसी किसान के चार वेटे थे, वो अलग-अलग रहते थे, उनमें बंदी नहीं थी। उसने एक दिन पास बोलाया, फिर एक एक लाठी दी तोड़ दिया उन्हें। जब सभी लाठीयों को एक साथ बंद करके दिया, तो नहीं दोड़बाया, इस तरह की कहानी भी पढ़ते हैं, तो इसी तरह आप लोग एकता की मिसाल दी गई इस समय भी। तिरोज के अंदर रोसनी बिखेरती आखें, सर्वदर्सियात का ग्यान पिदिक है, सोर की किरने आग्यारूपी अंधेरी को मिठा लेंगे। राज दंड, सा आई सत्ता का पिदिक था है, अपनी पूच मॉय में लिये साब, सनात तंता का पिदिक, अमोटी का कोई और छोड़ नहीं होता था है, ठीक है, का हो सकते हैं, चलते हैं आगे हम लोग, लाल प्राइजियन टोपी है, दासाउं द्वारा सुतंत होने के बाद पहनी जाने वा प्रांस के राष्टी रग थे, डैनो बाली स्तिरी, कानून का मानविय रोग, विधी पठल, कानून सब के लिए समाने, उनकी नैजर में सब बराबर है, ठीक है, यह आपकी रियाकल आप पढ़ सकते हैं अगर आपके पास टाइम है, और अगर नहीं पढ़ सकते हैं, तो आ आपको ध्यान से आपके सभी कॉंसेप्ट याद रखना है, ठीक है, अब चलते हैं लोग फ्रांस में राष्टन्द का उन बूलन कैसे हुआ, और गड़तन्द की स्तापना कैसे हुए, फ्रांस की इस्तिती आने वाले वर्सों में भी तनावपूर बनी रही, यह भी लूई इसलिए समिनार पर हस्ताक्चर के कर दिये थे, परंतु परशा की राजा ने राजा से उसकी गुप्त बारता भी चल रही थी, फ्रांस की गटनाओं ने से अनपड़ोसी देशों के सासक भी चिंती थे, इसलिए 1789 की गर्मियों के बाद होने बाली, ऐसी गटनाओं को निय बेजने की युजना बना ली थी, लेकिन जब तक इस युजना पर अमल होता, अप्रेल 1792 में नैशनल असेम्बली ने परिसा एवं आस्टेडिया के विरूद युद्ध की गोष्णा का पिस्ताव पारित कर दिये, परांतों से हजारों से भी सेना में भरती होने के लिए जबाह होने लगे, उन्होंने सेउद्ध को विरूरोपी राजाओं एवं कुलीनों फेवरोद जन्ता की जंग की रूप में लिया, उनके होटो पर देशबक्ती के जो तराने थी, उनमें कभी रोजेट दा लायल द्वारा रचित मार्सिली भी था, यह गया गीत पहली बा जो अब फ्रांस का राष्टगान है, आप लोग एक बाद हमेशा याद रुखिए, कोई भी किरांती हो, पिर चाहे आपका विद्रो या फिर कुछ भी बदलने की भिक्री आओ देश में, जब तक आम नागरे किसमें सामिल नहीं होगा, कुछ भी नहीं बदल सकता है, हमार भागेदारी ना करती, तो आप भी समझते हैं कि 1857 का बिद्रो जिस तरह से फैल हुआ था, उसी तरह से फैल बना रहता, कभी हम लोग सफल ना हो पाते, जब नीचे का तबका से लेका, उपके उपर का जो भी तबका है, सब एक होकर बदलाओ की फिक्रिया में सामिल होते ह तब ही हम लोग आगे बढ़ पाते हैं, ठीक है? आगे चलते हैं हम लोग, करांती कारी योद्धों से जन्ता की बारी चती हुई, आरती कटना या जिलने पड़ी, पुरसों के मोर्चे पर चले जाने के बाद, घरी परिवार और रोजी रोटी की जिम्मेदारियां औरतों क पर आपड़ी, देश की आवादी के एक बड़ी हस्ते कोई ऐसा लगता था कि किरांती के सिलसले वहांगे बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि 1791 के समिधान से सिर्फ अमीरों को ही राजमितिक अधिकार प्राप्त हुई थे, लोग राजमितिक क्लमों में अड़े जमा कर स जो अब इस राजमितिक समू का अठा बन गया था, इस पूरी अउधी में महिलाएं भी सक्रिय थी, उन्होंने भी अपने कलब बना लिये थी, इस सद्याय के खंड चार में आप उनकी गतिविदियों एवं मांगों की बारे में और जानेगे, जैकोबिन कलब के सदस मुकत समाज के कम समर्द हिस्से से आते थे, इन में छोटे दुकामदार कारियर जैसे जूता बनाने बाले, पेश्टी बनाने बाले, घड़ी साज, छपाई करने बाले, नौकर, बद्धिहाडी मजदूर सामिल होते थे, उनका नेता मैक्स, मिलियन, रोवेस, पेयर था, जैकोब से घुटने तक पहनने वाले, ब्रीचेस, घुटन्या पहनने वाले, कुलीनों से खुद को अलख करने के लिए किया था, यह ब्रीचेस पहनने वाले, कुलीनों की सत्ता सवाप्ती का कियलान का उनका तरीका थे, सौक, कुलोद, बिना ब्रीचेस बाले दंपती, देखिए, कॉन्वेंट यह आपका धार्मिक जीवन को समय पर समूग की इमारित होती थी कॉन्वेंट ठीए नानीन बाले लिबर्टी सुतंत यह किसी महला का लाकार द्वारा रचित दुलब चित्रों में से एक है किरांतिकारी गटना किरम के बाद महलाओं के लिए यह संभव हो गया कि वेस्थाफिश चित्कारों के साथ पिसी प्राफ्ट कर सके और हर दो साल में लगने वाली सैलोन नामक नुमाईज में अपनी चित्रों को पिदर से कर सके यह तस्वीर सुतंता की नारी रूपक है अर् प्रूबिनों को सो कुलोथ के नाम से भी जाना गया है जिसका साब्दिक अर्थ हुता है बेना घुटनने वाले सौन कुलोथ पुरस लाल रंग की टोपी भी बहनते थे जो सदन तक अपिदीख था इस समय लेकिन महलाओं को यसा करने की अन्मती नहीं थी सन 1792 में सन 1792 की गर्मियों में जिकोवीनों निखात पदार्तों की मैंगाई एवं आभाव से नाराज पैरिस भासियों को लेकर एक विसाल हिंसक विद्रों की योजिना बनाई दस अगस्त की सुबह वर उन्होंने टियो लेगी की महल पर धावा बोल दिया राजा की रक्षकों को मार डाला और खुद राजा को कई घंडों तर बंदग बनाया रखा बाद में असेमली ने साही परिवार को जील में डाल दीने कभिस्ताव पारिक किया नई चुनाव कराई गए और 21 बर से अधिक उम्मभाले सभी पोलसों चाहे उनकी सब उनके पा 21 सेप्टमबर 1792 को इसने राजतंत गांत कर दिया और फ्रांस को ये गरतंत गोसित कर दिया जैसा कि आप जानते हैं कि गरतंत सरकार का वहरूप है जहां सरकार और के प्रमुकों का चुनाव जनता करती है ये बंसानुगत राजसाही नहीं है आपको चन गरतंतिक देसों के के बारे में जानकारी प्राप्त करने की एकोसिस करें तो देखें कि भी कभ और कैसे गरतंत बने याद रखिए आप लोगोंने जो कक्छा अट्वी की कक्छा अट्वी की आपकी सामाजिक व्राजनितिक जीवन भाग थी वो कक्छा नौवी की जो आपने अभी लास्ट में लोगतंत्रिक सामा लोगतंत्रिक राजनिती फश्ट पढ़ा है इसमें आपने राजतंत लोगतंत क्या होता है इसके बारे में विस्ताहर से पढ़ा ह हुगा है तो हाँ जाकर आप लोग पढ़ लें गड़तन्त में मतलब गड़ यानि कि लोगों का कि भागेदारी और राजसाही का मतलब सीधा सा है कि उसमें लोगों कि भागदारी ना रखते हुए राजा का चुनाव राजा ही करेगा फिर एक तरह से आप लें लीजिए कि राजा का बेटा राजा बन जाता है यानि कि राजसाही उसमें रहती है राश्तंत गड़तंत लुई 16 वे कुनवाल नियाले द्वारा देश द्रोव 11 में मौत की सजा सुना दिए एक कि तेनवरी 1793 को पैलेट डी लोग कॉन कॉर्ड में उसे सारीनेक रूप से फांसी दे दिए जल्दी रानी मेरी एंतुएनेट का भी वही हस्त हुए देश द्रोव अपने देश या स सरकार से विश्वासगात करना आपका देश द्रोव कहलाता है ठीक है आपके देश में भी अभी वारत देश में भी यह देश द्रोव का काफी चर्चा में सब्द रहा है अभी 2019 भी कर्यों ठीक है तो याद रखिए लेकिन आप क्या दूसरी परिवेक्ष में चर्चा में रहता है आप देखिए हमसे बेतर पाकिस्तान की कानून विवस्ता मुझे लगता है ठीक है अभी नवासरीव का आपने देखा हुआ पनावापी परस में नाम आता है उतने तुरंत पत से हटा दिया जाता है जिल में समझ रहे हैं तो मुझे पाकिस्तान की कानून विवस्ता ठीक लगी कि मतलब चलिए उस पर पनावापीबल्स में नाम आया तुरंत उने हटा कर जेल में डाल दिया आतंक राज सं 1793 से 1794 तक के काल को आतंक का यूग कहा गया है समय रोवेस्पेयर ने नियंतन एवं धन्व की सकती नहीं थी अपनाई उसके हिसाब से गरतंत के जो भी सत्रू है थे खुलीन एवा बादरी अनराजनितिक दलों की सदस उनकी कारिसली से आर सहमती रखने वाली पायटी सदस उन सभी को विरपतार कर जेल में डाल दिया गया और एक क्रांतिकारी नियालय द्वारा उन प्रे वाली मसीन था जिस पर रखकर अपरादी का सिर धर से अलग कर दिया जाता था इस मसीन का नाम इसके विसकारक डॉक्टर गिलोटिन के नाप पर पढ़ा था इस तरह से अगर अपने आइकाद नेता का विश्टाचारी का सिर कलम कर दिया जा तो डरेंगे कि लोग दमाना लग जाए तो देख सकते हैं किस तरह से सजा दी जाती थी रोवे स्फेयर सरकार ने कानूर मना कर मजदूरी इवं कीमतों कोड की अधिकतम सीमा तर कर दिया गोस्त एवं पावरूटी की राशनिंग कर दिया गया किसानों को अपने अनाज सहरों में ले जाकर सरकार द्वारा तैक कीमतों पर बैचने के लिए बाद कर दिया गया अब एक चक्रित महगी सप्रेदाटे के इस्तेमाल पर रोक लगा दिया गया दिया गया सभी नाग्रेकों के लिए साबुत ग्यों से बनी और बरावरी का पितीक माने जाने वाले समता रोटी खाना अनिवार क के स्थान पर अब सभी प्रांसी सी पुर्सुन एवें महलाओं को सित्थो एन यानिकी नाग्रेक का नाम से समझोदित किया जाने लगा चैर्चों को बंद कर दिया गया और उनकी भावनों को बैरक या फिर दप्तर में बदल दिया गया रोवेश पेरम ने अपनी नीतियों को इतनी सक्ति से लावू पिया कि उसके समझ तक भी तरही तरही करने लिए अंत्ता जुलाई 1794 में नियाले द्वारा उसे दोसी ठहराए गया ग्रफतार करके अंगले ही दिन उसे गिलोटिन पर चड़ा दिया गया यानि कि इसका भी रा आतिकारी पत्कार केमिल डैस्मो लिंस ने 1793 में याले लिखा इसके कुछ ही दिनों बाद आतंक राज के द्वारान उसे भासी ने दी गया है कुछ लोगों का मानना था कि सुतंता एक सिसू के समान है जिसे परिपक होने तक अनुसासन की अवस्ता से गोजना आवस्त परस कुछ और है सुतंता सुकसांती है बेवेक है समानता एवं नया है या अधिकारों का गोश्णा बत्त है आप अपने सभी दोस्मनों को सेरिकार देना चाहते हैं क्या इससे बड़ी मुर्यकता हो सकती है क्या किसी एक बेक्ति को उसके दसियों सगी संबंदियों को दोस्मन बनाये बिना फासी के तक्तितप लाना संभाव है शाथ परवरी 1794 को रोबे स्पियर ने कर्मेंशन में भासर दिया जोला मौनी तेर यूनिवर्सल बर्सल अकबार में छपाथा उसी भासर का एकन से लोकतंत को इस्थापर और सुद्रण करने के लिए समिधान सम्मत सांतिप नूर्सासन के लिए हमें सबसे पहले अत्याचारी निरंकुस्ता के विरूत सुदंता की लड़ाई को अंतिम परनेती तक पहुंचाना होगा गरतंत के गहरे लोग एवं बाहरी दुस्मनों का विनास करना आवस्सक है अनता हमको नश्ट हो जाएंगे किरांती के दौर में लोगतांतिरिक सरकार आतंक का सहारा ले सकती है आतंक को बस कठोर तुरंता और अनम्म नया है जिसका प्रयोग पित्भूमी की अब त्यावस्तिक जरूतों को बुरा करने के लिए किया जाएगा आतंक के जरिये सुदंता के दुस्मनों पर अंकुस लगाना गरतंत के संस् शलते हम लोग आगे चित देख लिए 11 चित करांतिकारी सरकार ने अनिक पिकार से जंता की वफादारी हासिल करनी चाहिए उनमें से एक इस पिकार के उस्तवों का पायर जन था एक औरों में इतिहास की आवा को संपोसित करने के लिए प्राची निवनान बरौम की सबताओ के पितीकों का इस्तिमार किया गया मंच के बीचों बीच बने पायोन पर टिकाव ग्लास्तिक की मंदप आपका आश्थाई सामक्री का बनाओ जिसे अब जब चाहिए दोड़ा जा सकता कि चलते हैं हम लोग बैरेक्ट्री सासिक प्रांज जिकोविन सरकार के पतन के बाद मद्वर के संपन तबके के पास सत्था आ गई थी अप्री नई समिधान के तर संपत्ती ही न तबके को मताधिकार से बंचित कर दिया गया इस सम्मिदान में दो चुनी गई विधान परिश्दों का प्रावदान था इन परिश्दों में पांट सदस्वाली एक कारीपालिका यानि की डिरेक्टरी कुन्यवत किया इस पर आउदान के जरीए जिकोविनों के सासनकाल वाली एक बैक्ती के अंदरित कारपारिका से बचने की कोशिस किये लेकिन डिरेक्टरों का जगड़ा अक्सर विधार परिशंदन से होता है और तब परिश्द उन्हें बरकास्त करने की चिष्टा करती है डिरेक्टरी एक राजनितिक आईस्थरता ने नौ सेनिक यानि की सेनिक ताना सार नेपुलियन बोनापार्ट के उदय का मार्ग इससत हुआ सरकार के स्वरोग में इन सभी प्रिवत्नों के दोरान सुदंता जिदी सम्मत समानता और बंदुत पेरकादर्स बन रहे इन मौलों ने आगामी सदि में न ससरок फ्रांस पर्किव। इउडरोप के राजनितिक आंदुलोनों को भी पेरिद किया क्या महलाओं के लिए भी करांथी हुई ये समय है क्या महलाओं के लिए करांथी भी समय महनत तो देखो भांए करने पड़ेगे आप सोचो बिना महिनत के कुछ वन्या है तुम बसके लिए याद रखिए मुझे लगता है कि अधिकतर लोग सिविल सही सर्विस की तयारी से मजाग करते रहते हैं मैं अभी कल फेस्बूक खोल रहा था वैसे मैं चलाता नहीं फेस्बूक कभी तो आए तो मैं देख रहा है कि लोग one day मतलग तयारी करें तुम्में questions का पता रहना चाहिए कि प्रेलिन से में किस तरह का questions रहता है तो अधिकतर लोगों पाज question paper ही नहीं है syllabus ही नहीं होनके सामने पर आपको पता होगा ही मैंने लिए mazing सबी कुछ आपके 2011-2019 तक कि सभी questions paper वो लग दिकार दिए गए से लेवर, MPPSC, MPPCS, सब और जो भी आपके NCEIT जरूरी हैं वहाँ डाल दे गएंगें तो आप लोग questions paper देख लिया करिएगा, कई लोग पोस्ट करते हैं वहाँ one day exam वाले questions कि गांधी का जनम कब दा, अरे भाई ये काम खतम इनका हो गया है, ये तो आप one day exam में भी नहीं पूछे जा रहे हैं, questions जिस तो रहे किसार आप में देखा होगा, तो pattern अच्छे से बदल चुका है, आप भी बदल जाइए इस किसार, वर्साय की और कूच करती पेरिस की वालते, ये चित 5 अक्टूबर 1789 की घर्नाओं के कई चित्रों में से एक है, उसी दिन महलाएं पेरिस से वर्साय जाकर राजा को उपने साथ लेकर लोटी थी, महलाएं शुरूं से फ्रांस उनकी भागेदारी, किरांदीकारी सरकार को उनका जीवन सुधार नहीं तू, ठोस कदम उठाने के लिए पिरित करेगी, तीसरे एस्टेट की अधिकांस महलाएं जीवका निर्वाय की लिएक काम करती थी, बेसुलाई, बुनाई, कपरों के दुलाई करती थी, बाजारों म कुलीन, कुलीनों की लड़कियां या पिर तीसरे एस्टेट के धनी परिवारों की लड़कियां ही कौनमेंट में पढ़ पाती थी, इसके बाद उनकी साधी कर्दी दी जाती थी, कामकाजी महलाओं को अपने परिवार का फालन फूसन भी करना पड़ता थी, जैसे खाना ब अपने हितों के हिमाले हिमायत करने उन उन पर चर्चा के लिए खुद को के राजमितिक किलब सुरू किया और अखवार निकाले, फ्रांस के विविन नगरों में महलाओं की लगभग साथ किलव अस्तित में आये, उनमें से दा सोसाइटी ओफ रिवू लिसनरी एंड रिप महलाओं के जीवन में सुधार लाने वाली कुछ कानून लाओं की हिए सरकारी विद्यालायों की इस्थापना के साल इस सभी लड़कियों के लिए स्कोली सिक्षा को अनिवार बना दिया अब पिता उन्हें उनकी मर्जी के खलाब साधी के लिए बात नहीं कर सकते थे साधी को स्वेक्षिक अनुबंद माना गया और नांगिरिक कानून के थे उनका पंजीकन किया जाने लगा तलाक को कानूनी रोप दे दिया गया मर्द और दोनों कोई इनकी अर्जी देने का अधिकार दिया गया है अब महला है व्यवसाहिक पे सिक्षण ले सकती है कलाकार बन सकती थी और मोड चोटे-मोठी व्यवसाहिक चला सकती थी एक बात आप समझे तलाक कानून को फ्रांस में कब देखिए 1792 की करीब कानूनी अधिकार मिल चुका था अठारा सो की करीब और आप देखिए अपने वारत में 2020-2020 में जाकर मिल रहा है कानूनी अधिकार और अभी भी लड़ाई चली रही है समझ सकते हैं तो यही तो पिछड़ने का कारण बंदा है फिर भी राजनितिक अधिकारों के यह महला हैं संगर्स जारी रहा महलाओं का आतंकराज के दोरन सरकार ने महलाओं के लवों को बंद करने की और उनकी राजनितिक गतिविदियों पर पितिवन लगाने वाला कानून लागू किया कई जानी मानी महलाओं को गरभतार कर लिए गया और उनमें से कुछ को भासी पर चड़ा दिया गया मतादिकार और समान बेतन के लिए महलाओं का अंदोलन अंगली सदे में भी अनेक देशों में चलता रहा मताधिकार का संगयव 19.20 सदी के अंद एबं 20.20 सदी के पहरम तक अंतराश्टिये माहनव मताधिकार आंदोलन के जरी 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 रहा करांतिकारों कारी आंदोलन के द्वारान फ्रांसीसी महलाओं की राजनितिक सरगर्मियों को बेरकिस्मिती के रूमें जिंदा रखा ले अंतदा 1946 में फ्रांस की महलाओं ने मतादिकार हासिल कर लिया करांतिकारी महला ओलंप दे भूज का जीवन याद रखिए इस तरह से आख लूम नाम याद रखा करिएगा अपने सुतंता संग्राम में जिन महलाओं की भूमिकार रही है क्योंकि जब आप आप आंसर राइटिंग लिखते हैं तो इन्हें उदारन की रूम में उतमें एक्जांबल की रूम में डाल दिया रही है इससे आपका आंसर होता है जो प्रभावसाली लगने लगता है ठीक है ओलंपदा देगूज क्रांतिकाली फ्रांस की राजनितिक रूप से सक्रिये महलाओं में सबसे महत्मूर थी उन्हें समिधान पुरो सेवं नागरिक अधिकार गोशनापत का विरूद किया क्योंकि उ इसलिए उन्होंने सन 1791 में महलाओं नागरिक अधिकार गोशनापत त्यार किया जिसे महराणी और नेशनल असेम्बली के सदस्टों के पास यह मांग करती हुए विजा कि इस पर कारवाही की जाए सन 1793 में ओलंपदे गूज ने महला किलमों को जबजस्ती बंद करने के लिए जिकोविन सरकार की आलोचनागी उन्पर नेशनल कर्वेंशन तोरां देश त्रोहों का मुकदमा चलाए गया इसके तुरंद बाद उन्हें हासी पल लड़कार दिया गया ओलंपदे गूज के गोषणापत्त में ओले कि कुछ मूलपूत अधिकार थे ये नहीं भी देख लेते हैं औरत जर्मना स्वतन थे यानि कि औरत जर्म से स्वतन थे और अधिकारों में पुरुष के सवान है सभी राजिंतिक संगटनों का लक्ष पुरुष एवं महलाओं के ने सर्गेक अधिकारों को स्वतन रख्चित करता है ए अधिकार सुतंता संपत्ती सुरक्षा सबसे बढ़ कर सोसंट के पिती रूट का अधिकार है समग संप्रभूता के सुरूत राष्ट में नहीं थे जो पुरुष एवं महलाओं के संग के सिवाय कुछ नहीं है कानून समान सामान एक्षा की अभिव्यक्ति होन चाहिए सभी महला एवं पुरुष नागरिकों का या तो प्यक्ति का तुरूप से या पर अपने पिती निदियों के मात्याप से बिधी निर्मान में दखल होना चाहिए या सभी के लिए समान होना चाहिए सभी महला एवं पुरुस नांगरिक अपनी योगता एवं पितिपा की बलपर समानूप से या पिर बिना किसी भेदवाव के हाल तरहें कि समान वा सारविनिक पत के हगदार हैं कोई महला अब बाद नहीं है वाविदी सम्मत पिक्किरिया द्वारा अपराद अपरादी ठेराई जा सकती है गिरपतार और नजरवंद भी की जा सकती है पुर्सों की तरह महलाओं महलाएं भी इसका ठूर कानून का फालन करें बेकारी की दुकान प्रकतार में महलाएं सन 1793 में जिकोविन राजनितिक सोमिद ने इस आधी आधारों पर महला किलवों को बंद करने का अड़ेट है उचित ठेला क्या प्रक reciprocal ने गरेलुकार पुर्सों को सौपाय च्या प्रक्कीती ने बच्चों को दूद बलाने के लिए हमेशन दिय नहीं प्रक्कीती ने पुरुस से कहा पुरुस बनो सिकार किसी राजनितिक कर्टब यह तमμहारा समराज पर किती ने महला सिखा इस्तरी बनो ग्रहस्ती के काम करो मातत के सुखदायत यही तुमारी कार है पुरस बन्ने की इक्षा रखने वाली महला है निरद लज्ज हैं क्या जिम्मिदारी का उचित बटबारा हो नहीं चुका है फिर आपका दास्पिता का उन्मूलन फ्रांसेशी उपने वेसों में दास्पिता का उन्मूलन जेकोविन सासन के करांती कारी सामाधिक सुखदायोरों में से एक था कैरीबियाई उपने वेस मार्टिनिक गोडिलो और सेन डोमेंगो तमाको नील चीनी एवं कौफी जैसी बस्तुओं के मात्मून आपूरती करता था आप अरचित एवं दूर देश जाने बद और काम करने के पिती यूरोपियों की अनिच्छा का मतलब था बागानों में सरम की कमी इस कमी को यूरोप अफीका एवं अमेरिका के बीच त्रिकोणिये दास ब्यापार द्वान पूरा किया गया दास ब्यापार सत्रवी सदादी में शुरूँगा और फ्रांसेसी सौधागरों बौर्दे या पर नांते बंदरगाह से अफीका तटपर जहाज दे जाते थे जहां भी इस्थानिये सरदारों से दास करिएते थे दासों को दाग कर हद कडियां डाल कर अटलांटिक महासागर के पास केरिवियाई देशों तक तीन माही की लंबी समुद्री यात्रा के लिए जहाजों में ठूंस दिया जाता था ठूंस दिया जाता यहां आप समझ सकते हैं उनकी इस्तिती के बारे में दासों की वहाँ उन्हें बागान मालिकों को बेंद दिया जाता था दासरम के बल पर यूरोपिये बाजारों में चेडी कॉफी नील की बढ़ती मांग को पूरा करना संभव हुगा बोड़दे और नांते जैसे बंदरकार फलते फूरते दास ब्यापार की कारणी समर्द बने गए चित देख रहे हुए आप लोग 14 दास मुक्ती सं 1794 को इस चित में दासों की मुक्ती का दुरन है सीश पर तरंगे बेनर का नाराय मनुस के दिकार नीचे अविलेक कहता है गुलामों की मुक्ती एक प्रांसी सी मैला अफिल की एवां अमेरिका इंडियन दासों को यूरोपीय कपड़ी देकर उन्हें सब्ब बनाने की चेश्ठा कर रही ही हमारे आभी आपके जो अंग्रेश थे यही बोलते थे कि हम लोग असब हैं और हम लोगों को सब्ब बनाने के लिए आये हुए ह अठारवी सदी में फ्रांस में दास पता की जाना निन्दा नहीं हुए नैशनल असेमली में लंबी वैस्ट हुई बैक्ती के मूलभूत अधिकारों उपने वेसों में रहने वाले प्रजा से समस्त फ्रांसी सी प्रजा वुपदान किये जाए या नहीं परन्तु दास ब्यापारत पर निरपर ब्यापारियों के विरोध के भैसे नैशनल असेमली है में कोई कानून पारिद नहीं किया लेकिन अंत्ता सन 1794 में कन्वेंसन ने फ्रांसी सी उपने वेस में सभी दासों की मुक्ती का कानून पारिद कियो परिया कानून एक छोड़ी सी अवधी तक ही लागू रहा दस बादवाद दस सालवाद नैपोलियन ने दास पिता पुना सुरू कर दी बागार मालिकों को अपने आर्थिक साधने के लिए अफी की नेग्रो लोगों को गुलाम बनाने की इस्तिन था मिल गई प्रांसिसी उपने वेशों से अंतिम रूप से दास पिता का उन्गूलन 1848 में निग्रो ये आपकी अफीका में सहारा रेगिस्थान के दच्छन में रहने वाले इस्तानी ये लोग थी यह अपमान जनक सब्द जिसका अपकरा इस्तिमाल नहीं किया जाता है ठीक है क्या राजनीती लोगों का पहनावा उनकी बोल्चार अत्वा उनकी द्वारा पड़ी जाने वाली पुस्तिकों को बदल सकती है सन 1789 के बाद की वर्सों में फ्रांस के पुरुस महलाओं वे उन बच्चों की जीवन में ऐसे अनेक परिवर्तन आये करांतिकारी सरकार ने कानून मना का सुतन्ता एवं समानता के आदल्सों को रोजाना की जिन्दगी में उतारने का फ्रेयास के बास्टील के विद्वांस के बाद सन 1789 की गरिमियों में जो सबसे महत्पून कानून अस्तित में आये वह थापका सेंसर अधिकारियों द्वारा पास की जाने के बादी पिकासित या मंचित किया जा सकता है आप भी सुनते हैं वीवी कि आपकी कोई बुक्स होती है या मोवी होती है तो वो पहले सेंसर बोड में जाती है वो जब अपरूबल देता है यानि की सोईकिते देता है उसके बाद ही उसे पेकासित किया जाता है परन्तु अब अधिकारों के घोशनापत ने भासर एवं अभी व्यक्ति की सुतनता को नैसरगी अधिकार गोसित कर दिया पैडाम स्वरूप फ्रांस के सहरों में अखवारों परचों पुस्तकों एवं चपी हुई तश्वीरों की बाढ़ा की जहां से वह तेजी से गाउं देखात तक जा पहुंची उनमें फ्रांस में घड़ रही घड़नाओं एवं परिवतनों का ब्यवरा उन पर टिपड़ी होती थी फ्रेज की सुतनता का मतलब यह था कि किसी भी घड़ना पर परस पर विरोधी विचार भी बैखत किया जा सकें प्रेंट माध्यम कव्योकर की एक पक्ष ने दूसरी पक्ष को अपने देश्टी कोंड से सहमेत कराने की कौसित की नाटक संगीत और सभी जुलोसों में असंकलों जाने लिए सुतंता और न्याय के बारे में राजनितिकों बदार सुनेकों की पंडित पूर्ण लेकन को समझने और उससे चोड़ने का या लोग पिलिए तरीका था क्योंकि किताबों को पढ़ना तो मुट्टी भर सिक्षितों के लिए समभ यानि कि यहां इस तमय लोग पढ़ लिख जिसका इस्तेमाल वोटापा गटाने के लिए किया जा सकता अग्या चितकार द्वारा बनाएगा चित 1790 अग्या चित न्याय के विचार को भीवार में बदला चाहता था हे आपका मरा जंता को संभूदित करती हुई लुई लियू पोल्ड बाईली रचिद्-चित यह आपके यहां से संभूदित रहे हां इससे अध्याय से मरा की बारी में आपको क्या याद है इसके इरदेगे जिर्द मोजुदर्स का बाईडन कर सकते हैं तो इस सद्याय का चाहरण क क्या है 1804 में नेपोलियम बॉनापार्ट ने खुद को फ्रांस का स्मराट अपनाशua के पार्ण का नेपोलियन और बॉना पार्ट फ्रांस का समराट। उसने पड़ोस के यूरोपिये देशों की विजय यात्रा सुरू की पुनारने राजवन्सों को हटा कर उसने नए समराज बनाए उनकी बागडोर अपने खांदान के लोगों के आतों में दे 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 नैपोलियन खोद को यूरोप के आधुनी करण का अगदूत मानता था उसने निजी संपत्ती की सुरक्षा के कानूट बनाए और दसमलोपते दिपर आधारित नापतौल की एक सम्मान पेनाली चलाई सुरू सुरू में बहुत सारे लोगों को नैपोलियन मुक्तिदाता लगता था और उसने जनता को सुतनता दिलाने की उमीद रुख थी पर जल्दी उसकी सेनाओं को लोग हमलाबार मान न लेगी आखिर कार 1815 में बॉटरलू में उसकी हार हुई यूरोप के बाकी हिसों में मुक्ति और आधुनी कानूनों को भेलाने बाले उसके करांती कारी उपायों कासे उसकी वित्यू के काफी समय बाद सामने है देखिए चित 78 आलपस पार करता नैपोलियन डेविड द्वारा बनाए गया चित यह आपकी नहीं कहानी सुनी होगी कि आलपस परवत इतना उच्छा था कि लोग उसे पार नहीं कर पाते थे नैपोलियन बॉनापार्ट की कहानी सुनी होगी ठीक है जब वो जाता है उस साल पस परवत की चड़ाई करने के लिए तो आप कोई बुड़ी महला मिलती है और तो वो कहती है क्यों मर नहीं आया हुए हो सुनी है कहानी के नहीं अगर सुनी हो तो कमेंट वॉक्स में ऐसे लिए और नहीं तो कहते हैं कि वो उस बुड़ी मा को हार पहना देता है अपने गले सुपार कि तुमने बता दिया तुमने मजे हिम्मत दी और वो बढ़ता जाता है वो कहते हैं कि उसके सेने पूंचते है कि आलपस परवस कितने दूर है अभी तो वो कहता कि अभी नहीं अभी आएगा हम बता देंगे तुम लोगों को वहां से तुम लोट जाने लेकिन कहते हैं कि आलपस परवस चड़ जाता है उसके बाद उसके सैंडिक पूंचते हैं तो सब सेनिकों को हैरानी होती है इसके बारे में आपपको कई काहनी भी सुनते हैं कि कोई मैडक था वो एक बहार पर चड़ रहा था ये कुबै इसे बहार निकलने की कौ शाज़ कर रहा था तो वो बहरा था और सब चला रहे थी मर जाओगे, मर जाओगे, उसे लग रहा था कि हिम्मत दे रहें, कि चलो चलो तुम चड़ जाओ, दो वो चाड़ जाता है, सफल हो जाता है, तो इसलिए तो कहा जाता है, कि लोगों की बातने सुनना बंद कीजिए, क्योंकि लोग आपको हिम्मत देने की वज़ाए, हिम्मत सदी में फ्रांस से निकलगा बाकी यूरोब में फेले और इसके कारण वहीं सावन्ती विवस्था का नास हुआ उपने वेसी समाजेओं ने संप्रभू राष्ट राज की स्थाफना की अपने आंदोलन में दास थी मुक्ती के व्यापार को नहीं परिवासा दी टेपो सुल्टान और राजा रामोराय करांथी कारी फ्रांस में उपचिब विचारों से पिड़ा लेने वाले दो थोष उधारन थे राजा रामोराय उस समय उरोब में फेल रहे नए विचारों से प्रभावित होने वाले में से एक थी फ्रांसेसी करांती के बाद जुलाई करांती में उनकी कलपना को नई दादी फ्रांस में 1830 में हुई जुलाई करांती के बारे में जानने के बाद वह और किसी चीज़ के बारे में बात ही नहीं करते थे हाला कि एक गटना के कारण बेउंदनों लंगड़ा कर चलती थी लेकिन एंगलेंड जाते हुए केप टाउन में वह जित करने लगे कि उन्हें क्रांतिकारी त्रंगे जंडे वाले योद को दिखाए जाए एक बात याद रखिए आपकी जो भी फीडिया पे हैं सभी टलिग्राप डाल दिए अगर आपके पास भी सिलिवर्स नहीं है तो आप लोग डाउनलोड कर लें कुश्चेंस पेपर अभी आप लोग सभी डाउनलोड कर लें मिनीमम आप लोग चार सी पांट साल कुश्चेंस लगा कि रखा करिए कोई भी कुश्चेंस पेपर याप कोई भी परीच्छा वाकी उसका सलिवर्स और कुश्चेंस पेपर होना जरूरी है इसके बिना खुछ भी नहीं होता है तो आप लोग इतना ध्यान रखा करिए पहें नॉनमर्मल से अगला ध्याइए होगा हमारा, दूसरा, एरोप में समाजबा देऊं, रोसी करांती के बारे में अम लोग पढ़ेंगे, फ्रांसेसी करांती की कहानी देख चुके हैं नवस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, NCRT कप्छा नौवी की भारत और समकाली निविस, हष्ट के नाम से जोगा की वोग सिर्फ, उसी पर हम लोग थे तो इसमें हम लोग एक चेप्टर आपकर खतम कर चुके हैं, फ्रांसेसी करांती के बारे में देख चुके थे आज हम बात करते हैं दूसरे चेप्टर के बारे में, योरोप में समाजबाद एवं रोसी करांती को देखते हैं तो याद रखिए आपको बड़े धहर के साथ पढ़ना है और कच्छा नौवी से जितनी भी आपकी बुक्स हैं कच्छा बारवी तक की आपके लिए बहुत जरूरी हैं इनके बिना कुछ नहीं हो सकता है याद रखिए अगर आप स्टेट कि स्टेट PCS की तैयारी रखिए हैं आप फिर आई एस की टी रखिए सिवन सर्विस वो कच्छा चटवी से अगर आटवी तक पढ़ने तो आपके लिए बहतर होगा अगर नहीं है आपके पार्ट टैंग तो कच्छा नौवी से बारवी तक तो आपको पढ़ना ही है सामाजीक परिवर्तन का योग पिछले अध्याय में आपने फ्रांसीसी करांती के बाद इरों में फ्यलते जा रहे सुदंता और समांता के 37 साली बिचारों के बारे में पढ़ा था फ्रांसीसी करांती ने सामाजीक सरचना के छित में अमूल परिवतन की संभावना का सूर्थपा कर दिया था जैसा कि आप पढ़ चुके हैं कि 18 सदी से पहले फ्रांस का समाज मोटे तोर पर ए एस्टेट्स और सेर्णियों में माटा हुआ था समाज की आर्थिक और सामाजीक सत्ता पर कुलीन बरन और चर्च का नियंतर था लेकिन किरांती के बाद इस सरचना को बदलना संभो दिखाई देने लगा इवरोप और डेसिया सहित दुनिया के बहुत सारे हिस्सों में बैक्तिकत अधिकारों के उस्वरूप और सामजीक सत्ता पर किसका नियंतर हूँ इस पर चर्चा छड़ गई इस समय भारत में भी राजारा मुहराय और डेरो चियो ने प्रांसी सी करांती गई महत्त का उल्ले किया और बहुत और भी बहुत सारे लोग करांती पश्चाद इवरोप की स्तितियों के बारे में चल रही बहस में कून पड़े आगे चल कर उपनिवेसों में घटी घटनाओं ने भी इस बिचारों को एक नया रूप पिदान करने में युगदान दिया मगर यूरोप में भी सभी लोग अमूल सावाज प्रिवर्दिन के पक्च में नहीं थे इस सवाल पर सबकी अलग लग राय थी बहुत सारी लोग बदलाओ के लिए तेयार तो थे लिकें वाज चायते थी कि वह रहा बदलाओ धीरे धीरे हो एक खैमा यानि कि एक पक्च समाज का अमूल पुनरगठन ज़रूरी है कुछ रूड़ी वादी थे और कुछ आपके उदार वादी या फिर आमूल परिवर्टन वादी इसे आप तो रैडिकल भी मोलते हैं समादारों की पक्च में थे उस समय के संदर्म में इन सब्दों का क्या मतलब था राजनिती की इन धाराओं में क्या फर्ट था और कौन-कौन सी बातें थी जो समान थी यहां हमें ध्यान रखना चाहिए कि इन सब्दों पर हर काल परिवेश में ही नहीं होता है यानि की बदलता रहता है है असमें ठीक है इस अध्याय में हम 19 भी सतावती की कुछ मत्पून राजनिती परंपराओं का अध्यन करेंगे और देखेंगे कि उन्होंने परिवर्टन के संद्रग में क्या असर डाला जिसके बाद हम एक ऐसी इतियासी गठना बर अपना ध्यान के अध्यित करेंगे जिसमें समाज के रेडिकल और गठन का एक गंभीर प्रयास किया गया रोस में हुई किरादी के पलस्वरोग समाजबाद 20 वी सदी का सौरूप तय करने वाले सबसे महत्पून और सकती साली विचारों की सिंखलाओं का हिस्सा बन गया तो बात करते हैं उदारवादी, रेडिकल और रोडिवादी समाजबी परिवत्तन के समलत्खों में एक समोग उदारवादीयों का था उदारवादी ऐसा रख्ट चाहते थे जिसमें सभी धर्मों को बराबर कसरमान और जगे मिले साइद आप जानते होंगी कि उस समय इउरोप के देशों में फुरया किसी एक धर्म को यी जाना मत दिया जाता था बैटेन की सरकार चर्च ऑप इंगलेंड का समर्थन करती थी और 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 इस्पैन कैथलिक चर्च के समझ तक थी यानि कि हर देश अपने अपने एक धर्म को मानता था बड़ावा देता था उधारवादी समुव बंस आधारिफ सासकों की आनेंति सत्ता के भी विरोधी थे बेसरकार के समझ चुबेक्ती मात के अधिकारों की रख्चा के पक्षिदर थे उनका कहना था कि सरकार को किसी के अधिकारों का हमल करने या पर उन्हें छेनने का अधिकार नहीं दिया जाना चाहिए आप सभी जानते हैं कि पहले इस तरह के अधिकारों का कोई मुद्द न कि नेल तो आप समझ सकते हैं कोई मतलब किसी के अधिकार कोई अपना अधिकार नहीं मांग सकता था और अधिक अधिकार नहीं अधिक धिर सॉक्य को पीझ कोई नहीं Kाम नहीं करके आप उसके पास कोई options नहीं हुआ कर देते यह समूव पिति निदित पर आधारित एक ऐसी निर्वाची सरकार के पक्ष में था जो साजकों और अपसरों के बिर्भावों से मुक्त और सूफ पिसीक्चित नियाई बालिका द्वारा इस्थापित किये गए कानूनों के अनुसार सा यह समूव लोगतंतवादी नहीं था ए लोग सारवह में वैसक मतादिकार यानि कि सभी नागरेकों को बोट कादिकार देने के पक्ष में नहीं थे उनका मानना था कि बोट कादिकार केवल संपत्तिधारियों को ही मिलना चाहिए यह आपके देश में भी होगा तो इसमें नही यह नहीं थे आपि कर नहीं नहीं कि सभी नागरेकों को बरावर काद आप दिया है यह और चाहिए आप करीव हों या המ׏रोर या अ आ सिक्छित हों आप सभी के बोट की कीमत नेधारित है जितना अमीर के बोट की कीमत है अथनी ही आपके बोट की त 보시면र शांभी है ये इसमें भागिदारी ले सके। आप सोचे अभी अगर ये हालत है हमारे देश में गरीबों की। अगर उन्हें बोर्ट देने का अधिकार न होता, तो अभी जो नेता दो चार चुनाव में दो चार वार उनके पास हो आते हैं गरीबों के पास। पर बोलो इसके लिए भी ना यूझकि अभी तो उनके महन में लालत चैलता है तो वह जंता तक क्मसे समझता की सुनते रहेते हैं अगर वह लालत्च ही खतम हो जाता तो लोग भी ना जाते हैं वाखती सोचिये अधिकतर लोग हम सब में से क्या करते हैं कि अगर उनसे बोल लिया जाएगी सेविल सर्विस के लिए NCEIT बिल्कुल ज़रूरी नहीं तो वो नहीं पढ़ेंगी वो इसलिए पढ़ रहा है कि उन्हें पास करना है यानि कि आईएस भाइट करना है बनना है ठीक है तो इसी तरह समझ सकते हैं इसके विपरीत रैडिकल समभू के लोग ऐसी सरकार के पक्ष में थे जो देश की आगदी के बहुमत के समर्थन पर आधारित हो इन में से बहुत सारे लोग महला मतादिकार अंधुलन के भी समर्थक थे हैं वो दारवादियों के विपरीत ये लोग बड़े जमियारों को सम्मन संपन वो द्यवपतियों को प्राप्त किसी भी तरह कि विशेश अधिकारों के खिलाब थे वे निजी चमपत्ती के बिरोदी नहीं थे लेकिन केवल कुछ लोगों के पास समपत्ती के साक्यंद्रन का पर रोलब जिरोड करते थे आप इसी इस तरह से लेग सकते हैं कि एक आपके चित में एक बहुल वाधी यानि कि भहुँसंख्याग जाती है और एक अलम संख्याग जाती है तो आप लोग चिसके पास बहुमत है यानि कि कि बहु संक्या थे उसके पक्ष में समर्थन करें उसका समर्थन करें तो यह आप लोग रेडिकल समगों के लोग थे अगर हम लोग रोडी बादी तब का की बात करें तो रोडी बादी तब का रेडिकल और गुदारवादी दोनों के खिलाब थे मगर फ्रांसेसी किरांती के बाद तो रोडी बादी भी बदलाओ की जरूर्वत को सुरिकार करने लेगे पुराने समय में यानि की अठारवी सतापदी में रोडी बादी आम तोर पर परिवर्थन के विच्चारों का बिरोध करते थे लेकिन 19 सदी तक आते आते बेज भी मानने लगे थे कि कुछ परिवर्थन आउसक हो गया परन्तुए चायते थे कि अतीत का सम्मान किया जाए अर्थात अतीत को पूरी तरे ठुपराया ना जाए वो बदलाव की पिक्रियत धीमें हो प्रांसीसी किरांती के बाद पैदा हुई राजनेतिक उतल पुतल के दौरान सामाजिक परिपत्तर परकेंदित इन विद्विद विचारों के बीच काफी टकराव हुआ उन्नीस भी सदी में करांती और राठी कायंतरन की विवेन कोशिसों ने इन सभी राजनेतिक धाराओं की सिमाओं रो संभावनाओं कुष्पष्ट कर दिया बात करते हैं उद्दोगिक समाज और समाजीक परिवतन उद्दोगिक समाज और समाजीक परिवतन यह राजनित्ति रोज्ञान एक नई अपकी गोतर थे यह दो गहन सामाजी के वुम आर्थिक बदलाओं का था यह ऐसा समय था जब नई सहर पस रहे थे नई नई उद्धोग विक्षित विक्षित हो रहे थे रेलीवी का काफी विस्तार हो चुका थे इस समय उद्धोगी कि प्रण ने औरतों और आदमियों और बच्चों सब को कारखानों में ला दिया था काम के गंटे यानि की पाली बहुत लंबी होती थी और मजदूरी बहुत कम थी बेरोजगारी आम समस्या थी इस समय ठीक है आप ही सुचते हैं अभी भी आप लोग देखते हैं अभी कोरोन आ वो हैरस के टैन यो भी उत्तर पिदेश ने जो आट गंटे का का भूता था उसे बढ़ा कर आरेगंटे कर दिया गया बेतन वहिए जो पहले मिलती थी वही बेतन है लेकिन उनका काम बढ़ा कर बढ़ा दिया है काम के गंटे यो भी थे मतादीकार की बात करें तो मतादीकार अंदुलन वोट लालने का अदिकार पाने के लिए चलाए गया अंदुलन आपका मतादीकार अंदुलन कहलाता है वद्दोगीक बस्तूओं की मांग में गेरावट आजाने पर तो बेरोजगारी और बढ़ जाती थी, सहर तेजी से वर्षते और फैलते जा रहे थी, इसलिए आवास और साफसफाई का काम भी मुस्किल होता जा रहा थी, उदारबादी और रेडिकल दोनों ही इन समस्याओं का अलग होजने की कौसित कर रहे थी, नेखिये उसे, 19-20 सितापदी के मद्दे लंदन के गरीवों की दसा, उसी समय के एक बेक्ती की देश्टी से, यह आपका कहां से लिया गया चित, हेनरी मेंड में ही यह लंदन लेवर एंड लंदन पूर 1861 की बनाएगा, देखिये, यानि की तब से गरीवी चली आ रही है, ना तो अभी तक खतम हुई है, और ना तो आसा अभी तक दिख रही है, कि अभी इसे खतम हो जाएगी पूरी तरह से, लगवक्त सभी उद्धो ब्यक्तिगर स्वामित में थे, और बहुत सारे रेडिकल और उपुदारवादियों के पास भी काप्री संपित्ती थी, उनके यहां बहुत सारे लोग नौकरी करते थे, उन्होंने ब्यापार या फिरुद्धोगिक वेवसायों के जड़िये, धन दौलत एकट्टा की थी, इसलिए वाई चाहते थे कि तरह के प्रयासों को जान्दा से जान्दा बढ़ावा दिया जाए, उन्हें लगता था कि अगर मजदूर, सवस्त हो और नागरिक पड़े लिए, तो इस वेवस्ता का भरबूर लाब लिया जा सकता है, ए लोग जनमजात मिलने वाले सतंता दी जाए, तो गरीबों को रोजगार मिली, और जिनके पास फूजी है, उन्हें बिना रोक्तों काम करने का मौका दिया जाए, तो समाज तरक्की कर सकता है, इसी कारण 19 सती के सुरुवाती दस्कों में समाज परिवतन के इक्चुद, बहुत सारी कामकाजी, इस्तरी पुरुस, उदारबारी और रैडिकल समभूओं बापाइटियों के इसके गोल बंद हो गई थे, आप इसे इस तरह से ले सकते हैं, इसमें कोई सक नहीं है, यगर व्यक्ति स्वस्थ होगा, और सेचिक होगा, तो हमारे देश की उन्नती में, और उसकी भी व्यक्तिगत उन इसके लिए सबसे पहले मानौपुंजी ही उपलग्द होती है, लेकिन मानौपुंजी को उपलग्द, यानि की उत्वादन करने के लिए इसमें आपका स्वास्थ, सेक्षिक, पिसेक्षण ज़रूरी रहता है, तभी आप एक अच्छी मानौपुंजी पैदा कर सकते हैं, यूरोब में 1815 में जिस तरह की सरकारें बनी उनसे चुटकारा पाने के लिए कुछ राष्टवादी, उदारबादी और रेडिकल अंधुलन कारी करांती के पक्ष में थे, फ्रांस, इटली, जर्मनी और रूस में ऐसे लोग करांती कारी हो गया, और राजाओं के तक्था पलट कप्रियों प्रयास करने लेगे, राष्टवादी कारी करता क्रांती के जरिये, ऐसे राष्टों की स्ताफना करना चाहते थे, जिन में सभी नांग्रेकों को समान अधिकार पराप्त हो, 1815 के बाद इटली के राष्टवादी गिस से पे बिजीनी निये ही लक्ष परा अब बात करते हैं, यूरोप में समाज का समाजबाद का आना, समाज के पुनर अगठन की संभाव ना, संभाव तो सबसे दूर गामी दृष्टी पितान करने वाली बिचारदारा समाजबादी थी, 19-20 सदी के मद्द तक यूरोप में समाजबाद एक जाना पहचाना बिच समाजबादी निजी संपत्ती के विरोधी थे, यानि बे संपत्ती पर निजी स्वामित को सही नहीं मानते थे, उनका कहना था कि संपत्ती के निजी स्वामित की विवस्ता ही सारी समस्याओं की जड़ है बे ऐसा क्यों मान देते उनका अरग था कि बहुत सारे लोगों के पास संपत्ती तो है जिसे दूसरों को रोज़गार भी मिलता है लेकिन समस्त्या आया है कि संपत्तीदारी व्यक्ति को सरफ अपने फायदे से मतलब रहता है यानि कि अपने प्रोफट से प्रोविट से अब रहता है वह उनके बारे में नहीं सोच चाह जो उनकी संपत्ती को उत्पादम सीर बनाते हैं इसमें आप लोग प्राइवेट कंपणी होगो लेज सकते हैं जैसे प्राइवेट कंपणी है क्या चाहेंगी कि उन्हें तो अपने अपनी संपत्ती को बढ़ाने का मकसद होता है उन्हें किसी ना तो मजदूर के जीवन सेली से मतलब रहता है ना उनकी स्वास्त सेवां से याद रखिए समाज बात जो एसी विचारधारा या सित्धानत ब्यवस्ता होती है जो समता मुलत समाज और राजिकी स्थापना पर बल देती यानि कि सब समाज का भागीदारी चाहती है जो समाज बात होता है या मुख देर समाज की आर्थिक समानता चाहता है और यह विवस्ता पूंजी बात का विरोध करता है आर्थिक समानता का समधन भी करता है आपका समाज बात आगे बढ़ते हैं इसलिए अगर संपत्ती पर किसी एक व्यक्ति के बज़ाए पूरे समाज का नेतर हो तो साजा सामाजी खितों उपर जानदा ची तरह द्यान दिया जा सकता है समाजबाजी इस तरह का वदलाओ चाहते थे कि इसके लिए उन्होंने बड़े फिर्माने पर अभियान भी चलाये कोई समाज संपत्ती के बिना कैसे चल सकता है समाजबाद समाजबाद समाज का आदार क्या होगा समाजबादियों के पास भविस की एक बिल्कुल भिन द्रिश्टी थी कुछ समाजबादियों को को ओपरेटे वियानी सामुई को उद्यम के बेक्चार में दिल चस्वी थी एंगलेंट के जाने माने उद्योपती रोवर्ट ओविन ने इंडियाना यानी की अमेरिका में एक नया समनवे निव हार्मोनी के नाम से एक नए तरह के समुदाई की रचना कप्रियास के कुछ समाजबादी मानते थे कि केवल बैक्तिकत पहले कदमी से बहुत बड़े सामुईक खेत नहीं बढ़ाए जा सकते हैं वह चाहते थे कि सरकार अपनी तरफ से सामुईक खेती को बढ़ावा दे उधारन के लिए फ्रांस में लुई बिलांक 1813-1882 चाहते थे कि सरकार पुझी बादी उध्मों की जगए सामुईक खेती को बढ़ावा दे इसे आप लोग इस तरह से ले सकते हैं एक काहों में पचाहस आदमी हैं पचाहस हों मेलकर किसी बस्तू का उत्पादन करें उसके बाद जो भी प्रोपिट हो यानि कि लाव हो उसे आपत में बराबर बराबर बाट लें ठीक है काल मार्ग्स 1818 से 1812 तक का इनका जीवन का लहता है थैंडरेट एंगल्स या आपका 1820 से 1895 तक इनका जीवन लहता है मैं इस दिशा में कई नए तरक पेश किये मार्ग्स का विचार था कि उत्दोगिक समाज पूझी बादी समाज है फैक्टिरियों में लगी पूझी पतियों का सौमित थे और पूझी पतियों का मुनापा मजदूर की महिनस से पैदा होता है मार्ग्स का निश्कस था कि जब तक निजी पूझी पति इस तरह मुनापे का संचय करते जाएंगी तब तक मजदूरों की स्तिती में सुधार नहीं हो सकता है अपनी स्तिती में सुधार लाने के लिए मजदूरों को पुझीवाद और नीजी संपत्ती परहाधारित सासन को खाल पेकना हुआ मार्थ का विस्वास था कि खुद को पुझीवादी सोसन से मुक्त कराने के लिए मजदूरों को एक अत्यंत भिन किसम का समाज बनाना हुआ जिसमें सारी संपत्ती पूरे समाज का ज्यानी की सामाजिक नेंतन और स्वामित रहे हुआ उन्होंने भविस्वादी यमिनिय की कम्यूनिस्ट समाज का नाम दिया है मार्थ को विश्वास था कि पुझी पतियों के साथ होने बाले संगर्श में जीत अंधता मजदूरों की हुआ उनकी राय में धिया समाज की ḥका समाज होने आप अभी भी देखते हैं अपने द देस में कम्यूनिसट नेताओं को तो उनकी अभी भी कमियून 1871 का चित है इस चित में मार्च वा माई 1871 की बीच हुए जन विद्रों को दसाए गया है यह ऐसा दोर था जब पेरिस की नगर परिशाद यानि की कमियून पर मजदूरों आम लोगों पेसेवरों और राजनितिक कारकरताओं को लेकर बनाई गई जन सरकार ने कबज यह उत्र उत्र फ्रानसी सी सरकार की नेतियों के वर्टे उसे आताशाद के कारण पैदावी ता यह अक्यपी प्यारीच कमियून को अंततार सरकारी टुकड़ी कुचल डाला लेकर दुनिया वर के समाजवादियों ने समाजवादी क्रांती के पूर्पीट का किरूम में इ पेरिश कम्यून को दो और चीजों की वज़े से आज भी याद रखा जाता है। एक मजदूरों के लाज जंडे का उदय इसी गठना से हुआ है। कम्यून नार्डो ग्रांतिकारियों ने अपने लिए यही जंडा जंडा चुना था। दो मार्सेस के लिए जो इस गठना के बाद पेरिश कम्यून और मुक्ति संगर्ज का पितिक बना है। वो लेकनी है कि इस गीत को मूलता उन्नी सो बातर में योदिकी रूम में लिखा गया था। यह आपका लंदन नियूज 1871 से जानकारी मिलती है। आप लोग एक समय एक तरह ऐसे साधान सब्दों में कहें। तो समाजबाद ही समाज के विकास के सिद्धान पर काम करते हैं। और पूंजी बात ही होते हैं यह आपका फ्रोफिट यानि कि लाप के सिद्धान पर काम करते हैं। ठीक है इन्हें समाज के से कोई मतलब नहीं रहता है कि हा नहीं हो रही है या उन्हें कटना ही हो रही है इससे कोड़ी फरक नहीं बढ़ता है समाजबाद के लिए समर्थन की बात करें तो 1870 का दसब आते आते समाजबादी विचार पूरे एगरोब में फैल चुके थे अपने प्रयासों में समर्भय लातने के लिए समाजबादीयों ने दुतियें इंटरनेशनल के नाम से एक अंतराख्टी संस्तावी बना ली थी इंग्लेंड और जर्मनी के मजदूरों ने अपने जीवन और कार इस्तितियों में सुधार लाने के लिए संगठन बनाना सुरूँ कर दिया था संकट के समय अपने सदस्तों को मदद पहुंचाने के लिए इन संकटनों ने कोस इस्थाबिट के और कामों गंटों में कमी तथा मतालीकार के लिए आवाज उठाना सुरूं कर दिया जर्मनी में सोसल डेमोकरिटिव पार्टी यानि की SPD के साथ इन संकटनों के काफी गहरे फिरिश्थे थे और संसदिये चुनाओं में बेपार्टी की मदद भी करते थे 1905 तक बेटेन की समाजबादियों और ट्रेड यूनियन आंदोलनकारियों ने लेवर पार्टी के नाम से अपनी एक अधर पार्टी बना लिए फ्रांस में भी सोसलेट पार्टी के नाम से ऐसी ही एक पार्टी का गठन किया यह आपके हर जगे मिल दाएंगे बारत में भी देख सकते हैं आप तो लेकिन 1904 तक यूरोब में समाजबादी कहीं भी कहीं भी सरकार बनाने में काम्याब नहीं हो पाई संसदी ये राजनीती में उनके पिती निदी बड़ी संख्या में जीते रहे हैं उन्होंने कानून बनमाने में अहम भूमिका निमाजबादी मगर सरकारों महरूडी बादियों उधार बादियों और रेड रेडी कलों कभी दबदबा बना रहा है ठीक है बात करते हैं हम रूसी करांती पर आते हैं ये उरोप के सबसे पिछड़े उद्दोविक छित्रों में से एक है रूस में यह समीकर्ण उलट देया 1917 की अक्टूबर करांती के जरी है रोज की सत्ता पर समाजबादियों ने कबजा कर लिया फरवरी 1917 में रास्ताही के पतन और अक्टूबर की घठनाओं को ही अक्टूबर करांती कहा जाता है हमारा भारत भी जबाब का आजाद हुआ तो एक तरफ हमारे पास समाजबाद था एक पास पुझी बादी वेवस्त आये थी तो हम लोगोंने दोनों का बीच का रास्ता चुना गुठ नेट पेक्च आंदोलन आपने सुना होगा ठीक है इसी से संबंदित यानि ना तो हम पुझी एक तरफा पुझी या बात को अपना है ना ही समाजबाद को 20 का रात था चुन लिया है ऐसा कैसे हुआ करांती के समय रोस के सामाजी को राजनेती खालात कैसे थे इन सवालों को जवाब ढूंडने के लिए आई करांती से कुछ साल पहले की स्तितियों पर हम लोग नजर डालती है रोसी समराज उननीस सो चौदे उननीस सो चौदे में रोस और उसकी पूरे समराज पर जान निकूलस सेकेंड का सासन था मासको के असपास पढ़ने वाली भूचित के अलावा आज का फिनलेंड लाद्विया लिथुआनिया इस्तोनिया पोलेंड यूक्रे बैलारूस के कुछ इस से रोसी समराज के अंग थे यह समराज पिसानत महा सागर तक ःला हुगा था आपका आज के मत देशीया आई राज्जियों के साथ सार जौर्गिया अर्मेनिया अज वेजान भी इसी समराज के अंतरकत आप देथे जे समराज रोसमी गडिव ऑर्थ Orthodox Christianity कुमानने वाले बभूमत में थे लेकिन इस समराज की तहत रहने वालों में किते लिख प्रोटेश्टेंट मुसलिम और बहुत भी सामिल थे अपके इस चित को देख लिजए सेंट पीटर्जबर्ग इस्तित विंटर फैलिस की राइट हाल में जान निकोलस सेकेंड की मुलती है रोसी समराज को देख लिजिए आपको केंदरिये सकतियां हो गए यह जर्मनी हो गई आपके मित सकतियां हो गई फ्रांस इंगलेंड बेल्गियम मॉन्टिगो ठीकर और यह आपकी तटस्त हो गए तटस्त राज यह आपके ऐसी तटस्त राज जो राज में जो बाद में के अंदिरे सक्तियों में से जा मिले थे और यह आके ऐसे तटर स्वराज जो बाद में मित्त सक्तियों से जा मिले थे 1914 का यूरोप कमा में मान्चित में रोसी समराज और पहले महायोद में सामिल एउरोपिय देशों को दर्शा गया आपको पता होगा अभी जो आपका मान्चित आया हुआ है बरतमान में इसमें रोज और कुछ ऐसे देश हैं जो यूरो महादीम में भी आते हैं और एस्या महा हो गया पहले ही सोवियस संग कहलाता था फिर आप रूस कहलाने लगए ठीक है आंगे चलते हम लोग अर्थ व्यवस्ता और समाज 20-20 सदी की सुरात में रूस की आवादी का एक बहुत बढ़ा हिस्सा खेती बाड़ी से जुड़ा हुआ था यानि कि किसानी करता था रोसी समराजी के लगपक 85-30 जन्ता अजीवका के लिए खेती पर ही निर्वर थी एक बहुत बड़ा हिस्सा खेती पर निर्वर रहता था एउरोप के किसी भी देश में खेती पर आस्रे जन्ता का पितीसत इतना नहीं थे उधारन के तोर पर फ्रांस और जर्मनी में खिती पर निर्वर आबादी 40-50-30 से जन्ता नहीं थे रोसी समराजी के किसान अपनी जरुरतों के साथ साथ वाजार के लिए भी पैदाबार करते थे रोस अनाज का एक बड़ा निर्यातक भी था निर्यातक का मतलब बेंचना ठीक है उद्धोग बहुत बहुत कम थे समय सैंट पीटर्जबर्ग और मासको पिरमुक उद्धोग एक इलाके हुगा करते थे हाला की जान्दा तर उत्पादन कारीगर ही करते थे लेकिन कारीगरों की बरप्सॉप के साथ साथ बड़े बड़े कल कारकाने भी मौजूग थे बहुते कारकाने 1890 की दसक में चालू हुए थे जब रोस के रेल नेटवर्क को पहलाया जा रहा थे उसी समय रोसी उत्पादन में विदेशी नवेश भी तेरीजी से बड़ा इन कारकों के चलते कुछ ही सालों में रोस के कोईला उत्पादन में दुगना और इस टील उत्पादन में चार गुना विद्धी हुई थे सन 1900 तक कुछ इलागों में तुकारीगरों और कारखाना मजदूरों की संख्या लगबग बरावन हो चुकी थी इस पिक्टर्स को आप लोग देख रहे होगे देखे योदे से पहले सैंट फीटर्सबर्ग में बेरोजगार किसान बहुत सारे लोग धर्मात लंगरों में खाना खाते थे और खस्ता हाल मकानों में रहते थे यहालत थी किसान जदातर कारखाने उद्धिवपतियों की नि जद रखते थे लेकिन फैक्टरी इंस्पेक्टर भी नेमों के वलगन को रोग पाने में नाकाप काम्याब थे कारीगरों की काईयों और वर्क सौफों में काम की पाली फिरा 15 घंटे तक खींजी जाती थी जबकि कारखानों में मजदूर आम तोर पर 10 से 12 घंटी की पालीय में काम करते थे समय मजदूरों के रहने के लिए भी कमरों से लिकर डॉर्मेटिटी तरह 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 की विवस्ता मौजूद थी सामाजी किस्तर पर मज़ूर मजदूर बटे हुए थे कुछ मजदूर अपने मूल गाओं के साथ अभी भी गहरे समन्द बनाये हुए थे बहुत सारे मजदूर इस्ताई रोप से सहरों में ही वस्चुके थे उनके भी चेवगता और दक्षिता की स्थर पर भी काफी पर्ग था सेंट पीटर्स वाग के एक धातू मजदूर ने कहा था कि धातू कर्मी मजदूरों में खुद को सहा मानते थे उनकी काम में जाना पिसीक्षण और निपूर्था की ज़रूरत जो रहती थी 1914 में फैक्टरी मजदूरों में औरतों की संख्या 31% कितनी 31% थी लेकिन उन्हें पुरुस मजदूरों के मुकाबले कम बेज तन मिलता था मर्दों की तनक्वाई के मुकाबले आदे से 3-4 तक किने महलाओं को मिलता था यह आसा मानता आज भी आप लोग देखने को मिलती हैं मजदूरों के बीच मौजूदा फासला उनके पहनावे बेवहार में भी साप दिखाई देता था आप भी जान सकते हैं कि जब आपके पास इनकम जानागा की और किसी दूसरी के पास एंकम कम हो गएओं को आपके रहने सेहन में कपड़े पहन हुरूर वेवार बादल जाएगा ठीक है महेंगे पहेंगे आप लोग खाना भी वी आईटी होटलों में खाएंगे और जिनके पास इंकम कम होगे वो अपने साथ से रहेंगे या कि पी कुछ मदूरों में बेरवजगारी या फिर आर्थिक संकट के समय एक दूसरे की मदद करने के लिए संगठन बना लिये थे लेकि की सब रहें आपी वेपालियों में बारी-बारी से सोते थे और परिवार के साथ नहीं पुच साथ नहीं रख सकते थे इन बेवेदों के बाब जू जब किसी नौकरी से निकाल दिया जाता थे ने तो नेन मालिकों से कोई सिकायत होती थी तो मजदूर एक जोटोकर हर्ताल भी करते थे 1896 से 1897 की वीचे कपड़ा उद्देव में और 1902 में धातु उद्देव में ऐसी हर्ताले काफी बड़ी संख्या में आयोजित की गई देहात की जादा तो जमीर पर किसान खेती करते थे लेकिन 20 साल संपत्तियों पर सामंतों रासाही और आज तो डॉम्स चर्ज का कबजा रहता था मजदूरों की तरह किसान भी बटे हुए थे किसान बहुत धार्मिक सौभाव के थे एकका दुक्का अब बादों को छोड़ दिया जाए तुम्हे सामंतों और नवाबों का बिलकुल सम्मान नहीं कलते है नवाबों और सामंतों को जो सत्ता प्रहसियत मिली हुई थी वह ल प्रांसीसी किरांती के दवरान व्रेटनी के किसान ना केवल नवाबों का सम्मान करते थे बलकि उन्होंने नवाबों को बचाने के लिए बाकाइदा लड़ाईयां भी लड़ी थी इसके विपिदी रूर के किसान चाहते थे कि नवाबों की जमीन चीनकर किसानों की बीच बांट दी जाए बहुदा होए लगान भी नहीं चुकाते थे कौन नवाव कई जगे तो जमीदारों की अध्या भी की जा चुकी थी 1902 में छिडी रूस में ऐसी घटनाएं बड़े प्रमाने पर घटी 1905 में तो पूरे रूस में यह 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 यूरोप के बागती किसानों के मुकादले एक और लिहास दे भी भेंदने थे यहां के किसान समय समर्पर सारी जमीन को अपने कम्यून यानि की मीर को सौप देते थे फिर कम्यून ही पितेक परिबार की ज़रुरत के हिसाब से किसानों को जमीन बाहरता था उस समय के समाजबादी कारकरता अलेग जेंडर सिल्यापनी कोग के बद तब से पता चुछता है कि बैठके कैसे आज़ित की जाती थी समय एक-एक कारखाने और दुकान में जाकर पिरचार किया जाता था अध्यन्चक भी चलाये जाते थे संबंदित अधीकित मुद्दों के मामलों पर कानूनी बैठके भी बुलाये जाती थी लेकिन इस गती विदी को मजदूरवर्ग मुक्ती के व्यापक संगरस में बड़ी निपोड़ता से परू दिया जाता था गेर कानूनी बैठके जरूरत के वक्त फौरन आविजद करनी जाती थी लेकिन लग्ज के दौरान सामको भाटक के बाहर याड में या फिर कई मंजिला इमालतों की सेणियों में विवस्तिक धन से बैठके आविजद की जाती थी सबसे जागुरू मर्दूर दर्वाजी के पास पिलग का काम सभादते थी मुहाने पर पूरी भीड इखटा हो जाती थी वहां सब के सामने एक आंदोलनकारी खड़ा होता था मालिक टेलीकोन पर पुलिस को इस बारे में जानकारी देते थी लेकिन जब तक पुलिस पहुं समाजवाद। एक अख़वार निकलता था उसमें मजदूरों को संगठित किया था और अड़ताल आधी का इत्रम आएजित किये गए थे। कुछ रोसी समाजवादियों को लगता था कि रोसी किसान जिस तरह समय समय पर जमीन वाटते हैं। उससे पता चलता है कि वैस्वाविक रोप से समाजवादी भावना बाले लोग थे। यानि कि समाज के पिती अच्छी भावना रखते थे। इसी यादार पर उनका मानना था कि रोस मैं मजदूर नहीं बलकि किसान की किरांती की मुख सक्ती बनेगे। बेकरांती का नेदत करेगे और रोस बाकी देशों के मुकाबले जन्दा जल्दी समाजवादी देश बन जाएगे। उननीस भी सदी के आकर मैं रोस के गरामी डेलाकूं में समाजवादी काफी सक्रिये भी थे आथी। सन उननीस सो मैं उन्होंने सोसलिस्ट रिवूर लूसनिरी पाइटी यानि की समाजवादी करांती कारी पाइटी का गठन भी कर लिया था। इस पार्टी ने किसानों के अधिकारों के लिए संगरस किया और मांग की सामन्तों के कबजे वाली जमीन फॉरंग किसानों को सौप दी जाए किसानों के सवाल पर सामाजिक लोगतंत वादी खेमा समाजबादी किरांतिकारियों से सहमत नहीं था लेनिन का मानना था कि किसानों में एक जुटता नहीं है, बेबटे हुए था, कुछ किसान गरीब थे तो कुछ अमीर, कुछ मजदूरी करते थे कुछ पूंजी पती थे, जो नौकरी, नौकरों से खेती करवाते थे इन आपसी बिवेदों के चलते वे सभी समाजवादियां अंदूलनों का हिस्सा नहीं होते थे सांगठिक, सांगठनिक, रणीती के सबाल पर पायटी में गहरे मतवेद भी थे विलादीर में लेनेंट, बोलसेविक, खेमे की मुखिया, सोचते थे कि जार यानि की राजा, सासित रूस, जैसे दमनकारी समाज में पायटी अतन्त, अनुसासित होनी चाहिए और अपने सदस्तों की संक्या, बाइस्तर पर उसका पूरा नेंतन होना चाहिए जो दूसरा खेमा था, मन से विल, मानता था कि पायटी में सभी को सदस्ता दी जानी चाहिए उतल उतल का समय जब चाल गुता है, 1905 की करांती, रोज एक निरंकुष रास्ता ही था अन यूरोपिये सास्कों के पिफ्रीद, 20-20 रदी की सुरुवात में जाराष्टी यसंसत के दिन नहीं था उदारबादियों ने इस इस्तिती को खतम करने के लिए बड़े पिर्माने पर मुहीम चलाई 1905 में करांती के दौरान उन्होंने समिधान की रचना के लिए पॉल्लेंड में वे इसलाम के आदूनी की करन के समर्तक यानि की जदीदियों मुसलिम बहूल इलाकों का समर्तन भी मिलता था रोसी मजदूरों के लिए 1904 का साल बहुत बोरा था जरूरी चीजों की किमतें इतनी तेजी से बड़ी कि वास्तव एक वेतन में 20-30 तक की गिरावट आवी उसी समय मजदूर संगटनों की सदस्ता में भी तेजी से बिद्धी होई जब 1904 में ही गठित की गई Assembly of Asian Burgers यानि की रोसी सरेमिक सभा की चार सदस्तों को फ्यूक तीलियो आयरं बक्स में उनकी नौक्री से अटा दिया गया तो मजदूरों ने आंदूलन छिडने का एलान कर दी अंगले कि दिनों के भीतर सेंट पीटर्सवर्ग के एक लाग दसजार से जाना मजदूर काम के गटा कर आठ गटे किये जाने बेतन में बित्ती और कारिस्तितियों में सुधार की मांग करती हुए हट्टा दूल चले गए इसी दौरान जब पादरी गेपून की निदत में मजदूरों का एक जुरूस बिंटर पहलेस यानि की जार कमहल के सामने पहुँचा तो पुलिस और को सेक्स ने मजदूरों पर हामला बोल दिया इस गटना में सौ से जादा मजदूर मारे गए उल्लग भग तीन सो घायल इतियास में इस गटना को खूनी रवीवार के नाम से याद किया जाता है 1905 की करांती शुरुवाती इसी गटना से हुई थी सारे देश में हड़ताले होने लगी जब नांगरिक सुतनता के जे कामकारों ने समिधा सवागे गटन की मांग करते वी इूनियन ओप उनियन्स के स्थावना भी कर दी कि अगर हम लोग नेरंकुस रासाही की की बात करें तो राजा का विना रोक टोक साहन नेरंकुस रासाही कहलते दी यडिदी रूसी समराजय में सक्रीय yeah Muslim सुधार वा बास्तिविक वेतन यह इस बात का पिरमाना था कि किसी वेक्ति की वेतन से बास्तों में कितनी चीजें खरीदी जा सकती है इसे आखा बास्तिविक वेतन कहते थी 1905 की किरांती के दौरान जार ने एक निर्वाचित परामर्शदात संसद यानि की गियुमा के गठन पर अपनी सहमती दे दी किरांती की समय कुछ दिन तक फैक्टरीक मजदूरों को कि बहुत सारी ट्रेड यूणियनों और फैक्टरीक कमेटियां भी अस्तित में आ रही थी 1905 की बाद ऐसे जांदतर कमेटियां और यूणियनों यूणियन अन्ही धिर्यकित रोब से काम करने लिए क्यूंकि उन्हें गेर कानूनी गोशित कर दिया गया था राजने ति क्रती विधियों परभारी पावंदिया लगा दे गए जार नहीं पहली दीवा कुमात 75 दिन के बीतर और पोनाय निर्वाचित दूसरी दीवा को तीन महिने के बीतर बर्कास्त कर दिया गया वो एक किसी तरह की जवाब देही या पिर अपनी सत्ता पर किसी तरह का अंकुस नहीं चाहिता था उसने मद्दान कानूनों में फिर बदल करके तीसरी डियुमा में रोडिवादी राजनेताओं को बहर डाला वो दारवादी और किरांतिकारियों को बहर रख दिया अब चलते हैं हम लोग पहला विस्तियुद और रूसी समराज आपको पता होगा कि 1914 में आपका पहला विस्तियुद सुभू होता है 1914 में दो यूरोपी एकटवन्दों की बीच यह उद्द छड़ गया एक खेमे में आपकी जर्मनी, और टिया, तुर्की, केंद्री यह सक्तियां थी दूसरे खेमे में आपकी फ्रांस, बेटेन, रूस, बाद में इटली और रूमानिया भी इस खेमे में सामिल होग थी इन देशों के पास विसाल, बैसलिक समराज थे इसलिए यूरोप के साथ-साथ यह यह यूरोप के बाहर भी फैल गया था इसी यूद को पहला विस्तियूद कहा जाता है आपका इसे यूद को सुरू सुरू में रोसियाओं का काफी समर्थन मिला जनता ने जार का साथ दिया लेकिन जैसे जैसे यह यूद लंबा किछता गया जार ने डियूमा में मौजूद मुख पार्टियों से सलाय लेना छोड़ दिया उसके पिती जन समर्थन कम होने लग जर्मनी विरोधी भावनाएं दिनों दिन बलवती होने लगी जर्मनी विरोधी भावनाओं के करणी लोगों ने सेंट पीटर्सवर्ग का नाम बदल कर तत्रोगराद रख दिया क्योंकि सेंट पीटर्सवर्ग जर्मन नाम था जरी नाम यानि कि जार की पतनी महारानी अलेकसांदा की जर्मन मूलका होने उसके घटिया सलायकारों और खास तोर पर रासकुतिन नामा की एक सन्यासी ने रासाही को और आलोग प्रिये बना दिया उसी तरह से जिस तरह से आमारे राहुल बाबा की सलायका है रहती है दिख विजे सिंग राहुल कॉंग्रेस के सलायकार हैं बरिष्ट सलायकार आगे चलते हैं पित्थम विस्सेवद के पूरवी मोर्चे पर चल रही लड़ाई पश्चमी मोर्चे की लड़ाई से भिन्द थी पश्चे में सैनिक पूरवी फ्रांस की सीमा पर बनी खाईयों से लड़ाई लड़ रहे थे जबकि पूरवी मोर्चे पर सैना ने काफी बड़ा फासला तहे कर दिया थे इस मोर्चे पर बहुत सारे सैनिक मौत के मुई में जा चुकी थे सैना की पराजय ने रोसियों का मनोवल तोड़ दिया 1914 से 1916 के बीच जर्मनी और और उस्टिया में रोसी सैनाओं को भारी पराजय जिलनी पड़ी 1917 तक 70 लाथ लोग मारी जा चुकी थे पीछे हटती रोसी सैनाओं ने परास्ती में पढ़ने वाली फसलों इमारतों को भी नेश्ट कर डाला ताकि दुस्मन की सैनाओं वार टिक ही ना सके फसलों और इमारतों के बिनास्ते रोव में रोस में 30 लाग से जानलोग सरड़ाती हो गए इन हालात ने सरकार और जाल दोनों को आलोग के लिए बना दी सिपाही भी योद्य से तंगा आख चुके थे अब बे लड़ना नहीं चाहते यानिकि उनका भी मनोवल टोड रहा था देखिए चित को आप लोग देख रहे हैं गोई पहले विश्योद्य के दौरान रूसी सिपाही थे साही रूसी सेना को रूसी स्टीम रॉलर कहा जाता था यह दुनिया के सबसे बड़ी ससत्य सेना थी जब सेना ने अपनी निष्ठा बदल कर क्रांतिकारियों को समर्थन देना सुरूं कर दिया तो जार की सत्ता भी तह ग बुरा प्रभाओं यानि की असर पड़ा रोस के अपने उद्योगों तो बैसे भी बहुत कम थे रोस में अब तो बाहर से मिलने वाली आपुर्दी भी बंद हो गई क्योंकि वाल्टिक समुद्र में जिस रास्ते से बिदेसी उद्योगी सामान आते थे उस पर अब आपकी जर्मनी का कबज़ा हो गया था किसका जर्मनी का यूरोप के बाकी देशों के मगाबले रोस के उद्योगी कुकर्ण जान्दा तेजी से बेकार होने लगी 1916 तक रेल्वी लाइन टूटने लगी अच्छी सेहत वाली मर्दों को यूद में जोग दिया गया देश बर में मजदूरों की कमी पढ़ने लगी जरूरी सामान बनाने वाली चोटी-चोटी वर्क्सॉप ठप होन लगी जानतर अनाज सेनकों का पीट बनने के लिए मौच पीट की दोकानों पर अक्सर दंगे होने लगी समसकते हैं योदि किस्तिती इतनी खराब होती हैं जेतने लोग योदि से नहीं मरते हैं उतने भूख से मरना लगते हैं सन 1917 की सदियों में राजधानी पैत्रोग्राद की हालत बहुत खराब थी ऐसा लगता था मानु जन्ता में मौजूद भिन दाओं को ध्यान में रखकर ही सहर की बनावर्ट तय की गई थी मजदूरों के क्वार्टर और कारखाने नेवा नदी के दायतर पर थे बाएं के नारे पर फैस नेवल इलाके बिंटर फैलिस और सरकारी इमान थे जिस माहल में डियूमा की बैटक होती थी वह भी इसी तरह तरब था फरवरी में मजदूरों के इलाके में खाद पतार्तों की बारी कमी पैदा हुई उस साल ठंड भी कुछ जानाय पड़ी थी भीसर कोहरा और वरप पाई हुई संसदी ये पिती नीदी चायते थे कि निर्वाचे सरकार बची रहे इसलिए हुए जार द्वारा डियूमा को भंग करने के लिए की जा रही कोशीशों का विरोध भी कर रहे थी नई सब ताला बंदी फैक्टरी को इस ताई रोप से बंद करने के लिए मालिकों द्वारे म मुख पार्टक पर ताला डाल देना क्या क्या लाता है ताला बंदी इसी तरह कि आप लोग फॉइंट पकड़ रहे हैं और निकर जाएगे इस परवरी कुद्दाय तड़ पर इस तेथ एक फैक्टरी में ताला बंदी घुसेद कर दी गी अंगले देने इस फैक्टरी में क की मजदूरों की समल्थन में 50 फैक्टरियों की मजदूरों ने भी हड़ताल कर एलान कर दिया बहुत सारी कारकानों में हड़ताल करें औरतें भी कर रही थी इसी दिन को भारत में बाद में अंतराख्टी महला दिबस नाम दिया गया आंदोलनकारी जनता बस्ती पर पार कर कि राजधानी की वीचों भी निवस्की प्रोस्पेक्ट तक आ गई ये समय तक कोई राजनेतिक पार्टी आनूरुन को सक्किरे रूप से संगटित और संचालित नहीं कर रही थी जब फैसनेवल रियासी रियासी इलाकों और सरकारी इमालतों को मजदूरों ने गहे लिया त साम तक पिदर संकारी तितर वितर हो गए लेकिन 24 से 24 और 25 तारीक को वाध फिर एकटा होने लगे सरकार ने उन पर नज़र रखने के लिए घोड सबार सैनिक और पुलिस को तेनात कर दिया रविवार 25 फरवरी को सरकार ने डिवमा को वरखास कर दिया सरकार के स्पैसलिक के खलाब राजनितिक बयान देने लगे 26 तारीक को पिदर संकारी बहुत बड़ी संक्यावें बायतर के इलाके में एकटा हो गए 26 तारीक को यानि कि 26 फरवरी को उन्होंने पुलिस मुख्यालाय पर हामला करके उन्हें तहस नहिस कर दिया रोटी तनख्वाय काम के लिए कि घंटों में कमी और लोग तांत्रेक अधिकारों के पक्ष में नागिरल नारे लगाती असंख लोग सड़कों पर जमा हो गए सरकार ने इस्तिती पर नियंतर कायम करने के लिए एक बार फिर गुड सवार सेंटों को तैनात कर दिये लेकिन गुड सवार सेंटों की टुकडियों ने प्रिदरसन कारियों पर गोली चलाने से इंकार कर दिये गुसाई सिपाहियों ने एक रेजीमेंट की बैरक में अपने ही एक अपसर पर गोली चला दी तीन दूसरी रेजीमेंटों ने भी बगावत कर दी और हरताली मजदूरों के साथ आमिले ओस्वाम को सिपाही और मजदूर एक सोवियत यानी की परिशत का गठन करने के लिए उसी इमारित में जमा हुए जहां आप तक अब डिव मा की बैठक को ओध कलती थी यही से पैत्रोग्राद सोवियत का जनम हुए है सोवियत रूस के इस्थानिय सोशासी संगटन को सोवियत करते थे इस पिक्चर्स को देख रहे हैं आप लोगे ये आपकी डियुमा में पेत्रोग्राद सोवियत की बैठक फरवरी उन्नीस सो सत्तर हैं अंगले दिन एक पिती निदी मंडल जार से मिलने गया सैनेक कमांडरों ने उसे सला दी कि वह राजगर्दी छोड़ दे उसने कमांडर की बात माल दी और दो माज को गद्दी छोड़ दी सोवियत और डियुमा के निताओं ने देश का सासने चलाने के लिए एक अंत्रिम सरकार बना ली तै किया गया कि रोज के वविस के बारे में फैसला लेने की जिम्मेदारी समीदान सबा को सौफ दी जाए उसका चुनाव सारबों में वैस्क मतादीकार की आदार पर किया जाए फरवरी उन्नीस सो सत्तरे में राजगर्दी को रास्ताही को गद्दी से हटाने वाली करांती यानि की जिन्डा पत्रोगराद की जिन्दा के हाथों में था फरवरी करांती में महिला है महिला कामगर अक्सर अपने पुरुष सहे कर्मियों को पेरिद करती रहती थी लॉरेंज टेलीपॉन फैक्टरी में मारफा वासी लेवा ने लगबग अकेली ही एक सफल हड़ताल को अन्जाम दिया था उसी दिन सोबै को महिला अग्दिवस समारों की मौके पर महिला कामगारों ने पुरुष कामगारों को लाल पट्टियां बानी थी इसके बाद मिलिंग मसीन ओपरेटर का काम करने वाली मारफा वासी लेवा ने काम रोप दिया और आनन फानन हड़ताल काहन करड़ा ना काम पर मौझूद मजदूर उसके समर्थन को पहले ही तेयार थे और मैंन ने इस बारे में प्रवन्त को कुछ सूचित किया था और उसके लिए पावरोटी बिजवाई उसने पावरोटी तो ले ली लेकिन काम पर लोटने से इंकार कर दिया जब पिसासक ने उससे पूछा कि वह काम क्यों नहीं करना चाहती है तो उसने पलट कर जवाब दिया कि जब बाकी सारे भूह के हूँ तो मैं अके लिए पेट बनने की नहीं सोच सकती मारपा की समरतर में फैक्टरी की दूसरे ब्यवाद में काम करने वाली महलाएं भी इकटी होगी है धीरे धीरे बाकी सारी औरतों ने भी काम रोग दिया जल्दी परसों ने भी औजार जमीन पर डाल दिया पूरा हुजूम सड़क पर निकल आए एक बाद आप लोग समाज लीडियों कि कहीं भी करांती हो या कोई भी वित्रो तभी सफल होता है जब हर बरग उसमें सामिल हो फिर चाहे हो महलाएं हो पूरसों किसान हो मजदूर हो पड़े लिखे हो सभी को सामिल है आप सब्सक्राइब की गरांती हमारे या होई एक बड़े स्तर पर भी देखें वो सभल नहीं होई क्योंकि उसमें फड़े लेखों का नेत्त तो कम था सूजबूज भी कम थी ठीक कई लोग उसी में आपने देखा होगा कि अंग्रेजों का साथ दे रहे है और 1942 तक आते देखिए आपके पूरी इस्तिती बगल जाती है पूरा देश एक तरफ चलता है एक दिसा में तभी जाके हमें आजादी भी मिली होई है ठीक है अभी भी आप सुचीए कि अगर एक कोई भी तबका कोई भी आंदोलंग करता है वो मुस्किल से सफल हो पाता है लेकर पूरा देश चायता है तो तुरंत सफल हो जाते है फरवरी के बाद की घटनाव पर बा से जल्दी निर्वाचे सरकार का गठन चाहते थी जनसफा करने और संगठन बनाने पर लगी पावंदी हटा लिए हाला कि निर्वाचन का तरीका सब जगे एक जैसा नहीं था लेकिन पैत्रोगराथ सोवियत की तरच पर सब जगे सोवियतें बना लिए अपरेल 1917 में बहु कर रहे थी उनका कहना था कि अब सोवियतों को सकता अपने हाथों में ले लेनी चाहिए लेनिन ने बयान दिया कि योद्ध समाक्त किया जाए सारी जमीनी जमीन किसानों के हवाली की जाए और बेनकों का राठीकर्ण किया जाए इन तीनों मांगों को लेनिन की अफरेल थी उन्होंने ये भी सुझाव दिया कि जब अब अपने रेडिकल उद्देसों को सफ़्ट करके के लिए बहुत से भी पाइटी का नाम Communist Party रख दिया जाए बहुत से भी पाइटी के जान्दतर लोगों को अपरेल थीसर्स के बारे में सुनकर कापी हरान हुई उन्हें लगता था कि अभी समाजबादी कर्यांती के लिए सही वक्त नहीं आया इसलिए फिरलहार अंत्रिम सरकार कोई समर्थन देना चाहिए लेकिन अंगले कुछ महीनों की घटनाओं ने उनकी सूच बदल दी गर्मियों में मजदूर अंदोलन और फैलिया उद्दोगीक इलाकों में फैक्टरी कमेटियां बनाई इन कमेटियों के माद्यम से मजदूर फैक्टरी चलाने के मालिकों के तौर तरीकों पर सवाल खड़ा करने लिए ट्रेड यूनियनों की तादाद बढ़ने लिए सेना में सिपाईयों की समितियां बनने लगी जून में लगवक 500 सोवियतों ने अखिल रूसी सोवियत कॉंगरेस में अपनी पिती निदी बेजे जैसे जैसे अंतरिम सरकार की तागत कमजोर होने लगी तो बहुत से विक्मों का प्रिभाव बढ़ने लगा सरकार आसंतोस को दवाने के लिए सकत कदम उठाने लगी सरकार ने फैक्टरियां चलाने की मज़़ूरों द्वारा की जा रहा ही कोस्टीसों को रोकना और मज़़ूरों की नेताओं को गरबतार करना सुरूं कर दियो जुलाई 1917 में बहुत से विक्मों द्वारा आयुजित किये गए 20 साल पिदर्सनों का भारी दमन किया बहुत सारे बहुत से विक नेताओं को छिपना या फिर भागना पर यह देखा है यहाँ चित अपरेल 1917 में 17 में मजदूरों को संबूदित करते हैं लैनिन एक बहुत से विक छबी यहाँ के लैनिन गाओं में किसान उर्षके समाजबादी करांतिकारी नेता भूमी पुनर वितन के लिए दबाव डाल लगे थे इस काम के लिए भूमी समतिया बना दी गए थी सामाजी करांतिकारीयों से पेड़ा और फुरोसाहल लेती हुए जुलाई से सप्तमबर के बीच किसानों ने बहुत सारी जमीन पर कपचा कर ले जुलाई के दिन 17 जुलाई 1970 को बहुत से विक समर्थन का पिदर्शन कारीयों पर सेना द्वारा गोलिवारी का द्रस आप उसी तरह से इसे ले सकते हैं जैसे हमारे जलिया वाला बागत्या कान रुगा था तराती है आपकी अप्टूबर 1970 की करांति जैसे जैसे अंत्रेम सरकार और बहुत से भी को कि बीच टकराव वर्दक है लेनन को अंत्रेम शरकार द्वारा लाल तानासाई थोप दैनी की असंका दिखाई दैने लेगी सेप्टमबर में उन्होंने सरगार के ख़लब भिद्रों की बारे में चल्चा सुरू कर दी सेना वर फैक्टिरी ट्रोवियतों में मौजूद बोलसेविकों को एकटा किया गया 16 एक्टूबर 1917 को लेनिन ने पैत्रोगराज सोवियत और बोलसेविक स्पाइटी को सत्ता पर कभजा करने के लिए सत्ता पर कभजे के लिए लेओन ट्राट उसकी किनितित में सोवियत की और से एक सैनिक रामतिकारी सम्तिका कठन किया गया इस बात का खुलासा नहीं किया गया कि वजना को किस दिन लागू किया जागा 24 अक्टूबर को विद्रोस हो गया संकट की असंका को देखते हुए पिदान मंत्री करन्स की सैनिक टोकडियों को लेकर इकटा करने सहर से बाहर चले गए तड़के ही सरकार के वभादार सैनिकों ने दो बहुत से वीक अफ़पारों की दफ्टरों पर देरा यान की घेरा डाल दे टेलीपॉन और टेलीग्राफ दत्रों पर नियत्रण प्राप्त करने वो बिंडर पैलिस की रख्चा करने के लिए सरकार समर्थक सेंकों को रवाना कर दिया गया फलक जब अक्ते करांतिकारी सम्ती ने भी अपने समर्थकों को वादेश दे दिया कि सरकारी कार्यालों पर कज्जा करने, मंत्रियों को गरपतार करने उसी दिन ओर ओरा नामक युदपोत ने बेंडर पहलेस पर बंबारी शुरूं कर दी अन युदपोतों ने नेवा के राश्ते से आङे बढ़ते हुए विविन सैनिक टिकानों को अपने नियंतर में ले लिया साम ढलते धलते पूरा सहर करांतिकारी संती के नियंतर में आ चुका था और मंत्रियों ने आत्म समर्पन कर दिया फित्रोग्राद में अखिल रोसी सोवियत कॉंग्रेस की बैठ़ कुई जिसमें बहुमस ने बहुत से विकों की कारवाई का समर्दन किया अन्य सैरों में भी बगावत होने लगी दोनों तरफ से जम कर बंबारी हुई या लिंगोली बारी हुई खास तोर से मास्कों में लेकिन दिसम्बर तक मास्कों पित्रोग्राद इलाके पर बहुत से भी कौंपका नियंतर इस्थाफित हो चुका जैसे आप लोग एक कहानी की तरह पढ़िए पूरी बॉक्स को जो भी एंसी या इटी की बॉक्स है तो आपको भेटर फायदा होगा ठीक है क्योंकि आप भी देख रहे हैं इसमें कोई ऐसा कुछ है नहीं है जिससे संजाया जा सकी हो तो बस आपको पढ़ना है एक दूबार निकल जाने है रटने वाला कुछ मेंटर ही नहीं है और ना ही ऐसा कोई सब्द आ रहा है जो आपकी समझ में नहा सकी है बस आपको पढ़ना है और आराम से देयर रख रोसी किरांती की तारिख रोस में एक फरवरी 1918 तब जूलियन क्लेंडर का अनुसरन किया जाता था इसके बाद रोसी सरकार ने गिगोरियन क्लेंडर अपना लिया जिसका अब सब जगे इस्तिमाल किया जाता है गिगोरियन क्लेंडर जू जूलियन क्लेंडर से तेरे दिन आगे चल दा था इसका मतलब है कि हमारे क्लेंडर के इसाब से फरवरी किरांती 12 मार्च को और अक्टूबर किरांती साथ नमबंबर को संपन होई थी कुछ मात्पूर तिथिया दी गए है 1850 से 1830 रोस में समाजबात पर बहस 1898 रसियल सोसल डेमोक्रेटिव बॉर्कर्स पार्टी की इस्थाफना होती है 1898 1905 खोनी रवीबार और 1905 की करांती जैसी घटनाएं गटती है 1917 2 मार्च को जारद्वारा पत्या किया जाता है और 24 अक्टूबर को फैत्रोगराज में बहुत से भी बिद्रोब होता है 1908 से 20 में गर्य होता है 1929 में कॉमेंटरन का गठन होता है और 1929 में सामुही की करण की सुरुवार होती है इन मत्कून डेटों को याद रखना है कॉमेंटरन यह सब्द आप लोगों ने उपस देखा है कमिनिश्ट पाइटियों की अंतराश्टी संस्ता यह सब्द कमिनिश्ट इंटरनेशनल का संचित रोग है आपका यह आप चित देख रहे होगे यह पित्रोगराज में लेन बाएं ट्राट्रस की दाय मजदूरों के साथ खड़े हुए ठीक है अब बात करते हम लोग अक्टूबर के बाद क्या बदला के लिया बहुत से भी एक निजी संपत्ती की वेवस्था के पूरी तरह खिरा थी जान्दतरों देवों और बैंकों का नमंबर 1970 में राष्टी करण किया जा चुका था उनका स्वामित और प्यवंधन सारकार की नियंतिन में आ चुका था हमारे देश में भी आपने देखा होगा उन्नी सो नक्तर से पहले सबी बैंके जो थी वो राष्टी यानि कि हमारी जत्ता से दोड थी निजी चित के कबजे में थी लेकिन जैसे ही राष्टी एकंड किया गया सब्सक्राइब किसानों को संपत्ति नक्तckर में आपने देखा होगा इंद्रा अंदी की समण में तीक है अ आपका 1988 के करीब आपका च्छा बैंकों का पहले आप 64 बैंकों का राष्टी इकंड कियागिया था ॥ा parenting 2008 में श्माजिक वेर्थowa को और राष्टी इकन कर दिया गया है सब मतलब सब के लिए ये वैंकے खुल जाती है जब किसी भी चीज़ का राष्टी इकन कर दिया दिया सब करेखन, किसानों को सामाजिक संपत्ति गोसित कर दिया गया किसानों को सामन्तों के जमीन पर कबजा करने की खुली चूट ते दी गए सहरों में बहुत से भी कौने मकान मालिकों के परयाथ हिस्सा चूट कर उनके बड़े मकानों के चोटे-चोटे हिस्से कल दिये ताकि बेघरों, बेघरवाद और जरूरत मद्नों लोगों को भी रहने की जगए दी जा सके उन्होंने अभी जात बर्ग द्वारां पुरानी पद्वियों के इस्तिमाल पर रोक लगा दिये परिवर्तन कुष्ट पर श्ट रूप से सामने लाने के लिए सेना और सरकारी अफसरों की बर्दियां बदल दी गए इसके लिए 1918 में परिधान पितियों की गई जिसमें सोविये टोपी बुदियों नौप का कचुनाओं की अगए आप इस तरह से लिए सकते हैं से यह जैसे ही हमारा देश 1947 में आ जा दुए उसके बाद हमारी सरकार क्या कहती कि पूरी संपत्ति को अपने सब्जे में लेकर बरावर बरावर सब के लिए मार्ट दीती समझ रहा है इस बात या फिर छोड़ देदी कि अपना-पना मतलब हरा आदमी के लिए किसी विपास अगर पचास घर है या पाच घर है तो उसमें से एक घर उसके रहने के लिए दे दिया जाए बाकी जो जरू नवबर 1917 में बोलसेविकों ने समिधान सभा के लिए चुनाव कराए लेकिन उन चुनाव में उन्हें बहुमत नहीं मिल पाया जनवरी 1918 में असेम्बली में ने बोलसेविकों के पिस्ताओं को खारिच कर दिया और लेनिन ने असेम्बली बरखास्त कर दी उनका मत्था की अनिश्चित परिस्तितियों में चुनी गई असेम्बली के मुकाबले अखिल रूसी सोवियत कॉंग्रिस कहीं जाना लोगतांत्रिक संस्था है मार्च 1918 में अनराजनितिक सही गईयों की आस अहमेती के बाब चूद बोलसेविकों ने ब्रेट लेटो विस्क में जर्मनी से संधी कर ले आने वाले सालों में बोलसेविक पारिटी अखिल रूसी सोवियत कॉंग्रिस के लिए होने वाले चुनाओं में हिस्सा लेने वाली एक मात पारिटी रहेगी अखिल रूसी सोवियत कॉंग्रिस को अब देश की संसत का दर्जा दे दिया गया रूस एक दली राजनीती विवस्था वाला देश बन गया यानि कि जहां एक दल रह जाए आप चीन को भी देश सकते हैं एक ही दल बचा हुगा त्रेड यूनियनों पर फाइटी का नियंतर रहता है गुप्तचर पुलिस जिसे पहले चेका फरबाब में O.G.P.O. तथा N.K. K.V.D. का नाम दिया गया बहुत से भीकों की आलूचना करने वालों को दंडित करती थी बहुत सारी यूवा लेकप और कलाकार भी पाइटी के तरफ आकर सित हुए क्योंकि वह समाजबाद और परिवर्तन के पिती समर्पित थी अक्टूबर 1917 की बाद ऐसे कलाकारों और ल कोई भंग भी होने लगा आप सबस सकते हैं कि हमारे यां दे शाजाद होगा हमारा तो हमारे यां कही नहता चाहते हैं थे कि एक ही दलिया राजनेती हो दो क्अझ ये ब confess अपने रहे वीजीपी ना हो छो यूधू प्य सापा इस तरह कि ना पाय थी बहू दलिय है व्यवस बनाईए यह आप पिक्चर्स देख रहें हुए यह सो भी एक टोपी पहनी एक सिपाई है मास्को में मैं देवस का पिदर्शन उन्नी सो अठाय में अक्टूबर किरान्ती और उसी ग्रामीड इलाकी दो दिर्श्टिकों 25 अक्टूबर 1905 कोई किरान्ती कारी उथल उथल की खबर अंगले ही दिन गाउं में पहुच गी लोगों ने खूब खुशियां मनाई किसानों के लिए इसका मतलब था कि मुप्त जमीन और योद का खात्म जिस दिन कबर मिली उसी दिन जमीदारों की हवेली लूट ली गई उसके खेत कबजे में ले लिए गई उसके विसाल कारबाग के पेट काटकर सारी लगड़ी किसानों के बीच बांट दिए उसकी सारी इमारते तोड़ दिए उसकी जमीन किसानों के बीच बांट दिए जो एक नई सोवियत जिंगंदिगी जीने को तेजार दिए आपका फिलोब फिदोर विलोब दाहिटरी से लिया हुआ बक्तब है एक जम्मिदार परिवार के सदस ने अपने रिष्टेदादों को भीजे खत में लिखा कि उसके परिवार की जागीर के साथ क्या हुआ तक था पलत बिना किसी परिशानी के थामोसी से सांत्री पूर्वक हो गया पूरा हो गया शुरुवाती दिन बरखास्त के बाहर थे बरदास्त के बाहर थे मिखाई मिखाई लोविच जागीर का मालिव सांत्ता लड़क्या भी इसमें कोई सक नहीं कि चेर्मेन कभेवाल सही है बलकि वह बिनम बड़ी बिनम्मता से बात करते हैं हमारे पास दो गाये दो गोड़े छोड़ दिये गए नौ बार बार उन्हें नोकर वार वार उन्हें यहीं कहते हैं कि हमारे पिक्क ना करें उन्हें जीने दो उनकी सुरक्षा और संपत्ति के जिम्मा हमारे उपर है हमने उनसे मानावता भरा बेभार ही करेंगी अफ़वार है कि कई गाओं मे लोग कमेटियों को बाहर निकाल कर पूरे जागीद दुबारा मेखाईल मेखाईलो विच को सौपना चालते हैं पता नहीं ऐसा होगा या नहीं या फिर हमारे लिए अच्छा भी रहेगा या नहीं पर हमें इस बात का संतुर से कि हमारे लोगों में चितना है शर्ट से में मान एकोज ओफ दा नेटिव लेंड टू सेंचुरी ओफ दा रसियन विलेज से लिया गया यह बक्त अम्यापका अब बात करते हैं हम लोग ग्रह योद्धी की तरफ चलते हैं जब बोलसेविकों ने जमीन के पुनर वितरण का अदिश दिया तो रोसी सेना तूटने लगे जांदातर सिपाही किसान थे वे भूमी पुनर वितरण के लिए घर लोटना चाहें थे इसलिए सेना छोड़ कर जाने लगे गैर बोलसेविक सामाज बादियों और राजशाही के समर्कों ने बोलसेविक विद्रों की निंदा की उनकी नेता चड़ी रूस में एकटा होकर बॉल से विकों यानि की रेट्स से लड़ने के लिए टुकडियां संगठित करने लगी में रूसी समराज के जान्दातर हिस्सों पर सामाजी क्रामदीकारिया ग्रीन्स और जार समर्थों यानि की राइट्स का ही निरंदर्ण रहा उन्हें फ्रांसिसी अमेरिकी वैटिस और जापानी टुकडियों का भी समर्थन मिला था ये सभी सक्तियां रूस में समाजबात को फलते पूलते नहीं देखना चाहती थी इन टुकडियों और बोलसेविकों के भी चलते ग्रहियों के दौरान लोटमार डक्यांती वुकमरी जसे समस्याएं बड़े पिर्माने पर फैल रही थी आपकी वराइट में जो निजी संपत्ति के हमाज़ी थी उन्होंने जमीन प गटने लगा जन्मरी 1920 तक भूतपूर रूसी समराज के जादा तरिस्सों पर बोलसेविकों का नेंतर यानिकी इनका नेंतर कायम चुका थी उन्हें गयर रूसी स्टास्ट वादियों और मुसलिम जदिदियों की मदद से यह कामकारी काम्यावी मिली थी जहां रूसी उप किया इस्तिद खीवा में बोलसेविक ओपनिविस्कों ने समाजबाद की रक्षा के नाम पर इस्थानिय राष्टबादियों का बड़े विर्माने पर कतल कतल्याम किया ऐसे हालात में बहुत सारे लोगों को यह समझ में नहीं आ रहा था कि बोलसेविक सरकार क्या चाहती कि आंसरी रूप से इस समस्या से निपठना के लिए जान्दातर ग्यार रोसी राष्टेजताओं को सोविय संग यू ऐसेस आर दिसंबर 1922 में रोसी समराज में से बोलसेविकों द्वारा इस्थापित किया गया राज की अंत्रगत राजनितिक स्वायतिता दी गई लेकिन क्योंकि बोलसेविकों ने इस्थानिय सरकारों पर कई आलोप पिरिये और सक्त नीदिया जैसे गुमंतुबाद की रोखखाम की कड़ी को से ठोब दी थी इसलिए विबन राठ टेताओं का विश्वास चीतने की परयास आंस्थेक रूप से ही सफल हो पाई अक्टूबर क्रांती के समय मद्यसिया दो दर्ष्टिकों एमेन रॉय भारतिय क्रांती कारी मैक्सन कमिनिस्ट पाइटी के संस्था लगती तो याद रखना कमिनिस्ट पाइटी के गठन किस ने किया था एमेन रॉय सामने बाराच चीन बाई यूरोप में कॉमेंटर्ण की एक प्रमुक नेता थे 1920 के दसक में जब रूस में ग्रेय यूद चल रहा था वो समय बे मद्देशिया में थे उन्होंने क्या लिखाए मुखिया एक भला सा बुर्जूग था उसका सहाय एक नौजवान जो रूसी भासा बोलता था उसे क्रांती के बारे में पता था जिसमें जार कुराजगत्ती से हटा दिया गया था उन जनरलों को भी खदेड दिया गया जिन्होंने क्रगेजों की मातभूमी पर कपच्चा किया था इस पर क्रांती का मतलब था कि अब क्रगेज क्रगेस्तान लोग एक बार फिर अपनी मातभूमी के स्वामी बन गए थे जनमजाद बोलसेविक्न से लगने बाली युवक ने हुंकार लगाई इंकलाब जिन्दाबाद पूरा कवीला उसके साथ नारे लगाने लग लग पाली करांती पर खुसी से जूँम उठे दूसरी करांती की खवर से भे अचंबे धैसत में डूग गया पहली करांती में उनमे जार के धवनकारी साशन से आजात कराई था creation олोग ने हां कि जलाक ने बहाई था पहले एक बार जार के नोकरसाओं की चोटे से गडjar ने किर्गिज्जों का दमन किया था अब वही लोग उसी विवस्था को आगे बढ़ा रहे थे एक काजाग नेता 1919 में अलेकजनर बैनिंग संग एवं चंताल किर्गेजी ले मोवमेंस निसान सेज ले मुसलमान्स दे रूसी 1960 में उद्द किया गया उपर जो बक्तब है अब चलते हम लोग आगे समाजवादी समाज का निर्वान ग्रहियोदी के दोरान बहुत से विकों ने उद्दोगों और बैंकों के राठ्टी एकरण को जारी रखा उन्होंने किसानों को उस जमीर पर खेत कि छूट दे दी जिसका समाजी करन किया जा चुका था जबत कि एक खेतों का इस्तिमाल बहुत से विक यह दिखाने के लिए करते थे इस सामवहिक्ता क्या होती है सासन के लिए केंद्री कि नियोजन की विवस्था लागूगी है अफसर इस बात का हिसाब लगाती थे कि अर्थ विवस्था किस तरह काम कल सकती है इस आदार पर भी पास साल के लिए लक्षते कल देती थे इस ही आदार पर उन्होंने पंच वर्षी यह उजनाय बनानी सु कि पहली दो यह उजनाय 1937 से 1932 दूसरी 1933 से 1938 के तोरा उद्धोगिक विकास को बढ़ा वाद देने के लिए सरकार ने सभी सरय की कीम्ते इस तरिकाल दी ति नए नए उद्धोगिक सहरों में सहर अस्तित में आये मगर तेज निर्माड कारेयों के दबाब में कार इस्तितियां खराब होने लगी मैगनिक टू गोर्ष सहर में एक इस्टील सहिंद का निर्माड कारे तीन साल की भी तर पूरा कर दिया गया इस दोरान मजदूरों को जाड़ों में सोचाले जाने के लिए 40 डिगरी कम ताबमान पर लोग चौधरी मंज़िस से उतर कर सड़क के पार दोड़कर जाते थे एक विस्तारित सिक्षा विवस्ता विपसित की गई इस समय फैक्टरी कामगारों और किसानों को विश्विध्यालयों में दाक्त खिला दिलाने के लिए खास इंतिजाम किये गया मैला कामगारों के बच्चों के लिए फैक्टरियों में बाल बावडियां खोल दीगे सस्ती स्वास के सिवा उपलब्द कराईगी मजदूरों के लिए आदर्स रियासी मकान बनाएगे लेकिन इन सारी कोशिस्तियों के नतीजे सभी जगे एक जैसे नहीं रहे क्योंकि सरकारी संसाधन सी मिलते आप समझ सकते हैं 1930 के करीब आप रोस की तरफ सोभिय संग में पंजवर्सी ये उजनाय ये बदलाव सुन होने हो गए लेकिन हमारे यहां देखते हैं आप लोग 1951 के करीब पंजवर्सी ये उजनाय लागू की तब सुधार किये स्वायत्ता अपना सासम स्वयम चलाने का अधिकार होता है आपका स्वायत्ता गुमंतु ऐसे लोग जो किसी एक जगह ठैर कर नहीं रहते बलकि अपने अजीका की कोज में एक जगह से दूसरे जगह आते जाते रहते कारिस्तितियां काम के हालात कारिस्तितियां कहलाते गुमंतु में आप लोग उन्हें भी सामिल करते थे पहले बंजारे लोग होते थे जो एक जगह से दूसरी जगह गुमते रहते थे ठी हम दिखा हुग इस्तरह के जातियां हुआ करती है कि जो ज्ञुन खीतीं भी किया करती ती लगवामिनी की तरह होती ठेख कीटốcण इसितएी back од कार खानों को समाजबात की प्थीथी की तरह भी माना जाता था पॉश्टाव में लिखा था कि चिम्रियों से निकल लें, निकलता दुमाही, सोवियत रूस की मौसांस है, चित 15, 30 के दसक में सोवियत रूस के लिए, एक स्कूल में बच्चे, पढ़ते बच्चे, बच्चे सोवियत अरथ विवस्था का अध्यान करें, चित 16, पहली पंचवर्शी योजना के दोरान, मैगनी टोगोर का ये बच्चा, यह बच्चा सोवियत रूस के लिए काम करा है, सत्रह चित, तीस के दसक में कारखाना का भोजन, कारखाने का भोजन, कबच्चत, बॉक्स, चार, युक्रेन की गाउं में सामाजवादी, खेदी, दो, कबच्चा किये गए, खेतों को, लेकर एक कम्यून ब कम्यून के हवाले कर दिया गया, सभी सदस सामुईग भोजनाले में खाना खाते थे, सहकारी सामवाद के सिद्धान कियाधर पर आमदानी को सब के बीच बाट लिया जाता था, सदतों के सरम से होने वाली, सारी आये और कम्यून के पास मौजूद सारे रिहायासी मकानों औ और सुविधाओं को कम्यून के सदस मिलकर इस्तिमाल कर लिए थे, फेदोर बिलोग दाहिट्रियो और सोवियत कलेक्टिव ठॉम से लिया गया है, ठीक है, पहुशते आगे अगलोग चलते हैं, इस तालीन वाद और सामुई की करण, नियोजे तरत वस्था का सुरूआती और खेती के सामुई की करण से पैदा हुई तबाही से जुड़ा था, 1927-28 के आसपाद रोस के सहरों में अनाजों का भारी संकट पैदा हो गया, सरकार ने अनाज की कीमत तैक कर दी थी, उसने ज्यादा कीमतों पर कोई अनाज नहीं बैस सकता था, जो कीमत ने रदायत की उससे जांदा कीमतों पर अनाज कोई नहीं बैस सकता था, लेकिन किसान उस कीमत पर सरकार को अनाज बैसने के लिए तैयार नहीं थी, लैनिन के बाद पारिटी की कमान समहाल रहे स्तालिन ने इस्तिती से निपठने के लिए कड़े कदम उठाए, उन्हें लगता था कि अम अनाज को जब्त करना ज़रूरी था, 1928 में पारिटी के सदस्तों ने अनाज उत्पादक इलाकों का दोरा किया, उन्होंने किसानों से जबरन अनाज खरीदा, और कुलकों कि ठेकाने पर चापी माले, रोस में संबन किसानों को कुलक कहा जाता था, जो रोस में एक तरह से अमीर किसान को अकरते थी, उन्हें कुलक कहा जाते था, जब इसके बाद भी अनाज की कमी बनी रही, तो खेतों के सामुई की करन का फैसला लिया गया, इस फैसले की पक्च में एक तरफ यह दिया गया था, कि अनाज की कमी इसलिए है, क्योंकि खेत बहुत छोटे-छोटे है 1917 के बाद जमीन किसानों को सौंती गया, फल स्वरूप जादा तर किसानों के पास छोटे खेत थे, जिनका आधुनी की करन नहीं किया जा सकता था, आधुनी के खेत बिक्सित करने, उनने पर मसीनों की साहता से उद्दोगी खेती करने के लिए, कुलकों को सफाया करना, किस इसी के बाद स्तालिन का सामुई की करन कारक्रम सुरूबा, 1929 से पार्टी ने सभी किसानों को सामुई खेतों कोलकोज में काम करने का आधिश जारी है, जांदातर जमीन और साजु सामान सामुई खेतों के स्वामित में सौंप दिये गे, सभी किसान सामुई खेतों पर काम करते थे, कोल खोजों के मुनाफ़े को सभी किसानों के बीच बाट दिया जाता था, एस फैसले से गुसाई किसानों ने सरकार का बिरोद किया, वो बे अपने जानवरों को खतम करने लिए, 1929 से 1931 के बीच मवेसियों की संख्या में एक तेहाई कमी आई, सामुही की करण का ब विरोद करने वाले किसानों का कहना था, कि बे ना तो अमीर हैं और ना ही समाजबात के विरोदी हैं, विवस्थ बिभेन ने कारणों से सामुही केतों पर काम नहीं करना चाहती थी, इस तालिन सरकार ने सीमे दिस्तर पर सुतंत किसानी की विवस्था भी जारी रहने दी, लेकिन ऐसे किसानों कोई खास मदद नहीं दी जाती थी, सामुही की करन के बाद जूत उत्पादन में नाट की विद्धी नहीं हुए, यानि की कोई विद्धी नहीं हुए, 1933 से 1933 की भी खराब फसल की बाद जो सोवियत इतियास का सबसे बड़ा अकाल पड़ा, जिसमें आपके 40 लाग से जाना लोग मारे गए, पाईटी में भी बहुत सारे लोग नियोजित अर्थ विवस्था की, अंतरकत उद्धुगिक उत्पादन में पैदा हो रे, बरम और सा सामवी की करन के पैड़ामों की आलोचना करने लगी, इस्तालेन और उनके सहयोईयों ने ऐसे आलोचकों पर समाजबात के खिलाब साजी सरचने का आरोप लगाए, देश बर में बहुत सारे लोगों पर इसी तरह के आरोप लगाए गए, और 1949 तक आते आते, 20 लाग से जान कोई नहीं था, बहुत सारे लोगों को यादनाय दे दिकर उन से इस आसाय के बयान लिखपा लिए गया, उन्होंने समाजबात के विरोद साजिस में फिस्सा लिया और इसी आधार पर उन्हें मार दिया गया, इनमें कई पीती वावान पेसे बर लोग थी, आपने देखा ह 1717 में चंपारान सत्यागर होता है, जिसमें आपके गांदी जी सामिल होते है, बियागी खिसानों को पहले कोई ऐसा नेता नहीं था, जो उनकी सुनता हो, उन्होंने वाल गंगातर तिलक और भी आपके जो भी नेता होगे पहले, उनसे कहा उन्होंने नेवेदन किया बिया मां चंपारान गए और उन्होंने आंदूरन किया, उन्होंने उसमें सफल्दा मिली, यहां कुछ पॉइंट दिये गए हैं, नहीं भी देख ली थी हैं, 1937 में सोवियत बच्पन के सुपन और यह थार्थ, प्रिये दादा जी, काली निन, मेरा परिवार बड़ा है, चार बच्चे हैं, हमारे पेता अब नहीं है, वे मजदूरों के लिए लड़ते हुए मारे गए थे, और मेरी मा बीमार है, मैं बहुत पढ़ना चाहता हैं, पर स्कूल नहीं जा सकता, मेरे पास पुराने जूते थे, पर अब वगाय इतने फड़ चुके हैं, कि कोई उनकी मरमत नहीं कर सकता, मेरी मा बीमार है, और हमारे पास ना तो पैसा है, ना ही रोटी, पर मैं पढ़ना बहुत चाहता हैं, हमारे सामने पढ़ने पढ़ने और बस पढ़ने की जिम्बेदारी है, विलादीर इलीच लेनर ने यहीं कहा है, पर मुझे स्कूल जाना छोड़ना पढ़ेगा, हमारी कोई रिस्तेदार नहीं है, कोई भी हमारी मदद नहीं कर सकता, इसलिए मुझे फैक्टरी में काम करना पढ़ेगा, ताकि मेरा परिबार भू जिनिन की नाम, तेरे वर्सी एक मर्दूर वालक द्वारा लिखा गया पत्थ है, 1933 में, ठीक है, एक फिक्टरस देख रहे हैं होगे, सामुईगी की रर्ण के दौर का एक पोश्ट, इसमें लिखा है कि हम खेती में कमी लाने वाली कुलक पर बार करेंगी, यानि कि बड़ी किसान द्वारा लिखा गया पत्थ है, जो सामवी खेत में काम नहीं करना चाहते हैं, उसने क्रिष्टी यान इसकाया गजेटा, यानि कि किर्षक समाचार पत्थ को ये खत लिखा, मैं सवभाविक रूप से खेती करने वाला किसान हूँ, मेरा जनम 1889 में हुगा था, मेरा परिवार में 6 सदस हैं, मेरी बतनी की पैदायस 1871 की हैं, मेरा बेटा 16 साल का और दो बेटियां 19 साल की हैं, तीनों बच्चे स्कूल जाते हैं, मेरी बहन 71 साल की हैं, और 1932 से मेरे उपर इतनी भारी कर थोग दिये गए, कि उन्हें चुकाना आसंभव है, 1935 में जो तो इस् पोड़ा गाय बच्चडा, भेड मेमने, सारे ओजार फणीचल, और घर की मरमत के लिए रखी गए लगड़ी, सब कुछ कुछ करके बेंच डाला, 1936 में उन्होंने मेरी दो इमालते बेंच दी थी, कोल खोज ने ही उन्हें खरीद लिया, 1937 में मेरी दोनों जोपड़ियां मैंसे भी एक पहती हूँ, और दूसरी को जब्त कर लिया गया, भी सोकोलो, ऑप्स, चेस्तो, एक विलास्त, भी 1937 में इगोड़ी, ये वक्तब जो लिखा है कहानी, ये इसी से लिया गया, सामुही की करण के विरोध और सरकार की पिति करिया का सरकारी विप्रण, इस साल परवरी के दूसरे पकबाड़े से, ये उक्रेयन की बिविन चेत्रों में, किसानों ने बड़े परमाने पर विद्रो किया, ये इस्तिती सामुही की करण, कि करियानमन के दौरान पार्टी क करकार करताओं द्वारां पाइटी लाइन को ठीक से लागू ना किये जाने और गरीमियों में होने वाली कटनाई की तेयारियों का पैडा में बहुत थोड़े से समड़े में वो प्रोग चित्रों में चल रही गती बिनिया आफवास के इलाखों में भी फैल वही सबसे आफ् मवेशी ऑजार उन्हें लोटा दिया गया एक फरवरी से पंद्रह फरवरी के बीच पचीस हजार गिरफतारियां हो चुक थी 656 को मित्युदर्ड दिया गया 3673 को सरम सिवरों में बंदगर दिया गया और 5580 को देश निकाला कर दिया गया कि उक्रेयन राज़ पुलिस पिसासन के प्रमुक के एम कालसन द्वारा कमेंश्ट पार्टी को कहन दिया समिती की को बेजी गई रिपोर्ट नॉमार्च 1930 को उसी से लिए गया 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 एक यह आप लोग देख रहे हैं विशाल सामोई फार्मों में काम करने के लिए जुटी किसान और ते हैं रोसी करांती और सोविये संख का बैसित प्रवाब देखते हैं हम लोग बहुत से विकों ने जिस तरह सत्ता पर कभजा किया था और जिस तरह उन्होंने सासन चलाया उसके बारे में युरोप की समाजबादी पार्टियां बहुत सहमत नहीं थी लेकिन मेहनत कसों के राज की स्थापना की संभावना ने दुनिया वर की लोगों में एक नई उम्मीद जगा दी थी बहुत सारे देसों में Communist Party का गठन किया गया था जैसे England में Communist Party और Great Britain किस थापना किगी बहुत सी बोकों ने उपने वेशों की जंता को भी उनके राष्तिक अनुशन करने के लिए फुरुसाइद किया सोवियत संग के अलाबा भी बहुत सारे देशों की इतिनिजियों ने Conference of the People of the East 1920 और बॉलसेविकों द्वारा बनाई गई कॉमेंटर्ड बॉलसेविक समर्थक समाजबादी पार्टियों का अंतराष्टी महासंग में हिस्सा लिया गए कुछ बिदेशियों को सोवियत संग की कमिनिश्ट यूनिवर्स्टिट और वर्कस और इस्ट में सिख्छा भी दी गए जब दूसरा विश्यूद सुरूं हुआ तब तक सोवियत संग की वज़े से समाजबाद को एक बैस्वेक पहचान और यहसियत में दी चुकी थी लेकिन पचास के दसक तक देश के भीतर भी लोग यह समझने लगे थी कि सोवियत संग की सासल सेली रोसी करांती के आधरसों के अन्रोग नहीं बिस समाजबादी अंदुलन में भी इस बात को माल दिया गया था कि सोवियत संग में सब कुछ ठीक्ठा नहीं चल रहा है एक पिछड़ा हुआ देश महासक्ती बन चुका था उसके उद्देव और खिती बिक्सित हो चुके थे गरीगों को भोजन मिल रहा था लेकिन वहां के नागरेकों को कही तरह की आलस्थ सुदंता नहीं दी जा रही थी और विकास परियोजनाओं को दमनकारी नीतियों के बल पर लागू किया गया था 20-20 सदी के अंदर तक एक समाजबादी देश के रूम में अंतराश्टी इस्तर पर सोवियत संग की पितिष्ठा काफी कम रह गई थी हाला कि वहाँ के लोग अभी भी समाजबाद की आदर्सों का सम्मान करते थे लेकिन सभी देशों में समाजबाद के बारे में विभित पिकार से ब्यापत पुनर बिश्यार किया गया यह आद देख रहेंगे इंडो सोवियत जरनरल का लेनिन पिसे संग है दूसरे विसे उड़े के दौरान भारतिये, कम्यूनिस्टों ने सोवीय संग के लिए जन्मत निर्मार किया बॉक्स पाच रोसी किरांती से पेरित होने बालों, मैं बहुत सारे आपके भारतिये भी थी इन मैंसे कई ने कम्यूनिस्ट विस्विद्यालाइफ ने सिख्छा परात की 1920 के दसक में भारत में भी कम्यूनिस्ट पारिटी का गठन कर लिया गया इस पारिटी के सज़ा सोवीयत कम्यूनिस्ट पारिटी के संपर्ट में रहती थी कई महत्पूर भारतिये, राजनितिक और साल्सकेतिक व्यक्तियों ने सोवियत प्रियोग में दिल चस्विली और वहां का दोरा किया रोस जाने वाले भारतियों में जवाहलाल नेरू, रवेनाट टेगॉर भी आके थी जोनों में सोवियत समाजबाद के बारे में लिखा भी है भारतिय लेकन में सोवियत रोस की अलग अलग छबियां दिखाई देती थी हिंदी में RS अवस्ती ने 1921 में रसियन रिव रिव लेशन, लेनिन, हिज लाइप एंड, हिज थौट और दा रेड रिव रिव लेशन नामकुस्तक भी लिखा लिखी है उनके अलावा SD विध्यालंकर ने दा रिवर्थ और रसिया और दा सोवियत श्टेट और रसिया नामकुस्तके लिखी है इन विखें पर बंगाली, मराटी, मले आरम, तमिल और तिल्गों में भी बहुत कुछ लिखा गया है क्या हो गया है, बहुत कुछ लिखा गया सोवियत रूस में एक भारती है, 1920 अपने जिन्दगी में पहली बार हम लोग एउरोपियों को ACIU के साथ मुक्त भाव से मिलती बद्याती देख रही थी जब हमने रोसियों को देश के बाकी लोगों के साथ सहर भाव से घुलते मिलते देखा, तो हमें यकीन हो गया कि हम सची समानता की दुनिया में आप होचे हमें सोतनता सही मायनों में साकार होती दिखाई दे रही थी पित्टी करांती कारियों और समराजबादियों की हरकतों से पैदा हुई गरीबों के बाब जूब लोग बाग पहले से जानब बहुत सवसंतुष्ट दिखाई दे रही थी किरांती में उनमें आत्म विश्वास नेडरता भरी थी पचास अलग लग अंतर राख्टिये राख्टिताओं के लोग को के बीच मानोता का असली भाजचारा यहीं साखार होने वाल जाती या दर्म की कोई सीमा उन्हें एक दूसरे के साथ गुले मिलने से नहीं रोप रही थी हर जीब को एक कुसद वक्ता बना दिया गया आप उहां मज़ूरों किसानों सिपाईयों और सभी को पेसर्व वक्तव की तरह बहस करते से देख सकते थे सौकत उस्मानी है हिस्टोरिक टिप्स ओफ डारेगोस रेगोलेशनली में लिखाये वक्तव ठीक है वरूस से रवन्हा टेवर 1930 मास्को बाकी यूरूपियों यूरूपिय राध्धानियों के मुकाबले कम साब सुत्रा दिखाई दिखाई देते हैं सड़ रहीसों के साहे में किसी तरह दबती दिखाई नहीं देती जो लोग सदियों से नेफत में छिपे हुए थी आज सामने आ खड़े हुए मैं अपने देश के किसानों और मदूनों के बारे में सोचने लागे मैरे इसाबने जो कुछ था उसे देखकर लगता था कि अरेवियन हिंदोस्तानी से जाना अचमबा और भला किसको होगा कि लोगों ने इतने थोड़े से सालों में आज्यानता और बे सहारे बन कि पहाड को उतार भिगा ये आपके रवटनाट टैगोर साहब ने बोला है पिती किरांती कारी किरांती विरोधी सम्धेर तो ये था का दूसरा याद रखिए बहुत महत्कूर है सभी चिप्टर अचनोवी से जो भी आपकी वुक्स है सभी महत्कूर है इसलिए थोड़ा लेक्चर भी बड़े हो रहे हैं तो ये था आपका यूरोप में सावाजबाद एवं रूसी किरांती अंगले अध्याय में हम लोग बात करेंगी नासी वाद और हिटलर का उदर हिटलर का उदर इसी अध्याय से संबंदी थी आपके कुछ मत्कूर कुश्चन्स दिए गये हैं यहने भी आपको देख लिए हैं याद रखिए आपके जो भी पीडियाप होती है टेलीग्राम पर डाल दी जाती है ठीग है कि न्यावसका दोस्तों तो छरी अंसीष थैंक नवह जो बात कर रहे थे एनसीषित री ऑपिद्धात कि भारत और संकालीन कि इभाने म invincible आज़ी के अभारते वरह संद्धाब्द्धर में इसमें आपकार नाम सिः आपके क्षेंक्छानौरी की उसी के देख रहे हैं तो इसमें हम लोग दो चैट्टर आपके खतम कर चुके हैं, दूसरा लाख्टी चैट्टर था आपका, यूरोप में समाज बाद एवं रोशी करांती को लोगों ने देखा था, आज हम बात करेंगे, नाथसी वाद और हिटलर का होदय देखेंगे, यादर कि ये बारवार ब तो आपको NCEIT पढ़ना जरूरी है, इसका कोई दूसरा विकल नहीं है आपके पास, ठीक है, तो समय रहते से पढ़ लीजिए, तो चली हम बात करते हैं, नाथसी वाद और हिटलर की उधर के वारे में, 1945 के वसंत में, हिलमूट नामक 11 वर्षी जन्मल लड़गा, बिस्तर में लेटे कुछ सोच रहा था, तभी उसे अपने माता पिता की दवी-दवी सी आवाजें सुनाई थी, हैलमूट कान लगा कर उनकी 22 सुनने की कौसिस करने लगा, बेगमवीर सवर में किसी मुद्दे प बात कर रहे थे, कि क्या उन्हें पूरे परिवार को खतम कर देना चाहिए, या पर अकेली आत्मत्या कर लीनी चाहिए, उन्हें अपना भविस सुरक्षे दिखाई नहीं दे रहा था, बेगवराहाट बरे स्वय में कह रहे थे, कि अब मित्राट भी हमारे साथ बैसा ही बा हुदियों के साथ किया था, अंगले दिन बे हेलमुट को लेकर बाग में भूमने गए, यह आकरी मौका था जब हेलमुट अपने पिता के साथ बाग में गया था, दोनों ने बच्चों के पुराने की तो गाए और खूब सारा बग खेलने कूंते बिताया, को समय बाद हेल में खुद को गोली मार ली, हेलमुट की याद में हुआ चट अभी भी जिन्दा है, जब उसके पिता की खून में सनी वर्दी को घर के यालाओ नहीं तिला दिया गया था, हेलमुट ने जो कुछ सुना था, जो कुछ छुआ, उससे उसके दिलो दिमाग और इतना गहरा सद हुआ कि अंगले 9 साल बात तक हुआ है, घर में एक कोर भी नहीं खापाया, कोर भी, उसे यही डल सता तरा कि कहीं उसकी माँ से भी जहद ना दे दे, हेलमुट को साय समझ में ना आया, वो लेकिन हकीद या है कि उसके पिता नात्सी थे, क्या थे नात्सी, वे एडॉल्ट ह हिटलर के कट्टर समध्थक थे, आम में से कई बच्चे नात्सीयों और के नेता हिटलर के बारे में जानते होगे, आपको साय पता होगा कि हिटलर जर्मनी की दुनिया का सबसे तागतवर्द देश बनाने को कटी बतित था, वो है पूरे यूरोप को जीत लेना चाहेता थ आपने यह भी सुना होगा कि उसने यहूदियों को मरवाया था, लेकिन नात्सी बात सिर्फ इस एका दुक्का रखनाओ का नाम नहीं है, यह दुनिया उस राजनीती के बारे में एक संपूर्ण वेवस्त था, विचारों की एक पूरी सरचना का नाम है, आईए समझने की क याद रखिए अगर आप NCVIT की वक्स को एक कहानी के रूम में पढ़ेंगे, तो बहतर होगा आपको, और समझ में भी आएगा, ठीक है, रखना आपको कुछ भी नहीं है, अच्छे से बढ़ते जाना है, थोड़ा फोकस देका, जो आपके पहेंट आपके लिए जरूरी है, उन पर थोड़ा और मन से अच्छे से पौकत दे लिया करेगा, प्रियाद रखिए सिबल सर्वेज फिर या इस्टेट PCS कोई रटने का काम नहीं है, ठीक है, आपको समझने का काम है, वो सकता है आप रटकर, वन लाइन रटकर, इस्टेट PCS का प्री निकाल लें, लेकिन लिखना तो मैंन से, वहाँ आपकी समिजदारी ही काम करेगी, इसलिए आपको पढ़ना है अच्छे, इस पिक्चर को देख रहे हैं आप तो, ए हिटलर मद्ध और ग्योवल्स बाय, सरकारी बेठक के बाद बाहर निकलती हुए, 1932 की पोटले, मित्राष्ट कौन थे मित्रा मित्राष्टों का नेतत शुरू में ब्रेटेन और फ्रांस के हाथों में था, 1931 में सोवियत संग और अमेरिका भी इस गटबंदर में सामिल हो गए थे, उन्हेंने धुरी सक्तियों यानि की जर्मनी, इटली और जापान का मिलकर सामना किया था, तो याद रहे ही, सोवियत संग और अमेरिका और धुरी राष्टों में कुन को से है, धुरी सक्तियों में आपका जर्मनी, इटली और जापान एक तरफ थे, ठीक है, मई 1945 में जर्मनी ने मित्राष्टों के सामने समर्पन कर दिया, हिटलर को अंदाजा हो चुका था, कि अब उसकी लडाई क क्या हस होने वाला है, इसलिए हिटावार उसके पिर्चार मंत्री, ग्योबल्स ने वारिलिंग के एक बंकर में पूरी परिवार के साथ अपरेल में ही आत्म हत्या कर लिए थी, खुद योद्य खदम होने के बाद, नियूरेंबर्ग में एक अंतराष्टी सेनिक अदालत इ अपरादों, मानवता के खिलाप किये अपरादों और यूद अपरादों के लिए नाकसी यूद बंदियों पर मुकदमा चलाये नेका जिम्मत सोपावे। योद्य कोई द्वारान जर्मनी के बियोभार, खास तोर से इंसानियेत के खिलाप किये गए उसके अपरादों की वज़े से कई गंभी नैतिक सवाल खड़े गोई उसके कित्तियों की दुनिया भर में निन्दा भी की गई एक कित्त क्या थी आखिर दूसरे विस्ते उद्ध के साय में जर्वनी ने जन संगा सुरू कर दिया जिसके तरह तीरों में रहने वाली कुछ खास नसल की लोगों को सामुईक रूप से मारा जाने लगा इसे उद्ध में मारे गए लोगों में 60 लाग यहूदी, 2 लाग जिफसी, 10 लाग पोलेंड की न जर्मनी नागरिक भी मार डाले गया इसमें, इनके अलावा नाजाने कितने ही राजनेतिक विरोधियों को भी मौत की नीन सुला दिया गया, इतनी बड़ी तादात में लोगों को मारने के लिए ओस्भिस जैसे कतिल खाने बनाए गये, जहां जहरीली गयसों से हजारों लो सजार की सजार सुनाई गयी, सजार तो मिली लेकिन नाथियों को जो सजार दी गयी, वह उनकी बवर्वत्ता और उनके जुल्मों के मुकाबले बहुत चोटी थी, असल में मित्राष्ट पराजित जर्मनी पर इस बार बैसा कटूर दंड नहीं थोपना चाहती थी, जिस तर बहुत सारे लोगों का मानना था, कि पहले विस्योद के आखिर में जर्मनी की लोगों, लोग जिस तरह के अनुभाव से गुजरे, उसने भी नात्सी जर्मन के हुझाई में यह उगुदा दिया था, क्योंकि आपने देखा हूँगा, पहला विस्योद जर्मनी हाल चुग रंबीक अक्ष्रों को नहीं कर बनाएगे नाक्सियों नाल सब्द हेटलर की पार्टी के नाम का पहला सब्द था इसलिए इस पार्टी के लोगों को नाक्सि कहा जाता था बात करते हैं वाईमाग गणराज का जन्म बीस भी सताथी की सुरुवाती सालों में जर्मनी एक तागदवर समराज था उसने आख टेलिया और टियाई समराज के साथ मिलकर मित्राष्टों यानि कि एंग्लेंड फ्रांस और रूस के खलाप पहला विस्यूत उन्नीसो चौद सबसे बड़ी सक्तियां यह सोच कर इसे उद्र में कून पड़ी कि उन्हें जल्दी बिले मिल जाएगी सभी को किसी ना किसी फायदे की उन्मीद थी उन्हें अंदाजा नहीं था कि यह उतना लंबा खिच जाएगी और पूरे यूरोप को आतिक द्रेश्टी से कर देगा फ्रांस और बेल्डियां पर कप्चा करके जर्मनी ने सुरुवात में सफलताय हासिर की लेकिन 2017 में जब अमेरिका भी मित राष्टों की में सामिल हो गया तो इस खैमे को कापी तागत मिली और आखिर का नवंबर उन्हें केंद्री सक्तियों को हराने के बास जर्मनी को भी गुटने टेंगने पर मजबूर कर दिया संभराज वादी जर्मनी के पर आजए और संभराट की पत्यागने त्यागने पर उहां की संसधिय पाटिवищ जर्मन राजनेतिक विवस्था को एक नएज सांचे में दालने का अच्छा मौका उपलब कराएं इसी सलसले में हुआइमर में एक राष्टी सभा की बैठक बुलाईगी तो संगी आदार पर एक लोगतांत्रिक सम्मिधान पारित किया गया नई विवस्ता में जर्मन संसद यानी की राई के श्टार के लिए जन पिती निदियों के चुनाव किया जाने लगा और पिती निदियों के निर्वाचन के लिए और उतनों से सभी वैस्त नागरिकों को समान और सार्भों में एक मद्दादिकार इदार किया गया यानि कि सब को मद्देने का दिकार दिया गया गोट लेकिन यह नया गड़ पराज खुछ जर्मनी के ही बहुत सारे लोगों को रास नहीं आ रहा था इसकी एक बजय तो यही थी कि पहले विस्युद में जर्मनी की पराजे के बाद विजयी देशों ने उस पर बहुत कठोर सर्तने थोगती थी मित राष्टों के साथ वर्साइक में वी सांती संधी जर वाय अफवान जनक थी बर्साइकी संधी भी बोलते हैं यह आपकी फर्ष्ट विस्युद की पहले विस्युद की बाद भी थी जर्मनी की साथ इस संधी की बजय से जर्मनी को अपने सारे उपनिवेश तक्रीवन 10-30 आबादी 13-30 भूबाग 75-30 लोई भंडार और 26-30 कोई हुआनिया के हवाले करने पड़े जर्मनी की रही सही का तागत खत्म करने की मित्राफ्टों ने उसकी सेना भी भंग कर दी योद अपराद बोद अनुछेद के तहद योद के कारण हुए सारी तबाही के लिए जर्मनी को जिम्मेदार ठहराए गया इसके यह वाज में उस बहुत सारी जर्मनों ने ना किवल इसहार के लिए बलकि बरसाय में हुए इस अक्मान के लिए भी वाइमर गड़राज्य को ही जिम्मेदार ठहरा है एक बात आप लोग हमीच सा याद रखिए कि इसे आप कहानी की तरह सुने या पर पढ़ें क्योंकि इसमें आप फुद जान रहें देख रहें कि नॉर्मल सब्द दिये हैं ऐसा कोई भी सब्द नहीं है जो आपको समझ में ना आ रहा हो ठीक है तो बहतर है कि आप जल्दी जल्दी इन बुक्स को खतम करें और आपक अनक्से में आप उन एलाकों को देख सकते हैं जो संधी के बाद जर्मनी के हाथ से निकल गए थे यह आपका जर्मनी है लेखिए वह जर्मनी से ले लिए गए जमीने हो गई देख रहे हैं अब यह लीग ऑफ नैसंस के नियंतन वाली जमीन थी है यह आपकी बेसेन नहीं के छेद था जर्मनी पोसेन सदाइनलेंड उत्रेज सलेजबिक पर पेशा जर्मनी का भागी था पोलेंड फ्रांस सालेंड एसल्स बेर्जियम चलते हैं अगे हम लोग योदि के असर का बात करते हैं योदि का आकर पिरभाव इस योदि ने पूरे महादीम को मनुविग ज्यानी और आर्थिक दोनों ही इस तरों पर तोड़ कर रख दिया इवरोप कल तक करड लेने वालों का महादीम कहलाता था जो इवरोप करड देने वालों का महादीम कहलाता था यानि कि ये दूसरों को करड देता था और इवरोप करड दारों का महादीम बन गया यानि कि इस पर करड देने वालों का महादीम कहलाता था यानि कि ये दूसर बेड़मना यह थी कि पुराने समराजी द्वारं किये गए अपरादों का हर जाना नावजात वाइमर गड़राज से बसूल किया जा रहा था इस गड़राज को यह उद्वें पराजय किका कि अपरादों और राष्टिये अपमार का बोज तो दोना यह पपड़ा हर जाना चुकाने की बज़े से आर्थिक इस्तर पर भी वह अपंग हो चुका था वाइमर गड़राज की हमायतियों के में मुक रूप से समाजबादी कैथलिक और डेमोक्रेट खेमे की लोग थी रोड़िवादी पुरातन पंती राष्टवादी मित्कों की आयड में उन्हें तरह तरह के हमलों का निसाना बनाया जाने लगा दवंबर के अपरादी कहेकर उनका खुलेयाम मजाग उड़ाया गया इस मनोदसा कर तीस के दसक के सुरुआती राजनेती घर्टना करमपत गहरा असर पड़ा पहले महायोत में यूटने इउरोपिये समाज और राजनती विवस्था पर अपनी गहरी चाप छोड़ दी टार्सों को आक्रमत तागतवर्भ मर्दान गुरूंवाला होना चाहिए मेड्या में खंदकों की जिंदगी महिमा मंडल किया जा रहा था जिन्दगी का लेकिन सच्चाई यह है थी कि सिफाही इस खंदकों में बड़ी देनी जिन्दी जी रहे थे बेलासों को खाने बाले चुहों से गरे रहे रहे थे बे जहलीरी गेस और दुजमनों की गोलीवारी का बहादुरी से सामना करते हुए भी अपने साथियों को पलप मर्थी देख रहे थे सारजनिक जीवर में आप्त्रमक खौजी परचाल राष्टी सम्मारवा पितिष्ठा की चाय की सामने बापी सारी चीज चीजें में गौण हो गई जबकि हाली में सत्ता में आये रोडी ताव बादी ताना साहों को व्यापक जबन समर्थन मिलने दरा उस बक लोगतंत का एक नया और बहुत नाजुक बिचाल था जो दोनों महायोदनों के बीच पूरे एउरोप में फेली आयस्तिरता का सामना नहीं कर सकता था हरजाना हरजाना क्या होता है किसी गलती के बल्दे दन्ड की रूम में नुकसान की भरपाई करना आपका हरजाना होता है खंदग योद की मोर्चे पर सैनिकों के छिपने के लिए खोदेगे गड़े होते हैं ते आके खंदग राजनेतिक रेडिकल वाद आमूल परिवतन बाद और आर्थिक संकट याद रखिए जब भी कहीं भी योद्त होता है बड़े इस्तर फर्म तो उसमें जीता यहारा कोई फैसला नहीं होता है हालते दोनों ही लगवग लगवग हो एक बहुत्र उतना ही ही यानी की हानी उसे होगी होती है अतनी ही लगवग लगवए जीतने मालेगे कोvy ए इसमें दोनों तरफ से शहने को माले जाते हैं तो इसलिए तो आपके युद्ध नहीं होते हैं चोटी-चोटी वात हो आप भी अपने इस तरह से देखते होंगे, पर दोनों तरफ से लडाईयां होती हैं, आप किसी को मार देते हैं, तो आपको भी हानी होगी, बहुत हुचल वसा, लेकिन आप जेल जाएंगे, आपका प्रिवार टूटेगा, तो इससे समझिए, जिस समय वाइमर गणराज की स् विद्रों की युजनाव को अन्जाम देने लगी, बहुत सारी सहरों में मजदूर और नाविकों की सोवीते बनाईगी, वर्लिंग के राजनितिक माहुल में सोवेत किसम की सासन विवस्था की हमायती किनारे गूज रहे थी, इसलिए समाजबादियां और डेमोक्रेट्स और कैथलिक गुटों ने वाइमर में खटा होकर इस पिकार की सासर मेवस्था की दिरोध में एक लोगतांत्रिक गड़राज की स्थापना का पैसला लिया, आखिरे कार वाइमर गड़राज ने पुराने सेनिकों के फिरीक और नावक संगठन की मदद से इस बिद्रों को च चल दिया, इस पूरे घटना करब के बाद इस पार्ट किष्टों ने जर्मनी में कम्यूनिस्ट पार्टी की निव डाली, इसके बाद कम्यूनिस्ट यानि की सामबादी और समाजबादी एक दूसरे के कर्टर दूस्वान हो गए, और हिटलर के खिलाब कभी भी साध्या मो किरांतिकारी और ओग राष्टवादी दोनों ही के में रेडिकल समाधावनों के लिए आवाजे उठाने लगें, देखिए इस पिक्स चाज को, इस पार्ट किष्ट लीग नामक रेडिकल संगठन द्वारा आयोजित की इचारी रेली कंदर्स, फ्रेशियन चेम्बर ओब डेवियूट टीज, बरलीन के सामने आयोजित रेली, 1918-19 के जाडों में बरलीन की सड़कों पर ताम लोगों का ही कपच्छा था, राजनेतिक पिदलसन रूजाना की घंटना बन गया था इस समय, राजनेतिक रेडिकल बादी विचारों को 1923 के आतिक संकट से और बल मिला, जर्मनी ने पहला विसिद्ध मौटे तोर पर करज लेका लड़ा था, और योद के बाद उसे सवड मुद्रा में हजारत भर जाना भी भरना पड़ा, इस दोरे बोज से जर्मनी के सवडबंडार लगवक समाप्त होने की स्तिती में पहुँच गए थे, आकिर कार 1923 में जर्मनी ने करज और हरजाना चुकाने से इंकार कर दिया, इसके जवाब फ्रांसीसियों ने जर्मनी के मुख उद्धोई के इलाकों में, इलाकी की रूर पर कब्जा कर लिया, यह जर्मनी की विसाल कोईला बंदार वाला इलाका था, जर्मनी ने फ्रांस के विरोध निस्क्रिय के तिरोध के रूम में बड़े परवाने पर कागजी मुद्धा मुद्रा चपवाना सुरू कर दिया, जर्मन सरकार ने इतने बड़े परवाने पर मुद्रा चपदी कि उसकी मुद्रा मार्क क का मूल तेजी से गरने लगा अप्रेयल में एक अमेरिकी डॉल्वर की खीमत 24,000 मार्ट के बरावर्ती जुलाई में आप 3,52,3,53,000 मार्ट अगस्त में 24,40,21,000 मार्ट वो दिसंबर में आपकी 9,88,60,000 मार्ट हो गई इस तरह एक डॉलर में खर्म मार्ट मिलने लगे जैसे जैसे मार्ट की कीमत गिरती गई चिरूरी चीजों की कीमते आप समान चूने लगे रेखा चित्रों में जार्मनी नंगरिकों को पावरोटी खरीदेने के लिए बेल गाड़ी में नोट भरकर ले जाते हुए दिखा आया जहा जे लगा चर्मन समराज दुनिया बर में हमदर्दी का पात बनकर दाए गया इस अंकट को बात में अती मुद् आज़िती का नाम दिया जाता है मुद्रा की क्रय जो चंदा हुथी वो घड़ जाती है ठीक है और कीमतें सामान की बढ़ जाते हैं आप भी सोचीए अगर पांस रोपे में आप अभी कोई फॉन खरीद रहे हैं और आपकी मुद्रा की कीमत गढ़ जाए बढ़ जाए वो हजार हो जाए उसकी कीमत तो उसकी कीमत मतलब आपके मुद्रा की कीमत गिर चुकी है वो आज भी उतने ही पांस सोगी है लेकिन बस आपकी मुद्रा कमजोर पड़ गए एक बात हमेसा याग रखी आप लोग आप लोग कही के मन में रहता है कि सरकार पैसे चपवा की कर अगर आर्थी की खराब है तो पैसे क्यों ही चपवाने लगती है क्योंकि वो तो मालिक है ना कितना भी चपवा सकती है कई लोगों के मन में आयसा बाले पूंचते रहते यही इस्तति होगी समझ रहे हैं जो जर्मन सरकार की हुई थी यही भारत की हुई अगर भारत अपने हैसाब से पैसे चपवाने लगी ठीक बेतन इस पिक्चर्स को दीए चित चाल बेतन भुक्तान के लिए वरले में तोकरियों और ठेलों में कागज की नोट ला दे जा रहे हैं 1923 में जर्मन मार्ट की कीमत इतनी कम रही थी कि मामूली बुक्तान के लिए भी बहुत सारे नोटों की जरूरत पड़ती थी आप यह आपने देखा पाव रोटी करीदने के लिए बैल गाड़ी वरकर पैसे लिए जाने पड़ते थे समझ सकते हैं आप लोग अभी भी आप देख रहे हैं साट साट पैसाट सतर की आसपार चलता रहता है एक डॉलर आपके सतर रुपी के बरावर है यह 1950 के लगवाट ठीक इस्तिती में था तब से बड़ना सरू होगा है यानि कि हमारी करेंसी कमजोर है और अमेरिका मजबूत है अमेरिका की होट करेंसी जर्मनी को इस संकट ने निकालने के लिए अमेरिकी सरकार ने हर्षतित छेट किया इसके लिए अमेरिका ने डॉप से उजना बनाई इसे उजनाय में जर्मनी के आर्थिक संकट को दूर करने के लिए हर्जानी के सर्थों को दुबारा तै किया गया इस चित्त को भी देखें रात को सौने की लिए कतार में खड़े वेघर लोग 1923 में ये इस्तिती हो जाती है ये योदिकी बाद समझ में आया मंदी के साल सन 1924 से 1928 तक जर्मनी में कुछ इस्थल्टा रही लेकिन ये इस्तित्ता मानने मानों रेट की धेर पर पड़ी थी जियर्मन ने वेस और उद्दोगी गतिविदियों में सुधार मुक्ता अमेरिका से लिए गए अल्पकाली कर्जों पर आसरे था जब 1929 में बॉर्ड इस्टीट एक्सचेंज सेयर बाजार धरात आई हो गया तो जर्मनी को मिल रही यह अभी मदद रातों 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 बंद होई कीमतों में गिरावट की असंका को देखते हुए लोग धराधर अपने सेयर बेजने लगे 24 अक्टूबर को किबल एक दिन में 1.3 करोड सेयर बेज़ी गए यह अर्थिक महामंदी की शुरुआ थी 1929 से 32 तक की अंगले तीन सानों में अमेरिका की राष्टिया के बल आधी रहे गए फैक्ट्रिया बंद हो गई थी निर्याद गरता जा रहा था किसानों की हालत ख़राप थी 60 वाज़ार से पैसा खिंच रहते अमेरिकी अर्थिफ्था में आई इस मंदी का असल दुनिया में महिसूस किया गए आप भी कहते हैं जानते हैं भी होंगे कि कहते हैं कि अमेरिका को अगर छींक आए तो दुनिया को सर्दी हो जाती है इतना तागतवर इस्तिती में है अमेरिका इस मंदी का सबसे बुरा प्रवाव जर्मन अर्थ व्यवस्था पर पड़ा 1932 में जर्मन ही का उद्दोगे कुटपादन 1929 के मुकाबले के बन 40-30 रहे गया मजदूर या तो बेरोजगार होते जा रहे थे या पर उनके बेतन काफी किर्द चुके थे बेरोजगारों की संख्या 60 लाग तक जा पहुंची थे जर्मन ही जर्मनी की सडकों पर ऐसे लोग बड़ी थागाद में दिखाई देने लगे थे लगे जो मैं कोई भी काप करने कुटते यार हूँ लिखी तक ती गलीस में लटकाई खड़े रहती थे वे रोजगार नौजवान या तो तास्क हिलते पाए जाती थे नुकड़ों पर जुन लगाए रहती थे या फिर रोजगार दफ्टरों के बार लंबी-लंबी कतारों में खड़े पाए जाती थे जैसे जैसे रोजगार खतम हो रहे थे युवावर्ड अपरादिक कतिविधियों में लिफ्ट होता जाना था चारों तरफ गहरी असंग अतासा का माहूल बना हुगा था आप भी जाते हैं अगर कहीं भी रोजगारी फैरती है तो उनका दिमाग कहीं तो चलेगा लाश्ट तक जीओ परी कर दिया गया बहुत जो डाटा था बहुत सस्ता कर दिया गया तो हमारे यहां कि जो आधी वे रोजगारी थी वो तो आधी तो इसी में समट कराएगी टेक्टॉप इस तरह की जो भी उसके टाइम पास करना तो अपरादिक तरवत्ती नहीं बढ़ गल्ची की बैरोजगारी बढ़ती जारी इसमें कोई सक नहीं है यह विश केहका हूए अगर भी नाए उपाहे करेंगे यानी की डखेती डालना चोरी करना इस तरह की काम करेंगे इसलीया आपने देखा हूए उसके बाद 2016 की बाद लोग देहने कम हूँए पने भी दॉग काम में कुछ नहीं जानता है अनपढ़ है वो भी अपना फॉन में फेस्बूक पर लगा हुगा है कि मतलब अपने आप काम में सब लोग बेस्ट हुए बॉल स्ट्रीट एक्सचेंज अमेरिका में इसके दुनिया का सबसे बड़ा सियर वाजा रही है इस चित्त को देखिए लाइन पर सोचते लोग महामंदीर के दिनों में बेरोजगारों को ना तो बेतन की उम्मेद रहती थी ना ही ठोर ठिकाने की जाड़ों में जब उन्हें से चपाने के लिए जगह चाहिए होती थी तो इसके लिए भी उन्हें पैसा देना पड़ता था और बेरोजगारी चरमती मावरती मतलब पैस ख़िश करने बड़ रहा था लेकिन परोजगार था नहीं कहां से आएगा पेर समय अब आप भारत में भी यह देख सकते हैं कि यहाँ लोग किसी भी बेटन पर काम करने के लिए तयह आ रहे हैं आपने कितना भी देखे मैं तो यहार तक देखा है 2500 रुपय में लोग काम कर रहे हुआ है कि तरहा 2500 रुपय में एक क्छीस रुपय में और है की आहिंगि कई आपना देखा कर दुकानों पर काम कर रहे हैं 25 रुपय में आप सुची 25 में तो उनका खाने का विष़फाल नहीं होता हुआ जैकिन क्या करें वेरुजगारी है ओप्सन भी नहीं है दूसरा कि आतिक संकट ने लोगों में गहरी वेचेनी और डर पैदा कर दिया था जैसे जैसे मुद्रा का उम्मूल्यन होता जा रहा था मदवर्ग खास्तोर से बेतन होगी करमचारी और पैंसंधारियों की वच्चत भी सिकुर्थी जा रही थे कारोबार ठब हो जाने में से छोटे छोटे बेवसाई स्वरोजगार में लगे लोग खुद्रा प्यापारियों के हालाद भी खराब होती जा रही थे कि आप ही सोचिए कि आपको चलिए एक लाग रुपे बेतन देते हैं मैंने और एक लाग तुम्हारा जो बेतन मिलता है उससे आप एक फोल खरी सकते हैं कोई भी मतलब एक किलो चलिए आटा खरी सकते हैं एक हजार के एक किलो आटा है तो आपको फायदा हो बिलकुल भी नहीं क्योंकि आपको जो एक लाग मिल रही हुए है उनमें कितना सो किलो आटा आए तो उससे अच्छा है कि बेतन का भी मिले लेकिन हमारी जो मुद्रा है कि तागतवर यानि कि इसका कीमत रही तो अब अमेरी की डॉलर में एक डॉलर में पूर्ती हो जाए है समाच के इन तपकों को सर्वहराकरण का भैर सता रहाता है उन्हें डर था कि अगर यही डर रहा तो बे एक दिन मजदूर बनकर रह जाएंगी या हो सकता है कि उनके पास कोई रोजगारी ना रह जाए अब सरिफ सं पहुच उनकी मूल वाव चमता को भी चोट पहुचा रही थी बड़े वयुशा है इस अंकट में थी किसानों का एक बहुत बड़ा बाय किर्शी उत्पादों की कीमतों में बेहिसाब गरावट की वज़े से परेशान था यह वाओं को अपना भविस अंधिकार में दिखा वाहिमर सम्मिदार में कुछ ऐसी कमिया थी जिनकी वज़े से गरराज कभी भी आइस्थरता और तानासाही का सिकार बन सकता था इन में से यह कमी अनुपातिक पितिनी दी निदिते से सम्मादी थी इस प्रावधा की वज़े से किसी एक पार्टी को वहमत मिलना लगवग नामुखिन बन गया था हर बार गटवंदन सरकार सत्ता में आ रही थी दोसरी समस्या अंचेद 48 की वज़े से थी जिसमें राष्टपादी को राष्टपती को आपातकार लागू करने नागरी कदिकार रद्द करने और अध्यादेशों के जड़िये सासन चलाने का दिकार दिया गया था अपने चोटे से जीवन काल में वाइमर गड़राचिक का सासन 20 मंत्री मंदलों के हाथ में रहा उनकी ओसताओदी 249 दिनों से जादा नहीं रही इस दौरान अनुच्छे 48 का भी जमकर इस्तिमाल किया गया पर इस सारे नुख्षों के बाप्चु संकट दू नहीं हो पाए लोग तांतिरिक संसदी विवस्था में लोगों का विश्वास खतम होने लगा क्योंकि हुआ है उनके लिए कोई समाधान नहीं खोजित पा रही थी तो यह बात आप लोगों भी सेयाद रखिए गड़बंधन की सरकार से बेटर है कोई एक दल अपना अपनी दम पर सासन करें पूर्भांवत की साथ क्योंकि इसमें फिर जंदा का ख्याल कम रखा जाता है गड़बंधन की अपने अपने दलों का ख्याल कुछ जानदा ही रखा लिए आपने देखा होगा कि जहां मंत्रा ले लूँगा मैं वो मंत्रा ले दूगा एक सब्द आपने उबर देखा हुगा सर्वहाराकरन कि गरीब होते होते मर्तूर बढ़ की आर्थिक हिस्तिती में पहुंच जाना सर्वहाराकरन कहलाता है अब पहुंचते हैं हिटलर का उधर देखती हैं हिटलर का उधर होता है अर्थिवस्था राजनीती और समाज में गहराते जारे इस संकटने हिटलर के सत्ता में पहुंचने का रास्ता साफ करती है 1889 में ओस्टेयाम जन्में हिटलर की यह आवस्ता बेज़त गरीवी से गुज़ रही थी याद रखिए ओस्टेया आपका अलग है ओस्टिया अलग है ठीक है रोजी रोटी का कोई जड़िया ना होने की कारण पहले विश्यूद्ध की सुरुवात में उसने भी अपना नाम होजी भर्ती के लिए लिखवा दिया था भर्ती के बाद उसने अंकिम मोल्चे पर संदेश वाद का काम किया कोर्पोरल बना और बहावत्री के लिए उसके कुछ तंगे भी हासिल की जर्मन सैना की पराजे ने उसे हिलाकर हिला ही दिया था लेकिन वारसाय की संदी ने उसे आगभवूला ही कर दिया कि 19ực में उसने जर्मन वर्कस पार्थी नामखक चोटे से ताह्ळा है देरे देरे उसने इस संगतन पर आपना नेना कायम कर लिए उसे नेशनल सोशलिस्ट पार्थी का नया नाम दिया इस पार्थी के बाद नास्ती पार्थी की नाम से जाना गा जान आता है कि नेशनल सोच पार्टी को बाद में से नासी पार्टी की नाम से याड़ा जाता है 1923 में इंटलर ने बाववएरिया पर कप्जा करने वर्लीन पर चड़ाई करने और सप्ता पर कप्जा करने की योजनाद बना ली थी इन दुस्ता हर्षित योजनाओं उसे गरपतार कर लिया गया उस पर देश द्रोग का मुकदमा भी चला लेकिन कुछ समय बाद उसे रहा कर दिया गया नाकसी राजनिती खेमा 1930 के दिसक के शुरुआती सालों तर जनता को बड़ी पिर्माने पर अपनी तरफ आकर्षित नहीं कर पाया लेकिन महामंदी के दौरान नाकसी बाद में एक जन आंदोलन का रोप गहन कर लिया जैसा कि हम पहले ही देख चुके हैं कि 1939 के दौर बाद बैंक दिवालिया हो चुके हैं कामदंदी बंदूर ते जा रहे थे मरतूर बेरोईकार हो रहे थे मत्वर कुलाचारी और वोकमरी कडर सता रहा था नाकसी प्रोपेंगेंडा में लोगों के एक बेहतर भविश्की उम्मीद दिखाई देती थे 1937 में नासी पार्टी को जर्मन संसन राई किर्टा के लिए हुए चुनाव में मैं 2.6 यानि की 2.6 प्रिष्दी बोट मिले 1932 तक आते आते यह देश की सबसे बड़ी पार्टी वन चुकी थी उसे 37-37 बोट मिले थे से किसे नासी पार्टी को हिटलर की पार्टी यह देख रहे होगे नियूरेमबर्ग पार्टी कॉंग्रेस में हिटलर का स्वागत यह 1937 की पिप्चर से प्रोपेगेंडा जनवत को ब्रभावीत करने के लिए किया जाने बाला एक थास तरह का प्रिचार पोस्टरों फिल्मों और वास्वादी की मात्यम से किया लिए आप लोग सुनते हैं गई बाल तुम्हारा प्रोपेगेंडा क्या है ते वे वही है यह आकर नियूरेमबर्ग रेली 1936 की यह इस तरह की रेलियां हर साल आयोजित की जाती थी नासी सत्ता कपेदर्शन रेलियों का यह मात्पून आयाम होता थो वेविन संगटन हिटलर की स सब्सक्राइब से प्रेड करते हुए निकलते थी उसके पिती निष्ठा की सबत लेते थी उसकी भासट सुनते थी हिटलर जवजस्त वक्ता भी था उसका जोज उसके सब्द लोगों को हिला कर देते थे जिस तरह से आपके नरेद मोदी साहवक है इनके भी सब्द आदमी क को हिलाके रख देते हैं कभी-कभी तो आप ही रोने लगें इतना खतरनाक प्रभावित करते हैं जनता को जब बोलते हैं भाईयों मैंने किस लिए देश छोड़ा तब हिल जाती है जनता देखा हुगा आपने वासनों में एक राष्टवादी राष्ट सक्तिसाली संदी में वह नाइसाफी के पिती सोज और जर्मन समाच को खोई हुई पितिष्ठा भापस दिलाने का अस्वासन देता था उसका बादा था कि वह बेरोजगारों को रोजगार नोजवानों को एक सुरक्षित भविस्त देगा उसने अस्वासन दिया कि वह देश को बिदि इसी प्रवाहों से मुप्त कराएगा वो तमाम विदिसी साजिसों का मुझतूर जवाब देगा चित्त 9 हिटलर द्वारा एस ए और एसस कतारों के सामने भासट यहां लंभी और सीदी कतारों को देखी इस तरह के चित्त्रों की माध्यम से नात्सी सत्ता की भबता और निती की एक नई सहली रश्ची थी वह लोगों को गोलवन्द करने के लिए आडंबर और पिदर्शन की अहेमियत समझता था हिटलर की पिती भारी समर्थन दर्साने और लोगों में परस्पर एकता का भाव पैदा करने के लिए नात्सीयों ने बड़ी बड़ी रेलियां और जनसभाएं आयुपित की सौस्तिक चपेज लाजन्डे नासी सलियूट और भाष्णों के बाद खास अंधाज में तालियों की गड़गड़ा हट ये सारी चीजें सक्ति पिदर्शन का इस्सा हुगा करते थी नात्सीयों ने अपने दुवादार पिचार की जरिये हिटलर को एक मसीह एक रख्चक एक ऐसे बेक्ती के रूम में पेश किया जिसने मानों जन्ता को तबाही से वारने की आउतार लिया था एक ऐसे समाज को ये चबी बेहदाकर से दिखाई देती है जिसकी पितिष्ठा और गरब का एसास चक्ना चूर हो चुका था जो एक भी सड आर्थिक और आजनेतिक संकट से गुजर रहा था था अब चलते हम लोग लोग तंद का ध्रण्स लोग तंद का ध्रण्स है यानी की लोग तंद का विदास तीश जन्मरी 1923 को राख्टपती हिंडर हिंडन बर्ग ने हेडलर को चांसलर का पत्द बहार समालने का निवता दिया यह मंत्री मंडल में सच से 37 साली पत्था तब तक नाची पाटी रूड़ी बादियों को भी अपने उद्देशों से जोड चुक थी सत्ता हासिल करने के बाद हिटलर ने लोग तंद क्रिक सासन की सरचना उस संस्थानों को भंग करना सुन कर दिया फरवरी माय में जर्मन संसर महभावन में हुए रहस्त में अगनी कांट से उसका रास्ता और आसान हो गया 28 परवरी 1933 को जारी किये अगनी अध्याद देश यानि कि फायर डिक्री के जडिये अभी व्यक्ति प्रेश और सभा करने की अहाजादी जैसे नागरी का दिखारों को अनुचित काल के लिए नीलंबित कर दिया गया यानि कि अब जो आपको आर्टिकल उन्नीस के तहित आपके देश में भारत की बात कराओं जो आपको अनुचित उन्नीस के तहित सुतनताय में दिखुई है इसी तरह कि जर्मनी में भी हुगा करती थी तो आपका 28 परवरी 1933 को समात कर दिया है नीलंबित कर दिया जैसे दिया नोलक सब्सक्राइब करते हो दोजारवरीच की तो यह क्या करें कि एक एक अत्यादेश लाए तो अध्यादेश लाने का मतलब होता है कि यह तो आपका लोगसभा आपका संसर सदन ना चला हो, तब अध्यादेश लाए जाता है, आर्टिकल एक सो तेज कीता है, तो एक अध्यादेश लाता है, तो एक अध्यादेश लाएं और आर्टिकल यानि की मौलिकल अधिकारों को नीलंबित कर दें, यानि की निरस्त कर दें, तो इसी तरह इसमें वाई इमर समिधान में इन अधीकारों को काफी मत वो इस्थान परात तो इसके बाद हेटलर ने अपने कटर सत्तु कमीनिस्टों पर निसाना साना जानदा तक मिनिस्टों को रातों रात कंश्टेंशन केंपों में बंद कर दिया गिए कमिनिश्टों का बरबर दमन किया गया लगव 5 लाग की आवादी बाली ड्यूसल डॉर पर सहर में गरबतार किये लोगों की बची कुची 6808 फाइलों में से 1440 स्रिफ कमिनिश्टों की थी नातियों ने सर्फ कमिनिश्टों का ही सफाया नहीं किया नातिय सासन में कुल 52 किस्म के लोगों को आपने दमन का निसाना बनाया तो क्या होगा आप भी समझ सकते हैं यह अगर आपकी अधिकार खतम हो जाए आपको कानूनी अधिकार जो मिली हुए उन्हें भी खतम कर दिया है तो आप किसी के सामने जाबी तो नहीं सकते हैं कोई आपको मार रहा है रोता ना तो आप उच्फ किता घताम रहीं जाते हैं आपके लगों कोई अगर unseren कोई उलगन करता है तो आप ऑन्लिचेठ 32 के तयब सो द्रीम पूट जाते हैं और 226 के तहट आप लोग हाई पूट जाते हैं और आपको वहां से नेड़ यानि कि आपकी रक्षा की जाती है उटके बार आपको नियाय मिलता है जब आपके अधियारों को खतम कर दिया जाएका तो इस तरह की कोई विवस्ता आपके सामने नहीं की ठीक है कोई ओप्सन नियुका तीन मार्च 1923 को पिसिद्विसेस अधिकार अधिनियम इनेवलिंग एक्ट पारित किया गया इस कानून के जरिये जर्मनी में बाकायदात ताना साही इस्थावित कर दिये इस कानून ने इंटलर को सलसत को हास्तिय पर धकिलने और केवल अ कानितिक पार्टियों और ट्रेड इंवियन ओपर आवंधी लगा दी अर्तमेबस्था मीडिया सेना नियाइपाल का अबर राज का पूरा नियंद्र इस्थाभी कर दिये इसे आप लोग उन्नीस सो पचत्तर से सदत्तर का समय ले सकते हमारी भारत में इंद्रा गांधी का स इसे संसुधन किये गए उस समय आपकी उन्नीस सो चेतर में आपने आलीस वा समीधान संसुधन सुना हुआ तब आपकी अटा दिये जाते हैं जब जनता पाईटी की सरकार बनती है कि उसे हमारे समिधान का काला दिन भी बोलते हैं इंद्रा गांधी के उस फीड़े मतलब दोजार उन्नीस सो पचत्तर से उन्नीस सो सतत्तर कर समय कंशन टैंसन कंशन टैंसन कैंप ऐसे स्थान जहां बेना किसी कानूनी पिकरिया के लोगों को केदर रखा जाता था एक कंशन टैंसन कैंप बिजली की का करेंट दौर्थ कंड तीले तारों से घरे रहती थी यानि की निकलने की विवस्था नहीं होती थी पूरे समाज को नाक्सियों के इसाब से नियंतित और विवस्थित करने के लिए विशेश निगरानी और सुरक्षित दस्ते गठित किये गया पहले से मौजुद हरी बर्दीधारी पुलिस और स्टार्म ट्यूपर ऐसे के अलाबा गिस्ताफो गुप्तिधार राज़ पुलिस एस एस यानि की अपराण नियंतित पुलिस सुरक्षा सेवा यानि की अष्डी का भी गठन किया गया इस नवगठित दस्तों को बेहसाब आस्यमिधारिक अधिकार दिये गये और इनी की बज़े से नाक्सी राज़ी को एक खुखार अपरादिक राज़ी की चभी प्राप्तुलिस गिस्ताफो के यंतना गिरहों में किसी भी को भी बंद किया जा सकता था इस नवगठित दस्ते किसी को भी यातना गिरहों में देश सकते थे किसी को भी बिना कानूनी कारवाई के देश निकाला दिया जा सकता था या ग्रेक्तार किया जा सकता था दंड की आसंका से मुक्ति, मुक्त पुलिस वलों ने निरंकोस और निर्पेक्च सासन का दिकाल राप्त कल लिया था, इंसानों की हालत जानवर से वेत्तर हो चुकी थी इस समय, आप समझ सकते हैं, कि आप ना तो किसी की सामने रो सकते थी, ना किसी की सामने न्याय के लिए जा सकते हैं, आप चलते हैं हम लोग, पुनर निर्माड, हिटलर ने अर्थव्वस्था को पटरी पर लानी की जिम्मेदारी, अर्थ सास्त्री, हरल मार, साक्त को सौंपी, साक्त ने सबसे पहले सरकारी वैसों से चलाए जाने वाले, रोजगार समाधन कारिक्रम के जरिया, सौपीस्थी उपानन और सौपीस्थी रोजगार उपलब्द कराने का लक्ष तै किया, मसूर जर्मन सुपर हाइवेग और जनता की कार, फॉक्स वेगन इस परियुचना की देन थी, इस चित को आप लोग देख रहे होगे, पोस्टर से गोशना करता आपका फॉक्स वाग को फॉरें कावयारियां मिली, 1933 में उसने लीक ओपनेसंस से पढ़ला जान लिया, 1936 में राइनलेंड पर दुबारा कभजा किया उसने, एक जन, एक समराज और एक नेता किनारे की आड में, 1936 में और टिया को जर्मनी में मिला लिया, इसके बाद उसने चेको स्लुबा किया कि कभजे पर बाले जर्मनी वासी सोडेंड लेंड परांथ पर कभजा किया और फेबूरेट चेको इसलावा किया, गुहणा पलिया, इस दोरान उसे इंगलेंड का भी खामोस समल्तन में लहा था, क्योंकि इंगलेंड की नजर में वार्साय की संदी की नाम पर जर्मनी के स इसी मोर्चों पर जर्दी जर्ती मिलीन कामयावियों में ऐसा लगा कि देश की नीती अपको लखने बाली थी, नासी सत्ता का अविस्तार एउरोब में 1942 का ये चित है, ठीक है, बेहतर जर्मनी, ये आपका जर्मनी, धुरी सक्तियों को मदद देने वाले देश, एकन श्लुवाकिया, हंगरी, रोमानिया, बुलगारिया जर्मनी कब्जेवाले इलाके या कि यू कैन पुर्रेंड, फ्रांस, नॉर्वे, ग्रेज इटली और इसके इलाके, इटली और इसके इलाके, अलवानिया तटर्स्त देश, या कि स्पैन, आइलेंड, स्वीजलेंड, या कि तटर्स्त देश थे देख सकते हैं आप इस तरह से लेकिन हिटलर यह नहीं यही नहीं रोका साक्त ने हिटलर को सलाय दी, तिकी हुआ सेना और रहत्यारों पर जानदा फैसा करच ना किया जा, क्योंकि सरकारी वजट अभी भी आधिव गाटे में ही चल रहा था लेकिन नाकस्ती जर्मन में एहतियाद स्पंसंद लोगों के लिए कोई जगए नहीं थी, साक्त को उनके बद सेहटा दिया गया इटलर ने आर्थिव संकट से निपटने के लिए निकलने के लिए योद का विकल्प चुना और राष्टीय सिमाओं का विस्तार करते हुए जहना से जहना संसाथन इकटा करना चाहता था इसनी लक्ष को ध्यान में रखते हुए सेप्टमबर 1949 में उसने पॉर्डेंट पर हामला कर दी इसकी वज़य से फ्रांस और इंग्लेंड के साथ भी उसका यूज सुरूंगा सेप्टमबर 1940 में जर्मनी ने इतली और जापान के साथ एक त्री पक्षिय संदी पर हस्ताचर किये इस संदीने से अंतराष्टी समधाय में हिटलर का दावा और मज़ूत मजबूत हो गया इरोप के जादा तर देसों ने नास्ती जर्मन कसमार्थन करने वाली कट उतली सरकारें बिठा दी गई 1940 के इंद में हिटलर अपनी तागत की सेखर पर ताम और याद रखिए आपका सेक्टमर 1949 में पॉर्लेंड पर हामला होने के साथ ही दुतिय बेसे उद्ध आपका स्तुरू हो जाता है अब हिटलर ने अपना सारा ध्यान पूर्वी यूरोप को जीतने की देख कालिक सपने परक्रेंदीत कर लिती है वह जर्मन चंता के लिए संसाधन और रहने की जगे का इंदजाब करना चाहता था जून 1941 में उसने सोवियस संग पर हमला किया जिसे आप लोग आज रोज कहते हैं इसे पहले सोवियस संग कहा जाता था इसका विक्टनापका 1991 में किया गया यह हैटलर की एक इतिहासिक बेवकूपी थी इस आक्रमण में से जर्मनी पश्चमी मोर्चा बेटिस बायु सेनिक कि बंबारी की चपिट में आ गया जबकि पूर्वी मोर्चे पर सोवियस सेना है जर्मनी को नाखों चल चने चबादी यह आखों की आप लोग सुनाते भी होंगे इस तरह की कहावत नाखों तरे चने चबाना क्या होता है सोवियत लाज सेना ने इस तालिन ग्राद में जर्मनी सेना गुड़ने टेक्टने पर मज़ूर कर दिया सोवियत लाज सेनकों ने पीछे हटते जर्मनी सिपाईयों का आकिल तक पीछा किया और रंत में भी बर्लिंग के वीचों भी जा पहुंचे इस घड़ना क्रम ने अगली आदी सदी के लिए समूचे पूर्वी उरोप पर सोवियत का वर्चस से स्ताफित कर दिया अमेरिका इस स्योद में फसने से लगाता बचता रहा अमेरिका पहले विस्योदी की बज़े से पैदा हुई आतिक समस्याओं को दुबारा नहीं जिरना चाहता था लेकिन वह लंबे समय ता के वीचों से दोर भी नहीं रह सकता था पूरव में जापान की तागर फ्यलती ही चाह रही थी उसने फ्रेंच इंडो चाहिना पर कब्जा कर लिया प्रेसांत महाचागर में अमेरिकी नौसे ने ठिकानों पर हमले की पूरी योड़ना बना ली थी जब जापान ने हिटलर को समर्थन दिया तब परल हापर पर अमेरिकी ठिकानों को बंबारी का निसाना बनाया तो अमेरिका भी दूसरे योड़ में विस्दोद में हुन पर यह योड मई 1945 में हिटलर की पराज़ जापान की हीरो जीमा सहर पर अमेरिकी भर्माडों बंब गिराने के साथ खतम हो थी तो 1949 से सुरू होता है 1945 में जाकर यह योड़ आपका खतम हो थी दूसरे विस्दोद की इस संचिवत व्यवरे के बाद अब हम एक बार फिर हैलमों टोर्ष के पिता की कहानी पर वापस लोगते हैं यह यह योड़ के दौरान नासी जर्मों की कहानी थी आपकी यह आपके भारती समाचारों में जर्मनी के हालाद पर नज़र अब बात करते हैं नासीयों का विस्द्रिष्टी कौन नासीयों ने जो अपरात की विखास तरह की मूल बानताओं एक खास तरह की विवार से संबन दी थी नासी विचारदारा हिटलर के विस्द्रिष्टी कौन का पर्यावाची थी इस विस्द्रिष्टी कौन में सभी समाजों को बराबरी का नहीं था बेज नसली आधार पर तुबहतर थे या फिर कम तर थे इस नजरिये में बिलोंड नीली आखों बाले नौल्डिक जर्मन आय सबसे कूपरी और यहूदी सबसे निच्री पायदार पर थे यहूदियों को नसल विरोदी यानि आयों का कट्टर सत्त्रू माला जाता था बाकी तमाम समाजों को उनके बाहरी रंग रोग के हिसाब से जर्मन आ रहे हो और यह आउदियों के बीच रखा जाता था हिटलर की नसली सोच चार्ल्ड डार्विन और हारवर्ड इस पैंसर जैसे विचार्कों के सिद्धानतर पर आदा रही थी डार्विन पकिती विज्ञानी थी जिन्नोंने विकास और प्राक्तिक चैन की आओधार्णा के जरिए ऑध्वापर्ष्मों की उपत्ती का सिथान यानि कि सर्वाइबल और व्वता फिटेस्ट जो सबसे योग है वही जिन्दा बचेगा यह विचार दिया था यह विचार का मतलब यह था कि जो पर जाती है बदलती हुई वहाता बड़ी परिस्तितियों पर अमसार खुद को डाल सकते हैं वही पितिवी पर आपकी जिन्दा रह सकते हैं आप ही सोचिए कि अगर आप भी अगर पुराने जमाने जैसा विभार करें यानि कि पहले कि मन का सिकार हो जागा है अब आपको ओपर कन्या कुमारी से नीचे कन्या कुमारी से आपको जाना है कहां जमू कस्मी तमय लालू से जमू कस्मी जाना है आप सोचेंगी बेलगारी से चलते हैं तो संभाव या बहुत मुस्किल है ठीक है तो आप बदलते रहेंगे तो बदल कि डार्विन ने चैन की सिद्धान्त को एक विस्चुद्ध प्राक्तिक पिक्रिया कहा था उसने इंसानी हस्तचेट की पकालत कभी नहीं की लेकिन नसल बाद विचारकों और राजनेताओं ने पराजीत समाजों पर अपनी समराजबाती सासन को सही ठहराने के लिए डार्वन की विचारों का सहारा लिये नाक्सियों की दलील बहुत सरल थी जो नसल बाद सबसे तावलत पर हैं वही जिन्दा रहेगी कमजोर नसलें खतम हो जाएंगे, आरे नसल सरव स्टेट है, उसे अपना सुद्धता बनाया रखनी है, तागत हासिल करनी है, दुनिया बलवर्चस कायम करनी है, यह तो आप उसी तरह से समझ सकते हैं, देता की तरह, कि धरम में यह कहीं नहीं लिखा गया है, कि तुम किसी के अपने धरम को पर उठाने लगते हैं, दूसरे की धरम को गराने लगते हैं, उस धरम में कोई अपनी राजनी करने का एक जरिया बना देता है, तो इसी तरह नोंने डार्विन की सिद्धान्त को भी उसका दूसरी एर्थ में अप्रियों करकी जनता को भटकाया, एटलर की विचारदा करा का दूसरा पहलू, लेवेंस तराओं या पर जीवन परदी की बुह राजनीति का उधार्णा से संब्धित था, वो अइमानता था कि अपने लोगों को बसाने के लिए ज्यादा से ज्यादा इलाकों पर कपचार करना चलूए, इस से मात, छेत का पहल, छेत नहीं जाए, पेश नहीं आई, इटलर को नजर में इस तरह जर्मन दाश्ट के लिए संसादन और वेशाप सकती, एखटता की जा सकती है, पूर में इटलर जर्मन सीमाओं को और फैलाना चाहता था, ताकि सारे जर्मनों को भावोलिक देश्टी से एक ही जगे एखटता कि आप, यह आपका कुछ पॉइंट है, से भी देख लेते हैं, यह पित भी ना तो किसी को हिस्ते में मिली है, और नहीं तोर्पे में, नेती में है उन्हें सौपी है, जिनके एदय में इसको जीत लेने का, और इसको बचा रखने का साहस है, और जिसके पास इस पर हल चलाने क हो दम सीखता है, इस दुनिया के सबसे बुन्यादी अधिकार है, जीवन का अधिकार बासरते, किसी के पास उसे हासिल करने की तागत होता, इस अधिकार के आदार पर एक उर्जा वान, राष्ट अपने भुभाग को, अपनी जन संक्या के हिसाब से पहलाने की राष्टी दुन लेगा, नौडिक जर्मन आये, आये आरे बताने बताये जाने वालों ये एक साखा, ये लोग उत्री येवरोपी अधेसों में रहते थे, वो जर्मनी, या पिर जर्मन मिलते जुलते मूल के लोग थे, बिलोंड, नेली आखों और सुने रे बालों बाले लोगों को बिलोंड कहते थे, अब हम बात करते हैं नसलवादी राज्जी की स्थापना के बारे में, सत्ता में पहुंचनते ही नास्तियों ने सुध्ध जर्मनों के विशेष्ट नसल समदाय की स्थापना के सपने को लागू करना शुरू कर दिया, सबसे पहले उन्होंने बिस्तारि जर्मन, समराज में मौजूद उन समाज जों या फिर नसलों को खतम करना सुरू किया, जिन्हें भी आवांचित मानते थे, नासी, सुध्ध और स्वस्थ, नौर्डिक आरेयों का समाज बनाना चाहते थे, नासी, उनकी नजर में केवल ऐसे लोग ही वांचित थे, केवल ए यही लोग थे, जिन्हें तरक्की और बंस्त बिस्तार की योग माना जा सकता था, बाकी सब आवांचित थे, इसका मतलब यह निकला, कि ऐसे जर्मनों को भी जिन्दा रहने का कोई हक नहीं है, जिन्हें नासी, आसुध या फिर आसामान मान थे, आप लोग इसे उस तरह से देख सकते हैं कि प्राचीन काल में, मद्यकाल में और अब यह प्राचीन आधुनी काल तक आपने देखा होगा आवांचित सूद्रों को जो आपके बैस थे, इन्हें आवांचित मानते रहते थे, यानि कि इन से चुगा-चूद की भावनाएं रखते रहते थे, फिर आप आपका मानौदिकार सनक्चान दिने हैं 1955, उसके बाद आपका उननी सो तैरान में भी आए, उननी सो चेतर में संसुधन किया गया, इसी को आटाने के लिए, तो इसी तरह यह भी आप इन्हें आवांचित मानते थे, यानि कि आसामान, असुद्र, यह थे नीजिया दया मित मित्यू, मित्यू कारकिरम के तहित बाकी नासी अफसरों के, साथ-साथ हैलमूट के पिता ने भी असंख ऐसे जर्मनों को मौत के घाट उतारा था, जिनने वह मान से किया फिर सारी रिक रूप से आयूग मानते थे, इस चित को देख रहे हैं आपको, पुलिस के पहरे में और बित्स बेजे जा रहे जिप्सी, उननीस्तो त्यानतालीस चवालिश की ये पिक्चर से, केबल यहोदी ही नहीं थे, जिनने आवांचित की सेरी में रखा गया था, इनके अलावी भी कई नसले थी, जो इसी नीती के लिए अभी सब्त थी, जर्मनी में रहने वाले इस्तानी लोगों को भयानक परश्थितियों में गुलामों की तरह काम से काम पर जोंक दिया गया, उन्हें इंसानी बरताओं के लाएक नहीं माना जाता था, उनमें से बहुत सारे वहिसाब काम के बोज़ और भूग से ही मर गये, नाथी जर्मनी में सबसे गुरा हाल यहूदियों के पिति नाथियों की दुस्मनी का एक आधाल, यहूदियों के पिति इसाई जरम में मौजूद परंपरागत गहना थी, इस एयों का आख था कि इसा मसई को यहूदियों ने ही मारा था, इस तरह से आप लोग अभी भी लेते रहते ह। इस तरह की राजमी ती सकते हैं इसाईयों की नजर में यहुदी आदितन हत्यारे और सूध खोर थे यानि कि इनों ने इसाई धरम ने यहुदियों को हत्यारा और सूध खोर साविद कर दिया थे ठीक है इसलिए इनके पिती जानदा कुछ नफ्रत फैलने लगी थी समझ मद्यकाल तक यहुदियों को जमीन का मालिक बनने की मनाई थी ए लोग मुखरूप से ब्यापार और धनोधार देने का दंदा करके अपना गुजारा चलाते थे बेबाकी समाज से अलग बस्तियों में रहते थे जिनें गेटो यानि की दड़वा कहा जाता था नसल संगार के जरिए ईसाई बार-बार उनका सफाया करते रहते थे उनके किलाब जब-जब संगटित इंसा की जाती थी तो उन्हें उनकी बस्तियों से ख़देड दिया जाता था लेकिन इसाईयत तो ने उन्हें बचने का एक रास्ता फिर भी दिया हुआ था या धर्म परिवर्णत का रास्ता था इसे आप लोग पाकिस्तान की तरह ले सकते हैं पाकिस्तान में जब हमारे यहां बटवारा हुआ तो ये बड़ा हिस्सा भी हिंदूओं का पाकिस्तान में भी गया था लेकिन आप कहते हैं कि उसका हिस्सा कई को न छोटा हिस्सा बच्छा हुआ है मतलब कई को यादो धर्म परीवतन करवा दिया गया या फिर मार डाला है वाँ आदोनी काल में बहुत सारी यहूदियों ने इसाई धर्म अपना लिया और जानते बूचते हुए जर्मन संस्किती में ढलगे लेकिन यहूदियों के पिती हिटलर की गेना तो नसल की छदम बिग्यानिक सिध्धान तो परादा रही थी इस नपरत में यहूदी समस्या का हल धर्मानतर से नहीं निकल सकता था हिटलर की दिर्ष्टी में इस समस्या का सरफ एक ही हल था यहुदियों को कूरी तरह ख़तम कर दिया जए सन 1933 से 1938 तक नाथियों ने यहुदियों को तरह तरह से आतांके किया उन्हें दरिदिकर अजीवका के साथ मुना से हीन कर दिया और ने सेज समासरी अलक-थलक कर दिया कर डाला यहुदी देश चोड़ कर जाने लगे उस समय 1949 से 45 के बीच दूसरे दौर में यानि की दूसरे विश्टेवद के दौरान यहुदीयों को कुछ खास इलागों में एकट्टा करने और थंतता पोलेंड में बनाए गए गेस चेमरों में ले जाकर माल देनी की रणती अपनाईगी यहां कुछ आपके सब्देने भी देख लीजे जिपसी जिश्टी के नाम से सेड़ी विर्तिक किये गए समुहों की अपनी समुदायक पहचान पहचान थी सिंथी और रोमा ऐसे ही दो समुदायक थी बहुत जान्दा ब्याज वसूल करने वाले महाजन हुआ करते थी इस सब्द का प्रयाग गाली के रोम में भी प्रयो किया जाता था गेटों की अगर बात करें को किसी समुदायको औरों से अलग धलग करके रखना गेटों कहलाता था अब बात करते हैं हम लोग नसली, कलफणा लोक, यूटोपिया योद्य के साय में नाच्टी अपने कातिलाना, नसलवादी और कलफणा लोक या फिर आदर्स विस्य के निर्मार में लग गए थी जन संगार और सुद्ध एक ही सिख्य के दो पहलू बन गए पराजित पॉलेंड को पुरी तरह तहस नहिस कर दिया गया इसकी द्वारा, उत्तरपश्मी पॉलेंड का जान्दातर हिस्सा जर्मनी में मिला दिया गया पॉलेंड के लोगों को अपने घर और माल आसाप असबाब छोड़कर भागने के लिए मजबूर किया गया ताकि जर्मनी के कपजे वाली यूरोप में रहने वाले जर्मनों को वहाँ लाकर बसाया जा सकी इसके बाद पॉलेंड वासियों को मवेसियों की तरह खदेड कर जनल गवर्मेंट नामक दूसरे इससे पहें पहुचा दिया गया जर्मन समराज में मौजूद तमाम आवांची तत्तों को जनल गवर्मेंट नामक इसी इलाके में लाकर रखा जाता था पॉलेंड के बुद्ध्य जीवियों को बड़े प्रमाने पर मौत के घाट उतार दिया गया इसमें यह पूरे पॉलेंड के समाज को बहुत दिक और अध्यात्मिक इस्तर पर गुलाम मना लेनी की चाल थी आरे जैसे लगने वाले पॉलेंड के बच्चों को उनके माबाप से चीन कर जाट के लिए नसल बिशेशक्गों के पास पहुचा दिया गया अगर भी नसली जास्त में कामयाब हो जाती तो उन्हें जर्मन परिवार में पाला जाता है और अगर ऐसा नहीं होता तो उन्हें अनात था स्रम में डाल दिया जाता था जहां उनसे जानत बच्ची मर जाते थे उनमेंसे जनरल गबर्मेंट में कुछ विसालतम घेटों और गैस चेम्बरों चेम्बर भी थे इसलिए यहाँ यहूदियों को बड़े प्रमाने पर मारा जाता था यह भायानक देश सापके फोलिड वासियों का अवरा था जनर्मनी के द्वार ठीकर यहूदियों को गैस चेम्बरों तक ले जाने वाली एक मालवाद गाड़ी थी समझ सकते हैं यानि कि जिस परे से वेड़ वक्रियों को आप लोग ट्रेक में देखा हुगा परा हुगा उसी तरह से भर दिया पत्र एक भयानक द्रस से थाई मौत का सिलसला पहला चरण बहिसकार 1933 से 49 तक हमारे बीच तुम्हें नागरिक क्योंकि तरह रहने का कोई हग नहीं नियूरेंबर्ग नागरिक ता दिनियं हम सेप्टंबर 1932 जर्मान या उससे संबस्तंधित रंखत वाले वेक्ति जर्मन नागरिक होंगे और उन्हें जर्मन समराज का संरख्छक मिलेगा योदियों ओ जर्मनों के बीच बेवार पर पावंदी लगा दी गई, यहूदियों और जर्मनों के बीच बेवाहत्त संबंदों को अफराध घोसित कर दिया गया, यहूदियां द्वारा राष्टिय द्वच फेराने पर पावंदी लगा दी गया, समझ सकते हैं, आने कानूनी उपाय की बात करें तो यहू इसके अलावा नवंबर 1938 के नर्षंगार में यहूदियों की संबत्तियों को तहस नहस किया गया, लूटा गया, उनकी घरों पर हमले हुए, यहूदी परातना घर जो थे, इन्हें जला दिये और उन्हें गरबतार किया गया, इस गटना को नाइट आप ब्रोकन गिलास किर यहूदियों के लिए थी, ठीक, मतलब समझ सकते हैं, एक जानवरों से बत्तर विवार किया गया यहूदियों के साथ, इस संकेत पट में एलान किया जा रहा था, कि उत्री समुद इसनान चित यहूदियों से मोक थे, चित सत्रे मेरे पास बैचने के लिए बस यही है, हमारे वीच रहने का कोई हग नहीं, सेप्टमबर 1941 से सभी यहूदियों को हुकम दिया गया, कि उए डेविट का पीला सितारा अपनी चाती पर लगाता लखेंगे, उनके पासपोर्ट तमाम कानूनी दस्तावेजों और घरों के बाहर भी यह पैचान चिप, चिन चाप दि चित्र के लोदच एवन गोर्षा जिसे गेटों बस्तियों में कश्टपूर, पूर और दरिद्धिता की स्तिती में रखा जाता था, यह बेहत पिछले पिछडे और निर्धन इलाके थे, गेटों में दाकिल होने से पहले यहूदियों को अपनी सारी संपत्ति छोड़ दे समझ सकते हैं क्या द्रस होगा हो, तीसरा चैन की बात करें तो सारवनास, 1941 के बात, तुम्हें जीना का अधिकार नहीं, चित्त जो अठारे देख रहे हैं आपको, इसमें भागने की कोशिस में मौत, यह अपना गिरह के चारों तरफ लगी तारों में करेंट दोड़ता रह समुचे यूरोप के यहूदी मखानों, यातनागरों, गेटों बस्तियों में रहने वाले, यहूदीयों को मालगाडियों से में बार बार कर, मौत के कारखानों में लाया जाने लगा, पोलेंड तथा अनपूर्वी इलाकों में, मुक्रोप से बेल जैक, आस्बित, सोभी और त्रिव लिंका, चिलमेनों, माय तथा मायन, मायदा नेक में उन्हें गैस चेम्बरों में यहूदीया गया, और दोगिक और बिज्ञानी प्रक्नीकों के सारे, बहुत सारे लोगों को अलग जबवक्ती, मौत के घार उतार दिया गया, समझ सकते हैं आथ लोग, कभी इ 21 चित्ता आप यूद देख रहे हैं, यह आपना करहें, कैमरा मौत के मैदानों को भी खुब सूरत बना सकता है, यह चित्त देख रहे हैं आप लोग, अंतिम समाधान से पहले, क्यदियों से चीने गए जूते थे, फिस तरह ऐसे डेर लगा हुए, चलते हैं आप लोग, आ नात्सी समाज की, इस ठापना के लिए बच्चों को नात्सी विचारधारा की गुट्टी पिलाना बहुत जरू है, इसके लिए इसकूल के भीतर और बाहर दोनों जगे बच्चों का पूरा नियंतन अवसर था, नात्सी वाद के दौरान स्कूल में क्या हो रहा था, तमाम स्कूल में सफाय और सुद्धी घंड की मुहित चड़ाई गई और यहूदी या फिर राजनितिक रोप से आवस्तिस निये दिखाई देने वाले सिप्चुकों को पहले यहां से नौकरी से हटाये गया, और बाद में उन्हें मौत की घार उतार दिया गया, बच्चों को अ निकाल दिया गया, चालीस के दसत में तो उन्हें भी गेस चैंबरों में जौप दिया गया, इस चित को देख रहे हैं आप लोग, सामने इस चित है, यहूदी विरोधी विशयों की पढ़ाई को दरता आता कक्छा का चित, अर्नस्ठी मर, नियूरेंबर्ग डियर, डियर, इस्टूर मर, 1932, रचित देयर, गिफ्ट फिलेम, बिसेला मस्रूम, सिप्पिष्ट नमबर 7 से, चित का सीशक इस पेकारे, यहूदी नाग सिर्फ, यहूदी नाग सिरे पर मुरी हुई है, यह अंगरेजी के अंग, छे जैसी दिखती थी, यानि ही सीधा समतलब था, नफ प्रत पेना की जा, या फिर कहीं संसकार से, किसी भी तरह से, नफरत भरना था, बस यहूदीयों के पिति, अच्छे जर्मन, बच्चों को नाच्सी सिक्षा पिक्रिया से गोजरना पड़ता था, यह विचार धारात मत, पिसीक्षन की एक लंबी पिक्रिया थी, इस्कूली पिसाय पाठकरम में सावीर किया गया, और तो और गड़ित की कक्छाओं में भी यहूदीयों को की, एक खास्चा भी पढ़ने की कौसिस, गढ़ने की कौसिस की जाती थी, बच्चों को सिखाय गया कि बे बफादार वा आग्यार कारी बने, यहूदीयों से नफरत और हिट कि अग्यार का मानना था कि मुक्के वाजी, मुक्के वाजी का पिसीक्चन बच्चों को फौलादी दिल, बाला, तागदवर और मरदाना बना सकता है, इस चित को देखिया, बाकी बच्चों की हसी ठ्टोली, ठ्टोली में भी के बीच भी यहूदी शिक्चक और यहूदी विद्धियार्टीम को इस्कूल से निकाला जात रहा है। यह आपका दिख रहा है। जर्मन बच्चों युवाओं को राष्टिय समाजबात की भावनों से लेट्स कंडे की जिम्मागारी युवा संगठनों को सौपी गई थी। दस साल की उम्म में की बच्चों को यूंग फॉक में दाकला करा दिया जाता था। चोदर बर्स की उम्म में सभी लड़ों को नाच्सियों के युवा संगठन, हिटलर यूद की सदस्ता लेनी पर दी थी। इस संगठन में भी सुद्ध की उपासना, आपकरमक्ता, भहिंसा, लोकतंत की निंदा, प्रियहूदियों, कमिनिष्टों, जिबसियों बाँन आवांचेत्यों से गहना का सबक सीखते थे। गहन विचार धारात्मक्त और सारीडिक विसीख्षन के बाद लगबक 18 साल के उम्में डिलेवर सर्विस यानि कि स्तरम सेवा में सामिल हो जाते थे। इसके बाद उन्हें सेना में काम करना पड़ता था और किसी नाच्शी संगठन की सज़स्ता लेनी पड़ती थी। एक बाद समझ सकते हैं आप दो एक तरह से पूरा कि उनका जर्म से लेकर यानि कि पूरे मरने तक की पूरा क्रम निर्दारित यानि कि इनहीं के उपर नाच्शी जो भी इनका संगठन था इसी की जिम्मेदारी पर रह दे दो कि बच्पन से इनकी मन में यहूदीयों की पि पिर चाहिए आप यहां जो भी आतंकी हमला होता हूँ मुंबई का देख लीजिए आप लोग कि यहां या फिर कोई आता है जो अपने आपको बं से वड़ा लेता है पाकिस्तानी होता है तो एक समझ लीजे उन्हें पता होता है कि जैसे इंडिया जा रहे हैं अगर तुम नियाद तो हम धमाका करते हैं या फिर आप कोई भी काम करते हैं आतंकी तो आप बचके तो निकलेंगे नहीं 100% मलना तोड़े आप करते हैं लेकिन इतना दिल जिगर तो होना चाहिए कि मालू है कि सामने मौत है फिर भी हम जाहने हो तो कहते हैं कि बचपन से ही इनमें बच्चे बच्चों से लगा सुखों से जब से इनमें सोच की भावना पेना होती है तब ही से इनमें यद्दियों के पिती नफरत की भावना भर दी जाती है तर आपके यहूदी, सबक देते रहते हैं यह 14 साल से कम उम्मे वाले बच्चों के लिए नात्सी युवा संखटन था यह फोग 6 से 10 साल तक की उम्मे के सभी लड़कों को नात्सी विचारधारा की सुरुवात पिसीक्षड दिया जाता था पिसीक्षड पूरा होने पर उन्हें हिटलर के पिती निष्ठा किये सपत लेनी पर दी थी यानि की सीधा समतलब है आपका कि जिस तरह आपने देखा होगा कोई स जनस्तच चून कर जाता है तो आपके समिधार की सपत लेता है उसी तरह इन बच्चों को हिटलर की सबत की पितिश्ठा की सबत लेनी कड़ती थी हमारे फिवर का पितिने दित करने वाले इस रक्त दुरच की उपस्तिती में मैं सपक लेता हूँ कि मेरी सारी उर्जा और मेरी सारी रक्ती हमारे देश के रक्चत एडॉल्प हिटलर को समग भी थे मैं उनके लिए अपना जीवन देने को एक चुक हूँ और तेजाना हूँ इस रो मेरी मदद करें डवलू साईरर एदा राइच एड़ फॉल ऑफ दा थर्ड राइच ने से लिया गया है जर्मन लेवर फ्रेंट के प्रेंट के रोबाट ले ने कहा था कि हम सबी तवी से काम सुरू कर देते हैं जब बच्चा तीन साल का होता है जैसे ही वह जराज सा सोच भी सोचने लगता है उसे लहराने के लिए एक छोटा सा चंडा थमा दिया जाता है इसके बाद स्कूल, हिटलर, यूथ और सैनिक सिभा का नंबर आता है लेकिन यह सब कुछ पूरा हो जाने के बाद भी हम किसी को छोड़ते नहीं लेवर फटन्ट उन्हें अपनी गरप्त में ले लेता है चाहे उन्हें अच्छा लगी या फिर बो कब्र तक उनका पीछा नहीं छोड़ता है मतलब मरने तक उनका पीछा नहीं छोड़ता है बच्पन से लिकर पैदा होने से लिए गल्लगबग ठीक है इस्पेक्ट्रेस को देख रहे होंगे आप मौत के कार खाने में आती है यहूदी बच्चे जने गैस से माल दिया जाएगा इस चित देख रहे होंगे वह अनचीत बच्चे जिनकी संक्या हिटलर बढ़ाना चाहता था यह आपका चित 26 कभजे बाली यूरोप से दीकरेट पोर्लेंड में बसाने के लिए भेजा जा रहा एक सिसू अपनी मा के साथ और आप यहां से सोच लिए अगर यहां से कोई भी सिख्षा देंगे आप लो तो बच्चा उसी में ढ़न जाएगा अब आप 24 गंटा उसके सामने कहेंगे कि मार मार गाली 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 बगते रहेंगी तो तो अब आप यह पसी बात है कि गाली बगना सुरूम हो जाएगा और आपने अकसर देखा होगा आपकी आप जो बच्चा पेदा होता है वो अपने आप उसे हिंदी आप सिखाते नह हैं और हम लोग एंगलिक सीखते हैं तो समझ सकते हैं कि मतलब सुरूम से बच्चा अपने आप सीखता जाता है बस उसके सामने वो परिस्तितियां पैदा की जाती है अब खाना के नाला किसी ने तुम्हें सिखाया था कि देखते देखते सीखते सब नास्ती यूथ लीक कार्याटन 1922 में भुगा था चार साल बाद उससे हिटलर यूथ का नाम दे दिया गया यानि कि नास्ती यूथ का नाम बदलकर हिटलर गिर्ट दिया था 1933 तक आते आते इस संगठन में 12.5 लाग से जाना बच्चे थे यूवा अंदोलन को नास्ती बात के देखते एक जुट करने के लिए बाकी सब यूवा संगठनों को पहले भंग कर दिया गया और बाद में उन पर पितीवंद भी लगा दिया गया मात्त्त की नातसी सोच नातसी जर्मनी में पितेग बच्चे को बार बार यह बताया जाता था कि ओरतें बन्यादी तोर पर मर्दों से बिंड़ोती है उने समझाय जाता था कि औरत मर्द के लिए समान अधिकारों का संगर्थ गलत है या समाच को नश्ट कर दीगा इसी आधार पर लड़कों को आक्रमक मर्दाना पत्थर दिल होना सिखाय जाता था जबकि लड़कियों को कहा जाता था कि उनका फर्ज एक अच्छी माँ बनना सुध्य आरे रख बाले बच्चों को जर्ण देना और उनका पालन पोसंड करना है नसल की सुध्य था बनाए रखने यहुदियों से दूर रहने घर समालने और बच्चों को नासी मूल माननताओं की सिख्चा देने का दायत तो नहीं सौंपा गया था आरे संस्किदी और नसल की धर जवाग वही थी महलाई एक बात आप लोग हमेशा देखते हैं कि अपने आभी महलावरुस के बीच खाई एक दिन में नहीं गड़ दी गई है यह आपके बच्च्पन से ही गड़ दी जाती है आपने देखा हुगा आपके परिवार में अब आप लोग इसे अपबाद में मत बताने लगिए कि अगर दूद होता है घर में तो आपको एक गलास दूद दिया जाता है लड़के को वहीं बहन को इससे बंचित रखा जाता है तो अकसल में खाई यहीं से शुरू हो जाती है बच्चे को मुवाहल यानि की गन से खिला जाता है सेल से खिला जाता है और मैं उसे लड़की को किस से गुड़िया दे दी जाती है यहीं से कमजूरी यानि की नपरत एक तरह से कह लिए आप लोग इनके भीच खाई बढ़ होने के लिए तो उसे भी बेच सकते हैं तिंग उनीस तो तैस में हिटलर ने कहा था कि मेरे राजी की सबसे मत्रू नागरिक मा है लेकिन नास्ती जर्मनी में सारी माताओं के साथ भी एक जैसा बालताओं नहीं होता था जो और नसली तोर पर आवांशित वच्चों को जनम दिया जाता था ऐसी माताओं को अस्पताल में विसिस सुविधायन दी जाती थी दुकानों में उन्हें जानद छूट मिलती थी थेटर वा रेल गाड़ी के टिक्टों में उन्हें रास्ते सस्ती में टिकेट मिलते थी हिटलर ने खूब सारे बच्चों को जनम देने वाली माताओं के लिए वैसे ही तमगे देने का इंतिराम किया था जिस तरह के तमगे सिपाईयों को दिये जाती थे चार बच्चे पैदा करने वाली मा को कांसे का छे बच्चे पैदा करने वाली मा को चांदी का और आठ याउस से जानदा बच्चे पैदा करने वाली मा को सौने का तमगा भी आजाता था यानि कि जो माँ इतने अधिक बच्चे पैदा करेंगी उन्हें उतना ही वड़ा इनाम भी आजाता था निर्दारित आचार सहिता का उलगन करने वाली आरे और आरे औरतों को कि सारजनक रोप से निंदा की जाती थी उन्हें कडार धंड दिया जात था बहुत सारी औरतों को गंजा करके मुह पर कलित पोद कर और उनके गले में तक्ती लटका कर पूरे सहर में गुमाया जाता था उनके गले में लटकी तक्ती पर लिखा होता था मैं राष्ट के सम्मान को मलिन किया है मैंने इस अपरादिक कृत के लिए बहुत सारी औरतो कुना केवल जेल की सजादी जाती थी बलकि उनके उनसे तमाम नागरिक सम्मान उनके पतीवा परिवार भी चीन लिए जाती थी समझ सकते हैं आप लोग किस तरह से हालत थी नियूरेंबर्ग पार्टी रेली में औरतों को संबोधित करते हुए हम इस बात को अच्छा नहीं मानते कि ओरतें मर्द की दुनिया में उनके मुख दारे में दखल दें हमारी नजर में यह पुदरती बात है कि यह दौनों दुनिया एक दूसरे से अलंग है जिस तरह मैरत अपने साहस की रूम है योद की मोर्चर पर अपना सर्वस निच्छववर कर देता है उसी तरह औरतें अपने आनंत आत्म बल्दान आनंत पीडां और दर्द की रूम है अपना योधान देती है हर बच्चा जो औरत संसार में लाती है वह उसके लिए एक योधी है अपने समाज को जिन्दा रखने के लिए औरत द्वारा चोड़ा गया यानि कि छेड़ा गया यहीव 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 यह उन्ते परिचार की कला नासी सासन ने भासा और मीडिया की बड़ी उस्यारी से इस्तेमाल किया और उसका जबर्जस्त फायदा भी उठाया उन्होंने अपने तौर तरीकों को बयान करने के लिए जो सब्द इजाद किये थे बेना केवल बरामक बल्की दिल दहला देने वाले सब्द थे नासीयों ने अपने अधिकत दस्तावेजों में हत्यार या फिर मौज जैसे सब्दों का कभी इस्तेमाल नहीं किया सामुई खत्याओं को विसेज, बेवाद, अंतिम समादान, यहूदियों के संदर में यूथ नहीं गिया, विकलांगों के चैन के लिए चैन और संकमर मुक्ती आदी सब्दों से बेक्त किया जाता था काश्रान कार्द लोगों गिए चैनमरों में ले जाना किया आपको मालू है कि गैस चैंबरों को क्या कहा जा जाता था इस समय अंहें शंकमर मुक्त छेत कहा जाता था। गैस चैंमरों इस नाह्म घर ज्यान से दिखाई देते थे उनमें नकली भब्बारे भी लगे होती थे आप मीडिया की यहां भूमिका की बात आई तो आप माप करियेगा आप लोग किसी पर्टिकूलर बैक्ति के बारे में मत लीजिए इसे ठीक और हमें समझना है ना तो हमें किसी पार्टी से मत लगे ना किसी नेता से पस हमें किसी किसी तरह से इन सब्दों को समझना है आप सोचिए कि 2016 के बाद आपके देश में नैट परी होता है जिसमिन मौदी को देश में कई लोग नहीं जानते थे नीचे का तबिका वो भी जान ले लगा और 2019 में बहुमत इतना पूर बहुमत यानि कि इतनी सक्ति साली जीत का कारण में मैं अपनी तरफ से इसको मीडिया सोचल मीडिया को देता हूं क्योंकि पर चाहिए कोई भी श्ट्राइब को या पर चाहिए कोई भी पाकिस्तान को क कि मुए कीखलाना हो यानि कि उसे जटका देना हो इन सब की नीवल हमारे नीचे के तक का है जो इनसान उस तक पहुझ जाती थी हुझ पर जो भी मधी की जिंद्गी रही है, बच्पन रहा है, उनके जो भी भावनात्मक भासण है, सम नीचे के तक की तक रहें, यान रखिए जो नीचे का तक्का है यह भावनाओं में जानदा बहिए जाता है, समझें, वो देश प्रेम के लिए यह जान जाने के लिए तयार है ता है, और राष्टवाद सबसे बड़ा मुद्दा बन जाता है इनके लिए, खाना पीनागर में वो या ना हो, लेकिन इनके लिए राष्टवाद बहुत का मद्दा रहता है, तो यही कारण था कि इतनी बड़ी जीत थी मौद्दी सरकार की, इसे भी देख लीजी, नियूरेंबर, पाइटी रेली में 8 सिप्टमबर 1934 को ही, हिटलर ने यह भी कहा था, कि औरत किसी समधाय के सरक्षण में सबसे इस्थित अच्छी तरह पता होग होता है कि अपनी नसल को खतम होने से बचाने के लिए क्या-क्या चीजे मत खूंड होती हैं, क्योंकि उसी के बच्चे हैं और जो इस सारी पीणा से सबसे पहले प्रभावित होगी, इसलिए हमने नसली समधाय के संगरस में औरतों को भी वही जगह दी, जो प्रक्किती और नेती के अनसाथ है, सासन के लिए समर्थन हासिल करने हैं और नात्सी बिस्त दिश्टी कौन को फैलाने के लिए मीडिया का बहुत सोच समझ कर इस्तेमाल किया गया, नात्सी पिचारों को फैलाने के लिए तस्वीरों, फिल्मों, रैडियों, पोस्टरों, आकरसक, नारों जिस तथारी पर्चों का खुप सहरा लिया गया, एक तरह से नेताओं का काम कर रहा था थी, पोस्टरों में जर्मनी की दुस्मनों की रटी रटाई छबियां दिखाए जाती थी, उनका मजा पुड़ाया जाता था, उन्हें अपमानित किया जाता था, उन्हें सैतान की रू कि वो कंजोर और पतभरिष्ट तत्तों की रूम में पिश्टुत किया जाता था उन्हें विदेशी एजेंट कहेकर बदनाम किया जाता था पर चार किलमों में यहूदियों के पिती नफरत पैना फैलाने पर जोड़ दिया जाता था दा एडर्नल ज्यू यानि कि अक्षद अक्षय यहूदी इस सूची की सबसे कुख्याद फिल्म थी परंपरा प्रिये यहूदियों को खास तरह की छबियों में पेस किया जाता था उन्हें दाड़ी बड़ाय कप्तान चेवगा पहने दिखाया जाता था जबकि बास्ताओं म दूसरे में काफी घुल मेले हुए थे उन्हें केंचुवा चुवा और कीड़ा जैसे सब्दों से संबोधित किया जाता था उनकी चाल ढाल कीतलना में कुतरने वाले चचंदरी जीवों से की जाती थे नासिवास ने लोगों के दिलों देबात पर गहरा असर डाला उनकी इसी अभियान से नासिवात का सामाजी काधार प्यादा हुए आप लोग एक बात इसा समझते हैं कि जा हम किसी को गलत ठहराना सुरूं करते हैं अवे मालूम है कि वो गलत नहीं है सामने वाला बैखती है लेकिन हम पूरी हथ पार कर देते हैं आपने किसी भी रिष्टे में मैं किसी पर्टिकुलर रिष्टे को भी ले रहा है कि जब आपको किसी को सामने वाली को बुर्वा ठहराना होता है उसके उसे मतलब गलत ठहराना होता है कि मालूमिया कि हम गलत हैं वह सब्सक्राइए की और भी हट को पार कर दें गृगा है इससमयरे में इकीज भी सधी में भले हम जा रहे हैं martyr कि इंसानिये घ़ष हो चुकिया है यहां तरक्वी ही the है मैं अपने आपको वह inici है किस्ती वड़ा कुछी दें और सक्तेि यानि कि आंगे बढ़ने के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं यहां कुछ भी का मतलब आप लोग समझ सकते हैं बस मैं तरक्की चाहिए हमें आंगे बढ़ना को कभी अपने आप से मिलते ही नहीं कि आखिर हम इस तरक्की को पाकर की संतुर्ष्टी के आप पाएंगे कभी लिए और एक बात आप लोग हम इसा याद रखिए जो आप देंगे वही बाप से मिलेगा बस किसी के सपनों से किसी की जन्दवी किसी को रोला कि मत कोई भी सतना प तरह के फर्म करके ठीक है तईक इंसानियत रखकर आप सब को साथ लेकर जो जीत अगर होती है अगर छोटी भी जीत हुई तो वह आपके लिए सबसे बड़ी जीत होगी ठीक है नासियों ने आबादी के सभी हिस्सों को आकर्षित करने के लिए प्रयास किये पूरे समाज क अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए उन्हेंने लोगों को इस बात का एहसास कराया उनकी समस्याओं को सरफ नासियी हल कर सकते हैं यह देख रहे होंगे चित यहूदियों पर हमला करता है इगनास्ति पोस्टर चित के नीचे दी गई भंतियां पैसा ही यहूदी का भगव जाए जब तर की हुए पैसे का राजा ना बन जाए जर्मन किसान तुम सरे फिटलर के हो क्यों आज जर्मन किसान दो भयानत पार्टों के भी इस तरह है एक खत्रा अमेर की अर्द्विस्था यानि बड़े पूजी बात का दूसरा खत्रा बोलसे बोलसे विज्यम की मार्क अर्द्विस्था का बड़ा पूजी और बोलसे विज्यम दोनों हाथ मिला कर काम करते हैं यह दोनों ही यहुदी विचारों से जनवे और विस यहुदी बात की महायोजिना को लागू कर रहे हैं किसान को इस खत्रों से कौन बच्चा सकता है केवल राष्टी यह समाजबा यह आपका 1932 में छपे एक नासी फर्ची में है यह पोश्टर दसा था है कि किसानों को नासी किस तरह आकर सित कर लगती थे इसे भी देख रहे हैं हुगे पोश्टर को बीस के दसक का एक नासी पायटी पोश्टर है इसमें हिटलर को अग्य मोच्छपन योद्र सिपाही बताकर उसे बोट देने कहां किया जा रहा था एक सीधा से मतलव है कि फिर चाहे आपका कोज भी बर्ग हो समाज कर सब में नासी इन आवांचे तक लोगों के पिती घहना पहला ही जा लेती यानि कि नफरज भरी जा लेती फिर चाहे आपके किसान हो एक किसी भी माध्यम का प्रयूग करने के लिए तैयार थी ठीक है बस इन्हें नफरज से मतलब था कुछ मात्मूर तिथिया है इन्हें भी याद रखिए कभी पूंच लेता है और आपको भी ज समाप्त हो जाता है एक 9 नमबर 1908 को वाईमर गड़राज की स्थाफना का एलान होता है 28 जून 1929 को वरसाई की संधी होती है 30 जून 30 जनवरी 1933 को हिटलर जर्मनी का चांसलर बनता है 1 सेप्टमबर 1929 को जर्मनी का पोलेंड ते घुसना होता है दूसरे बेसे उदी की स्तुर बोलता है दूसरे बेसे उदी की सुरुवात हो जाती है 22 जून 1941 को जर्मन सेनाय सोवियत संग में घुचती है 23 जून 1941 को यहूदियों का कतले आम सुरूम होता है 8 दिसंबर 1941 को अमेरिका भी आपका दूसरे बेसे उदी में कून पढ़ता है इसे याद रखिएगा थोड़ 27 जन्वरी 1945 को सोवियत पहुजें और स्विस कुमुक्त कराती है 8 मही 1945 को यूरोम में मिर्क राष्टों की बेजय होती है और यहां आपका दूसरे विश्यों खतम हो जाता है अब बात करते हम लोग आँगे आम जन्दा और मानावता के खिलाफ अफराद एक बात हमेशा याद रखिए आप लोग यहां मैं आप लोगों कोई भासर्ट नहीं देता हूं कि कभी किसी रिष्टे को किसी के साथ बुरा मत करिएगा मैं आज भी कई ऐसे लोगों को जानत लिष्टने जा रहे हो वो सब कुछ भास चुके हैं वो लोग किसी पर्टिकुल को नहीं रहा हूं लड़की लड़का दोनों का कही लोगों से ऐसा मैं मिला हूं कि आज वो बैटकर रोलते हैं और कहते हैं कि मैंने उसके साथ बोरा किया था मैं इस तरक्की के लिए हमने च यह कुछ रहे हूं कि नास्ती पर आम लोगों की पितिकमर क्या रह congestion हैं बहुत सारे लोग नास्ती सब्दांडर mlादर पिचार का सिखार हो गए वे दुनिया की नास्ती नजरों से अपनी भावनाओं को नास्ती सब्दा बली में रही बैक्त करने लिए किसी भी यहुदी से आमना सामना हो जाने पर उन्हें अपने भीतर गाहरीण अपर गुश्टे का इसास होता था उन्होंने ना किवल यहुदीओं के गरों के बाहर निसान लगा दिये, बल्कि जिन पडोसियों में सक था उनके बारे में पुलिस को भी सूचित कर दिया, उन्हें पक्का विश्वास था कि नासी बाद ही देश को तरक्की के रास्ते बग ले जाएगा, यहीं विवस्था सबका कल्यार्ट करेगी, लेकिन जर्मनी का हर वेटती नासी नहीं था, बहुत सारे लोगों ने पुलिस दमन और मौत की असंका के बाब्य नासी बाद का जम कर विरोध भी किया, लेकिन जर्मन आबदी का एक बहुत वड़ा हिस्सा, इस पूरे घटना किरम का मूख दर्सक और ओदासीन साच्छी बना हुआ था, लोग कोई विरोध दी कतम उठाने, अपने मदवित वैप्त करने, नासी बाद करने से डर्गते थ आख फेर कर चल दिया देना जाना बहतर मानते थे, पादरी निवेवलर ने नासीयों का लगाततार विरोध किया, उन्होंने पाया कि नासी समराच में लोगों पर जिस तरह के निर्म, मम और संगठित जुलूम किये जा रहे हैं, उनका जर्मनी की आप जंता विरोध नहीं साथते हुई इस खामोश्ति के बारे में उन्हेंने बड़े मरम इसमर सी जंग से लिखा है, पहले भी कम्यूनिस्टों को दूटते थे, मैं भी मैं कम्यूनिस्ट नहीं था, इसलिए मैंने कुछ नहीं कहा, फिर भी सोचल डेमोक्रेट्स को दूटते थे, मैं सोचल डेमोक किया और फिर अंत में जब वह मेरे लिए आए तो उहां कोई नहीं बचा था जो मेरे साथ खड़ा हो सके इसे आप लोग एक सब्द से समझ लीजिए आप लोग अक्सर देखते हैं आप गाओं के बड़े आदमी हैं ठीक है या किसी सहर की कहीं कहीं के वह सबसे पहला आपके यहां आता है कोई और आपके यहां जो निचली तक की कि जाती है उसे मारना पीठना सुरू करता था आप आँग बंद करके तमासा देख रहे हैं आप सोच रहे हैं मुझे क्या लेना देना फिर उन से ऊपर आता है इसी तरह आपकी गर्दन तक उसका हां पुछ जाता है कौलत तब आपको समझ में आता है कि हमें सुरू में ही इसका साथ दे देना चाहिए था उनका जो पिड़ रहे थे तभी अपना दिरोध जताना चाहिए था लेकिन हम ऐसे एकसर लोग एक मुल्दा बनकर इन सभी इस्तधियों को देखते रहते हैं आपने एकसर देखा होगा किसी भी व्यक्ति को अगर परिसान किया जा रहा है या किसी के साथ गलत बेवार किया जाए तो हम चुक चाप आद बंद करके देखते रहते हैं या पर किसी फैमिली मेंबर के साथ किसी दूर्थरी फैमिली और जब हमारी फैमिली पर वो बात आकर बीटती है तब हमें पता चलता है कि यह क्या उत्तव हम बिरोध करना सुरूं करते हैं लेकिन तब तक वो परिस्ति कोई महला वहाँ हो ठीक है तो अपनी हर आजमी की इतनी तो यार करतव बनता है कि कहीं किसी महला के साथ कोई गलब वेवार करगा है तो आपको वहाँ आवाज उठानी चलिए ठीक है और कोई महला भी है तो उसे भी आवाज उठानी चलिए कोई लगकी है तो वो भी आवा जाएगा कम से कम इंसान तो बनकर जीएंगे लेकिन अधिक तर इंसान मुर्दा बनकर जीते हैं उन्हें कोई मतलब नहीं है क्या चल रहा है देश दुनिया में अपना पेट भढ़ने से मतलब है क्या नास्तियों द्वारा सताय गए लोगों किपती हमदर्दी का आभाव जैसे था लॉरेंस रीस का कहना है कि अहमान ना गलत हुआ लॉरेंस रीस ने हाली में अपने बित्चित दानासीज ये वाइनिंग और हिट्री के लिए तरह तरह की लोगों से बादचीत की थी इसली सिल्सले में उन्होंने एना क्रोंस से भी बात की जो 1930 के दसक में किसोरी थी और अब दादी बन चुकी थी एना ने रीस सिका तीस के दसक में मैं एक उमीद सी दिखाए देती थी ये बेरोजगारों के लिए ही नहीं बलकि हर किसी के लिए उमीद का दौर था क्योंकि हम सभी दबाक उचला महसूस करते थे अपने अनुभाव के यादार पर मैं कह सकती हूं कि उन देनों तनक्वाय बड़ी थी और जर्मनी को पानों अपनी उद्देश दुबारा मिल गया था कम से कम मुझे तो यह लगता था कि वह अच्छा दौर था मुझे अच्छा लगता था यहां जो बच्चे थी उनकी एक कहानी बता रही है हो लो मतलब और सही खेला थी पीसे नासी जर्मनी में यहूदी क्या महसूद करते थे यह एक बिल्कुल अलग कहानी है सालट बेराट ने अपनी डायरी में लोगों के सपनों को छोरी चेपे दरच किया था बाद में उन्होंने अपनी डायरी को खुस्तक की रूम में पिकासित किया पढ़ने बालों को जगजोर कर रख देने वाली इस किताब का नाम थैडराइक ओप द्रीम्स था सार्ट लटे ने इस किताब में बताया है कि एक समय के बाद किस तरह खुद यहूदी भी अपने बारे में नस्तियों द्वारा फेलाई जा रही रोडी छवियों पर यक्यन करने लग थी नासी प्रेस में यहूदीयों की जो चबियां और तस्वीर चपती थी बिदिन रात यहूदीयों का पीछा कर रही थी यह चबियां सपनों में उनका पीछा नहीं छोड़ती थी बहुत सारे यहूदी गेश चेमरों में बहुत से पहले बहुत से पहले ही दमचोड तो आप भी देखते हैं कि आपके मन में भी सपना आने लगता है। आप जब जाकते हैं, बिरिविक आपको लगता है य films आता हुआ है। फिर यां सली से थी हैं 35 सिक्ञा जो भी सौुछती हैं भी लिवी दौराती रहते हैं. सपना में भी वही आता रहता है। महाध्वंस हुलोकोस्ट के बारे में जानकारियन नासित और तरीखों के जानकार नासिसासन के आखरी सालों में रिस रिसकर जर्मनी से बाहर जाने लगी थी लेकिन वहां कितना भी सन रखपाद और वरवर दमन हुआ था इसका असली अंदा जा तो दुनिया को यहुदिक खतम होने और जर्मनी के हार जाने के बाद ही लग पाया जर्मन समाज तुद मलवे में दवे पराजित राष्ट के रूम में अपनी दोज़दसा से दुखी था लेकिन यहुदि भी चाहते थे कि दुनिया उन बाद भी सर अत्याशारों और पीडाओं को याद कर रखें जो नोंने नाक्सी कतले आम में जेली थी इनी कतले आमों को महाद्वन्स यानि कि होलोकॉस्ट भी कहा जाता है जब दमन्चक अपने सिखर पता उनी दिनों एक यवूदी टोले में रहने वाली एक आदमी ने अपने साती से कहा था कि वह योद के बाद सिर्फ आदा गंटी आदा गंटा और जीना चाहता है सायद और दुनिया को यह बता कर जाना चाहता था कि नासी जर्मनी में क्या-क्या हो रहा था जो कुछ हुआ उसकी गवाही देने और जो भी दस्ताविज यहां था है उन्हें बचाय रखने की यह अधम चाय गेटों और केमपों में नार किये जीवन भोगने बालों में बहुत गहरे तोर पर देखी जा सकती थी उन्हें से बहुत से डायरियां लिखी नोटबुक लिखी और दस्ताविज़ों को संग्राय बनाए लेकिन इसके विपरी जब यह दिखाई देने लगा कि अब योद में नासियों की पराजय तैक ही है तो नासी नेततने दफ्तरों में मौझूद तमाम सबूतों को नश्ट करने के लिए अपने करमचारियों को पैटॉल बातना सुरू करती है दूनिया के बहुत सारी हिस्सों में इसमिती लेकों, साहत विद्र, चित्रों, साहरी इसमारकों और संग्राल हैं उमें इसमाधवन्स कहितियास और इसमिती आज भी जिन्दा है इस सारी चीज़ें उन लोगों के लिए एक सिंदाज चली हैं जोनों ने उस सियाय दिनों में भी पितिरोत का साहत दिखाया उन लोगों के लिए भी सारी बातें सर्मनाग यादगार हैं जिनोंने जुलूम ढाये और उने के लिए भी चितावनी की आवाजे हैं जो खामवसी से इन सब कुछ देखते रहे हैं यानिकि यहां इसके लिए जिम्मिदार हर पक्षताँ आपी समझते हैं कई बार आपने पढ़ा हूँका क्यों जिलोम करने से बाली से जाना ज़लूम सहनेवाला जिम्मिदार होता है वहां जो तमासा देखता है ठीक है इससे देख रहे हमें भी आप लुग चित को वर्षा गेटों के निवासियों ने दस्ताविज एकटा कर किया, उन्हें दूद के तीन टीनों में रख दिया, जब यह तह दिखाई देने लगा कि अब सब कुछ दवा हो जाएगा, तो उन्होंने 1943 में तीन कनस्तरों को अपनी कालकोठीयों के तहे खाने में दवा दिया, एक कनस्ता उन्नी सो बचास में लोगों के हाथों लगी, इसने भी हमें जानकारी मिलती है यहां के बारे में, यह 32 चित देख रहे हैं को यह अपने यहूदियों को चोरी छिप्पे जर्मनी से निकाल लिया था, इस काम के लिए इस्तिमाल की गई नौकाओं में से एक नौ और हिंसा के पक्ष में लेकर हिंटलर को देख रहे हैं आप लोग कि हिंसा के पूर समर्थक थी, उनके सरीर में खून की जगह हिंसा ही दोड़ रही थी, हिंटलर को गांधी का पक्त, वार्धा मदिपरांथ भारत से लिखते हैं 23 जुलाई 1949 को, पुरीय मित, मित्रों का यह मैसूस करता हूं कि मेरा आपको पत लिखना दरश्टता होगी, लिके मुझे कुछ ऐसा लगता है कि इस मामले में मुझे हिसाब किताब करके नहीं चलना चाहिए, मुझे आपसे अपील करनी ही चाहिए, चाहे हुआ जिस लाइक हो, यह बात बिलकुल इसपश्टे कि आज स दरश्टी में कितना ही महान क्यों ना हो, क्या आप यह से ब्यक्ति कि अपी पर द्यान देंगे, जिसने सोस्त विचार कर योध के तरीकों का त्यार कर दिया, और इसमें इसे काफी सफलता भी मिली है, जो भी हो, मैं यह एमाल लेता हूं कि यदि मैंने आपको पत लिखकर क शमा कर दें, मैं हूं, आपका सच्चामित, मुहन करमचन्द गांधी, या आपके करमचांदी, गांधी सहाव लिखते हूं, हिटलर को गांधी का दूसरा पत, 24 संबर 1940 को, हमें एंसा के रूम में एक ऐसी सक्ती पराप्त हो गई, जिससे यदि संग्टित कर लिया जाए, त अभी प्रवलतम हिंसात्मक सक्तियों के कट्रिवोड का मुकावला कर सकती है, जैसा कि मैंने कहा है कि अंसात्मक तरीके में पराजयना की कोई चीजन है ही नहीं, यह तरीका तो बिना मारे या चोट पहुंचाए, करने या मरने का तरीका है, इसका इस्तेमाल करनें में हम ध कि आप यह भी नहीं देख पाते हैं, कि बिनासकारी यंतों पर किसी का एकादिकाल नहीं, अगर बैटिस लोग नहीं तो कोई और देश निश्चरी आपके तरीकों से जाना बेहतर तरीका इजाद कर लेगा, और आपके ही तरीकों से आपको नीचा दिखाएगा, आप अप आले ही वायकित, कितनी ही नेपूरता पूर्वक नियुजित कियों ना किया गया हूँ, अता मैं मानता हूँ, मैं मानाँ तो कि नाप पर, आप से यो दुरोप देने की अपील करता हूँ, यह दैसे आपका मित मोहन करमचन गांदी, यह दो पत्त लिखते हैं आपके रिटल कर सकते हैं, पूरी बुक्स की, और टेलीग्राम पर डली भी है, ठीक है? तो चली हम तीसरा चेप्टर खेतम कर चुके हैं, अगली चेप्टर में बात करेंगे, वन समाज और ओपने वेस बात के बारे में, नवस्का दोस्तों, तो चली हम लोग बात कर रहे थे, NCRT, के तेन चेप्टर खतम कर चुके थे, तीसरा चेप्टर, लाट्र चेप्टर हम लोगों ने देखा था, नाकसी वाद और हिटलर का उधर, याद रखिए, अगर आपने नहीं देखे हैं, तो कक्छा चटवी से जितनी भी बुक्स हमें, आपकी सिविल सर्विस और या फिर के लिए ज़रूरी हैं, वो सभी हम लोगों ने कक्छा चटवी से लेकर कक्छा बार भी तक हमें देखनी हैं, जिन्में हम लोग कक्छा आठ भी तक की सभी भुक्स अभी तक देख चुके हैं, कक्छा नौवी की भी हम लोग तीन भुक्स देख चुके हैं, ये आपकी चौ आप लोग पढ़ ले लिए तो आपके लिए बहतर रहेगा क्योंकि इसके अलावा कोई रास्ता भी नहीं है आपके पास तो NCEIT पूर्ण कबरेज के नाप से आपकी फिले लिष्ट सूची बनी हुई है उसी में सभी चेप्टर आपकी दले हुए कप्चा चक्वी से लगाकर कप्चा बार्वी तक उसी में मिलेंगी सब तो चलिए इसमें देखते हैं अध्याय च्यार में लोग वान में समाच और उपनिवेश्वाद आपको बड़ी धहर के साथ सुन्दा है सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको ऐसा कोई भी सब्द नहीं रहेगा जो आपको समझ में ना है अपने स्कूल और घरों में चारों को नजर दोड़ा कर उन बस्तुओं को पहचाने जो जंगल की है इस मेज कुर्सियां दरवाजे खेड़कियां बे रंग जिनके जिनसे आपके कपड़े रगे जाते हैं मसाले आपकी ट्रॉफी के सेलोफेन रेपाग बीडियो के तेंदुपत्ते कौन सहत कौफी चाय और रबड यानि कि कहने का मतलब है कि जो बनों से हमें उत्पाद मिलते ह या बनों से जो हमारे लिए उपयोगी लकडी होती है उनके बारे में बात करें हैं साथी चॉकलेट में इस्तिमाल होने बाला तेल जो साल के विजों से निकलता है खाल से चमणा बनाने में इस्तिमाल होने बाला चरम सोदक टैनिन या पर दबाओं के रूम में इस्तिमाल ह वने बाली बस्तों हैं, फल, फूल, पसू, पक्छी, ढेरों दूसरी चीज़ें भी तो जंगलों से ही प्राप्त होती हैं, एमेजोन और पश्च्मी घाट के जंगलों के एक ही टुकडे में ओधों की 500 लगलग प्रजातियां मिल जाती हैं, एमेजोन और पश्च्मी घाट के जंगलों में यह विवित्ता तेजी से लुप्त होती जा रही है और दोगी करण के दौर में सन 1795 की बीच एक सो उन्तालीस लाग बढ़ किलूमेटर जंगल यानि की दुनिया के कुल चेतपल का 9.3 पिती सद्भाग और दोगी किस्ते मार खेती वाड़ी चारा गहां वा उसमें बताया जा रहा था कि हर मिनिट विस्त में इतने जंगल साप किये जाते हैं चार फोट वाल मेदान की बरादर समझ सकते हैं हर मिनिट में इतना वेक्ष काटा जा रहा है और बताया जा रहा था कि जो जंगलों से यानि की प्राक्तिक रूप से हमारी जरूरतों के ल कर देते हैं यानि कि जो हमारे लिए साल पर चलना चाहिए वो हमें 6-7 महीने में खतम कर देते हैं इतना तेजी से भिनास कर रहे हैं हम लोग प्राक्तिक चीजों का और फिर याद रखिए एक दिन कमी पढ़ जाएगी उसमें कोई सब भी नहीं है क्योंकि जब आप खर्च कर करना है यह चतीसगड का एक साल बन है यह दिख रहा है घना होने के कारण जंगल की सतय तक सूरज की रोशनी यहां कम ही पहुंच पाती है इस चित्म में आप पेट पोदों के विविन नाकार और पेजयातियां देख सकते हैं नीचे भी अब बात करते हैं बनोप्त का विन बन बिनास कहते हैं जो बनों कल्लोप्त होना क्या कहलाता है बन बिनास कोई नई समस्या नहीं है वैसे तो यह पिकरिया कई सदियों से चली आ रही थी लेकिन उपनेवेशवास सासन के दौरान इसने कहीं अधीक बेवस्ते और ब्यापक रूप से गहन कर लिया है आईए भारत में बन बिवास बिनाज के कुछ कारणों पर गौर कर सकते हैं कि एक बात आप लोग भोनेते कि होगी आप कि आप पहले जहां रहते थे वहां चारों तरफ पेड दिखते थे उसके बाद कटना चालूगा पर आप देखते हैं आप लोग कि गिने चुने पेड उस तरफ यगे दिखते हैं तो इसे आप भी कई उधारट दे सकते हैं बनों के बिनास होने का जमीन की बहतरी सन सोले सो में हिंदोस्तान की कुल भूबाग के लगवग छटे से पर खेती होती थी यह आज आंकडा बढ़कर आधे तक पहुंग गया है इस सदियों के दोरान जैसे जैसे आबादी बढ़ती गई खाद बदातों की माग में भी बिद्धी हुई वैसे वैसे किसान भी जंगलों को साफ करके खेती की सिमाओं को बिस्तार देते गए उपने वेस काल में खेती में तेजी से पहलाओ आया यानि कि एक कारण यही है आपका कि जैसे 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 जनसंख्या बढ़े लिए अब उनके लिए खाने के लिए साथ उत्वादन तो होना चाहिए कुछ खावद्यान तो होना चाहिए, खावद्यान की उत्पादन के लिए आप लो क्या होता है कि बनों को खाट दिया जाता है, साफ करके उसकी जगे खेती करने लगते हैं, इस चित को देख लीजे, हरेंदा ब्लीच वर्फुल, जब गाटियां बड़ी थी, जॉन डॉंसन की पेंटेंग है, इस तरह से देखती थे, लकोता जैसे देशज अमेरिकी आधिवासी समोर, जो इन विसाल उत्तर अमेरिकी मैदान में रहते थे, पहली थी, अंग्रेजों ने बेवसायत फसनों जैसे, पटसन थी, गन्ना थी, ग्याहू, कबास के उत्तर अमेरिकी मैदान की प्रोवसायत किया, 19-20 सथी के ईवरों में बड़ी सहरी आबादी का पेड़ बनने के लिए, खाद्यान और उद्दोवीक उत्तर अमेरिकी कच्चे माल की जरूरती, लिहाजा इन फस्तलों की मागों में इजाफा हुआ, दूसरी बज़य यह थी कि 19-20 सदी के शुरुवात में, उपनेवे सी सरकार ने जंगलों को अनन उत्तपादर समझा, उनके हिसाब से इस पर बैट के ब्यावान पर खेती करके, उससे राजस और किसी उत्तपादों को पैदा किया जा सकता है, इस तरह राजी की आय में बड़ोत्री की जा सकती है, यही वज़य थी कि 1860 से 19-20 के भ बड़त कुई, एक बात आप लोगों ने देखी हुए, अगर आप ग्रामिट छेत से, कि जब आपका एक खेत खतम होता था, उसके बाद दूसरा खेत चलूता था, उसके बीच एक मैड होती थी, मतलब खाली जगह छोड़ दी जाती थी, तब वो उस पर एक आपका कर सकता था, इतनी बड़ी-बड़ी हुआ करती है, लेकिन आप समझ सकते हैं, आप चलने की भी रास्ता नहीं बचा हुआ हुआ, यानि कि उसे भी लोग छोड़ते नहीं है, सोचते हैं कि उत्पादन में इसका भी युगदान हो जाए, उससे भी कुछ मिले उने, खेती की विस्तार को हम विकास का सुचक मानते हैं, लेकिन हमें यह नहीं बूलना चाहिए, कि जमीन को जो तने के पहले जंगलों की कटाई करनी बढ़ती है, यानि कि जंगलों को मिटाया जाता है, किसी स्थान पर खेती ना होने का मतलब उस जगय का गैर आबाद होना नहीं है, ज से इस भूभाग में प्रविष्ठ हुए थे, ऑस्टेलिया के विवंड आदिवासी समोहों समुदाये उनके अपने इस पर्ष्ट बिभाजित इलाके थे, ऑस्टेलिया के नगार्दी जरियों की अपनी जमीन की आगतीन की पहले पूर्वच नभूरू नदेरी इत्तिकात अखमक सरीर जैसी थी, यह जमीन पाच अलग-अलग प्राक्तिक पिदेशों, यारी की खाने पानी, जीलों, जाडियों, रेगिस्थानी मैदानों और नदी तटिये मैदानों को अपने में सब में टे हुए थी, जो अलग-अलग सामाधी कार्थिक जरूतों को पूरा किया करते थे, यहां भी आपका कुछ पॉइंट दीएगे, यह नहीं भी देख लिएते हैं, परती जमीन परकपजा करके उस खेती के, उसे खेती के योग बनाया जाए, यह विचाल सारी दुनिया के उपने वेसें को कोई बीच सुनों से ही लोग परिये रहा है, यही वह वह व अमेरिका के हॉंडो रास के बारे में लिखते हैं, आज इससे बढ़कर रोचक सवाल कुछ और नहीं हो सकता, कि दुनिया की गैर विक्सित बढ़ी जमीन का क्या किया जाए, क्या इसे उस महार सक्ती के हाथों में जाना चाहिए, जो इसके परिवर्तन की इक्षा रखती है या इसे इसके बास पे स्वामी के हाथों में ही रहना देना चाहिए, जो इसके मूल को नहीं समझ सकता है, इमत्त अमेरिकी एक सुच्च जित घर में अर्थ वरवरों के गरोव जैसे हैं, जो ना तो इस घर का उपयोगी कर सकते हैं, और ना ही इस में आरम, तेन साल बाद अमेरिकी अधिपत्त में, उनाइटिट फ्रोड कंपनी का गठन हुआ, जिसने ब्यापक परमाने पर मद अमेरिका में के लिए उगाना प्यारम किया, इस कंपनी ने इस मुल्क की सरकारों पर इस हद तक अपना वर्चस इस्थापित कर लिया था, कि ने बनाना रीपबलिक के नाम से जाना जाता है, याँका डेविट इस पर दरेट रेट रेग ऑप एंपायर उननी सु तरान में में यह उद्दित किया गया है यह बात जो हम लोग ने देखा है, अब बात करते हैं पट्रीपर स्लीपर, यानि की रेले, देखिए, चित देख रहा है, सिंग भूम सिंग भूम के जंगलों में साल के तनों से सिलीपरों का निर्माट छोटा नामपुर मई 1998-1997, रेल की पटरी है तू, सिलीपर बनाने के लिए बन बिभाग, पेड़ों को काटने और इन से पटरी बनाने के लिए तो आधिवासियों को निप्त किया करता है, लेकिन उनको अपने घर बनाने के लिए इन पेड़ों को काटने की अनमती नहीं थी, यानि कि इस तरह से ले सकते हैं कि सरकार को काटने की पेड़े की अनमतीयों आधिवासियों से कटवाए, लेकिन आधिवासियों को अपने घर के लिए अगर लगड़ी के लिए जरूरत है लगड़ी उन्नीस की सदी की सुरुआत तक एंगलेंड में बलूज ओक के जंगल लोप्त होने लगे थे इसकी वज़े से साही नौसेना के लिए लकडी की आपूर्ती में मुस्पिल आज खड़ी वी मजबूत और टिकाव लकडी की नेमेत आपूर्ती के बिना अंग्रेजी जहाज भला कैसे बन सकते थे जहाजों के बिना साही सत्ता कैसे रचाई और बनाई रखी जा सकती थी 1820 के दसक में खोजी दस्ते हिंदोस्तान की बन सपदा का अन्वेशन करने के लिए बेजे गए एक दसक के भीतर बड़े पर्मानें पर पेड़ काटे जाने लगे और भारी मात्रा में लकडी का हिंदोस्तान से निर्याद होने लगा क्या हुआ कि 19 सदी में आपका इंगलेंड में बन खतम होने लगे और उन्हें कठोल लकडी की जरूरत पड़ती थी नौ सेना में जैसे जहाज बनाने के लिए और साज सामाज बनाने के लिए तोनों ने हिंदोस्तान का मूर अपनाए यानि कि हिंदोस्तान की और बड़े और 1850 के दसक में रेल लाइनों के परसाद ने लपड़ी के लिए एक नई तरह की मांग पेड़ा कर दी साही सेनाने के आवागमन और ओपनेवेसे ब्यापार के लिए रेल लाइने अनिवारी थी इंजनों को चलाने के लिए इंधन के तौर पर और रेल की पटरियों को जोड़े रखने के लिए सिलिपरों के प्रो में लकड़ी की भारी जरूरत थी एक मील लंबी रेल की पटरिय के लिए 1720 से 2000 से लिपरों की आवसकता बढ़ती थी बारत में रेल लाइनों का जाल 1860 के देशक में तेजी से फैला 1890 तक लगबग 25500 किलोमीटर लंबी लाइने बिचाई जा चुकी थी कव 1890 में 1940 में इन लाइनों की लंबाई 7,65,000 किलोमीटर तक बढ़ चुकी थी रेल लाइनों की परसार के साथ साथ बढ़ी तादाद में पेड़ भी काटे गए अकेली मदरास्ट प्रेशिडेंसी के में 1850 के दसक में पिती वर्स 35,000 पेड़ स्लीपणों के लिए काटे गए सरकार ने आवसक मात्रा की आपूर्ती के लिए निजी ठेके दिये इन ठेकेदारों ने बिना सोचे समझे पेड़ कारना सुरूं कर दिया रे लाइनों के इद्गिल्ड जंगल तेजी से गाइब होने रहे बास के पेड़े तसा लोग नदी के में बहे कर जाते हुए चिट गाउं गौक्स परवती पट्टी आप समसकते हैं, कैसे समसकते हैं कि अगर पेड़ काटी है उसकी जगए अगर दूसरे पेड़ लगाते रहेएगा यानि कि बदलते रहेगा और यहीं चलता रहता है तो पेड़ों की कमी कहाती है लेकिन हम क्या करते हैं कार्ट देते हैं लेन उनका लगाना जारू नहीं रहता है यह तो उसी जैसा हो रहा है कि माबाप उम्में पाल रहे हैं ठीक है लेकिन हम 4-7-8-10 भाई हैं फिर भी माबाप ने अच्छे से फाला किसी की परवर्स में कोई कमी नहीं रहे लेकिन हम क्या करते हैं आंगे चलकर 8 6-10 गर भाई हैं फिर भी माहा कि शेवा नहीं दर पाथ उनके लिए विध्यास्तरम देख लेते हैं समस सकते हैं तो इसी तरह हम और कि फिल्य बदले में प्रहिम अपना aphater сफवा लेकिन उन्हें बदले में उनकी शेवा नहीं दे पाए तो पेड़ों से हम अपनी जरूरतने दो पूरा कर रहे हैं लेकिन प्राक्तिक संसाधनों को उनकी क्या मांगे उसे नहीं दे पारे हैं ठीक है इसलिए कमी हो रही है ये अक्षेत देख रहे हैं पांच रंगून के एक लकड़ी में गोदाम में लकड़ी की सहिस्ता हुआ हाती ओपने वेस्तिक दौर में अक्सर हातियों के इस्तिमाल जंगलों लकड़ी की गोदामा में भारी भरकम लकड़ी को उठाने के लिए किया जाता था मुल्तान और सुकूर के बीच इंडस बैली रेलिवे नाम से लगड़ तीन सो मेल लंगी एक नई लाइन बनाई जाने थी 2000 सिलीपर पिती मेल की दर से इसके लिए 10 फुट इंडू 10 इंच इंडू 5 इंच यानि की 5 इंड या फिर 3.5 गन फुट पिती काई के 6 लाइक सिलीपर की जरूरत होगी या की 2 लाग क्यूबिक पिट किल से उपर लकड़ी की जरूरत होगी इन इंजनों को इंदन के लिए लकड़ी चाहिए दोनों तरब पिती दिन एक ट्रेंड बाद एक मन पिती ट्रेंड मील के इसाब से सालाना 2,19,000 मन की जरूरत होगी इसके अलावा इंटों के लिए विभारी मात्रा में इंदन की जरूरत होती थे इंटें पकाने के लिए नहीं जरूरत होती है ठीक सिलीपर मुक्रूप से सिंद के जंगलों से आया करेंगी यह इना सिंद और पंजाब की जाओ और जान्ड के जंगलों से लाया जाना था। दूसरी नई लायने Northern State Railway लाहों से मुत्तांदत थी, ओक्रग के हिसाब से इनके निर्माण के लिए 22 लाग सिलीपर की जरूरत हो गी, कितने 22 लाग यह आपका EP String The Forest of India भागदो 1923 के रेपोर्ट से ली गई है, ठीक है, यह देख रहे हूंगे, इनन की लकड़ी खटा कर लोटती और ते, यह तो आप लोग ने कुछ समय तक देखा होगा, अगर आप लोग गरामिट शेत्रों में रहती हैं, तो जन जाती आज भी यही काम करत चित्त साथ लक्ठे ले जाता हुए एक ट्रड़े खई, लक्ठे काटने के लिए किस छेत का चुनाव करने के बाद, बन विभाग सबसे पहले चोड़ी सरकों का निर्मार करते हैं, जिससे ट्रॉकों का प्रवेश संभव हो सके उस जन्गल के उन रास्तों से इनकी इसकी हो जाते थे, लेकिन इनकी इनसे फर्ग नहीं पड़ता, लेकिन जब ट्रॉकों के यूज़ कहने लगी, यानि कि बड़ी मात्रा में बन काटे जाने लगी, तब फर्ग पढ़ाने, बना इससे पहले आप लोग समझ सकते हैं कि इस समय का चलता रहता था, और इस तरह के प् बने और इनके लिए भी प्राक्तिक बनों का एक भारी हिस्सा साफ किया गया, उपने वेसिक सरकार ने जंगलों को अपने कप्चे में लेकर, उनके विचाल हिस्सों को बहुत सस्ती दरों पर यूरोपिय बागान मालिकों को सौप दिया, इन इलाकों की बाड़ा बंदी कर इनके जंगलों को साफ कर दिया गया, चाय पॉपी की किती की जाने जगी, फिलेजर और ब्रॉंड चाय, चाय की व्राजटी थी, फिर आपका वेवसाहिग वनिकी की सुरुवात, पिछली कंड में आपने देखा है कि जहाज और रेल की पट्रियां बिचाने के लिए अंग प्रेजों को इस बात की चिंता थी, कि स्थानिय लोगों द्वारा जंगलों का उपियों का वभ्यापारियों द्वारा पेडों की यदादंदी कटाई उसे जंगल नष्ट हो जाएगी, इसलिए उन्होंने डायटिक्च, बेंडिच, नामक जर्मन विसेशग को इस बर वि कि आपने एक घर बनाये, आपके घर में दस मेंबर थे, उसके बाद 20 मेंबर होते हैं, आपने दूसरी जगर बनाये, तो वहाँ कुछ जंगल खड़ा हुआ था, पेड़ खड़े हुए थे, उन्हें कारती है, तो देखिए पेड़ों का विनास तो हुआ है, ऐसा तो है नह बैंडिस ने महसूस किया कि लोगों को सरक्षन विग्यान में पिसीख्चित करना और जंगलों के प्रबंदन के लिए एक विवस्ते तंत विख्चित करना होगा, इसके लिए कानूनी मन्जूरी की जरूरत पढ़ेगी, बन संपदा के उप्योग संब्धी, नियम तय करने होग पढ़ेंगे, पेडों की कटाई विपसुओं को चराने जैसी गतिविधियों पर पावंदी लगार कर ही जंगलों को लगडी उत्पादन के लिए आरक्षित किया जासरा, इस तंत की और मानना के पेड काटने बाले किसी भी व्यक्ति को सजाग का भागी बनना होगा, इस तरह ग्रेंडिस ने 1864 में भारती बन सेवा की स्थाफना की, कब 1864 में, और 1865 के भारती बन अधीनियम को सूत बद्द करने में सहोग दिया, इंपिरियल फॉरेश्ट रिसर्च इंचिट्यूट की जिस स्थाफना 1906 में देहरादून में हुई थी, यहाँ जिस पद्यत अर्व अधिति की विशिशक्ग, विशिशक्गों से जानत लोग मानते ही, कुए अपतिती कत्य बिज्यानिक नहीं है, बिज्यानिक बन इकी के नाम पर बिवित प्रजात्य वाले, परयाक्तिक बनों को काट लाला गया, इनकी जगे सीधी पंक्ति में यहिये की किसम के पे की और बन पेवंदन के लिए उजनाय बनाई उन्हें यह भी तै किया कि बागान का कितना अच्छे पिती वस काटा जाएगा कटाई के बाद खाली जमीन पर पुनाहा पेड़ लगाया जाने थे ताकि कुछी वसों में यह अच्छेत पुनाहा कटाई के लिए तेयार हो जाए 1865 में बन अधिनियम के लाभू होने की बाद इसमें दो बार संसुधन किये गये पहला आपका 1878 में फिर आपका 1927 में 1878 वाले अधिनियम में जंगलों को तेन सेडियों में बाटा गया था आरक्षित, सुरक्षित और बागिरामीड सबसे अच्छे जंगलों को आरक्षित बन कहा जाता था गाउं बाले इन जंगलों से अपने वो पेप के लिए कुछ भी नहीं ले सकते थे बेख घर बनाने वो रीधन के लिए किवल सुरक्षित या फिर ग्रामीड बनों से लकडी ले सकते थे यह देख रहे हैं आप लो इटली स्थित टस्कनी में पॉपलर की जंगल का एक बिवस्तित गल्यारा है पॉपलर की जंगल मुकता लकडी के लिए मत रखते हैं पत्तों फलों दूसरे उत्पादों के लिए उपयोगी नहीं है एक समाल लंभाई बाले और सीध में लगे इन पेड़ों को देखें यही हुए मोडल है जिसे विज्ञाने क्वणिकी ने फ्रोसाहिद किया यह देख रहेंगे कांगड़ा का एक दिवदार बादां 1923 इंडियन फोरेश्ट रेकोर्ड के भाग आपका पंद्रे से यह ली गई है इसे देख रहेंगे दाइंपियल फोरेश्ट स्कूल देहरादुन भारत में बैटिस समराज में खुला पहला बनी की स्कूल था यह थ बन विभाग द्वारा पेड़ों की कटाई जिसमें पुराने पेड़ काटकर उनकी जगए पर नए पेड़ लगाने लगाए जाते यसी के लिए आपका बिग्यानिक बवानिकी सब्द यूज किया जाता था लोगों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ आकर इससे लोगों क जंग जीवन कैसे प्रभावित हुआ एक अच्छा जंगल कैसा होना चाहिए इसके बारे में बन पालों ग्रामीरों को एक बिचार बहुत अलग थी जहां एक तरफ ग्रामीर अपने अलग-अलग जरूर्तों जैसे इनन चारे बपत्तों की बोड़ती के लिए बन में बिवन पिजातियों का मेल चाहते थे वहीं बन बिवाद को ऐसे पेड़ों की जरूरत थी जो जहां जो रेलवे की लिए इमारती लगड़ी मुहा करा सके ऐसे लगड़ियों जो सक्त लंबी और सीधी हूं इसलिए सागाउन और साज जैसे पिजातियों को प्रवसायत किया गया दूसरी किसमें कार्ट डाली गए यहां आप लोग इस तरह से समझ सकते हैं कि जैसे उपन वेस्काल में किसकी जरूरती अंग्रेजों को जरूरती आपकी लगड़ी जिससे रेलवे लाइन बिचाई जा सकी ज कि लिए जो भीड़ाय पसू बखशी पसु भाल राये उनके लिए खाने कि इल्कुल लिए इस तरह के अनके लिए बन वपधय वी थे और तो आप समझ सकते हैं कि उस सुमझे राजा तो वही थे आ हमाने हमारी सलाय कुछ भी हो लेकिन मानती तो उनकी सलाय चलती थी यहां दन विद्धयक को ले सकते हैं आप लोग की राजसरकार को राजसर्वा को सलाय तो दी जाती है मतलब बेजा जाता है विद्धयक लेकिन उसकी कुछ भी सलाय हो हामे हो या ना मे हो लेकिन लोगसर्वा इसमें मुख Edhar having रहता है तो यानि कि राजसभा से सलाय तो ले रहा है, लेकिन चल कुछ भी नहीं रही है राजसभा की, यह आप देख रहे होंगे जंगल, जंगलों में महुआ बीनना, गाओं बाले उजाला होने के पहले ही उठका जमीन पर गिरे हुए महुआ के फूलों को बीनने के लिए जंगल चले जाते थे, महुआ के पेड बेस कीमती हैं, महुआ के फूल खाय भी जा सकते हैं, और इनका इस्तेमाल सराफ बनाने के लिए भी किया जा सकता है, इनके बीजों से तेल भी बनाया जाता है, आप लोग इन्हें कहां देखते हैं उड़े, ग्रावीड चित्रों में अभी इस तरह के हैं, और एक आपकी कपूतर जन्जाती होती है, जन्जाती मनें इनका कामी ही रहता है, इसी से तरह बनाते हैं आपके मगवासे, चलते हैं आगे, बन इलाके में लोग कंद, मूल, फल, पत्ते, आदी बन उत्पादों का विभेन्या जरुतों के लिए उब्यव क अत्यन्त पोसक खादे, विशेश कर मानसुन के दौरान जब फसल कटकल घर नाई हो, तो दबाओं के लिए जड़ी बूटियों का इस्तिमाल होता है, लकडी का प्रियों हल्क जैसे खेती के ओजार बनाने में किया जाता है, बास के वेतरी बाड़े बनाए जासे हैं, इसक किया जाता है, सुखे गुए कुमःडे के खोल का फिड़यों पानी की गुद्दर के रूम में किया जा सकता है, जंगलों में लगबग सब को छुपलगद है, पत्तों को जोड़ जोड़ का खाओ फेपो, किस्म के पत्तल और दौनक बनाए जा सकते हैं, स्यादी के जा सकता है, एक बात आप लोगों ने देखी होगी, मैं बार-बार ग्रामीड चित्त की बात इसलिए करता हूँ, क्योंकि अभी भी कापी अवक तक इस तरह के जोबी उत्पाद हैं, वो जंगलों से ही उत्पाद, वहां से प्राप्त करते हैं, उपयोग करते हैं, आप लो के बास हो गया, इससे उपयोग में इससे बनाई जाती थी, यानि कि हर चीज उने बास से, यानि कि जंगलों से प्राप्त हो जाती थी, उनका उपयोग वहां से कर देती थी, लेकिन अब बदल रहे हैं समय, तो आप देख रहे हैं, पिलास्टिक की पतल भी यूज होने सोखते हुए तेंदू पत्ते, जंगलों में रहने वाले बहुत सारे लोग, लोगों के लिए तेंदू से के पत्तों की विक्री का आय एक प्रमुक साधम था, पितेक बंडल में लगवक 50 पत्ते होते थे, एक ब्यक्ती कटिर परेस्यम करके, एक दिमें जान्दा से सोख बंडल एकट्टा कर सकता, बच्चे महला हैं, वो बिर्दी मुक्ता पत्ते एकट्टे करते थे, इसका उपयोग आपने देखा होगा, बीडी बनाने के लिए उपयोग होता है, तेंदू का, इस चित को देख रहे होंगे आप लोग, चित 14, खलेयानों से अनाज लाते पुरस अपने कंदों के आरपाद एक घड़ी छड़ी में, बंदी टोक्रियों को लाते हैं, जबकि औरते इन टोक्रियों को अपने सिफ़त रख कर लाते हैं, बन अधिनियम के चलते देश बर में, गाओं बालों की मुस्कलें बढ़ी, इस कानूं के बाद घर के लिए लि बन रक्चकों को दिया दया पर होते थे, और उनसे घूंस एंटते थे, जलावनी लकडी एकतित करगने बाली ओरते विशिस्तोर से परेशान रहने लगी, मुपत खाने पीने की मान करके लोगों को तंग करना, पुलिस और जंगली, जंगल के चोकिदारों के लिए सामान बात थी, एक बात आप लोग समझ सकते हैं, क्या समझ सकते हैं, कि जो भी आपके अंदोलन हुए विद्रो हुए थे, फिर आदिवासी विद्रो, फिर चाहे आपका किसान विद्रो, ये इसी का तो परड़ाम था, कि उससे पहले आपका 1857 के पहले, उससे और पहले, जब त आदिवासीयों को कोई रोक टोक नहीं थी, कि वो इस चित में नहीं आ सकते थी, वो इक तरह से जंगलों के राजा थे, लेकिन अंगरे जाये तो उन्होंने पावंदियां लगानी शुरू की, इसी का परड़ाम था कि आपका विद्रो होना शुरू हुआ, ठीक, बनो की न दच्चडी दच्चण अमेरिका के नेक भागों में या खेती का एक परंप्रगत तरीका है, इसके कई इस्थानिये नाम है, जैसे दच्चचपुरु एसिया में लादिं, मद अमेरिका में मिलबा, अफेहिका में चित मैन या तावी, सिलिलंका में चेना, हिंदुस्तान मे गुमंतु खेती के लिए, दाया, पेंदा, बेवर, नेवर, जूम, फॉंडू, खांदाद, और कुम्री ऐसे ही कुछ अनिस्थानिये नाम है, या पर कि इसे आप लोग किस तरह से ले सकते हैं जूम खेती, या इस्थानाद्रित खेती को, कि आपने एक जगे खेती की, फि दूसरी जगे खेती करेंगे, फिर उसे छोड़ देंगे अगली बात, तीसरी जगे जाएंगे, इसलिए आपको उपजाओ जमीन मिलती रहती थी और आपको फायदा होता रहता था, इसे ही जूम केती या इस्थानाद्रित खेती कहती थी, गुमंतु किर्सी के लिए जंग खेती करने के बाद उन्हें 12 से 18 साल तक के लिए पत्ती चोड़ दिया जाता है, जिसे वहां फिर से जंगल पनफ जाए, इन भूकन्नों में मिस्तरेत पसलें हो गया जाती है, जिसे मत भारत और फीका में जुहार बाजरा, ब्राजील में कसावा और लेटिन अमेरिका के अ 1921 में बर्मा के थारवाड़ी डिवीजन से लिकर लिये गए इस चित में किसान धान गो रहें, लोहे के छोड़ बाले लंबे बासों की साहता से फुरुस अधर्टी में छेद बनाते थे, और और तें पिते छेद में धान गोती थी, इस तरह ऐसे धान रुपाई होती थी यूरोपिय बन रख्चकों की नजर में यह तरीका जंगलों के लिए नुकसान दे था, उन्हेंने मैसूस किया कि जहां कुछ एक सालों के अंतर पर खेती की जा सकते रही है, यह ऐसी जमीन पर रेलवे के लिए इमारती लकडी बाले पेड नहीं उगाए जा सकते हैं, साथ गुमंतु खेती के कारण सरकार के लिए लगान का हिसाब रखना भी मुस्किल था, इसलिए सरकार ने गुमंतु खेती पर ब्रोक लगाने का पैसला किया, इसके पैडामत रूप अनेक समदायों को जंगलों में उनके गहां से जवरन विस्था के त्यानी की हटा दिया गया कुछ को अपना पेशा बदलना पड़ा तो कुछ ने चोटे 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 वड़े विद्रों के जरिये पित्रोत भी किया, देखिए इस तरह से, जंगल के पैना पैंता और पूंदु इस्सों को जलाना, गुमंतु खेती में जंगलों को साप किया जाता है, सामनता चट् तो में फिर भी पिखे दिये जाते हैं और बरसा में सिचाई के लिए इन्हें चोट दिया जाते हैं, बात करते हैं सिकार किया जादी किसे थी समय, जंगल समधी नए कानून ने बनबासियों की जीवन को एक और तरह से प्रभावित किया, बन कानून के पहले जंगलों में या उनकी आसपास रहने वाले सारे लोग हिरन तीतर जैसे छोटे मोटे सिकार करके जीवन यापन करते रहते थी या पारम परिक पिथा थी आप गयर कानूनी होगी यानि कि अंग्रेजों से पहले आपको सिकार करने की भी आ जा दी थी लेकिन जैसे ही खोंगर आपके आप देखने हैं मचली माने वाला लड़का बच्चे अपने माबाग के साथ जंगल जाते तो बहुत जल दीबे मचली पकड़ना बनुत्पादों को एकर्टा करना बख्येती करना स्रीक लेते बास के टेप को जिसमें जिसे यह लड़का अपने बाय हाथ में पकड़े हु बहाओ के मुहाने पर खिरने पर मचली इसमें चली जाती थी और फश जाती थी मचली जिस तरह से चुगा आप लोग पकड़ते हैं गर में जहां एक तरफ बंद कानूनों ने लोगों को सिकार के परंपराग अधिकार से बंचित किया वहीं बड़े जानवरों का आखेट एक खेल बन गया हिंदुस्तानों में वागों और दूसरे जानवरों का सिकार करना सधियों से दरवारी और नबावी संस्किती का हैसा रहा अनेक मुगल कलाक्तियों में सहजादों और समराटों को सिकार का मजा लेती हुए दिखाय गया किन्तु उपने वेस बाद सासक के दोरां सिकार का चलन इस परमाने तक बड़ा की कई पिढ़ जातियां लगवग पूरी तरह लुप्थ हो गए अंग्रेजियों की नजर में बड़े जानवर जंगली बरबर आदी समाज की पितीक चिन थे उनका मानना था कि सतरनाक जानवरों को मार कर भी हिंदोस्तान की सब कुछ सब बनाए बाग भीडिये दूसरे बड़े जानवरों की सिकार पर यह कहकर इनाम दिये गए कि इनसे किसानों को खत्रा है 1875 से 1925 के बीच इनाम के लालच में 80,000 कितना 80,000 से जाना बाग एक लाग पचास हजार तिन हुए दो लाग के करीब भेडिये मार गिराए गये दिरे दिरे बाग के सिकार को एक खेल की ट्राफी की रूम में देखा जाने लगा अकेले जोर्ज यूर्णामा कंग्रेश अपसर्न है च आरभ में जंगल के कुछ लाकिर सिकार के लिए आरक्षत किये गये हाँ कापी समय बाद परियावड भी दो और सरक्षनवादियों ने आवाज उठाई कि जानबरों किन सारी पर जातियों कि सरक्षा होनी चाहिए ना कि इनको मारा जाना चाहिए तर देखते हो पहले मतलब अब अथाया गया मारा गया फिर बचाये जारा है यानि कि वह तो वैसे ही हुआ कि पहले लड़कियों को पॉक में मारा गया अब बेटी बचाओ बड़ाओ अंदोलन करके यानि कि यह उजिना अलाकर उनकी संख्या हो बढ़ाया जाता है इसी तरह पहले शेर भागों को मारा गया है भाई आप के बाग टार प्रोजेक्ट आपने देखा हुआ त्याय करूजर होन प्रोजक्ट लाकर बचाया ज़ा रहा है यानि की पहले उन्हें खतम कर दीया गया उसके वाद उणकी जब सोके जागे तब हमें पता चला कि इनका भी मास था हमारी जिंदगी में तो उन्हें भी बचाने की कयास में लगे गुए इस चित्ता आप लोग देख रहे होंगे नैपाल में सिकार की बाद लॉड रीडिंग फोटो में मेर्त बागों की गिंती करें पैटेस को पनेवेज बाद अफसरो राजा जब सिकार के लिए जाते तब उनके साथ नौकरों की एक पूरी भाज होती थी गाओं के फुसल सिकारी हाका लगाते थे और साहब को बस गोली कि यहां भी कुछ पॉइंट है इसरे भी देख लेते हैं बेगा मद्द भारत का एकबन समदा है 1892 में जब उनकी गुमंतु केती पर रोक लगा दी गई तब उन्होंने सरकार को याज़का दी थी क्या थी याज़का हरोज हम फाका करते हैं क्योंकि हमारे पास खाने का ना हमारे पास अपने तन ढखने के लिए कपड़े नहीं है आग ताप पर हम ठंडी रातें गुजाते हैं हम अब खाने के लिए मर रहे हैं हम कहीं जा भी नहीं सकते हैं हमने ऐसी क्या गलती कि है कि सरकार हमारी परवार नहीं करती है क्यादियों को जेलों में परयात भोजन द अधिकार नहीं देती है आपने देखा होगा बन अधिकार फिर आपका 2006 में आता है 2006 में बन अधिकार जन्जातियों के लिए यह आपका जो बाके देखा हैं लोगों ने एक देरियम एलमेंट 1949 के मालवगाड के लिए रामचंद गौहा दिस फिसर्ड लेंड इन एकोलोजीकल हिस्ट्री आप इंडिया में उद्दित था यानि कि वहां से लिया गया है फिर आपका नए ब्यापार नए रोजगार और न नए अउसरों का लाब भी मिला कई समुदाय अपने परमपरगत पेसे छोड़कर बन उत्पादों का ब्यापार करने लगे अमाजी दिन दोस्तान ही नहीं बलकि दुनिया बर में कुछ ऐसा ही नजारा देखने को हमें मिला उधारन के लिए 19-20 सदी के मत में उंची जगों पर रहरे मेंनी योग होगाने वाली विराजीली इमेजोन के मुंदुरू को समदाय के लोगों ने ब्यापारियों को रबढ किया पूलति के लिए जंगी ली रबढ के वैच्छों से लेटिक्स एकत्द करना प्यारम कर दिया कलांतर में भी ब्यापारियों ब्यापार चोक व्यावपार कोई अनौखी बात नहीं थी, मद्यकाल सी ही आधिवासी समुदाय द्वारा बन जारा, आधि गुवन्तु समुदाय के माध्यम सी, हातियों, दूसरे सावान जैसे खाल सिंग रेसम के कोई, हाति दास, बात, मसाले, रेसे, गास, गौन, राल के व्यावपार की स मिलते हैं, तेंदू पत्ते भी आपने देखा होगा, लेकिन अंग्रेजियों के आने के बाद ब्यावपार पूरी तरह सरकारी ने अंतन में चला गया है, बैटे सरकार ने कई बड़ी यूरोप के ब्यावपारी कंपनियों को बिसे इस इलाके में बनुत पात के ब्यावार की जारेदारी संपते हैं, इस थानी ये लोगों द्वारा सिकार करने और पसुओं को चराने पर बंदेसें लगा दिये, इस फिक्रिया में मद्रास प्रशिटेंसी के कुरावा, कराचा, एरूपुला जैसे अनेक चरवाहे गुमंतु समधाय, अबनी जीविका से हाथ धो इन में से कुछ को अभरादी कवीले कहा जाने लगा, इस सरकार की निगरानी में फैक्टरियों, खदानों वागानों में काम करने को मजबूर हो गए, काम के नए उसरों का मतलब यह नहीं था, क्योंकी जीवन इस्तिती में हमेशा सुधारी हुआ हूँ, असम के चाय वाग प्रश्थितिया उतनी खरापती, उन्हें उनकी गाउं से उठाकर भरती तो कर लिया गया, लेंगर उनकी बाती आसान नहीं होती थी, पुटुमाओ में रवड की निकासी, दुनिया वर में बागाणों में काम किस्तिया भायावर थी, यानि की भायानती, इमेजोन के पुटुमाओ छेत से, पेरुबियन रवड कंपनी, टिसबाग पेरुबियन सांजी में थी यह कंपनी, द्वारा रवड की निकासी, हुई यह तो तोस्त कहे जाने बाली स्थानी इंडियनों की बेगार पर निर्वार थी 1900 से 1912 के विच पुटू माव में 4000 तर रबड का उत्पादन हुआ इसी दौरान इंडियन आवाती में यह अंतड़ा रोगों और पलायन के चलती 30,000 की गिरावट आई रबड कंपिनी की एक बेतन भोगी ने बाड़न किया है कि रबड का संग्रह कैसी किया जाता था मैनेजर ने सेगडों इंडियनों को इस टेशन पर उपस्तित होने का निलबेश दिया उसने अपनी कारवाइन उच्छवरा पकड़ा और इन बेवस इंडियनों का कतिल्याम सुरूं कर दिया थोड़ी देर में बच्चों मैलाओं और पुर्सों की 150 लासों से जमीन दग लिए खून से नहाय गुए दया की भीक मागते जिंदा बच्ची लोगों को मुर्दों के डेर के साथ जला दिया गया मैनेजर चलाया मैं उन सभी इन नेनों को खतम कर देना चाहता हूँ जो रवड लाने के लिए दिये गए मेरे आदेश को नहीं मानते थे यानि कि उन्होंने आदेश दिया कि यह काम करना है और नहीं माना तो उन्हें मार दिया जाता था यानि कि इस तरह से कड़ी सजा दी जाती थी Nicholas Darts Kolonilium and Culture Michael Towsie Culture of Terror Space of Death से लिया गया है इस पुरार का लैने यह जारेदारी क्या होता है यह जारेदारी का मतलब होता है एकाधिकार यानि किसी चीज़ पर आपका इकाधिकार होना कि आपके अलावा दोसरा नहीं कर सकता है वो चीज पर आपका बन विद्रोह होता है मैंने बहुता है न कि आपको कि जब कोई भी बन विद्रोह कप लोग करते हैं जब वहां से ग्रूठ जाएं यानि कि उनकी जिन्दगी में आप इतना दर्तन देनें लगें कि वो अपने परिसान हो जाएं तभी वो आपके खिलाब विद्रोह करेंगे तीक है जब सेहन सकती से बहार हो जाएं हिंदोस्तान और दुनिया बर में अन बंद समधायों ने अपने उपर थोपे गए बदलाओ के खिलाफ बगाबत संथाल परगना में सिंदू, सिद्धू और कानू छोटा नांगपुर में विरसा मुंटा और आंधितिस में अलूरी, सीता राम, राजु को लोग गीतों और कथाओं में अंग्रेजों के खिलाफ उबरे आंदलोनों के नायट के रूम में आज भी याद किया जाते हैं अब हम बस्तर रियासत में 1910 में हुए ऐसे ही एक विद्रो का विश्टार सेतन करेंगे बस्तर की लोग बस्तर चतिजगर के सबसे दच्छडी चोड़ पर आंधितिस उडिशा और महराष्ट की सीमाओं से लगा हुआ छेत्या बस्तर का केंद्री ये पठारी भागे इस पठार के उत्तर में चतिजगर का मैदान दच्छड में गोदावरी का मैदान आपका इंदरावती नदी बस्तर के आरपार पूरोप से पश्चिम की तरब बहती है बस्तर में मरिया, मुरिया, गौन, धर्वा, फत्रा, हल्वा, आधी अनेक आधिवासी समधाये रहते हैं अलग-अलग जबानें बोलने के बाद चुद इनकी रिजती पिरवाज और विश्वास एवजे से हैं यानि की अलग-अलग बासाएं बोलते हैं लेकिन इनके रिजती रवाज एक दूसरे मिलते हुए बस्तर के लोग मालते हैं कि हर एक गाउं को उनकी जबीन धर्ती मा से मिली है और बदले में वे पितेक खेती हर तिवार पर धर्ती को चड़ाते हैं धर्ती के अलावा वे नदी जंगल बपहाड़ों की आत्मा को भी उतना ही मानते हैं चुकि हर गाउं को अपनी चोहदी पता होती हैं इसलिए ये लोग इन सिवाओं के भीतर समस्त प्राक्तिक संपदाओं की देखाल करते हैं यदि ये गाउं के लोग दूसरे गाउं के जंगल से थोड़ी लकड़ी लेना चाहते हैं तो इसके बदले वे एक छोटा सुल्क अधा कर देते हैं यानि कि टेक्स की तरह चुपाते हैं जिससे देवसारी या दांड या फिर मान कहा जाता है कुछ गाउं अपने जंगलों के इपाज़त के लिए चौपीदार रखते हैं जने बेतन के रूम में हर घर से थोड़ा थोड़ा अनाज़ दिया जाता है हर बर से एक बड़ी सावा का आयोजन होता जहां एक परगने यानि गाउं का समगों के गाउं के मुखिया जुटते हैं जंगल से तमाम दूसरे हैं मोत्तों पर चज़्जा भी करते हैं यह आप देख रहे होगी इचित आपका दांते बाड़ा हो गया कांगेर हो गया पूरा इस तरह महराश्ट डायपोर उडिशा इंद्रावतिये नदी हो गई पहाड़ियां अबू अबूच मात कोड रिव पाक हंजूर बानुपरताब पोर्चर्मा अन्तागड केश का लका के नर्सिंग यहाँ आप लेख देखें सीमा है राज जिलाते है सील जिलाते है सील नदी सड़क देल भी लाइन चित बीस पहले चित उननीस ही देख लो बस्तर में सेना का केम्प उननीस सो दस में बस्तर में सेना के एक केम्प का रहा है चित उननीस सो दस में लिया गया सेना अब तंबूओं और बावर्चियों और सिपाईयों के साथ चलती थी यहाँ एक सिपाई विद्रोहियों से सुरक्चा के लिए केम्प की पहरे जारी कर रहे हैं सन 2000 में बस्तर 1947 में बस्तर रहासत को कौके रहासत में मिला दिया गया और यह पूरा चित मत्यपिदेश का बस्तर जिला बना उननीस उन्थानवे में इस जिले को एक बार फिर कौके बस्तर और जान्तिवाड़ा जिलों में बारतिया गया जैसा कि आपको सभी को पता होगा कि सन 2000 में मत्यपिदेश से अलग करके 36 गड़ एक नया राजी बनाए गया और जो बस्तर जिला था यह 36 गड़ का हिस्ता बन गया 1990 का विद्रोग कौकिर बन चित से ही शुरूंगा था और जल्दी राजी की अनिशित्रों में भी फैल गया लोगों की भैर ओपनेविसी सरकार ने 1905 में जब जंगल के दूतिहाई हिस्से को आरक्षित करने गुमंतु केती को रोकने और सिकार बबन उत्पादों की संग्र तरद पर रहने दिया गया कि बिबन बिवाग के लिए पेड़ों की कटाई दुमाई का काम मुप्त में करेंगी यानि की पिरी में करेंगी जंगल को आख से बचाये रखेंगे बाद में इनी गाओं को बन गराम कहा जाने ज़ाए बाकी गाओं के लोग बगेर किसी सूचन या मुआपजा के हटा दिये गए इन्हें सूचना नहीं दी गई है और जो मुआपजा भी आप लोग देखते हैं कि मुआपजा दिया जाता है अगर उनके छित में रोड निकल रही या कोई बांद बनाये जा रहा है लेकिन उस समय ऐसा कुछ भी सुविधा नहीं थी अपसरों के हाथों बेगार और चीजों की निंतर मांग से तरस्त थे इसके बाद भयानक अकाल का दोर आया पहले 1899 में उन्नीसो में फिर आपका 1907 से 1908 में बन आरक्चन ने चिंगारी का काम किया लोगों ने बाजारों में तेवारों के मोगे पर और जहां कहीं भी कई ग प्रवा समधाय के लोग इस मुहें में सबसे आगे थे क्योंकि आरक्चन सबसे बहले यहीं लागू हुआ था हाला कि कोई एक वैक्ति इनका नेता नहीं था लेकिन बहुत सारे लोग नेता नार गाओं के गुंड़ा धोर को इस आंदोलन की एक एहम सक्तियत मांदे निस सो हर एक गाओं ने इस वगावाद की खल्चे में कुछ ना कुछ मदद दी बाजार में लूटे बाजार लूटे अपसरों और व्याबारियों के घर इस्कूल पुलिस थानों को लूटा बजलाए गया अनाज का पुनरवित्रण किया गया जिन पर हमले हुए उनमें से जानत लोग उपनेवेसिक राच्च और इनके दमनकारी खानूरों से किसी ना किसी तरह चुड़े हुए थे इन गटनाओं के एक चम्समीद गवा मिसनरी बिलियम बार्ड ने लगा पुलिस बालों व्यापारियों जंगलों के अर्दलियों स्कूल मास्टरों और प्रवासियों क का होजुम चारों तरफ से जगदलपुर में चला रहा था अंग्रेजों ने बगावत को पुचल देने के लिए सैनिक पेजी आदिवासी निताओं ने सिर्वाचीत करने चाहिए लेकिन अंग्रेज होज ने उनके तमूओं को गेर कर उन पर गोलियां चला दे इसके बाद बगाबत में सरीक लोगों पर कोड़े बरसा ते औरोने सजा देने सैनिक गावं-गावं कुम तिल ने लगे जानदातर गावं खाली हो गए क्योंकि लोग भाग कर जंगलों में चले गए अंग्रेजों को फिर अंग्रेजों को फिर से नेलतर पाने में तीन महीने भरबरी से मली लग गए स्रिवी पेक गुंडा धूर को कभी नहीं पकड़ सके विद्रोवियों की सबसे बड़े जीत यही रही कि आरक्षन का काम को समय के लिए इस्तिगत कर दिया गया और आरक्षचित को 1910 से पहले ही यह उजना से लगबक आधा कर दिया गया बस्तर के जंगलो और लोगों की कहानी यहीं खतम नहीं होती आजादी के बाद भी लोगों को जंगलों से बाहर रखने और जंगलों को उद्धोगे उप्योग के लिए आरक्षित रखने की नीती कायम रही 1970 की दसक में विस बैंक ने पिस्ताओ रखा की कागद दुख को लोगदी उपलब्द कराने के लिए 4600 हेक्टर प्राक्टिक साल बनों की जगे देवदार की पेड लगाए जाए लेकिन इस्थानिये परियावड़ों बिनों की विरोत के पल सुरू इस परियोजना को रोग दिया गया आई अब इसिया के एक और हिस्से इंडोनेसिया की तरफ चले जरा इसी भी इसी वक्त वहां क्या हो रहा था उससे देखते हैं उससे पहले इन लोग थोड़ा यहां जान देते हैं पॉइंट दिये गए इन्हें भी देख लेते हैं बोडिया ने चार सो लोगों को एकटा कर कई सारे वक्रों की कुरवानी दी दीवान जिसके विजापूर की तरफ से आने की संभाव ना थी को बीच में ही रोकने के लिए चल पड़ा दस परवड़ी को चली इस भीड ने पुलिस चौकी और मरेगा इसकूल जला दिया केस पूर केसलोर में लाइने बतपसू और उद्ध साला टोकापाल राजूर में भी एक स्कूल को जलाए गया दीवान को सुरक्तित बापस लाने के लिए बीजे गए स्टेट रजर पूरिस के एड कॉंस्टिवल और चाल कॉंस्टिवलों को बंधक बना लिया गया एक दस्ता करंजी स्कूल जलाने के लिए छोड़ दिया गया इस भीड ने गाड़ों के साथ कोई बद सलूकी करने के विजए उनके हत्यार उनसे ले लिये उने छोड़ दिया बहुंडिया माजी के नेतत में भागियों के तल ने कोया नदी का रास्ता लिया और क्योंकि दीवान मुख सड़क छोड़कर उधर से आ सकता था बाकी लोग बीजापुर से आने वाले मुख सड़क को बंद करने के लिए दिल मिली चली गए दिल मिली चली बुद्धु माज ची और हर्चंद नाइप ने मुख दल की कमाद समाली डेविट पुलिटिकल एजेंट चतिसगर फिडेटरी स्टेटस काव 23 जून 1910 का कमिशन चतिसगर डिवीजन की नाम लिखा गया एक पत्त है फिर आंगे इससे भी देख लेते हैं बस्तर में रहने वाले पुल्जु इस लड़ाई के बारे में जिसे उन्होंने अपने माता पिता से सुना था कन का पाल की पोधियामी गंगा को उनके पिता पोधियामी तोकेले ने बताया कि अंग्रेजुन आकर जमीन लेनी शुरूं कर थी राजा को आसपास राजा को आसपास क्या हो रहा है इसकी परवार नहीं थी इसलिए जमीन ली जा रही या देख उनके समर्थों नहीं लोग मेरे पिता पोध्यामी तोकेली को भी कोणों से पीटा गया लेकिन और भागने में कामयाब हुए और बचने के लिए यह आंग्दोलन अंग्रेजों से चुटकारा पाने के लिए था अंग्रेज उनको घोड़ों से बांद कर घट्री इटा करते थे हरे गाओं से दो चाल लोग जगदलपुर गए चितपाल के गारगी देवा मिखोला माकी मिरास के दौल और अवरावंदी वाले रास का वादा बांदू पालेम का उंगा दूसरे धेर सारे लोग थे इसमे इस के मिल्ले मुदाल नंद रासा के सोईकाल धुर्वा पंडवा माजी हर प्रगनासे लोगों लोग अलनाल तरह इकट्टा हुए एक जटके में पल्टन ने सब को गोहे दिया गुंडा दूर उड़ सकते थे इसलिए वे उड़ निकले लेकिन तीर कमार बाले अब क्या करें रात में लड़ाई होनी लगी लोग जाड़ियों में चिपकर पेट के बल भागी होज की पल्टन भी भागी जो लोग जिंदा बचे किसी दरह अपने गाउं पहुँच ले समझ सकते हैं एक कहानी थी उस समय की अब चलते हैं जाबा के जंगलों में वे बदलाओं के बारी में जानते हैं इंडोनेसिया की तरफ जाबा को आजकल इंडोनेसिया के चावाल उत्पादक द्वीव के रूम में आप लोग जानते हैं लेकिन एक जमाने में यह चित अधिकास था वो अनच्छादी था यानि सबसे पहरी बात करते हैं जावा के लकड़ारी जावा में कलांग समधाय के लोग कुसल की लकड़ारे और गुमंतू किसान थे उनका महत इस बात से आखा जा सकता है कि 1750 में जब जावा की माताराम रियासत बटी तो यहां के 6000 कलांग परिवारों को भी दोनों राज्यों में बराबर बराबर बाट दिया गया उनके कुसल के बगए सावन की कटाई कर राजाओं के महल बनाना बहुत मुस्किल था डचों ने जब 18 सदी में बनों पर नेंतर इस्थावित करना कारम किया तब उन्होंने भी कौसित की कि कलांग उनके लिए काम करें 1770 में कलांगों ने एक डच के लिए पर हामला करके इसका पितरोत किया लेकिन इस पितरों को दवा दिया गया डच विग्यानिक बन की 19 सदी में जब लोगों के साथ साथ इलाकों पर भी नेंतर इस्थावित करना जरूरी लगने लगा तो डच उपनेवेसकों ने जावा में बन कानून लागू कर ग्रामीड ग्रामीडों की जंगल तक पहुँच पर बंदिसे यानि की पहुच को रोख दिया उनकी जो ग्रामीड लोग थे उनकी जंगल तक जो पहुचती पहले उस पर अवरोड डाल दिया गया इसके बाद नाओ या फिर घर बनाने जैसे खास होत देसों के लिए सिर्फ चुने हुए जंगलों से ही लगडी काटी जा सकती थे और व दंडे किया जाने लगए आप भी सोचिए कि आपकी जिन्दगी में पहले पूरी छेड़ चार नाओ कोई रोग टोक जहां जाना है आप मस्ती से जाए जो खाना है खाईए जब सोना है तो यह उठना है वो ठीक लेकिन रिकाएक आपकी जिन्दगी में भी इस तरह के बद प्रूह कर बैठेगी तो यही हालत उस समय का भी था बारत की ही तरह यहां भी जहाज और रेल लाइनों के निर्मान में बन-प्रबंदन और बन-सिवाओं को लागो करने की आवसकता पैदा कर दे अठारे सुब्यासी में अकीली जाबान शही दो लाग अस्ती हजान जाहरे की पेड़ काटने लट्टों को डोने और सिली पर तैयार करने के लिए स्रम की आवसकता थी डचों ने पहले जंगलों में खेती की जमीनों पर लगान लगा दिया बाद में कुछ गाउं कुई सर्थ पर इससे मुक्त यानि की मुप्त कर दिया कि वेसामवीक रूप से पेड़ काटने और लकडी डोने के लिए बैसे उपलब कराने के काम मुप्त में जानकी फिरी में करेंगे इस वेवस्था को बिले बिले बिलेंडो डी एन इस्टेंड के नाम से जाना लिए बाद में बन गिरामबासियों को लगान मापी के बाद बजाए थोड़ा बहुत मेहंताना तो दिया जाने लगा लेकिन बन बुमी पर खेती करने के लिए उनके अधिकार सीमित कर दियेगा इस चित आप लोग देख रहे होंगे ना जंगल से सागोन की लखड़ी ले जाती माल लगाड़ी उपने वेशी सासन का अंतिम दोर थारी सामिन की चुनोती सन 1890 के आसपास सागोन की जंगलों में इस्तित राद्दू बिलांग बिलातूंग गाउं के निवासी सुरूंति को सामिन ने जंगलों पर राज किये मालिकाने पर सवाल खड़ा करना ख्यारम कर दिया उनका तरक था कि चुकि हवा पानी जमीन लखड़ी राज की बनाई हुई नहीं है इसलिए उन पर अधिकार नहीं हो सकता है जल्दी एक ब्यापक का अंदोलन खड़ा हो गया इस अंदोलन को संग्रिद करने बालों में सामिन का दमात भी सक्रिय था 1907 तक तीन हजार परिवार उसकी बिचारों उसको मानने लगे थी डच जब जमीन का सरविक्षन करने आये तो कुछ सामिन बादियों ने अपनी जमीन पर लेट कर इसका विरोध किया जबकि दूसरों से लगान या जुर्माना भरने या वेगार करने से इंकार कर दिया अब सामिन से जुड़े जो ब्यक्ति थे जो उनकी विचारदारा से सहमत थे उन्हें सामन सामिन वादियों के नाम से जाना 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 ठाब एक पॉइंट है इसे भी देख लेते हैं क्या है सरोस्त जाहां यूनाइटेड इस्ट इंडिया कंपनी के एक अफसर डर्क बॉ आश्चर से सुनो मुझे जो तुम्हें बताना है हमारे बेड़े नर्ष्ट हो चुके हमारा ब्यापार मोर्चा चुका है हमारा नौकाय नर्ष्ट होने बाला है उत्री ताक्तों से हमें बे पनाय दौलत दे कर जाहाजों को बनाने की लकड़ी दूसरी सामगरी खरीदते ह जावा में हम सामरीक और व्यापारिक संगठे दलों को जिनकी जड़े इस दर्ती में दसी हैं छोड़ते हैं हाँ जावा के जंगलों में एक सम्मान जनक नौसेना की निर्माड को बहुत ही कम समय में संभों करने के लिए परयाप्त लकडी साथ ही जितनी जरूरत हो उतने व् से उपते हैं जितनी तेजी से उन्हें काटा जाता है उचत प्रबंदन और अच्छी देख रेट के साथ ये तरोद कभी भी खतम नहीं होगी यहां का डर्क बॉन और जेंडरॉप पेलूसो रिच फॉरेश्ट पूर पीपोल सुनीस सो बावन में उत्दत उस से लिए आ ग दो लाग चाली सजार एक पितीसा से कम चीन उन्नीस सो तीस में बारेलाग दो पितीसार रवड और चीनी के इलाकी जाना तर्डच स्वामित में थे यह आपकी रेल विलाइन होगी यह समात्रा यह बुएनियो जाबादुर्य अगर आप लोग सुनते रहते हैं अभी भी अ अक्सरी चर्चा में बना रहता है कौलालामपूर मलाया राज सिंगापूर सरावाग उप्तरवोनियों सेलेवस सेलेवेस इस्ट वटाविया डच इंडीज पुर्दगाली तिमूर चित 22 इंडोनियसिया के जादा तर जंगल सुमात्रा काली मंतान बपश्च्मी इर्यान म इस्तित है जावाप की हुए जगह है जहां डचों ने अपनी विज्ञानी की की सुरुआत की थी यह दूईब जो अब चावल उत्पादन की मसूर है कभी सागोन की जंगलों से ठाक आ रहता था अब चलते हैं यह दोर बिनास की तरफ बन बिनास की तरफ पहले वो दूसरे विस्यूद का जंगलों पर गहरा असर पड़ा भारत में तमाम पहला यह विस्यूद आपका । ओंवत कंते जंगी जरूतों को पूरा करने की बेहथ पेठास यह जाबा पर जावाईूके कबजे से ठीक पहले ने बसम कर भागो नी थी अपना जिसके तरह आरा मसीन और सागों के विसाल लट्टों के डेर जला दिये जिससे भी जापानियों के हाथ ना लग पाए इसके बाद जापानियों ने बनवासियों को जंगल काटने के लिए बाद करन के अपने यूद्ध उद्ध्यों के लिए जंगलों का निर्मों में दुहन किया बहुत सारे गाओं और बालों ने इस आउसर का लाव उठाकर जंगल में अपनी केती का विस्तार किया जंगल के बाद इंडोनेसिया बन सिवा के लिए इन जमीनों को बापस आसिर करपाना कठिन तर इंदोस्तान की तरह यहां भी खेती यह गुमी के पिती लोगों पीचा है और जमीन को नियंतित करने तथा लोगों को उनसे बाहर रखने कि बन विवाग की जित कि भी टकराव पैदांगों यह आप देख रहेंगी चित 23 याने की 23 इंडियन म्यूनी म्यूनी संस बोड सूले पगोडाग पर एकतित जहाजों में लाजने को तेयार बोड टेंपर स्लीपर 1970 पहले और दूसरे विस्तेओत में मित्राफ्ट साहिद इतना सपर नहीं होते यदी वियकने उ दूहन करने में सक्षम ना होतें। दोनों विस्तेओतनों का हिंदोस्तान इंडोनेशिया बाद दूसरे जगों के बनों पर बिनासकारी प्रभापड़ा कारियों इत्गर्द कर दिया गया और बनविभाग ने योद्द की जडिल्दों को पूरा करने के लिए जमकर समदाय को जंगलों से बाहर रखने की नीथियों के चलते बार-बार तक राव पैदा होते हैं पैडाम सरुप बनों से इमार्ती लकडी हासिल करने के बजाए जंगलों का सरक्षर जानदर बातों लक्ष बन गया सरकार ने यह भी माल लिया कि इस लक्ष को हासिल करने के लिए बन पिदेशों में रहने वालियों की मदद लेनी होगी मेजोराम से लेकर केरल तक हिंदोस्तान में हर कहीं गने जंगल स्रेप इसलिए बच गए ग्रामीडों ने जहरना देवरापुड कान राई इत्यादी नावों से पवित्य बगीचा समझ कर इनकी रक्षा की कुछ गाओं तो बन रक्ष को पनिर्वर रणने की बज़ाए अपने जंगलों की चौक्सिय आप करते रहे इसमें हर परिवार बारी-बारी से अपना डच उपने विस्थिक सासन के दिन रेम बैग में लक्टों का गुदा में तो यह था अपका चप्टर चार्ड बन समार्च और उपने विस्वाद यह आपके कुछ मत्कून कुश्चन्स दिए गया है देख सकते हैं आपको याद रखी आपकी PDF टेलिगराम पर डाज दीग नवसकर दोश्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कर्चा नौबी की भारत और समकालीन विस्थ फष्ट के नाम सिद्वाद की बुक से उसी के बारे में हम लोग बात कर रहे थे तो इसमें आपके चार अध्याय कतम कर चुगे थे लाष्ट चोत्रा अध्याय था आप कि अगर आप से विल सर्वेस तरकी से या पर किसी स्टेट पी सीयस जैसे आपका MPPSC हो गया UPPCS हो गया अगर इनकी तैयारी कल है तो आप NCEIT समय रहते हुए पढ़ ले और वैसे तो आप अच्छा चटवी से बारवी तक ही पढ़ ले तो अच्छा है और टाइम नहीं है त इसका कोई दूसरा विकल्ब आपके पास नहीं है ठीक है तो चली हम लोग आदूनिक विस्त में तरवायों की स्टिति के बारे में जानते हैं बने रही है अच्छे से धहर रखका और ऐसा कोई भी सब्द नहीं रहेगा इसमें यो आपको समझ में ना है बस आपको धहर जरू देखी हो है बोगयाल उचे पहाड़ों पर 12,000 पुट से भी जाना उचाई पर इस ते विसाल प्राक्तिक चारा गाह होते हैं जाड़ों में बैप से ढखे रहते हैं और अपरेल के बाद हरे भरे हो जाते हैं इस समय पहाड़ियों की तलहटी तरह तरह की घास जड़ और जड़ी बूटियों से भरी रहते हैं मानसून तक इन चरा गाहों में घनी हर्याली चा जाती है और चारों तरफ होली पूल देखाई देने लगते हैं आप भी जानते हैं कि जब कई जगए ऐसे भी हमारे यहां की ठेंड में उस तरफ बर्प जम जाती है तो कोई ऑप् भी पढ़ती है तो बर्प वहां से हट जाती है महां घास आ जाता है तो पूर्वी गडवाद वीचे थे इस अध्या में आप गुमंतु चरवाहों के बारे में पढ़ेंगे गुमंतु ऐसे लोग होते हैं जो किसी एक जगए टिक कर नहीं रहते हैं बलकि रोजी रोटी के पास बेड़ वक्रियों करेवड या जुन्ड होता है तो किसी के पास मूट या अन्नमवेसी रहते हैं क्या उन्हें देखकर आपने कभी इस बारे में सोचा है कि वे कहां से आये हैं और कहां जा रहे हैं क्या आपको पता है कि वे कैसे रहते हैं उनकी आमदानी के साधन क्य उनका तीद क्या है है यहां फिर वैं एक बात कमगा आप ग्रामीट चेतर हैं तो आप ने देखा होगा गर्मियों के टाइम आपके यहां भेड बकरी और उंठ लेकर बाहरी लोग आते हैं देका होगा चरवाईं को इतिहास की पुष्टिकों में बेले ही जगे मिल जाती है। जब भी आप अर्थ व्योस्था के बारे में पड़ते हैं तो परिक चाहे वो इतिहास की कच्छा हो या फिर अर्थ सास्थ की सिरकips की और उत्दोहूं के बारे में ही पड़ते हैं कभी-कभा इन कच्छाओं में कारीगरों के बारे में भी पढ़ने को मिल जाता है लेकिन चरवाहों के बारे में पढ़ने लिखने को जाना कुछ नहीं मिलता मालो उनकी जिन्दगी का कोई मतलब ही ना हो अक्सार माल लिया जाता है कि वे ऐसे लोग ने जिनके लिए आज की आदुनिक दुनिया में कोई जगए नहीं जैसे उनका दोर बीच चुका ना यह इस्तिती वैसी ही है कि आज के समय में जिस तरह मजदूरों की और गरीवों की कोई जान की कीमत नहीं रहती है यानि कि इनकी भी अद्विफ्था में कोई कीमत नीर बरती जाती है इस दुनिया में आप देखेंगे कि भारत और अफीका जैसे समाजों में चरवाहों का कितना मत है या आप जानेगी कि उपने वेसवाद ने उनकी जिन्दगी पर कितना गहरा असर डाला है और इन समदायों ने आधुनिक समाज के दवावों का किस तरह सामना किया है इस भाग में हम पहले भारत उसके बाद अपीका की चरवाहों की जिन्दगी का दिन करेंगे गुमन्तु चरवाहे और उनकी आवाजाई पहाड़ों में जम्मू और कस्मीर के गुजर बकरवाल समदाय के लोग बेड़ वक्रियों के बड़े रेवड रखते हैं यानि की बड़े बड़े जुन्द रखते हैं इस समदाय के अधिकतर लोग अपने मवेशियों के लिए चारवाहों की तलास में बटकते बटकते 19 भी सदी में यहां आई थे जैसे जैसे समय बीटता गया वे यहीं के होकर रह गए और यहीं बस गए इसके बाद वे सर्दी के गर्मी के हिसाब से अलग अलग चारवाहों में जाड़ लेगे जाड़ों में जब उची पहाड़ियां बरब से ढग जाती हैं तो वे से वाली की निचली पहाड़ियों में आकर डेड़ा डाल लेते हैं जाड़ों में निचली इलापों में मिलने वाली सोफी जाड़ियां ही उनके जानवरों के लिए चारा बन जाती हैं अपरेल के अंत तक वे उत्तर दिशा में जाने लगते हैं और गर्मियों के चारागाहों के लिए इस सफर में कई परिवार काभिला बनाकर साथ साथ चलते थे में पीर पंजाल के दर्णों कुपार करते हुए कस्मीर की घाटी में पहुंच जाते हैं जैसे ही गर्मिया सुरूप होते हैं जमीवी बर्व की मौटी चादर पिगलने लगते हैं और चारों तरफ फर्याली चा जाते हैं इंदनों में यहां उगने वाली तरह तरह की घास से मवेशियों का पेट भी भर जाता है। उन्हें सेहद मंद खुराग भी मिल जाती है। सेक्टमबर की इंदराल में बकरवाल एक बार फिर अपना बोरिया विस्तर समेटने लगते हैं। इस बार भी बापस अपने जाणों वाले खेकानों की तरफ नीचे की वो चले जाते हैं। जब पहाडों की चोटियों पर बरफ जगने लगती है तो वे दिनिचली पहाडियों की सुरण में चले जाती है। इनकी इस्तिती बैसी ही है, बाड़ वाले एक इलाके, इलाकों के लोगों की जैसी इस्तिती होती है, कि जब बाड़ का मौसम आता है, तो वो अपने बोरिये विस्तर बांद कर दूसरी जगह चले जाते हैं, फिर बाड़ हट जाती है, फिर उसके बाद भी अपना घर परिव बाड़ लेके उसी जगह बस चाते हैं, तो इनकी भी इस्तिती बैसी ही है, पास के ही पहाड़ों में चरवाहों का एक और समुदाय रहता था, हिमाचल पर इसके समुदाय को गल्ती कहते हैं, ये लोग भी मौसमी उताव चड़ाओ का सामना करने के लिए इसी तरह सर्दी सिर्मी के हिसाब से अपनी जगह बदलती रहते हैं, बेवी सिभाली की निचली पहाड़ियों में अपने मवेसियों को जाड़ियों में चराते हुए बद जड़ा बिताते थे, अपरेल आते आते वे उत्तर की तरफ चल पढ़ते और पूरी गर्मिया लाहुल और इस्पीत में जाब हुषते थे, सेप्टम्बर तक बे दुबारा बापस चल पढ़ती, बापस में बे लाहुल और इस पित्ती के गाउं में एक बार फिर कुछ समय के लिए रुखती, इस बीच बे गर्मियों की फसल हैं, कार्टे और सदियों की फसलों की गुवाई करिकी आंगी ब जाते हैं, और अंगली अप्रेल में भेडवक्रियां लेकर भी दुबारा गर्मियों के चार अगाउं की तरफ दरावाना हो जाते हैं, यानि कि यही किरम चलता रहता है उनका, ठीक है, फिर जाना फिराटना वहां से, आई अब जरा और पूर की तरफ ही चलें, गडवाल और कुमायू के गुजर, चरवाहे सर्दियों में भावर के सूखे जंगलों की तरफ और गर्मियों में उपरी घास के मैदानों बुगयाल की तरफ चले जाते थे, इनमें से बहुत सारे हरे भरे चारागाहों की तलास में, उन्नीस भी सदी में जम्मू से उत्तर पिदेश की पहाड़ियों में आय थे, और बाद में यही बस गए, सर्दी गर्मी के हिसाब से हर साल चारागाह बदलते रहने का, यह चलन हिमालाय के परवतों में रहने वाले बहुत सारी चरवाहों, चरवाह समदायों में दिखाई देता है, यहां के भोटिया, सेरबा, किन्नोरी, समदायों के लोग भी इसी तरह के चरवाह थे, यह सभी समदायों मौसमी बदलाओ के हिसाब से खुद को ढालते थे, और अलग-अलग इलाकों में पढ़ने वाले चारागाहों का वहत्रीन इस्तेमाल करते थे, जब एक चारागाह की हर्याली कतम हो जाती थी, या फिर इस् माल से भी बच जाते थे, और उनमें दुबारा हर्याली वा जिन्दगी भी लौट आती थी, या उबर कुछ पॉइंट हैं, इने भी देख लेते हैं, 1850 के दसक में, जी सी वान्स ने कांगडा के गुझरों का वर्डन इस पेकार किया था, पहाडियों के रहने वाले गुझर सुद्ध चरवाहा कभीले के लोग हैं, बेलगबग ना के बराबर खेती करते हैं, गद्धियों के पास भेड़बक्रियां होती हैं, तो गुझर ग अपना पेट पालते हैं, घर के मर्द मवेशियों को चराने ले जाते हैं, कई बार हफ्तों तक घर नहीं लोगते हैं, इस बीच बे जंगल में अपने रेवड के साथ ही रहते हैं, औरतें सिर्फ टोकरियां और कंदे पर हड़ियां लटका कर रोज बाजार चले जाते हैं, उनकी हड़ नियों में दूद मक्तन और घी आदी होते हैं, बेश्तरिफ इतनी चीज़ें हैं कि बाजार में ले जाते हैं, जितनी घर चलाने के लिए काफी हैं, गर्मियों में गुजर अपने रेवडों को लेकर प्रा उपरी इलाकों में चले जाते हैं, तो जहां उनकी वेंसों को ना केबल बहुत सारी भरी बरसाती घहस मिल पक जाती हैं, और वे सीतोष्ट यानि कि ना जाना थिंदा ना जाना गरम मौसम के इसाब से खुद को ठाल लेती हैं, बलकि उन जहरीली मक्कियों से भी चुटकारा मिल जाता है, जो मैतानों में उनका जीना मोहाल की ही रहते हैं, तो यह पूरा आपका GC1, Settlement Report of Kangla 1855 में से लिया गया है, ठीर, मुझे लगता है कि आप अगर ग्रामीट चित्र में है, तो कहते हैं कि जो ग्रामीट हैं उन्हें समझ में नहीं आएगा, वो एन CERT, उन्हें कम समझा, लेकिन मुझे लगता है सबसे जाना उनी को समझ में आना चाहिए, क्योंकि इन परिष्टितियों से वह ही गुजरते हैं, वो इन परिष्टितियों में पालंग पोशन होता है, आप समझ सकते हैं जिनका पालंग पोशन इन परिष्टितियों में हो, वो इन परिष्टितियों को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, अब मात्यगडवाल की उच्छे पहाड़ों में गुजर मंड़क यानि की घर गुजर गड़े रिये बुग्याल में मिलने वाले रिंगल एक तरह का पहाड़ी बांस और घहां से वने मंड़कों में रहते थे इनी मंड़कों का इस्तिमाल कारिस्थल की रूम में भी होता था यहां गुजर घी निकालते थे उसे बैंशते थे हाल के सालों में बसों और ट्रगों में भर कर भी दूल ले जाने लगे यह मंड़क दस जार से 11,000 फुटकी उंचाई पर होती बैसे से जाना उंचाई पर नहीं जा सकती इस चित को आप देख ठाएंगे उन उतरने का इंतजार हिमाचल के देश इस इस पालंपुर के पास उहल घाटी जो घ्रेड होती है ना इनके उपर जो बाल होती है उसे ही उतारना यानि क्योंने निकाला उन उतरने का इंतजार होता है इसी है तर आपके कपड़ों के आपके लिए जिरूरी रहती है फिर भावरे सब्द नया आ जाया है इसका मतलब क्या हुता है गड़बाल और कुमायू के इलाके में पहाडियों के निचले हिस्ते के आसपास पाए जाने वाले सुस्क और सूखे जंगल का इलाका आपका भावर कहलाते है बुग्याल उच सेप्टमबर तर गद्धी उंचे मैदानों धार से नीचे आने लगते हैं रास्ते में कुछ समय रुपकर वे अपनी बेड़ों की फून उत्तर उतर बाते हैं उन काटने से पहले बेड़ों कुर्णयला दोलाकर साप किया जाता है देखिए ये धेल लगा हुए अब चलते हैं लोग पहाड़ों और मैदानों और रेगिस्थानों में चरवाही सिर्फ पहाड़ों में ही नहीं रहते थे बेपठारों मैदानों और रेगिस्थानों में भी बहुत बड़ी संख्या में मौझूद थे दंगर महाराथ टेक एक जानवाना चरवाह समुदाय हैं दंगर बीसवी सदी की सुरात में इस समुदाय की आबादी लगवक चार लाग सरसट हजार थी उनमें से जानत गडरिये या चरवाहे थी आला कि कुछ लोग कंबल और चादरे भी बनाते थी जबकि कुछ लोग भैस भी पालते थी दंगर गड़ीरी ये बरसात के दिनों में महाराथ के मद्ध पठारों में रहते थी यह एक अर्ध सुस्क इलाका था जहां बारिस बहुत कम होती थी और मिट्टी भी खास हो जाओ नहीं थी चारों तरफ सरक्त कंटीली जाड़ियां होती थी बाजरे जैसी सूखी फसुलों के लावा यहां और कुछ नहीं ओपता था मानसून में यह पठी दंगरों के जानवरों के लिए एक बिसाल चारगाया बन जाती थी अक्तुगर के आसपास धंगर बाजरे की कटाई करते थी और चारगाहों की तलास में पच्छम की दरफ चल पड़ते थी करीब महिने बार पैदल चलने के बाद वे अपने र्यवड़ों के साथ कॉंकड के लाके में जाकर डेरा डाल लेते थी अच्छी बारिश और उपजाओ मिट्टी की बदोलत इस एलाके में खीती खेती खूब होती थी कॉंकडी किसान भी इन चर्वाहों को का दिल खोल कर स्वागत करते थी जिस समय धंगर कॉंकड पहुँचते थी उस समय कॉंकड के किसानों को खरीब की फ़सल काट कर अपने खेतों को रवी की फ़सल के लिए दुबारा उपजाओ बनाना होताता है अभी आपने सोचा होगा कि जमू कस्मीन के जो सेव उत्पादक किसान है उन्होंने मना कर दिया सरकार को अपना सेव देने क्यों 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 कि बता है ब्यापारियों और किसानों की वीच एक तालमेल बैठ जाता है एंगो कम पैसा देते हैं दम लेकिन क्या रहता है कि जब में जरूरत है तो ब्यापारी हमारी मदद कर देती है तो मतलब घर जैसा संबंद हो जाता है तो इस चरवाहों में और ज इस स्थान पर जाते रहते थी उन इस स्थानों पर भी इनका घर भरिवार जैसा संबन्द हो जाता था अच्छी ठीक है मैं एक आप लोगों के इतना ही कहूंगा कि आप लोग इन सभी चेप्टरों को NCEIT इनने कहानी का रूप देख पढ़ें तो साथ आपको बहतर समझ में आ सकती है इनने आपको रटना नहीं है क्योंकि इसमें आप भी देख रहें कि रटना लाए कुछ है भी नहीं है तो आप एक कहानी का रूप देखरें से पढ़ें ठीक है तो आप भेतर समझ पाएंगे इस चित देख रहे हैं आप पश्मी राजिस्थान के थार रागिस्थान में चड़ते राइका समधाय के उंट है उंट यहां पाई जाने वाली सूकी और कंटीली जाड़ियों कि साह इसी रही ठूंटों को खाते थे और उनके गोबर से खेती को खाज मिल जाती थे कौंकड़ी किसान धंगरों को चावल भी देते थे जिनने में वापस अपनी पठारी इलाकों में ले जाते थे क्योंकि वहां इस तरह के अनाज बहुत कम मिल होते थे मांसुन की बारस शुरूं होते हैं दंकर को कड़ और तटी एलाके चोड़ कर सूखे बठारों की तरफ लोट जाते थे क्योंकि भेड़ें गीले मांसुनी हालात को बलदास्त नहीं कर पाती करनाटक और आंद पिदेश में भी सूखे मद बठार घास और पक्त्रों से अटे पड़े थे इनमें मवेशियां भेड़ बक्रियों गड़ेरियों का ही बसेरा रहता था यहां कूछ नए सब्द देखने को मिले रभी जाड़ों की फसल जिनकी कटाई मार्च के बास करते हैं खरी ठूट पौदों की कटाई के बाद जमीन में रह जाने वाली उनकी जड़े अप लुक ठूट कहते हैं आपने देखा हुगा गयों काट लेते हैं उसके बाद जो ठूट रह जाते हैं वही है यहां गुल्दा समधाय के लोग गाय बेंस पालते थे जबकि कुर अपने जानवरों की देखवाल के साथ साथ कई दूसरे काम दंदे भी करते थे पहाडी चर्वाहों के बित्रीत यहां के चर्वाहों का एक स्थान से दूसरे स्थान ज्याना सर्दी गर्मी से तै नहीं होता था ए लोग बरसाद और सूखे मौसम के आशाप से अपनी जगे इसे समय में बाकी जानवरों को सूखे पथारी इलाकों में ले जाना जरूरी था ये तो आप भी देखते हैं कि एक भेहस ऐसा ही पसू होता है कि जिसे पानी वहो गर्मी हो कोई फरकनी पड़ता है वो पानी में भी आ जा सकता है लेकिन आप सोचिए कि बक्री हो बेड़ो इन्हें पानी में थोड़ी रख सकते हैं ये उसके अनकूल भी बनी भी नहीं होई चरवाहों में एक जाना माना पहचाना नाम आपको बंजारों का भी है बंजारी उत्तर पिदेश पंजाब मद्पिदेश हमाराठ के कई लाखों में रहते थे ये लोग बहुत तूर दूर तर चले जाते थे और राखते में अनाज और चारे के बंजले गाउबालों को खेद जोतने वाले जानवर और दूसरी चीजे बैचते आप जाते थे वे जहां भी जाते अपने जानवाओं के लिए अच्छे चारा गाउँ की होज में रहते थे इन्हें तो आप भी जानते हैं अच्छे से बहुत सारे मुसाफिरों के विवर्ण हमें चरवाहा समुदाय की जिन्दगी की जलग मिलती है में साल के तोर पर 19.2 सधी की सुरात में बुकानन ने मैसूर की अपनी यातरा के दोरान गुला समदाय का दोरा किया था अपने इस दनवाओ के आदार उपर उन्होंने लिखा कि उनके परिवार जंगलों के किनारे किनारे छोटे छोटे गाउं में रहते हैं यहाविद थोड़ी सी जमीन पर खेती करते हैं और थोड़े बहुत जानबर रखते हैं और पास के कस्मों में जाकर दूद उत्पात बैचते हैं उनके परिवार बहुत बड़े होते हैं एक-एक घर में साथ-ाठ नौजवान आसानी से मिल जाएंगी उन में से दो-तीन लोग जंगल में जाकर जानबर चराते हैं जबकि बाकी अपने खेत समालते हैं और कस्मों में जलावन की लखड़ी चपर के लिए पौाल आदी पहुंच जाते हैं या कब फ्रांसिस हैंबिल्टन बुकानन की एज जर्णी और प्रॉम मंद्रा तो थो दी कंट्री और महसूर कनाडा कनारा एंड मालावा अठाए सुसाथ में यह लिखा गया था उसी से लिए गया इससे आप लोग भी सीख सकते हैं कि आप क्या देखा हुगा आपने ग्रामीड शेत में अगर खेती है तो काम है एक आदमी का उसमें लगा हुआ है पूरा परिवार तो इसका मतलब आपकी आमदा नहीं जानदा नहीं रहेगी क्योंकि एक काम को जो करने में सक्षम है उसमें आप लोग 10-12 लोग लगा देंगे तो उसमें बढ़ने वाला कुछ नहीं है तो इससे अच्छा है कि कोई भैस पाल ले कोई दूसरा काम करने एक परिवार का मेंबर खेती करती रहे तो इससे क्या होगा आपकी जिंदिगी भी पल ले और आपका आयका जरिया भी अ लोग यही करते थे आपके राजिस्थान के रगिस्थानों में राइका समदाय रहता था इस अलाके में बारिश का कोई वरोसा नहीं था होती भी थी तो बहुत कम इसलिए खेती की उपर हर साल गटती बढ़ती रहती थी बहुत सारे इलाकों में तो दूर दूर तक कोई फ वरसात में तो बाड मेर, जैसल मेर, जोत्पूर और विकानेर के राइका अपने गाओं में ही रहते थे क्योंकि इस तोरान उन्हें उहीं चारा मिल जाता था पर अक्टूबर आते आते चारागा सूपने लगते थे नतीजतन यह लोग नए चारागाओं की तलास में दूस इसका मतलब यह हो जाता है कि अगर आपका एक साधन बंद आएका तो दूसरा बन रहे हैं इसलिए अलग लग काम करते हैं इच्चत देख रहे हो गया अपने उट के साथ एक उट पालत यह राजस्थान में जैसल में एकी निकत थार का रेगेस्थान है इस इलाके की उट पालकों को मारू रेगेस्थानी लाइका और उनकी बस्ती को डंडी कहा जाता है इस तरह हम देखते हैं कि चर्वा समधायों की जिंदगी कई चीजों के बारे में काफी सोच बिचार करके आंगी बढ़ती थी उन्हें इस बात का हमें साख ख्याल रखना पड़ता था कि उनके रेवर एक इलाके में कितने दिन तक रह सकते उन्हें कहा पानी वचारा गार मिल सकते उन्हें ना केवल एक इलाके से दूसरे इलाके में जाने का सही समय चुनना पड़ता था बलकि यह भी देखना पड़ता था कि उन्हें किन इलाकों से गुजनने की चूट मिल पाई और किन इलाकों से नहीं सफर के दोरान उन्हें रास्तों में पढ़ने वाली गाउं के किसानों से भी अच्छे संबन बनाने पड़ते थी ताके उनके जानबर किसानों के खेतों में घास चर्च सकें और उनकी उपजाओ उन्हें उपजाओ बनाती चले अपने रोजी रोटी के जुगार में उन्हें खेती, व्यापार, चर्वारी इसे सारे काम करने पड़ते हैं यह देखी यह चित देख रहा है आपको वश्टमी राजिस्थान में बाल दोरा, बलो दोरा इस्तित उंट मेला हैं उंट पालक यहीं उंटों की खरीद फरोक्त के लिए आते थे और मेले में मारू राई, राई का उंटों के पिसिक्षण में अपनी महारत का भी सिदसन करते थे इस मेले में गुजराद से घोड़ी भी लाए जाते थे समझ रहे हैं आपको आई अब देखते हैं कि ओपनेवेसिक सासन की दोना यानि कि अंग्रेजों के जवान में चर्वाहों का जीवन किस तरह है बदला क्योंकि अंग्रेजों ने हर किसी का प्रिचाई किसानों का हो आपका आदवासी हों का हो सबका जीवन में कुछ न कुछ फिर वदल हुआ है पुसकर का उंट मिला आप देख रहे हुए बहुत फहमस हैं पुसकर का उंट मिला यह आप देख रहे हुए मारू राइकाओं की बंसावली बताने बाला बंसावली बताने वाला समगदाय का इत्यास बताता है। इस तरह की मौपिक परंपराओं से चरवा समगदाय को अपनी पहिचान का भाव मिलता है। इन परंपराओं से हम यह पता लगा सकते हैं कि कोई समगव अपने अतीत को किस तरह देखता है। ये ये वी आप देख रहे हैं। इस चार गाहों की तलास में निकले मालदारी चरवा हैं। उनके गाहों कच्छी की रन में इस्तित है। अब बात करते हैं हम लोग ओपनेवेशिक, सासन और चरवाहों का जीवन। वो प्रेविस एक सासन के दौरान चरवाहूंत जिंद्गी में गहरे बदलावाए उनके चारगा सिमट गए इधर उधर आने जाने पर बंदिसें लग गई उनसे जो लगान बसूल किया जाता था उसमें भी विद्धी यानि कि जो टेक्स बसूल किया जाता था उसमें भी विद्धी कर दे गई यानि कि बढ़ा दिया गया खेती में उनका हिस्सा घटने लगा उनके पेसे और हुनरों पर भी बहुत बुरा असर पड़ा इस वास से आप लोग परचित होंगे कि आपके किसानों की जिंदगी में दखलम दिया गया जो आपके आदिवासी हुआ करते थे वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकते थे या कुछ भी कर सकते थे उनकी भी आने जाने पर रोक लगा दिया अंग्रेजों के आने के बाद तो सौभाविक सभी की जिंदगी हमारे भारती है जितने भी समधाय थे सबकी जिंदगी पर असर पड़ा इनकी आने के बाद आई देखें कि यह सब कैसे और क्यों हुआ कि पहली बात अंग्रेज सरकार चारा गाहों को खेती की जमीन में तबदील कल देनी चाहती थी जमीन से मिलने माला लगान उनकी आमदानी का एक बड़ा सरोत था खेती का छेतफल बढ़ने से सरकार की आयमें और बढ़ात्री हो सकती थी इतना नहीं इसमें जूट पर्षन का पास गिर्म और अन खेती है चीजों के उत पादन में भी इजाबा हो जाता है जिनकी इंग्लेड में बहुत जानब जरूरत रहती थी अंग्रेज अपसरों को बिना खेती की जमीन पर कोई मतलब समझ में नहीं आता था उससे ना तो लगान मिलता था और नहीं उपर्ष अंग्रेज ऐसी जमीन को वेकार मानते थे उसे खेती की लाइक बनाना जरूरी था इसी बात को ध्यान में रखते हुए उननीस भी सतापदी की मतल से देश के वेविन भागों में पलती भूमी विकास के लिए नियम बनाय जाने लगी इन कायदे कानून के जरीय सरकार गैर खेती हर जमीन को अपने कपजे में लेकर कुछ खास लोगों को सौन लगी थी जो पहले आपकी वेकार भूमी होती थी पहले वो डल ही रहती थी दोसपाप के पसू पालन होता रहता था पसू चलते रहते थे लेकिन अगरेजों के आने के बाद उस जमीन को भी हडपने लगे उस पर भी खेती करवाने लगे क्ये बिले इन लोगों वो कई तरह की रियाएतें दीनि मूझें इस जमीन को खेटी के लायक बनाने और उस पर खेटी करने के लिए जम कर वडावा दिया हैं ऐसे में कुछ लोगों को गाओं का मुखिया मझे बना इस तरहे कबजे में ले गई जांदतर जमीने चारागहार की थी जिनका चरवाहे नेमेद रोप से इस्तिमाल किया करते थे इस तरहे खेती के फैलाओं से चारागह समेटने लगे वो चरवाहों के लिए समस्थ्याग पैदा होने लगी दूसरी बात 19 सधी के मद्द तक आते आते देश के विविन प्रांतों में बन अधिनियम भी पारिक किये जाने लगी इन कानुनों की आड़ में सरकार ने ऐसे कई जंगलों को आरक्षित बन घोसित कर दिया जहां देवदार या साल जैसी कीमते लगड़ी फैदा होती थी चरवाहों को चरवाही की कुछ परंपरगत अधिकाद तो दिये गए लेकिन उनकी आवाजाही पर फिर भी बहुत सारी बंद से लगी रहे हैं ओपनेवी से अधिकारियों को लगता था कि पस्तुमों को चड़ने से छोटे जंगली पौधे और पेड़ों की नई कौपले यानि कि जो नई उसमें से कौपल फूखती है मों नश्ट हो जाती है उनकी राय में चरवाहों की के रेवर्ड छोटी पौधों को कुचल देते हैं और कौपलों को खा जाते हैं जिससे नई पेड़ों की बढ़त रुख जाती है बन अधिनियम में उन्हें चरवाहों की जिंदगी बदल दाली अब उन्हें उन जंगलों में जाने से रोख दिया गया जो पहले मवेशियों के लिए बवमुल चारी कर्स रोग थे जिन छेत्रों में उन्हें प्रवेश की छूट दी गई वहां भी उन पर कड़ी नजर रखी जाती थी यानि कि आजादी उनकी पूरी तरह से छिल ले गए जंगलों में दाखिल होने के लिए उन्हें परमिट लेना पड़ता था जंगल में उनके प्रिवेश और बापस्ती की तारीख पहले से ही तैग होती थी वह जंगलों में बहुत कम भी दिन बिता सकते थी और चरवाही किसी जंगल में जान्द समय तक नहीं रह सकते थी बलीयों आच चारा कितना ही हो घास कितना भी क्यों नहों और चारों तरफ घनीं भर्याली हो इसलिए निकलना पड़ता था क्योंकि अब उनकी जिंदगी बनविभाग वारा जारी के परमेटों के दिन थी परमेट में पहले ही लिख दिया जाता था कि वह कानगन कब तक जंगल में रहेंगे अगर वह समय समय सीमा पर काउलगन करते तो उन पर जु यही जा जाता था तो यह हिस्तिती वही थी और एक बात याद रखिए यही जो कारण है यही आपके आमी बिद्रहु आंदुलन के कारण बनेगे क्योंकि आप भी जानते हैं कि आप किसी की जिंदगी में जानदा धटलंदाजी करेंगे एक सिरसे उपर हो जाएगे उसकी वो आपके सामने खड़ा हो जाएगा और आपसे लड़ने के लिए तयार रहेगा इसमें तीसरी बात क्या थी अगरे इस अपसर गुमंतु किस्म के लोगों को सक की नजर से दिखते थी बेगाओं गाओं जाकर अपनी चीजें बैंचने बाले कारीगरों बभ्यापारियों और अपने रेवर के लिए हर साल नए नए चारागा होंगी तलास में रहने वाले हर मौसम में अपनी रिया इस बदलने लेने बाले चरवाहों पर येकिन नहीं करवाते थे बेचायते थी कि ग्रामीट जंता गाओं में रहे उनकी रिया आईसे और खेतों पर उनकी अधिक इस तरह की आबादी की पहचान करना और उसको नेंतिक करना जानदा आसान था जो एक जगए टिक कर रहती हो ऐसे लोगों को सांति प्रिये और कानून का पालन करने वाला माना जाता था गुमंतु को अपरादी माना जाता था 1881 में ओपनेवी सिक सरकार ने अपरादी जनजाती अधिनियम पारिप किया इस कानून के तहट दस्तकारों ब्यापारियों चरवाहों के बहुत सारे संब्दायगों का अपरादी संब्दाय की सूची में रख दिया गया उन्हें कुदर्दी और जर्मजात अपरादी घु उनकी बिना परमिट आवाजाही पर रोग लगा दिगी ग्राम पुलिस उन पर सधा नजर रखने लेगी चौतरी बात अगर हम बात करें तो अपनी आमधानी बढ़ाने के लिए अंग्रेजों ने लगान वसुलने का हर संब्द रास्ता अपना है उन्होंने जमीन नहरों क पानी, नमक, खरीद फरोक्त की चीज़ों और यहां तक की मवेशियों पर भी टेक्स वसुलने का हैलान कर दिया चरवाहों से चारा गाहों में चरने वाले एक एक जानपर पर टेक्स वसुल किया जाने लगा देश के जादा तो चरवाहों वही इलावों में उन्नीस भी बसुली की व्योस्था दिनों दिन मजबूत होती गए। ग्रिजार ने अपने कहरेंदों की मात्यम से सीधे चरवाहों से ही कर्वसुलत शुरू कर देए। हर एक चरवाही को एक पास जारी किया कर दिया गया है, किसी भी चारा गाहा में दाकिन होने के लिए चरवाहों को पास देखा कर पहले टेक्स करना पड़ता था। चरवाहे के पास के साथ कितने जान पर हैं और उसने कितना टेक्स चुकाया इस बात का उसके पास में दर्श कर्द दिया जाता था आप ही समझे कि इस समय आप लोग पसु पालते उस पर भी टेक्स लगा दिया जाए तो क्या आप लोग करेंगे बगाबत ही करेंगे न आपक लिलिंग ने 1913 में लिखाए चरवाओं के लिए प्रयोग किया जा रहे जंगल को किसी और काम के लिए प्रयोग नहीं किया जाएगा और वहां से इमारती लगडी तथा इनन एकट्ता नहीं किया जाएगा जो बन्वत्पाद होते हैं नए सब्द क्या है परंपरागत अधिकार परंपरा और रीटी व्रवाज के आधार पर मिले माने अधिकार जैसे आपने देखा होगा जंगलों में आदिवासियों का परंपरागत अधिकार हुगा करता था उसमें कोई रोकटोप नहीं होती थी उसके बाद अंग्रे जाए उनकी जिन्दगी में दखलांदा जी देना सुख कर दिया आप सोचिए किसी भी राजा महराजा ने उनकी जिन्दगी से ने दखलांदा जी नहीं की आधिवासियों की जिन्दगी में दखलांदा जी किसी एक राजा नहीं की पर चाहिए आपकी मुगल सल्तन तो दिल्ली स तो कोई भी अभी तक जो भी हुए थी लेकिन जैसे ही अंग्रे अजायर उन्होंने उनकी भी जिंदिगी में धखलंटा जी सुर्व कर दी इसे भी देख लेते हैं बहारी गिरावट आई है अब पसु पालकू को बड़ी बड़ी रेवट रखने में मुश्किल पैदा हो रही है इसकी बज़े से उनकी आमदानी में गिरावट आई है उनके जानवारों की गुड़वत्ता उखराग गर गई है उकड़ी बढ़ते जा रहे हैं उन्तू पर दा रेपोर्ट ऑप दा रोयल कमीशन ऑफ एगरी कल्चर इन इंडिया 1926 से लिया गए इन इस वटाइस में रेपोर्ट आई दिया आँगे चलते हैं लोग इन बदलाओ ने चरवाहों की जिंदगी किस तरह प्रभावित किया है उन्हें देखते हैं इन चीजों की वज़े से चारागाहों की गंभीर कमी पैदा हो गई जैसे जैसे जान्दा से जान्दा चारी कबजी में लेकर उन्हें खेतों में बदला जाने लगा वैसे वैसे चारागाहों के लिवपलग दिलाका सिकोडने लगा इसी तरह जंगलों के आरक्षन का नतीज़ा एया हुगा कि गडरीये और पसूपालक अब अपने मवेशियों को जंगलों में पहले जैसे आज का सदान जानबरों से भरे रहने लगा अब तक जुद्तों गुमंतु चरवाहे अपने मवेशियों को कुछ दिन तक ही एक इलाके में चराते थे और उसके बाद किसी और इलाके में चले जाते थे इस अगला बंदी की वज़े से पिछले चारागा फिर से हरे भरे हो जाते लेकिन चरवाहों की आवाजाही पर लगी बंदीसों और चारागाहों के भी हिसाब इस्तिमाल से चारागाहों का इस तर गिरने लगा जानबरों के लिए चारा कम पढ़ने लगा फलसरोग जानबरों की सेहत तादाद भी गिरने लगी चारा चारे की कमी है और जब तक करी घ्रलम का चयारा मिलना होता था जो नीचे चले जा जाते थे या फिर ये पतुमीक कि चयारा जब तक Y 성pish टोंख तो उन्हें कि उन्हें एख dislike के श्पर के पूराथ निंख कुछ सकते थे यो तो आप ही सोचिए कि एक खेती बर हमेशा ही चारा बने रहेंगे यानि कि पसु चलते रहेंगे तो उन्हें मुका ही मिलेगा कि नई फसल वहां उख सकें नई कोई पौधें होख सकें तो जब एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे तो बर्य कई तरह के उन्हें भूजन में मिलते रहते हैं तो वह असु भी स्वस्त बनी रहते हैं आप ही सोचिए कि डेली आपको चावल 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 खाने के लिए बूला जाए वह दाल ना दिया जाए पिर आपकी समुदाओं के लायां को व्ले किया गया है जिनके बार से में इस अध्याएं में बात की गया है इंके अलावा भी हमारे देश में कई और श्र्वाह समुदाय श्री वह रहते थे हैं देखिए यह आपका स्री-लंका है अभी बरतबान काहिवा बंगलादे से भूतान है, यह आपका उत्राखने कबाशा बन्जारे राजिस्तान राट का मरोस्तली ज tipo Maldari बञजारे मत्व्देश ठंगर त enacthave जघ्चेन वारत में कुरुमा हो गया खुल्ला हो और आपका पूर्वी भारत में मौन पाव गया है देख सकते हैं यह आपका अरफ सागर हो गया बंगाल की खाड़ी यह आपका लक्षिदीब यह आपका अंडवान निकोबार एक बार आप लोग सभी क्रम से सभी राज्यों के राद रख लिए कौन कहां से कहा राज्य है किस किस सीवा लग रही है कौन से देख से हमारी सीमा लगती है कितनी लगती है क्यों कि इनसे क्वेश्टन्स आपके बंते रहते हैं ठीक है ? आएँगे चलते हैं। चरवाओं ने इन बदलाओं का सामना कैसे किया। इन बदलाओं पर चारा चरवाओं की पितिकृरिया कई रूपों में सामने आई। कुछ चरवाओं ने तो अपने जानवरों की संख्या की कम कर दी। अब बहुत सारे जानवरों को चराने के लिए पहले की तरह बड़े बड़े और बहुत सारे मैदान नहीं बचे थे जब पुराने चारागाहों का इस्तेमाल करना मुश्किल गो गया तो कुछ चरवाहों नए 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 चरवा दूमली मिसाल के तोर पर उट और भेड पालने वाले राइका 1947 के बाद ना तुस्यंद में दाखिलों जके सकते थे और ना ही सिंदू नदी के किनारे अपने जानवरों को चरा सकते थे भारत और पाकिस्तान के भी खींदी गई नई रेका सिवा रेका ने उन्हें उस तरब जाने से रोग दिया जाहरे कि अब उन्हें ज चरा सकते थे इसी समय खेतों को खात की भी तरूरत रहती है तो उन्हें इन जानवरों के मलमूत से मिलने मिल जाती थी एक खात समय गुजरने के साथ ही कुछ धनी चरवाह जमीन करीद कर एक जगए बस कर रहने लगी उनमें से कुछ नेमित रूप से खेती करने लगे जब इस चक्र में बहुतों के मविशी भी हास से जाते रहे और भी मजदूर बन कर रहे पे खेतों में या फिर छोटे मोटे कस्मों में मजदूरी करते दिखाई दे लगे इस सब के बाब जू चरवाहों ने ना किबल आज भी जिंदा है बली कि हाल के दसकों में कई जगए तो इनकी संख्या में बिद्धी भी भी है किनकी चरवाहों की जब भी किसी इलाके के चारागाहों में उनके दाखले पर रोक लगा दी जाती तो भी अपनी दिसा बदल लेती रेवर्ड चोटा कर लेती और नई दुनिया के मिजद से तालमिल बैठाने के लिए दूसरे काम द राश्ता है कि इस वात को आप भी जानते हैं कि जब आपके पास कोई ओप्सन नीव निचे का तो आप दूसरा कोई धंदा ना लेंगी जो आपकी धंदे में धखलंदाजी करने लगेगा कोई और आप उससे निपड़ने में सक्चम नहीं है तो आपका पास यही राश्ता है कि आप दूसरा काम धंदा करने लगें वरहाल चरवाहों पर इस तरह की बदलाओं तरह हुमारे देश में नहीं तो बेगे दुनिया के बहुत सारे इलाकों में नए कानूनों और वसावट की नए तोर तरीकों ने उन्हें आधुनिक दुनिया में आ रहे हैं बदलाओं अफीका में चरवाहा जीबर की बारे में जानते हूँ अप अफिका महधिम में आएव нев distortion वरकी तरफे द दूनिया के आददी से जादा चरवाहा आवाधी रहती है आजभी अपिका के लगवग सवाद हो करूर रोजी रोटी के लिए किसी की चरवाही गतिविदियों पर ह आसरेते हैं इनमें आपके बिदूइनिस, बर्वे, बर्वेर्स, मसाई, सोमाली, बहरान, तुर्काना जैसे जाने माने समधायवी सामिलें इनमें से जानदातर अब अर्धसुख गहास के मैदानों या सूखे रहगिस्तानों में रहते हैं जहां बरसादारिक खेती करना की बेड गदे भाँते हैं ईए और दूध मास पसुओं की खाल बहोन आधि बचते हैं कुछ चरवाहें ब्यापार वायात्यायाद सम्बंधी काम भी करता है कुछ चरवाहि के साथ-साथ खेदी ही करते है कुछ लोग चरवाही से होने वाली मामूली आयसे गुजर नहीं हो पाने पर कोई भी दंदार कर लेते हैं। हिंदोस्तान की तरह अपही की चरवाहर हों कि जिंदगी में भी ओपनेवेसिक और उपतर ओपनेवेसिक काल में गहरे बदलाओ आही। आखिरे बदलाओ क्या थे चली उन्हें देखते हैं। यह आप छेत देख रहे हैं। यह मसाई लेंड जिसके पीछे कीली वंजारों पहड दिखाई दे रहा है। बदलती परिस्तितियों के कारण मसाई मक्का चावल आलू गोवी जैसे उन खात्ति पदातों पर निर्वर्ध होते जा रहे हैं। जो उनके इलाके में पैदा नहीं होते हैं। परमपरगत रूप से इन चीजों को पसंद नहीं करते थे। मसाई मानते थें कि फसल होगाने के लिए जमीन पर हल चलाना प्रक्यति के ग्रोथ थे। यदि आप जमीन पर खेती करने लगते हैं तो वह चरवाही के लाइक नहीं रहती है। ठीक है। आपको पता होगा अभी भी यहां के लिए किसान गाव में आपने देखा होगा। हल चलाने पहले खेत की पूजा करते हैं। यानि कि पहले कई लोग मानते थी कि धर्थी को दर्द होता है जब उस पर हल चलाया जाता है। तो इसी कारण कई लोग खेती भी नहीं करते हैं। मतलर मानता थी पिथा थी इस तरह के। अब तो सब पिथा हैं हम बूलते जा रहे हैं। यह है आपका अफीका की चरवा समुर्वा है चोटी तत्वी इंसेट मैकीनिया और तंजानिया में मसाईयों कहला का दसाता है देखिए आपका पूर अफीका मादी यह बर्बेस मोर्स ताउरे बोदा पेपोलानी बिदोईंग कबबिस बेजा दानान किल्व सॉमाली हरेरू तस्वान चोलू नामा यह सभी आखिए आपके चरवाहा जिन्द जातियां थे इस तरह आपका ही नमास अगरे विक्टोरिया जी लेरे थे देख रहे हैं सूडान एथोपिया जायरे तुर्कान उगांडा गुरान सुमाली सुमाली केन्या मसाई तंजानिया यहां आपके गांदी जी यही रहे थे याद रखिए यह दच्छड़की काम है आपके गांदी की भी गए हुए थे आगे बात करते हैं इन परीवतनों को हम चरवाहों क एक खास समदाय के मात्यम से समझने की कौसित करेंगे चलिए इसके लिए मसाई नाम की समदाय को चुन लेते हैं मसाई बसुपालन मौटे तौर पर पूर्वी अफी का किन्यवासी थे देखिए यहां कहा है मसाई इस तरफ पूर्वी यह आपका पूर्वी छेत हुआ है यह आपका देखिए मसाई यहां है इस तरफ के यहां मसाई नाम की समदाय चुन लेते हैं मसाई का सुथारन मौटे तौर पर पूर्वी अफीका में रहते थे इन मैं से लगबग तीन लाग दच्छडी कीनिया में और करीब एक लाग पचास जार तंजानिया में रहते थे अभी हम देखेंगे कि नए कानूनों और बंदिसों ने किस तरह ना केबल उनकी जमीन और उनसे चीन ली बलकि उनकी आवाजाही पर भी बहुत सारी पावंदिया थोप देगे इन कानून के कारण सूखे चित सूखे के दिनों में उनकी जिन्दगी गहरी तोर पर बदल गए उनके सामाजी एक समंध भी एक नई सकल में ढ़ल गए बात करते हैं चारागाहों कब क्या हुआ मसाईयों की सबसे बड़ी समस्या यह रही कि उनके चारागाहा दिनों देनों सिमटते जा रहे है उपनेवेसिक सासन से पहले मसाईयलेंड का इलाखा उत्री कीनिया से लेकर तंजानिया के घास के मैदानों इस ते पीच तक फैला हुआ था 19-वी सदी के आकर में यूरोप की समराजबादी ताक्तों ने अफीका में कपजे के लिए मार्काट सुनो कर दी और भहुआ सारे इलाकों को छोटे छोटे उपने वेसों में तपली तील करके अपने अपने कपजे में ले लिया 1850 में बैटिस कीनिया और जर्मन तंगानियान के वीच एक अंतराष्टिय सीमा खीच कर मसाई लेंड के दो बराबर बराबर टुकडे कर दिये गया बाद के सालों में सरकार ने गोरों को बसाने के लिए बहतरीन चारागाहों को अपने कपजे में ले लिया मसाईयों कुद्र चड़ी कीनिया और उतनी तंजानियां के चोटे से इलाखे में समयठ दिया गया उपनेवेसिक सासन से पहले मसाईयों के बास जितनी जमीन थी उसका लगवाग साट किती सा सिर्सा उनसे चीन लिया दे गया उन्हें ऐसे सूखे इलाखों में केद कर दिया गया यहां ना तो अच्छी बारिस होती थी ना ही हरे वरे चारागाहा उन्नीसवी सदी के अंतिम सालों से बेटेश उपनेवेसिक सरकार पूर्वी अफीका में भी इस थानीय किसानों को अपनी खेती के छेतफल को जानदा से जानदा फैलाने के लिए पुरुचाहित करने लेगी जैसे जैसे खेती का विसार हुआ बैसे जैसे चारागाहा खेतों में तब्दिल होने देगी अंग्रेज योंके आने से पहले मसाई आर्तिक और राजनेटिक दौने श्तर पर अपने किसान पढ़ोसीयों पर बाहर ही पढ़ते थे ओपनेवेसिस सासन के अंत तक आती आती आपने भी देखा होगा कि आपके यहां जब भूग अंदोलन चला तो आपके भी जो किसान थे बड़े-बड़े, वो स्वामी थे, वो बड़े चतुर थे, उन्हों ने क्या किया कि दान में वो भूमी थी, जिस पर खेती नहीं होती थी, जो कराब पढ़ी रहती थी, तो दा जो उनके लिए उपयोगी था, और वाकी का जो 40-30 था, वो ऐसी जगे का था, जहां उनके लिए उपयोगी था, बहुत सारी चारगाहों को सिकारगाहे बना दिया गया, किनिया में मसाई मारावा, सम गुरू, नेसनल पार्क और तंजानिया में सरेगेंटी पायक जैसे सिक सिकारगाह इसी तरह अस्तित्त में आय थी, इन आरक्षिक जंगलों में चरवाहों का अपना आना माना था, इन आलाकों में ना तो भी सिकार कर सकते थी, और ना ही अपने जानवरों को चरा सकते थी, ऐसे बहुत सारी आरक्षिक जंगलों में अब तक मसाई अपने डोर डं अंगर चिराया करते हैं मिसाल के तौर पर सेरे निगटी नेसनल पार्क का 14,760 बड़ किलूमीटर से भी जाना चितफल मसाईयों के चार अगामा पर कपजा करकी बनाए गया था तंजानिया के बारे में बात करें तो बैटेंट से पहले बिस्तेवद के दोरां इस अलाके पर कपचा कर लिया जिससे जर्मनीष्ट अफीका कहा ज़्यादा था 1929 में तंगानियां तंगानी का बेटेश नेल्दर में था 1961 में उसे आजादी मिली 1964 में जंजीवार की बिलाए के बाद उसे तंजानियां का नया नाम दे दिया गया जिसते आप लोग तंगानी का कहते थे उसे अप तंजानियां कहा जाता है नया नाम यह आप देख रहे हैं गास के बिना पसू मवेसी बकरीयों भीडो कोपोसन का सिकार हो जाती जिसका मतलब है कि चरवाहों के परिवारों बच्चों के लिए भोजन कम पढ़ने लगता सूखे और भोजन की सरवाद्धी कमी सिग्रस्त इलाकों इलाका अंबो सेली नेशनल पार्क के असपास पढ़ता है जिसकी परेटन से होने बाली आया पिछले साल लगवक 24 करोड कीनियन शिलिंग यानि कि लगवक 35 लाग अमेरिकी डॉलर थी कि यह मंजारों जल परियोजना भी इस इलाके से उपर जाती है लेकिन यहां रहने वाली समधाय ना तो पीने के लिए और ना ही सिचाई के लिए इस परियोजना के पानी का इस्तिमाल कर सकते हैं एक बात आप समझ रहे होंगे अभी आपका सबसे जाला कोपोसन दच्छेड अफीका महादीम में ही फैला हुआ है क्योंकि अभी भी यहां गरीवी च्छाई हुई जाती है और जितने भी आपके देश आजाद हुए आपके 1947 यानी की भारत के आजाद होने के बाद ही हुए 1990 के दुशक के पास 1992 इसी चमेट बहुत कुछ दिस आजा जुए आपके यह देख रहे होंगे आप लोग मसाई नाम मा सब्द से निकला है मा साई का मतलब होता है मेरे लोग परमपरगान रूप से मसाई कुमंतु अचरवाहा समुदाय के लोग होते थी जो अपनी अजीवका के लिए दूद और मास पर आश्रित रहते हैं उंची तामान और कंबर्सा के कारण यहां सुस्क दूल भरे और बेहत गरम हालात रहते हैं इस अर्द सुस्क विस्वतिये वितिये इलाके में सूखे के हालात सामने हैं ऐसे समय में बहुत सारी जानवर मर जाते हैं यह आपका लिया गया है दा मसाई एसोसीयसन से इसको लेखा गया है यहां कुछ पॉइंट है इसे भी देख ले दें अपीका की अन्य जगहों पर भी चरवाहों को इसी तरह की मुस्क्रों का सामना मुस्क्रों का सामना करना पड़ा दच्षण पश्चमी अपीका में इस्तित नावीविया के काओको लेंड चरवाहे प्रमपरगर रूप से काओको लेंड और पास ही में इस्तित ओवामबो लेंड के बीच आते जाते रहेते ये लोग आसपास के बाजारों में जानबरों की खाल, गोस्त और अनुबस्तु में बेचा करते थे नई भोगोलीक सिमाओं ने दूर दूर के इलाके में उनकी आने जाने पर पाबंदी लगा दी जिसे उनका पहली की तरह दोनों इलाकों में आना जाना पूरी तरह बंद हो गया नामी भी या इस्तित काओ कुलेंड की गुमंतु पासुपालग की सिकायत थी कि हम बड़ी मुश्किल में हैं हम बस रोगती रहते हैं, हमें कैद में डाल दिया गया हमें तो पताय भी नहीं है कि हम बंद क्यूंघ हमें बंद क्यों किया गया हम जेल में हमारे पास रहने की कोई जगंए नहीं है हम दच्च्चद से गोस्त नहीं ला सकते हैं खालों को बाहर नहीं Benigntha तो ओवाम और लेंड अभरां वंभाखों ऐंड हो और हम लंबिय तर वावबब्लेंड में रहें हम अपने जानवरों को एक बेडों और वक्रियों को भाण ले जाना चाहते परसी मायड हैं हम हमें माल दे रहें हैं जीनामुश्किल कर दें यह काना विविया इस काउको लेंड की चरवाहों का बायाने 1999 ओपने वी सिक अफिका की बहुत सारे स्थानों पर पुलिस को चरवाहों के आने जाने पर नजर रखने उन्हें गोरों के इलाखों में दाखिल होने सिरोबने का बंदुवस्थ किया गया था नावीबिया में काउको लेंड की चरवाहों के आने जाने पर पावंदिया लगाने के लिए दस्चिन पश्चिमी अफिका के एक मजिस्टेट ने पुलिस को ऐसा ही एक निर्देश दिया था जब तक कि बहुत खास हालाद पैदाना हो जाए तब तक इन मूल निवासियों को इलाके में दाखिल होने के लिए पास जारी ना किये जाए इस आदेश का मकसद इलाके के दाखिल होने वाले निवासियों की संख्याबर अंकुस लगाना उन्हें काभू में रखना है इसलिए उन्हें सामान या त्री पास किये किसी विहारात में जारी ना किये जाए यह आपका कावकुलेंड पर्मिट टू इंटर मजिस्ट्रिट द्वारा उड़ जो कमंजाप की फुलिस इस्टेशन कमंडर को लिखा गया पत्ते 24 नमबर 1937 की बात है अंगे देखते हैं अच्छे चारा गाहां और जलस अंसादनों के हाँ से निकल जाने की विज़े से उस चोटे से लाके पर दबाव बहुत जान्दा बढ़ गया जिसमें मसाईयों को धखेल दिया गया था एक चोटे से लाके में लगाता चराई कन्यंती जाया हुगा कि चारागाहों का इस तर गिरने लगा और चारी की हमेशा कमी ही रहने लेगी मवेशियों का पेट बनना एक इस्था ही समस्या इस समय बंद है आंगे बात करते हैं सरहतें बंद हो गई उन्नीस भी सदी में चरवाहे चारागाहों की कोज में बहुत दूर जगह चले जाते थे लेकिन उन्नीस भी सदी के आके दसकों से उपनेवी से सरकार उनकी आवजाही पर तरह तरह की पावंदिया लगाने लगी यानि कि कुर्मुला कर आपके देश के चरवाहों और वहां के चरवाहों की लगबग लगबग समस्या एक जैसी भी हुई है क् अब यह हमारे यहां के चरवाहे एक जगह की गास कतम होने की बाद दूसरी जगह चले जाते थे ओपनेवेसिक सासन की पहले लेकिन उनके आने के बाद कही तरह की पावंदिया लगा दी है मसाईयों की तरह अन्य चरवाहों को भी विसेस आरक्षी तिलापों की सीमाओं मे आदा नहीं सकती थे बेवेसिस परमिट लिए बिना अपने जानवारों को लेकर बाहर नहीं जा सकती थे लेकिन परमिट हासिल करना भी कोई आसान काम नहीं था इसके लिए उन्हें तरह-तरह की वादाओं का सामना करना पढ़ता था उन्हें तंग किया जाता था अगर चरवाहों को गोरों के इलाके में पढ़ने वाले बाजारों में दाकिल होने से भी रोग दिया गया बहुत सारे इलाकों में को कही तरह के व्याबार भी नहीं कर सकते थी बाहर चे आए गोरे और यूरूपिये उपने विसिक अपसरोंने खतनाक और बरबर सवभाव बाला मानती थे उनकी नजर में लिए ऐसे लोग थे जिनके साथ कम से कम संबंद रखना ही उचितता लेकिन इन इस्थानिये लोगों से किसी भी तरह के संबंद ना रखना भी मुम्किन नहीं पाए आखिरकार खानों से माल निकालने शड़क बनाने और सहर बसाने के लिए गोरों को इन कालों के सरमकाई तो भरोसा होता था जिसे आप लोग इस तरह से रख सकते हैं कि मजदूरों आपके यहां जो गरीव है किसानों से यानि कि इनसे दोस्ती करने में हर किसी कोई नहीं तयार होता है लेकिन इसे संबंद बनाएं भी आप लोग जीवित नहीं रह सकते हैं आपको घर बनाने से लेकर कोई भी काम हो मजदूर की जरूर पढ़ेगी हैं आपको फसल आप उगास किते नहीं हैं किसानों की जरूर दरत आपको सभाविक सी बात पढ़ेगी त्यानि कि सीधा रखने परती हैं यानि कि हमारे यहां के जो अमीर लोग हैं वो ना चाहें फिर भी उन्हें गरीगों और किसानों से संबंद रखने होगें वरना उनका जीवन संबह नहीं हैं क्या खाएंगे नई सरवदों ने चरवाहों की जिन्दगी रात नो रात बदल डाली नई और व्यापारी दोन तरह की गती भी नहीं है पर बहुत बुरा असर फड़ा अब तक चरवाही ना किवल मवेशियां कराते भी बलकि तरह तरह की व्यूसाय भी किया करते थे ओपने भी से सासन के अंतरगत थोप दी गई बंदिसों से उनका व्यापार बंद तो नहीं हुआ लेकिन आप उस पर तरह तरह की अंकुष्ट जरूर लग दे है यह उसी तरह से हैं कि आपके पास कई गाड़Иया porta आपकको जाने के लिए आजा दी है लेकिन उसमें पैट और लीजन लोहीं है जानि कि उसमें इस तरफरीकिया आजादी कि क्या मतलब है कि अध्यानी की सब कुछ दे दिया गया, लेकिन हमें जाने की सुविधा ही ना हो, अब बात करते हैं, जब चारागा सूख जाते हैं, सूखा दुनिया बर के चरवाहों की जिन्दगी पर असर डालता है, जिस साल वारिश नहीं होती है, और चारागा सूख जाते हैं, अगर के परांपरागत तोर पर घर चरवाहे घुमन्तु सवाव की लोग होते हैं, वे यहां से वहीं जाते ही रहते हैं, इसी घुमन्तु पन पने की वजह से भी बुरे वक्त का सामना कर पाते हैं, और संकर से भी बच निकलते हैं, लेकिन उपनेविस्थिक सासन की स्थावना की बात तूं मसाईयों को एक निश्चित इलाके में कहत कर दिया गया था उनके लिए एक इलाके आरिक्चित कर दिया गया और चारागाहों की खोज में यहाँ वहाँ भटकने पर रोप लगा दी गया उन्हें बेहतरी इन चारागाहों से महरूम कर दिया गया और एक ऐसी सकते थे जहां उन्हें अच्छी अच्छे चार अगा है मिल सकते थे इसलिए सूखे के सालों में मसाईयों के बहुत सारे मवेशी भूख और बीमारियों की बशेश से मर जाते थे 1930 की एक जास से पता चलता है कि केनिया में मसाईयों के पास 7,20,000 मवेशी 8,20,000 भेड, 1,70,000 गदे थी 1934 में और 1934 में पड़े केवल दो साल के सूखे के बार इनमें से आदे से जानवर जानवर मल चुके थे जैसे जैसे चलने की जगे सेकूर्टी गई सूखे के दुस्पर गाम भयानक रोप लेते चली गए बार बार आने वाले बोरे सालों की विज़े से चरवाहों की जानवरों की संख्या में लगातार गिरावट आती लिए आगे बात करते हैं सब पर एक जैसा असर नहीं पड़ा ओपने विज़े सिक काल में अफीका के बाकी स्थानों की तरह मसाई लेंड में भी एक आये बदलाओ अकसी सारी चरवाहों पर एक जैसा असर नहीं पड़ा ओपने विस बनने से पहले मसाई समाज दो सामाजिक सेनियों में बटा हुए थी वरिष्ट जन एल्डर्स प्रयोग्दा यानि की बौरियस वरिष्ट जन सासंद चलाते थी समुधाय से जोड़े मामलों पर विच्छार विमस करने और एहम फैसले लेने के ल सुद्धाओं में जानदा नौजवान होती थी जिने मुख्रोग से लड़ाई लड़ने कभीले की इपाज़त करने के लिए तेयार किया जाता था बेसमधाय की रक्षा करते थे और दूसरे कभीलों की मवेसी चीन लाते थी जहां जानबर की संपत्ती जानबरी संपत्ती ह वहां हमला करके दूसरों के जानबर चीन लेना एक मत्पून काम होता था आप लोगों को भी पता होगा बैदिक काल में आपके यहां गायों के लिए योद जुगा करता था यानि कि गाय का इतना मत्त था कि गायों के लिए लड़ाईयां लड़ी जाती थी आँगे आपका अलग-अलग चर्वाहा संपत्ताय की तागत इनी हमलों से तैव होती थी युवाओं को योद्धा वर्ड का हिस्सा तभी माना जाता था जब वे दूसरे संभू के मवेसियों को चीन कर योद में बाहदुरी का पिदरसन करके अपनी मर्दान की सावित कर द देख रहे हैं सुलाव चिता योद्धा गरे लाल रंग की सुका और चमकदार मोतियों के आभूसर पहिंते हैं तथा इस्टेली की नौक बाला पॉंच पूट लंगा भाला रखते हैं बारी की सवारे गए उनके भाले गैरू से रगे होते हैं वोक्ते सूरज को साम्मान द करके पसूं को चराते हैं सूखे कमोसम में योद्धा और लड़के दोनों ही पसू चराते थे हैं इससे देख रहे हैं इंचित को आज भी योद्धा वनने के लिए योगों को ब्यापक इनुष्ठानों से गुजरना पड़ता है हाला कि अब यह पित्था पहले जैसी अनुष्ठान के साथ ही जीवन के एक नई चरण में पहुंच जाते हैं लड़कियों को इस तरह के अनुष्ठानों में विजरना पड़ता है आंगे बात करते हैं मसाईयों के मामलों की देखवाल करने के लिए अंग्रे सरकान ने कई ऐसी फैसली लिए जिनसे आने वाले स सालों में बहुत गहरी असर पड़े उन्हेंने कई मसाईयों के मुखिया तैक कर दिये और अपने कभीलों के सारे मामलों की जिम्मेदारी उनी को सौंथ इसके बाद उन्होंने हमलों लडाईयों पर बाबंदी लगा दी इस तरह वरश्ठ जनों और योद्धाओं दोनों क प्रवपरागत सत्ता बहुत कमजूर हो गए जैसे जैसे समय बीता ओपनेवे से सरकार बार निवख किये गए मुखियाल माल इखटा करने लगे उनके पास नेमित आमदानी थी जिससे बे जानवर साजों सामान और जमीन खरी सकते थे बे अपने गरीब पड़ोसियों को ल में फिर रहे कर जानवरों की देखवाल करते थे उन्हें चरवाहों और गयर चरवाहों बाई दोनों तरह की आमदानी होती थी अगर उनके जानवर किसी तरह से घट जाए तो वे और जानवर भी खरी सकते थे जो चरवाहे सरे अपने जानवरों के सारे जिंदिगी वसर कर लेने पड़ती थी, कोई कच्छा कोला जलाने के काम करने लगता था, तो कोई कुछ और राज करता था, जिनके तगर्दी ज्यादा अच्छी थी, उन्हें सड़क या भवन निर्मान कारियों में भी काम मिल जाता था, आप लोग इनकी हालल और हमारे किसानों की हाला देख ज करने लगते हैं, अगर उसी जगरवा आप लोग, यानि कि वो किसान ये करें, कि खेती भी करें, साथ में पसुपालन भी करें, अगर खेती किसी खालन से खराब हो जाती है, तो पसुपालन से भी तो आप अपना जीवनियापन कर सकते हैं, लेकिन हमारे हाँ अधिकतर किसा पर निर्भा बुजाते हैं और इसलिए उनकी बुरी इस्तिति रहती है और आप जो अच्छे संपन गर के मतलब संपन किसान देखते हैं बड़ी किसान किसान की बात करिए यूइबरो सके कई तो यहां क्या होता है कि खाने की लिए फूर्टि नहीं होती है युवग पंजाब के किसान आफिंटी फूर्चूनः से घुमते हैं उनकी बच्चि वी आई कि स्कूलों में पढ़ते समझ सकते हैं क्योंकि वो कही तरह की काम करते हैं इस तरह मसाही समाज में दो इस तरों पर बदलावा है पहला वरिष्ट जनों और वियुद्धाओं के बीच उम्मपारादारिक परमपरागत पर पूरी तरह खतम भरी ना हुआ हो पर पूरी तरह अस्त बेस्त जरूर हो गया दूसरा अमीर और गरीब चर्वाहों के वीच नया विरभाव पैदा हो गया यानि कि सामाजीक दूरी भी बढ़ने लेगी है निसकरस तक क्या कहा जा सकता है इस तरह हम देखते हैं कि आदूनीक विस्व में आय बदलाव से दुनिया की अलग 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 चर्वाह वाह सम अलग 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 तरह के असर पड़े नए कानुनों और सीमाओं ने उनकी आवाजही का धर्णा बदल दिया जैसे जैसे चारागाह खतम होते गए जानवरों को चराना एक मुस्किल काम उद्दाश चला गए जो चारागाह बच गए थे बेवी अत्यदिक इस्तिमाल के व इसलिए भी नए चारागाहों की तलासु भी नहीं कर सकते थे फिर भी चरवाहे बदलते वक्त की हिसाब से खुद को ढालते हैं वे अपनी सालाना आवाजही करास्ता बदल लेते हैं जानवरों की संख्या कम कर लेते हैं नए इलाकों में दाख्यल होने के लिए हर संभव लेंदेन करते हैं और राहत और रियायत मदद के लिए सरकार पर राजनितिक दवाव डालते हैं वे उले इलाकों में अपने अधिकारों को बचा रखने के लिए अपना संगर्स जारी रखते हैं जहांसे उन्हें खदेड़निक इकोसिस की जाते हैं और जंगलों के रखरक कि गुमंतु चर्वाहों की जीवन से लिए दुनिया के बाउ सारे पहाड़ी और सूखे इलाखों में जीवन है अपन के लिए सबसे जन्दार उपयोग थी जैपो राजमार्ट पर राई का गड़री है दिख रहेंगे बड़ी सड़क पर भारी यह अतायत में गड़रीयों के नए इलाखों में जाने की पिक्तिरिया को इन नया आणबाव बना दिया आप लोग कहेंगे कि इनकी जंगलों से जाने से पेड़ नश्ट होते थे जंगल नश्ट होते थे ऐसा कुछ जाना असम नहीं पड़ता था क्योंकि आप सोची कि आज हमारी सायद परियावण को दुगना फरक पड़ रहा है क्योंकि हम लोग जिस तरह से इंसान बढ़े ह और हमारी लालच बड़ी है वो जानदा नुकसान पमचा रही है प्रयावण को लेकिन ये फायदा भी देते थे क्योंकि आप देख रहे हैं कि पसू पालन होगा जहां पसू जाएंगे वहां पेड़ों को खाद भी मिले हो तो अच्छा उप जाओ पेड़ भी अच्छे त सब्का टेलीग्राम पर पीडिया उप लगते हैं वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और अपने पास रख लें जब भी टाइम ले फर्त रहें अंगला छटवा चेप्टर हमारा होगा किसान और कास्तगार किसान और कास्तगारों के बारे में हम लोग बात करेंगे सब्सक्राइब नमस्का दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहेते हैं से ही आएटी कच्छा नौवी की भारत और समकाहिन विस्ट फर्ष्ट के नाम से जबाब किये बुक से उसी पर हम लोग थे तो इसमें आपका पांच चेप्टर हम लोग कदम कर चुपे आज हम बात क करेंगे किसान और कास्तगा यह आपका छटवा चेप्टर है याद रखिए अगर आप स्टेट PCS या फिर IES यानि कि सेविस सर्विस की धायरी कर रहे हैं तो आप NCEIT समय रहते हुए पढ़ ले क्योंकि इसका कोई दूसरा विकल्प नहीं है आप सोची कि बिना NCEIT पढ़ तो पढ़ ले को समय रहते हुए अगर पढ़ ले तो भेतर रहेगा और मेरी तरफ से एकी सला है कच्छा चटवी से बारवी तक की पढ़े और फिर भी अगर आपको पास टैम नहीं है तो नौवी से बारवी तक तो पढ़ना आको जरूरी है जो कच्छा चटवी से आट व एक सब्ता है बहुत दिन नहीं होते हैं तो थोड़ा बेस अच्छे सी मजबूत हो जाएगा अगर अच्छा चटवी से आठवी तक की भी आप लोग साथ में ले लें ठीक है और सभी वुक्स आपकी टेलिग्राप चैनल पर जाल दी गए हैं अगर आप नहीं खरी सकते हैं तो वहां से डाउनलोड करते हैं अगर आपके तरफ नहीं मल लें किसी गिरामीट छेत से हैं आप लोग तो उसे निकलवा सकते हैं फ्रेंट आउट के रूम में ठीक है बड़े धेर के साथ सुनना है आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको पिछली दो अध्यायों में आप बनों और चारागाहों के बारे में पर रहे थी और उनके बारे में भी जो इन सरोतों से रोजी रोटी अजित करते हैं आपने जूम खिती करने वालों चरवाहों और जन्जाती समुखों के बारे में भी पढ़ा है आपने जाना कि किस तरह बनों और चारागाहों को आध्मनिक सरकार ने नियंतित करना सुरूं कर दिया किया और उनकी पावंदियों से उन पर भी असर पढ़ा जो इन संसाबनों पर आस्रित थी हैं इस सद्याय में हम में डिशों की खेती हैं सभूदायों के बारे में पढ़ेंगी यह एक और इंग्लैंड की चोटे किसान को इसर यह और अमेरिका की गयाहूंॉ उत्पादक्कों और बंगाल की अफ़ीम उत्पादक किसानों के बारे में जान कारी हांसिल करेंगी the वहीं दूसरी तरफ आने कियाद निख्यति की शुरुवात कब विभिन देहाती समुवों पर क्या प्रभाव पड़ा या भी कि विश्व व्यापी पूंजी बाजार से जोड़ने के दुनिया के अलग-अलग इलापों पर क्या प्रभाव पड़ता है इन विभिन इस्थारों की तुलना से आप या ज जहां किर्सी क्रांथी ने पहली दस्तक दी थी एंग्लेंड में आदोनी खेती की सुरुवात पहली जून 1830 की घटना है एंग्लेंड के उत्तरपश्ची में 6 तके एक किसान ने अचानक पाया कि उसके बाड़े में रात को आग लगने से पुवाल सहित सारा खलियाद जलक इतनाएं दूसरे जलों में भी दर्च की गए कहीं सरफ वाल जल जाती और कहीं तो पुरा-पुरा हाम-हाउस ही स्वाहा हो जाता था पर 28 अगस्त 1830 की दिन इंग्लेंड की इस्ट केंट में मर्दूनों ने एक ठेशिंग मसीन को तोड़कर नश्ट कर दिया इसके बाद दो साल तक दंगों का दोर चला जिसमें तोड फोड की एगटनाय पुरी दर्चडी इंग्लेंड में फैरी इस दोरान लगवक 387 थेशिंग मसीने तोड़ी हैं इस थेशिंग मसीने वही होती हैं जिनसे आप लोग अनाज निकालते हैं किसानों को धंकी वरे फत्त मिलने लगे कि भी इन मसीनों का इस्तिमाल करना बंद कर दें क्योंकि इनके कारण मेहनक कसों कि रोजी छीनी गई हैं जानतर खतों पर कैप्टैन फ्रेंट नाम की किसी आदमी के दस्तकत होते थे जमीदारों को यह खत्रा सताने लगा कि कहीं हत्यार वंद गिरोव रात में उन पर हमला भी ना बोल दें इस चक्कर में बहुत सारे जमीदारों ने तो अपनी मसीने खुदी तोड़ डाले जब लोगों पर सक्ता बेंगे में लिफ थे उन्हें फॉरन गिप्ता का लिया गया उन्नी सो चैटर लोगों पर मुकदमा चला नौको फांसी दी गई उन 505 को देश निकाला किया गया जिनमें से 4050 को और तेलिया बहुत दिया गया लगब 644 लोगों को बंदी बनाए गया इस पूरी सी कहानी का मतलब एक ले लीजी आप लोगों आपके यहां हर्वेस्टर आता है फसल काटना के लिए अब जैसे हर्वेस्टर आता है तो आपके किसान आपके गाउं में जो भी मजदूर होते हैं के दियर वो बेरोजगार हो जाते हैं क्योंकि आप फसल कटवा कोई रोजगार भी नहीं मिलेगा तो वो क्या करेंगे एक यूनियर बनाके आपकी फसल को जलाने लगें और जो हर्वेश्टर होते उसकी तोड़ कोड़ करने लगें कित्सानों को मार पीट करने लगें तो ऐसी ही घटना आपकी यहां घटी इंग्लेंड में ठीक है बिल्कुल यही सैम घटना है कोई दूसरी घटना नहीं है इसी से आप लोग जूड़ कर देख सकते इन खेतों में मौजूद कैप्टेन फ्रेंड एक मित की यह नाम था जो सैंड के नाम पर दंगे करने वाले आकित थे कौन बेथेसिंग मसीनों को त करलाओ को देखना होगा यहां को सब्द नए सब्द हैं इने भी देख लिए बाड़ा बंदी पारंपरिक खुली जमीनों पर निजी बाड़ लगाने के कहा से पिक्रिया होती थी आपकी बाड़ा बंदी कौमंस पारंपरिक समाजों में सांजा समुदायक जल जंगल जमी इंगलेंड के देहाती इलाकों में नाटकिये बदला हुए पहले इंगलेंड का ग्रामीड छित काफी खुला खुला हुआ करता था ना तो जमीन भूस्वामियों की निजी संपत्ती थी नहीं उनकी बाड़ा बंदी की गई थी किसान अपने गाउं के आसपास के जमीन पर और जाओ नहीं होते और कई जगे बिकरे होते हैं कौसे से होती थी कि हर किसान को अच्छी और खराफ दोनों तरह की जमीन मिले खेती की इस जमीन के परे साज्या जमीन होती थी कॉमन्स की इस साज्या जमीन पर सारे गरामीडों का हफोता था यहां बे अपनी मवेसी और भ करते थे जंगल में भी सिकार करते और नदियों ताल तलेयों में मसली पकड़ते गरीबों के लिए तो यह सांजा जमीन जिंदा रहने का बुनियादी साधन थी इसी जमीन के बल पर बे लोग अपनी आय में कमी को पूरा करते अपने जानबरों को पालते जब किसी साल फसल च फूरी गाओं की जमीन किसी एक के नम नहीं है रहनि किसी एक किसां के नाम नहीं सब लोग ₷ वो लाकर वो अस जमीन को सब किसान को दे दे कि या इस बार आप लोग इस खेती पर。 अपसल के आधुज सकते हैन कि मतलब एमेश्यधार को खेती और सांजी जमीन की यह अर्द्विसता सोलेवी सतापधी से ही बदलने लगी थी सोलेवी सती में जब उन के दाम विस वाजार में चड़ने लगी तो संपल किसान लाव कमाने के लिए उन का उत्फादन बढ़ाने की फासिस करने लगी इसके लिए उन्हें बेडों की नसल सुधाने और वेतर चारागाउं की आवस्ता हुई नतीज़ एया हुगा कि सांजा जमीन को काट चाट कर गेहना सुरूं कर दिया ताकि एक की संपति दूसरे से या सांजा जमीन से अलग हो जाए सांजा जमीन पर जोपडियां डाल कर रहने वाली ग्रामीटों कोनों उन्होंने निकाल बाहर किया और बाडाबंद खेतों में उनको उनका प्रवेशने सिद्ध कर दिया यह बाडाबंदी की सुर्वात थी यानि कि अब जमीनों को अपने आप में हत्या आने लगी थी लोग अठारवी सद अब्धी के मंद तक बाडाबंदी आंदोलों की रफ्तार काफी धीमी रही शुरू में गिने चने भूह में भू स्वामियों ने अपनी पहल पर ही बाडाबंदी की थी इसके पीछे राज या चर्च कहां नहीं था लेकिन अठारवी सदी की दूसरे हिस्से में बाडाबंदी आंदोलों इंग्लेंड की पूरे देहात में फ्यल गया और इसने इंग्लेंड की भूदेश को आमूल बदल कर रख दिया सत्रे सो पचास से अठारे सो पचास के वीच शाट लाख हिकड जमीन पर बाड़ी लगाए लिए बैटिंग की संसद ने सक्रेय भूम क्या निभाते हुए इन बाड़ों को बैदेता पिदाने करने के लिए चार हजार कानून पारित की कितने चार हजार इस चित देख रहे हैं आप लोग कैप्टेंग स्वयंग अंधुलन 1832 के दरान इंग्लेंड की विविंट काउंटियों में तोड़ी गई थ्रेसिंग मसीन है इस जे हॉप्स बॉम तता जोर्ज रूदी की बस तक कैप्टेंग स्वयंग पर आधारी थी चित तोड़ी गई मसीनों की संख्या थी और स्वयंग अंधुलन की प्रभावाला चित पर देख रहे हैं यह संख्या है और आपका बीच में आंधुलन का प्रभावाद चित यहां कि कुछ पॉइंट है ने भी दीख लेते हैं क्या है यह दम की काफी बड़े प्रमानपर भेज जाते थे कई बार इन खतों की भासा काफी सालियन होते थे जबकि कई बार बहुत कड़ी भासा कर इस्तेमाल किया जाता था कुछ पत्त बड़े चोटे होते थे देखें एक नमूना स्रीमान हम आपको यह बताना चाहते हैं कि अगर आपने अपनी तेसिंग मसीन खुद नहीं तोड़ी तो हम अपने लोगों को भेज कर एकान कराएं सब लोगों की ओर से स्वहिन हम सकते हैं इतने से मैंने प्ता दिया एज़ी हॉप्समेन और जॉर्ज रोजे क्यातने से लिया गया है एक बात आप लोग हमेसा यार रखा करिए जहां पूरी एक पेज की जरूरत हो वहां सबसे एक दो लाइन में नेपटाने की कौसित किया करिए यहीं तो आंसर आइटिंग है आपकी यहीं तो कॉस्चन को प्रभावी बनाती है आंसर को जब 200 से 500 सब्द में अगर पूच रहा है तो आपको उन्हें समयट कर में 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 चीजें मतलख पूरा निसकष निकाल की जिस तरह ऐसे आप देखते हैं कि दही बंदा है दही में से निश्करस के निकलता है मक्षन तो वही मक्षन निकालना है आपको और रख देना है समझे है कि अगर कोई 50 सब्द बोल रहा है तो तुम ऐसा सब्द एक निकालो कि उस 50 सब्द की फूर्थी हो जाए ठीक है तो वही प्रभावी व्यक्ति होता है जो अपनी बात को सौट में कह देता है और सबसे प्रभावी वी बात उसी की होती है आँगे बात करते हैं स्वयंगी की ओर से सक्त भासा में बेजे गए खतकाय निबूना स्रीमान आपका नाम बिलेक बुक में दर्ज बिलेक होट्स की सुचिए मैं रखा गया है आप और आप जैसे अन्य लोगों को सलाय दे जाती है कि अपना इरादा बताएं आप फरावस्तर पर जन्ता के विरोध भी रहें आपको जैसा करना चाहिए था अभी तक आपने वैसान नहीं किया स्वयंगी यह आपका कटोर पत्य सक्त भासान अब बात करते हैं अनाज की बढ़ती मां जमीन की को बाड़ा बंद करने की ऐसे जल्दी वाजी क्यों थी औ और इन बाड़ों का मतलब क्या था नए बाड़े पुराने बाड़ों से बिन्य थे जहां सुलेवी सताथी के बाड़ों में भेड़ पालन का विकास किया गया वहीं अठारवी सताथी की अंधिम बरसों में बाड़ा बंदी का उद्दिश अनाज उत्पादन पढ़ाना एक नए दौर का सूचक 18 भी सताथी के मद से इंगलेंड की आवादी तेजी से बढ़ी थे 1750 से 1900 के बीच इंगलेंड की आवादी चार मुना बढ़ गई 1750 में कुलावादी थी आपकी इंगलेंड की सत्तर लाग जो 1850 में 2.1 करोड यानि की 2.1 करोड और 1900 में ये पहुँच गई 3 करोड ठीचे समझ सकते हैं जाहर है कि अब जांदा नाच की जरूरत थी इसी दोर में इंगलेंड की उद्धोगी क्रांती भी होने लगा बहुत सारे लोग रहने और काम करने के लिए गाउं से सहरों का रूप करने लगें खाद्यानों के लिए हुए बाजार प Southern बहुते गे इस तरह जैसे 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 सहरीयवादी बड़ी ही बैसे-वैसे खाद्यानों का बाजार भी फहलता गही और खाद्यानों की मान के साथ उनके दाम भी बढ़ने लगे ओ यह तो आप भी जानते होंगे, यह आपने यह देखा होगा कि गयम कितना रुपे किलो आप लोगों ने देखा होगा, शाल से पांच रुपे किलो देखा होगा, बिरते हुए, तर साथ आठ हुआ, आप आप देख रहे हैं कि 20 पिलास हो चुका है, तो यह बढ़ता रहता है, जब किसी मांग की, आपने यही तो है, डिमांड प्लस सप्लाई, जिस चीज की डिमांड जाना होगी, यानि की मांग जाना होगी, उसकी कीमत बढ़ना सभा भी उसी बात होती है, चुआ, अठारवी सदी के इंद में फ्रांस और इंग्लेंड की बीच, योद शुरू हो ग इस ते उत्सायत होकर भू स्वामी अपने बाड़ाबंद जमीन में बड़े फिर्माने पर अनाय योगा आने लगे, उनकी तिजोरियां बन लगी और उन्होंने बाड़ाबंदी कानूं पारित करने के लिए संसत पर दबाव डालन सुरूं कर दिया, यह आप ग्राप यहूं के दामों का बासिक और सब तरह सो इकत्र से अठारे सो पचास के बीच है इस तरह से यहां तो सब देख लेंगे बुसेल चमता की माप सिलिंग इंग्लेंड की एक मुद्रा का नाम है, बीच सेलिंग में एक पॉंड हुआ करता था, एक पॉंड बरावर वीच सेलिंग, यह बरस होगा इस तरह आप, इस तरह आप दरव आप दियाँगी तो सेलिंपिती पूल्स, बुसेल बुसेल इस चित को देख रहे होंगे आप, 19 सभी सदी की सुरुवात में संप्रोब का देहाती इलागा है, अंग्रेज चित का जौन कौन टेवल की किती है, कौन टेवल की पिता अनाज के बड़े ब्यापा आई थी, कौन टेवल का बचपन, पूरवी इंगलेने के गरामिट चित् इस चित में बाड़ावंदी का काम 19 सभी सदी से काफी पहले पूरा हो चुका था, कौन टेवल के देखात के पिले जीवन को बड़े भावपून धंग से उकेरते हैं, उनके चित में हमें ऐसे दौर से परचित कराते हैं, जब देखात का सीधा सरल और खुस नुमा, जीव देख सकते हैं, लेकिन इससे हम यह पता नहीं चलता कि तत्कालिन बूद्रस कैसे बदला जा रहा था, कौन टेवल की चित्रों में हम आमतोर पर मेहनत का जनता दिखाई नहीं देती, पर चित एक में पर नजय डालने पर पता चलता है कि सापों कैसे इलाकों से गिरा हुआ था जहां स्वेंग दंगों की दोरान बड़े परमाने पर थे सिंग वसी ने तोड़ी गई थी, अब बात करते हैं बाड़ाबंदी का योग, इंग्लेंड की द्यास में 3780 का दसब पहले कि किसी भी दो से जांदा नट की यह दिखाई हमें देता, इससे पहले अक्सर गया ह गुता था कि आवादी बढ़ने से खाद्यान का संकट गहरा जाता था, लेकिन 37 में इंग्लेंड में ऐसा नहीं हुए, जिस तेजी से आवादी बड़ी उसी हिसाब से खाद्यान उत्पादन में भी बड़ा, जलसंख्या की विद्धी तेज रफ्ताय के बाद जूर, 1868 मे खाद्यान की अपनी जरूतों का 80% सद इंग्लेंड खुद पहला कर रहा था, बाकी का आयात किया जा रहा था, खाद्यान उत्पादन में भी यह भी थी, खेती की तेखनिक में भी, किसी नए बदलाव का परड़ाम नहीं थी, बलकि हुआ सर्प यह है, कि नए नए जमीनो पर खेती की जाने लगी, भू स्वामियों से ने मुक्त खेती, सारजनेक जंगलों, दल लली जमीनों, चारगाहों को काट चाट कर बड़े-बड़े खेत बना दिये गया, सीधा सा मतलब है कि इस समय कोई खेती में तकनीकी में सदाहान नहीं किया था, कोई अच्छे भीज इसलिए उत्पादन बढ़ गया हूँ, नहीं, बल्कि जो जंगल थे, जो सारजनेक जंगल थे, जो खेती थी, डलदली खेती थी, उन्हें भी अब आप लोग खेत बना रहे थे, और में भी खेती कर रहे थे, आपने देखा होगा कि आपके यहां जंगल खड़े रहते थे तो आपने अच्छे पीजों का उपयोग करने की वज़े, उसमें तकनिकी का उपयोग करने की वज़े आपने उस चंगल को साफ करके उसे भी अपना खेत बना लिया, समझ सकते हैं, तो आपका उत्पादन तो बढ़ गया, लेकिन आपने कोई सुधार नहीं किया अपनी उ और जानद चेत पल पर, एज चेत देख रहे हैं, संसदिये कानूनों के दर सारवजीनिक भूमी की बाड़ा बंदी, अठारवी उन्नीस भी सदी में, इजी हॉप्स बॉम तथा ज़ग रूद्दे की फुस्तर कैप्टन फ्रैंक पर आधारी थी, यह आपका पचास उत्से यह देखें, यह 32 से 50 है, फिस 10 से 50, पास से 10, पास से कम, यह देख रहा है, गहरा लाल ब्लंग, यह आपका है, पचास से जानद, एक एंड, नौर्फॉक, सर्फॉक, देख सकते हैं, आँगे बात करते हैं, इस समय तक किसान केती में, उन्नी सरल तकनीकों का इस्तेमाल कर जो अठारवी सदी के प्यारम में बड़े करमाने पर पिछली थी, 1660 के दसक में, इनलेट की कई हिसों में किसान सल्यम और तिप्तिया घास किलोवर की किती कन लगी थी, उन्हें जल्दी एह ऐसास हो गया है, कि इन फसलों से जमीन की पैदावार बढ़ती हैं, फिर सल्यम क वो पसू भी बड़े चाओ से खाते हैं, यानि कि फसू भी ने खाते थी, इसलिए भी सल्यम और तिप्तिया घास की खेती निवेतरूप से करने लगे, बात के अध्यनों से पता चल्दा कि इन फसलों से जमीन में नाइट्रोजन की मातरा बढ़ जाती हैं, जो फसल के लिए मत पूर थी, असल में लगातार खेती करने से जमीन में नाइट्रोजन की मातरा घट जाती हैं, जिसके कारण जमीन की उरवड़ता भी कम होने लगती हैं, सल्यम और तिपतिया घास की खेती से जमीन में नाइट्रोजन की मातरा फिर से बढ़ जाती हैं, जमीन फिर उपजाओ हो जाती थी इस तरह 19 भी सधी के बैहरंबीक बर्सों में खेती में सुधार लाने के लिए किसान इनिशल तक्नीकों का नेमित रूप से इस्तेमाल करने लगे थी अब बाडवंदी को एक देड़ कालिक निवेस के रूम में देखा जाने लगा था और मिट्टी की और वर्टा बढ़ाने के लिए लोग बदल बदल कर फसलें मोने लगे थी बाडवंदी से अमीर वो सामियों को अपनी जोद बढ़ाने वो बाजाल के लिए पहले से जानदा उत्पादन करने की सहुलियत भी मिलती है एक बात आप भी अपना सकती है ये खेती यानि की फसलें बदलते रहने से फसल की यानि की खेती की उत्पादत बढ़ती है यानि आपका गरीबों पर क्या भी थी समय बाडवंदी ने भो स्वामियों की तरजोरियां भरती है पर उन लोगों का क्या हुआ जो प्रोजी रोटी के लिए कॉमंस पर ही आफ्रित थे लगने से बाढ के वीटर की जमीन भो स्वामिकी नेजी चन्पत्ती बन जाती ती गरीब आप ना तो जंगल से जलावन की लगणियां बतोर सकते थे नहीं साज़ा जमीन पर अपने पसुछ चरा सकते थे बेनात तो सेव या पर कंदमूल बिन सकते थे और नहीं गोस्त के के लिए सिकार यानि की मास के लिए सिखार कर सकते दिया अब उनके पास फसल कटाई की बात बची धूटों को बटोणने का भी कल्प भी नहीं राये तो हर चीज पर जमीदारों काकजा हो गया और हर चीज बिखने लगी और वह भी ऐसी कीमतों पर जिने आदा करने कि सामर्द गरीवों के पास नहीं थी। जहां कहीं बड़े प्रमाने पर बाड़ा बंदी हुई, खास्तोर पर इंग्लेंड की मद्दबर्ती चित्रों और आसपास के प्रांतों, प्रांतों के हाँ काउंड पीओ बोलते हैं। वहां गरीवों को जमीन से बेदखल कर दिया गया और उनके पारंपरी करिकार देरे देरे खतम होते गया। अपने अधिकारों से बंचित और जमीन से बेदखल उकर बे नए रोजगार की तलास में दरदर भटकने लगी। मद्दबती चित्रों से बेज दच्छडी प्रांतों की उल जाने लगी। मद्दचेत में सबसे सगन खेती होती थी। औरहां खेती हर मजदूरों की भी भारी मांती। लेकिन अब कहीं भी गरीवों को एक सुरक्षे तोर नेमेत रोजगार नहीं मिल पा रहा थी। पुराने जमाले में आमतोर पर मजदूर हुआ बो स्वामियों के साथ ही रहा करते थे। बेमालिकों के साथ खाना खाते और साल पर उनकी सेवा अहिल करते थे। यह रिवाज 1800 तक आते आते समाथ होने लगा। अब मजदूरों को वो काम के बदले देहाडी दी जाती थी। वो काम भी केबल कटाई के द्वरान ही होता था। जमीदार अपना मुनाफ़ा बढ़ाने के लिए मजदूरों की देहाडी कीमद में कटोती करने लगे। काम अनिश्चिक रोजगार आसुरेचे और आय आज्टिर हो गए। बर्ष के बड़े हिस्ते में गरीब बेरोजगार प्रढ़नी थी। यानि कि गरीवों के इस्तिती बद से बत्तर हो चुए। फर आपका थेसिंग मसीन का आगमन। जिन दिनों नैपोलियन इंगलेंड के विरुद ये उद्ध छड़े हुए था। उन दिनों खाद्यान के बहाव काफी उंचे थे। और कास्तगारों ने जम कर अपना उत्पादन बढ़ाये। मजदूरों की कमी की डर से उन्होंने बाजार में नहीं नहीं अई थेसिंग मसीनों को खती नहीं करती हैं। सराब पुरी और मेहनस से भी चुराने की सिकायत किया करते थे उन्हें लगा कि मसीनों से मजदूरों पर उनकी निर्मता कम हो जा रही इसका मतलब यह भी रहता है आपने दिखा गया आप इसलिए कटवा लेते हैं हारवेश्टर से कि आपको लगता है वरसान मौसम कप क्या ह फसल बेरी वरवाद नहीं मजदूर मिले या नहीं मजदूर काफ करेंगे या नहीं इसलिए आप एक सुरक्चित पक्ष देखते हैं कि जहां आपका फसल सुरक्चित हो जाए तो यही यह लोग कर रहेते हैं यह उत्य समाप्थ होने के बाद बहुत सारे सेनिक अपने उसी समय यूरोप से अनाज का आयात बढ़ने लगा उसके दाम कम हो गए और किसी मंदी छावी चित दो में कीमतों का अगर आप देखें आपने उपर देखा था नहीं बेचेन होकर भूस्वामीर ने खेती की जमीन को कम करना सुरूं कर दिया मांग करने लगे कि अनाज का पायात रोखा जाएं उनने मजदूनों की देहारी और संख्या कम करनी सुरूं करती गरीबों बेरोजगार लोग काम की इतलास में गाउंगाउं भटकते थे जिसके पास आजथाई सा कोई काम था उन्हें भी आजीब का को जाने की असंका रहती थी यही वाय दोर था जब देहात में कैप्टन श्रेंग बाले धंगे फैले गरीबों की नजर में थिसिंग मशीन बुरे वक्त की निसानी बन गई आई थे इसन पॉइंटों को देख लीजिए बाड़ा बंदी के कारण सारवजनिक जमीन पर अधिकार समाप्त होने से एक्तिसान ने इस्तानिये जम हो जाए लेकिन अगर आप सेपनों गरीबों की भीडवक्रिया कि चड़ने की जमीन चीन लेते हैं तो कानून कुछ नहीं करता अगर गरीब आदमी आपसे कोई चीन ले तो उसको फासी दे दी जाती है जबकि अगर आप उस बैक्ति की अजीब का चीन ले तो आपके खिला कोई कारवाही नहीं की जाती है गरीब इस बात को किस तरह समझे कि कानून उनकी पहुंच से बार और सरकार उनके लिए कुछ नहीं कर सकती है यह तो आप लोग अभी भी देखते हैं कि सबसे जानक गरीबी सताय जाते हैं प्रजाय आपका कॉंश्किवल से लेकर कोई नेत सब गरीबी कोई सताती रहते हैं जे एम नीशन कॉमार्स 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 राइट इनक्लोजर्स एंड सोसल चैन्ज सब तरह सो से अठारह सो तीस के बीच से उत्यात इसे भी देख लिए इसके विप्रीद बहुत से लेकों ने बाड़ा बंदी के लावों की बुरी बुरी पिसंसा भी किये हैं खुले खेतों और बाड़ा बंदी की जमीन के बीच कोई तुल्ला नहीं की जा सकती हैं बाड़ा बंदी की विवस्ता निश्चित रूप से खुले खेतों से बेतर है खुले खेतों के मामले में खेती हैं जल्जीरों में जकड़ा रहता वह मिट्टी या मूल्यों में कोई बदलाव नहीं ला सकता उनकी हालत उस गुड़े जर्सी होती है जो अन्र गुड़ों के साथ बंदा होता है यानि वह है उनसे अलव होकर कुछ नहीं कर सकता और उनके भीच ही फून पांत कर सकता है या आपके जॉन मेडलिदन अठारवी सताती के लेकक ने लिखाए इसमें नेसकर स्था क्या कहा जा सकता है इस तरह इंगलेंड में आदुनी केती के आगमन से कही तरह कीबदलाव आये मुक्त खेत समाप्त हो गए याद रखी उनके किसानों के पारंपरिक अधिकार युग होता यहुगा कटे थे बेवी जाते अमी खिसानों ने पैदावार में बित्ती और अनाज को बाजार में बैच कर मोटा मुना का कमाया और तागतवर हो गई गाओ के गरीब बड़ी संख्या में सहरों की उर पलायन करने लगी कुछ लोग मद्धपर्ती चेत्रों को चोड़कर दच छड़ी गरांतों का रूप करने लगी जहां रोजगार की समाहना बहतर थी कुछ अन्न सहरों की उर चल पड़े मजदुरों की आयका टिकाना ना रहा रोजगार आसुरक्षित और आजीब का किसरोत आस्तिर हो और सीधा सा मखलब है कि लोग सहरों की तरब किस लिए जाते हैं अच्छे स्वास्त की सुगधा के लिए पड़ाई लिखाई के लिए और रोजगार के लिए अगर आप इन्हें गिरामीट छित्रों में उफ्लग करा रहें तो कोई मजदुर नहीं जाए और आप लोग जानते हैं कि जो प्राइबेट नौक्रिया होती हैं इसमें इस्था जाएंगी ठीक है अब हम बात करते हैं रोटी की टोकरी और रेतिला बंजल आए अब चरह अटलांटिक के बार अमेरिका चले आए देखें कि यहां आधुनी खेती का विकास कैसे हुआ किस तरह अमेरिका दुनिया की रोटी की टोकरी यानि की ब्रेट वास्केट बनकर जब 18 सदी के अंद में इंग्लेंड में साज्या जमीन को बाड़ावन किया जा रहा था उस समय तक अमेरिका में बड़े पिर्माने पर इस्थाई खेती के विकास नहीं हुआ था जहां 80 करोड़ एकर भूमी पर जंगल थे वहीं आपके 180 करोड़ एकर भूमी पर जंगल थे याद रखिए और 60 करोड़ एकर भूमी पर सरफ घास उपती थी समय चित्वार्थ से आप उस समय की प्राक्ति हड़ावी के बारे में अंदाल्या लगा सकते हैं यह आपका उत्री अमेरिका कर्षेत है याद रुकिए यह आपका जंगली हो गया है यहाँ आपका लंबी यो घास होती थी बुचेत पले यह आपका है छोटी घास और यह रहागेस्थानी पेड़ पादी यहां होती थी यह आपका अट्लांटिक मास अगर है यह यह निवासी थे स्वेट आपरवासियों के पश्चिमी प्रसा से पहले अमेरिका में जंगल और घास के मैंदानों किस्तिदी इस बिकार थी बेकर की पुस्तक एकोनोमिक जियोग्राफी खंड दो 1926 में संकलित अग्रिकल्चर रीजन्स अब नौर्थ अमेरिका से लिया ग गया था मांच में आप 19 भी सदीके फ्यारंबिक कार में अमेरिका की भीवन मोल कवीलों के नवास छेत्रों वो भी देख सकते हैं को इस्व समय अमेरिकी बूद्र्डed कर जानदा तरह सा स्वेत अमेरिकियों के में नहीं ता जो आप देखें है ने सूय house अमेरिकियों को यह वहां प्रवासी की रूम में गए हुए थी और उसके बाद आप देख सकते हैं कि आसुएत यानि कि आसुएत लोगों का तो पता ही नहीं चलता है जहां देखो आप सुएत लोग देखते हैं अगर आप उस समय अमेरिका की सहर पर निकलते तो आपको जगए जगए अमेरिका की मूल निवातियों के बड़े-बड़े समूव मिलते हैं इन में से कुछ गुमन्तु थे और कुछ इस्थानिय रूप से रहने बाले थे इस्थाई रूप से यहीं रहते थे बहुत सारी समूव सरिफ सिकार करके खाद पदार्थ बीन कर और मचलिया पकड़कर गुजारा करते थे अपने धीवल्यापन करते थे जबकि कुछ लोग मगका, फलियों, तमाको, कुमडे की खेती भी किया करते थे अनसमो जंगलों फसुओं को पकड़ने में महर थे और 16 सिदी में से से ही बनी वन विलाओ का फर यूरोपीय ब्यापारियों को बैचने मेंचते थे यह लोग चित पांच में अठारीवी सताप्ती के प्यारम विल्वर्स हों में विल्मिने कवीरों की अवस्तिती कुद्स आए लिया है, चुक, चुक, टाउ, सैमी नौल, यहां की संभूव, इसको आप देख रहे होंगे, 1920 में अमेरिका के खेती हर चेत्रों की स्तिती है, 1920 के दसक मे पिकासित बेकर की पुस्तक एकोनोमिक जियोग्राफी में संक्लिन लेकों की आदार पर लिया गया है, यह आपका घास बन पेटी हो गई, पिसांत सागरी यह वो पोश्ट कटी बन दिये पसल पट्टी हो गई, यह रहगे स्थानी चेत्त हो गया, परवर्थी यह पठार, यह रोकी परवतमाला, ग्रेट प्लेंज, ग्यहूं का छित हो गया है, यह सूखी घास, और यह चारागाह इलाका हो गया, मक्य की पट्टी, मक्का और ग्यहूं की पट्टी, बेवस्दाय पट्टी, वो पोश्ट कटी बन दिये तठ, यानि यह मतलब पूरा कप्जा कर लि पूरी तरह बदर चुका था, स्वेट अमेरिकी पश्चिम की ओर फैल गए थे, और उन्होंने वाँ की जमीन को क्रिसियोग बना लिया था, इस पिक्की रिया में उन्होंने मूल कभीरों को उनकी जगों से विस्थावित करके अलग-अलग खेती हर इलाके बना लिये थे, किसी उपादन के विस्थ बाजाय में अमेरिका की तूती बोलने लगी थी, यह परिवतन कैसे संभोग हुआ, अमेरिका में बसने वाले ये नई लोग कौन थे, खेती के इस पिसार में से अमेरिका के मूल निवासी, यानि की इंडियन मूल की कभिलाई, समधाय की इवन पर क्या दरवा पड़ा, उन्हें में भी अम लोग बात करेंगे, बात करते हैं पर्च्यम की और पिसार, तो था ग्यों की खेती, अमेरिका में किर्सी विस्थार का सम्मन्द स्वेतों के पश्चिमी चेत में जाकर बसने से गहरे लूप से जुड़ा है, 1775 से 1783 तक के चले अम अमेरिका के गठन के बाद स्वेत अमेरिकी पश्मी इलागों की तरफ बढ़ने लगे, याद रखिए 1776 में अमेरिका को आपकी आजादी मिल चुकी थी, चार जुलाई 1776 तक, टॉमस जेफर्सन के 1800 में अमेरिका का राष्टपती बनने पर तक लगबग 7 लाग स्वेत, दर्रों के राष्टे अपलेसियन पठारी चेत्नों में जाकर बश चुकी थी समय, पुल्वी तर्स से देखने पर अमेरिकी संभावनों से वराष्ट देखता था, वहां के बयावानों को किरसी और भूमी में बदला जा सकता था, जंगल से इमार्ती लखडी का निर्यात किया जा सकता था, खाल के लिए पसुँँ का सिकार किया सकता था, और पाहडियों से सौने और जैसे सौने जैसी धातूर, खनीच पदातूं का दोवन किया जा सकता था, लेकिन इसमें एक समस्य आती, क्या समस्य थी, कि पहले यहां के आस्वेद जो निवासियों को निकाल बाहर किया जाए, यहां जिनका कभजा था आस्वेद लोगों का, उन्हें बाहर नि इनियनों को, पहले मिसी सी पी नदी, यह वही नदी है जो पंचागार, पंची गयाकर का डेल्टा बनाती है, नदी के पार और बाद में और भी पश्रिम की तरब ख़देरना सुरू किया, इस पिकरिया में कई लडाईया लड़ी इसमें आपके मूलने बासियों का जन संदिया करने पड़े, और अपना घर बाद छोड़ का पर्श्रिम की और कूच करना पढ़ा, यह आपका 1775 से 1902 के स्वेद आपरवासियों का पर्श्रिम की और प्रसाद देश सकते हैं, पहले यह चोटा आस्वेद वेक्टी यहां बसे हुए थे, देख सकते हैं, छोटी स तो उसके जबाद इन्होंने विस्तार किया, फिर उसके बाद यहां पहुंचे, इस तरह से, एक समय ऐसा है कि पूरे पर कभजा कर लिया, इसका मतलब यही है कि आप किसी की जमीन पर थोड़ा कभजा करते हैं, इसी तरह बढ़ाते बढ़ाते, एक समय ऐसा है कि आप पूर किसान साब करने की दौरान आपतरवासी किसान इस तरह के घर बनाते सी इस चित में मकान बनाने की लकडी का भाव था एक कहा से चित लिया गया है प्रवासियों की लहर प्रवासियों पठार में बश चुके थी और 1820 से 1850 के बीच इनोंने उन्होंने मिसीसीपी की घाटी में भी पैर जमा लिया था उन्होंने जंगलों को काट जलाकर ठूट उकाड कर खेट और घर बना लिये और पर उन्होंने बाकी जंगलों का सफाया करके बाड़े लगा द इस जमीन पर मक्का ओगयों की खेती करने लगे थे मक्का भी अच्छी मात्रा में आपका होता है अमेरिका में सौर्ड एक घास भा मिट्टी का मिस्तरन होता था सौर्ड सुरुवाती बरसों में इस औरवर जमीन पर किसानों ने अच्छी पसल पैदा की जैसे ही एक जगे जमीन की पैदावार घट जाती किसान बैटर जमीन की तलास में नई जगे चले जाती इस तर यह आपकी जूम केती इसी तरह से तो होती है जब एक जगे पुर्वरब जमीन पर खेदी की जाती है उसके बाद फसल की उत्पादिन चंता घटने लगती है तो वो दूसरी आट के बात की रहा है बात के दस्कों में यह समूचा चित अमेरिका के ग्याम उत्पादन का एक बड़ा चित बन गया था अब जरा ग्याम उत्पादत किसानों के बारे में कुछ विस्तार से बात की जाए देखा जाए कि इन किसानों ने किस तरह खास की मेंदानों को अमे तुत्ती के दुप्वहर को स्वस्ताना एक किसान परिवार दकोटा के विसाल मैंदानों का 20-20 सदी के पहले दसक से मैं लिया गया एक चित्ते हैं थीट तर्याप का गयूँतपादन किसान ? जो गयूँतपादन थे किसान उनके बारे में 19 सदी के आखरी सालों में अमेरिका के ग्यमूत पादन में जवर्दस्त बिद्धी होई इस दौरान अमेरिका की सहरी आवादी बढ़ती जा रही थी और निर्याद बाजार भी दिनो दिन फैलता जा रहा थी मांग बढ़ने के साथ ग्यमूं के दामों में भी उचाल आ रहा था एक मांग और यानि की डिमान्ड और सप्लाई क्या होती है आपूर्थी मांग और आपूर्थी इसके बारे में आप एकोनोमिक्स में यानि की अर्थ विवस्था में बहुत अच्छे से जानेगे उसमें अ जब मांग घट जाती है तो उसकी कीमत घटने लगती है और या फिर उत्पादन बढ़ जाए और मांग कम हो जाए यानि कि मांग उतनी वड़ी रहे और बाजार में टमाटर काई भर जाए तो भी आपकी उसकी कीमत गिर जाएगी इन सब के बारे में हम लोग अर्थ वे उस् गूशल्स सिवाप कने इस से उत्षायत होकर किसान गयांउगाने की तरफ जुगने लगे रेलवे की प्रसावज्पी सताथ्यानों की शित्रों से निर्यात के लिए पुर्वी तटफ़न ले जाने आसान हो वे या श्यानि किने ले जाने आने किलिए भी नथा वाहनों की को जोगी थी रेलवे की बेश्वी सताप्ती की शुरुआत तक ग्याउं की मार में और भी विद्धी हुई और पितम विश्योद के दौरान ग्याउं के विश्व बाजार में भारी उच्छा लागी यह पितम विश्योद आपका 1934 से 1908 के वीच हुआ था तो रोसी ग्याउं का आन किया यानि कि एक नारा था खोग ग्यमु उप्चावर ग्यमु यह में जंग जिताएगा 1910 में 1910 में अमेरिका की 4.5 करोड एकर जमीन पर ग्यमु की खेती की जा रही थी आपकी नौ साल बाद ग्यमु उत्पादन का छित्पल बढ़कर यहां 7.4 करोड यानि कि लगभख 65.35 सब जाना हो गया था इसमें से जाना तरविती बिसाल मैदानों यानि कि ग्रेट प्लैंस में हुई थी जहां नित नए छित्रों को जोता जा रहा था ग्यमु उत्पादन बहुदा बड़े किसानों के अपजे में था कई बड़े-बड़े किसानों के पास दो-तीन हजार एकड़ एक जमी होती थी यानि कि उच बड़ी मात्र में फिर आती आपकी नई तकनीकों का अगमन होता है इसे देख रहे होंगे आपकी इस सचल हले गौर करें कि हलका अंगला हिस्सा एक छोटे से पहिये पर टिका हुआ है इसमें पीछे की तरफ एक हत्ता लगा हुआ होता है जिसकी मदद से हल को आँगे पीछे चलाया जा सकता है इस हल में बैल या फर घोड़ी जो दे जाती थी यानि कि बैल या फर घोड़ी की मदद ले जाती थी ग्यामूत पादन में हुई यह विलक्षन विद्धी नई तकनीक का परड़ान था और निश्वी सदापदी में नई फिरवासी जैसे जैसे नई जमीनों को अपने कि घास मैदानों में पहुचे तो उनके वे साधाना हल बेकार सावित हुए जिनका वे पूर्वी तर्ष पर इस्तेमाल किया करते थी यहां के मैदानी घने घास से ढखे थे जिसकी जड़ें बहुत गहरी होती थी इस सब्सक्त जमीन को तोड़ना के लिए कई तरह के हल वि चैबेल या कर गोड़े खीनते थी वीजबी सताथी की सुरुवात में 20 साल मेंदानी चेत्रों के किसान इस सक्त जमीन को टेक्टर और डिस्क के हलों की मदद से ग्यमों की खेती करने के लिए तेयार करने में चुटे थी इसे आप देख रहे होगी जित में यापका साईरि मेकर मेकरा कॉर्मिक द्वारां 1831 में बनाए गया प्रीपर है फसल काटने के बाद उसकी कटाई के नंबर आता था और 1830 से पहले फसल कटाई के लिए हसीय का इस्तिमाल किया कर जाता था आप लोगों ने देखा होगा इसे यह एक ऐसा काम है जिसे सेकड़ों इस्तिप्रोस मिलकर एक साथ लगकर करते थी लेकिन 1831 में सायरिस मेर कॉर्मिक ने एक ऐसे ओजार का विसकार किया जो एक ही दिन में इतना काम कर देता था जितना की 16 आदमी हसीय के साथ भी कर सकते थी इस तरह 20-20 सदापती की सुरू होते होते अमे सब्सक्राइट हार्वेश्टर का इस्तिमाल करने लगे इस में इन मसीनों की सायता से 500 एकड़ के खेट की कटाई का काम सिर्फ दो सब्सक्राइब ही निप्टा है जा सकता है आप भी देखते हैं हार्वेश्टर को कि जितना आपके मजदूर दस दिन में 15 दिन में करेंगे मिलकर आप तो घुसा वाला भी हार्वेश्टर आ चुका है आपको यानि कि एक तरफ आपका ग्यहूनिक लिए दूसरी तरफ घुसा और आपका ख्रच भी कमाता है इसमें तो आप किसलिए मजदूर लगवाएंगे एक सुरक्षित नहीं रह सानों के लिए यह मसीन बहुत मत्वून बन ले यह उंके दाम आसमान चुरह थे उनकी मांग खतम होने का नाम ही नहीं ले रही थी इन मसीनों से जमीन के बड़े टुकड़ों पर फसल काटने ठूट निकालने घास आठाने जमीन को दुबारक यति के लिए तियार करने का क इतनी उपए हुई थी कि उनकी साहता से स्रिफ चार बेटी मिलकर एक मौसम में 2000 से 4000 इकड भूमिक पर फसल पहना कर सकते थी कितने लोग चार बेटी आपने देखा और गावी अभी कुछी दिर पहले एक आटीकल निकला हुआ था निकला हुआ था निकला हुआ कि एक अबाली उनकी देखे रिख कर सकता है दोद्द लगाने के लिए मसीन आज चुकी है और जो आग उनके लिए खाना मनाती है उसके लिए भी मसीन उपलत है तो आराम से एक आदमी कर सकता है इसमें फिर्यापका इस समय गरीब जो जन्ता थी इसका क्या हाल हुआ है इसके बारे में भी जाल देती है गरीब किसानों के लिए मसीन बरवादी बन कर आई बहुत सारी किसानों ने इन मसीनों को इस उम्मीद के साथ खरीदा था कि ग्यों के दामों में पहले जैसी तेजी बनी इन किसानों को बैंक आसानी से रिड़ दे देती थी लेकिन रिड़ को चुकाना मुस्किल काम होता था रिड़ आधा ना करने की इस्तिती में बहुत सारी किसानों को अपनी जमीन से हाथ दोना पड़ सकत जाता था इसका मतलब होता था कि काम की नई नई से तलास एक बात आपको पता होगी कि गाउं में साहुकार जो होता है वो रेड़ तो दे देता है बहुत ही आराम से लेकिन उसका व्याद चुकाते चुकाते किसान की जिंदगी नगल जाती समझ रहे हैं बेसे ही यह लोग थी आगे लेकिन इस काल में रोजगार बहुत मुश्कित से मिल पाता थी विजिली चारित मसीनों का आगमन से मजदोरों की जरूरत कापी कम हो गई थी इसके साथ ही 1920 के दसक की मद्द तक 1920 सदाब्दी के अंतिम वर्सों और 20 सदाब्दी के आरंबिक वर्सों की आतिक तेजी खत दम हो चली थी महा योद्दी के उपरां पत्पादन की हालत यह हो गई थी कि बाजार ग्याउं सेटा अटा पड़ा थी लेकिन खरीदार ठूड़े नहीं मिलते थी जानदातर किसानों के लिए संकट का समय था ग्याउं के बंदार बढ़ते जा रहे थी गोदानों में खाद्यान भरा पट रहता था हाला तेहां तक पहुंच गई कि गोदाम में रखे खाद्यानों को पस्वों को खिलाया जा रहा था ग्याउं के दाम गिरने से आयात बाया ध्या गया 1930 के दसर की जिस महामंदी की का अफसर जिक्र किया जाता है उसकी पेट भूमें में भी यही परस्तितियां काम कर रहे थी इस मंदी का असर हर जगह देखने को मिल रहा था अब जब आप समझ सकते हैं कि जानला उत्पालन होने लगी उप्र मांग ना रह जाय तो यही दसा ह हो जुए है कभी आप प्यार्च की बारे में सुनते थे तमाटर की कीलो पर डाल दी है टमाटर प्याज केक दिया गया तो जम मांग नहीं होती थी यानि कि जब मांग ना हो और उत्पालन जाना जाना या दू क्या करें हो रोटी की टोपरी से रेत के कटोरी तक का सफर देखते हैं पश्पी कंसांस में काला तूफान ये आपकी 14 अपरेल 1935 की घट आए बेसाल मैदानों में गेमों की सगन खेती से कई समस्यां पैदा हुई 1930 के दसक में दच्छन के मैदानों में रेतेली तूफान आने सुरूबे इन तूफानों की उचाई 7000 से 8000 पिट होती थी गंदडे की चड़की सकल में आने वाले इन तूफानों से 4 तरफा तबाही पहल जाती थी 1930 का पूरा दसक इन तूफानों से अत्रांत राः इस पूरे साकाल में ऐसा कोई दिन या बर्स नहीं राः जब इन रेतेली तूफानों ने तबाही न मचाई जैसे ही आसमान में अंधेरा चाने लगता रेत के तूफान सहरों और खेतों को चारमोर से घेल देती तूफान के कारा सब कुछ अंधिकार में हो जाता था फैपड़ों में दोर और किचड़ी भरने से पसु बाहरी संख्या में कीचड़ भरने से पसु बाहरी संख्या में मताय लगते थे तो रेतेली तूफान से खेत के खेत पट जाते थे उनकी मेट रेत में गुम हो जाती आप सभी ने सुना होगा आटा की जो चक्की होती है वहाँ जो बैक्ती काम करता है उसकी 10-15 साल उम्म घहता जाती है जहां आपका देखा होगा आपने केसर मसीन लगी रहती है गिट्टी निकालने वारी उस तरब आपने इस तरह की तूपान देखे होगे थोड़ी सी देखता भी नहीं है उस रेट की रेट का जो उड़ा रुकती है उसकी कारण इस चित को आप देख रहें भी डाउट सर्वा यहर्ज एलेक्जंड होग का चित्त है होग ने अपने चित्रों में रेतिली तुभान से होने वाली तबाही और मौत की तांडाव को दसाया है ल पसू, बक्रिये, यहां टेक्टर देखिये दख्ष चुकाई यह रेत नदी की सतय पर इस कदर जम जाती थी कि मचलियां सांस तर नहीं ले पाती थी और मैदानों में हर तरब चिडियों और पसूओं की अधनिया बिक्रीप देखाए देती है 1920 के दसक में गेहों के उत्पादन में करांती लाने वाले टेक्टर और मसीन अब रेत की धरों में फस कर बेकार हो गए थी यह मसीने इस अधन तक खराब हो चुकी थी कि उनकी मरंबत भी नहीं की जा सकती थी तो इसी समय तो आपकी आर्थिक मंदी आती है 1930 की आंको पता हो इस तबाही का करण क्या था रेतेले तुफान क्या क्यों पैदा हुए तुफानों का एक करण तो 1930 के दसक के आरंबिक बर्सों में पढ़ने वाले सूखा था कई बर्सों तक बारिस ना होने के करण तामान बरता जा रहा था लेकिन रेत के एक साम्मान तुफान काले भाया हुआ है तुफान का रूप इसलिए ले तक है क्योंकि जमीन के विसाल हिस्से पर लगातार खेती करने के करण जमीन की उपरी पर काफियत तक तूट गई थी उस पर घास का नाम निसान नहीं बचा था उनने 70 सदी के आरंबिक बरसों में गेहन पैधा करने वाले किसानोंने जमीन के हर संबाव भिस्ते से घास साथ करड़ ली थी ऐक किसान टेक्टरों की साहतर से इस जमीन को गेहन के खिर्दी के लिए तियार कर रही थी रेते ले तुफान इसी आसंतुलन से पैदा हुई थी एसारा चित रेत के एक बिसाल का कटोरी में बदल गया था यानि कि खुश हाली का सपना एक दरावनी हकीकत बन कर रहे गया था इसमय परवासियों को लगता था कि बिसारी जमीन को अपने कच्चे में लेकर उसे ग्यों की लहलाती फसल में बदल डालेंगे और करोड़ों में खिलेंगे लेकिन तीस के दसक में उन्हें यह बात समझ में आई वो पर्यावाण के संतुलन का संभान करना कितना जरूरी है आप समझ सकते हैं बाड आने का कारण, तुहान आने का कारण, पर्यावार तो ही है, क्योंकि आपने देखा होगा, जहां पेड पौद हैं, उस समय अगर हवा चल भी रही है, तो वहां धूल नहीं निकल लेगी न, पेड जो होंगे वो धूल को समाल कर रखेंगे, धरती को र पाती है, तो पर्यावार्ण संतलन बनाना जरूरी है, क्योंकि जब पर्यावार्ण हमसे बदला लेता है, तो किसी लायग भी नहीं छोड़ता है, इसके कई आप उधारन भी देख सकते हैं, फिर भारतिय किसान और अपीम की खेती, आई अब भारत की ओर चलें, और देखे इस भी सताथी की सुरुवात में, भारत की ग्रामीर चेत्रों के में क्या चल लाता है? यानि क्या हाल था भाती है किसानों का? जैसा कि आप सब जानते हैं, पिलासी की युद्ध 1757 में हुए और बगसर का युद्ध आपका 1764 में हुए इन दोनों युद्ध में भारत की हार भी जो भी सासक हुए था भारत की, उनकी हार के बाद अंग्रेज एक महा सक्ती बनकर उपरे दे आपके भारत में और यहां का स सासन विवस्था भी अप उनी के हाथों में आ चुकी थी, के बाद भारत में धीरे धीरे अंग्रेज जी राज इस्थावेश फुल चला था, ओपनिवेसी सासन के दागान, भारत के ग्रामी छित्रों में आमूल बदलाव आय, अंग्रेज सत्ता के लिए राजस सरकारी आय बाद भी किये है, जैसे जैसे केती कछित बढ़ता गया, बैसे बैसे जंगल और चारगाहों कम होने लगी, किसानों और चारगाहों पर आस्रित समुदाय को इसके चलते कई समस्याओं का सामना करना पड़ा, अंग्रेजी सत्ता के कानून के ते, अब किसान जंगलों का जहा प्रेयोग नहीं कर सकते थे, सरकार ने जंगलों और अनप्राक्तिक संसादनों के उपयोग पर कई तरह की पावंदियां भी लगाती थी, किसानों पर लगान जमा करने का दबाव हर समय बना रहता था, आपने गरावीट छित में देखा हुए, यसे क्या देखा हुए कि पसुमों को चराने के लिए कापी स्थान डाला है रखता था, कुछ समय पहरे, लेकिन आप देख रहे हैं आप कि पहाडों को भी लोगोंने नहीं छोड़ाए, यानि कि पहाडों पर जाकर भी केती करने लगे हैं लोग, वहाँ भी, तो पसु इसलिए पसुमों की संख् इसलिए नहीं बढ़ लिए, समझ शकते हैं, जिस तरह इनसान की जनसन क्या बढ़ ले है, उस तरह पसुमों की जनसन क्या नहीं बढ़ लिए और इंसान से लारची कोई दूसरा जानवर होगी ही सकते है, शांभी? जानवर से वद्तर रिच्टती है हमारी, अब अपना धर इसक साल के दोरान भाधत के ग्रामीट छित में विस्व बाजार की मांग के इंसा कई नई फसलों के वो उगाना सुरूं किया था उन्नीस भी सतापदी के आरंबिक बर्सों में नेल जैसी ब्यवसायक फसलों की खेती इसी अंतराश्टी अवाजार की मां के फल सुरूप सुरूपी थी यानि कि अंग्रेजों को जिस पसल की जरूरत होती थी वो उसी पसल पर जोड़ देते थे और हम पर जवजश्ती उससे खेती करने का दवार डालती थे आपने देखा हुगा चंपारण सत्या गया हुगा जोगांधी के दौरा उन्नीस सु सत्रह में यही तो था नेल की खे अधारियत फसलें पैदा करने लगे थे यह फसलें यूरोप की सहरी आवाती और इंग्लेंड इस्तित लंका सायर और मैंचेश्टर की कपड़ा मिलों की जरूरतों को पूरा कंदें के लिए पैदा किया जा रहे थे बारती किसानों के लिए इस अंतराष्टी वाडिज समझने में मदद मिलीगी साथ ही हम यह भी जा सकेंगी कि इस दौरान उपनी वेसों में बाजार विवस्था किस तरह काम करती थी तो सबसे पहले देखते हैं चाय का सौंक चीन के साथ ब्यापार बारत में अफिम के उत्पादन का इतियार कीन और इंगलेंड की पारस पर इक ब्यापार के से गहरी रूप से जुलाएं अठारवी सिदादी के आखरी वरसों के दौरान इस्ट इंडिया कंपनी चीन से चाय और रिसम खरीद कर इंगलेंड में बैचा करती थी चाय की लोग प्रीजिता बढ़ने के साथ साथ चाय का ब्यापार दिनों दिन महत्मूर होता गया 1785 के आसपास इंगलेंड में 1.5 करोड पॉंड चाय का आया किया जा रहा था और 1830 तक आते आते यह अगड़ा तीन करोड पॉंड को पार कर चुका बास्तों में इस समय तक इस्ट इंडिया कंपिनी के मोनाफिका एक बहुत बड़ा हिस्सा चाय के ब्यापार से पैदा होने लगा था इस ब्यापार की एक समझ से यह थी कि इंगलेंड में इस समय ऐसी किसी बस्तू का अकपादन नहीं किया जाता था जिसे चीन के बाजार में आसानी से ब्याचाजा तकी चीन का मंचू सासक ब्यदेशी ब्यापारियों को संदे की दिर्ष्टी से देखता था सासकों को भयरद था कि ब्यापारी इस्थानिय राजनीती में स्थचेट किया करेंगे और सासकों की सत्ता में अरणंगा लगानी की कॉसिस करेंगे कुल मिलाकर मंचु साथ विदेशी वस्तुमों के लिए चीन के दरवाजी कुलने के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं थे आखिर ऐसी स्तिती में पश्क्षिम के ब्यापारी चाय के ब्यापार को कैसे जारी रख सकते थे ब्यापार संतुलन कायम रखना उनके लिए एक बड़ी समस्या बन गया अभी भी आप लोग देखते हैं कि ब्यापार संतुलन बनाय रखना हर देश की यहीं चनोती रहती है ब्यापारी चाय के बदल चांदी के सिक्क्य, यानि कि बुईयन, दिया कते थें। आपने भी तेखा हुगा इस बात की कि शुरू में जब ब्यापारी आये, इस्ट इंडिया कंप्री हमारे याँ आई, तो कहते हैं कि हमारा वारत सोने से पढ़ चुका था, सोने चांदी से, यानि कि जो भी मसाला खरीदते थे समय बस्तूर हमारे हां से, इंगलेड ले जाती थी, उसका भुपतान वो लोग सोने चांदी में किया करते थे, लेकिन 17756 के बाद यहीं उन्हें जागीर मिल गई, य और यहीं से निर्याद खरीदते थे, निर्याद कर दिया करते थे, यानि कि अपने देश बेद दिया करते थे, चांदी की निर्याद को एंगलेड में अच्छी निगा से नहीं देखा जाता था, यह एक तरह से एंगलेड के खजाने को खाली करना था, एंगलेड में का विकल्ब ढूंडने की कौसिस कर रहे हैं। वे एक ऐसी बस्तू की तलास में थी जिसे चीन के वाजर में मैंचा जा सकता है। अफीम एक ऐसा ही उत्वाद था। चीन में अफीम की सुरुआज 16 सताथी में कि प्यारम में पुर्दगारीयों ने की थी। लेकिन अफीम को मुखता औस्दी के रूम में देखा जाता था। बहुत सी दवाईयों में इसका इस्तिमाल यानि की अफीम का इस्तिमाल किया जात की थी। लेकिन राज की अफावंदी के बाद जो 28 सताथी के मत्व में पुष्ट्यम के व्यापारीयों ने चीन में अफीम के अवेद व्यापार करना सुरू कर दिया। यानि की चूरिच पे। पुष्ट्यम के व्यापारी चीन के दच्छिड पूर्वी बंदरगाहों प लगबग 10,000 क्रेट अवेद रूप से चीन में लाए जा रहे थे। 15 साल बाद केर कानुनी ठंग से लाए जाने वाले इस अफीम की मात्रा 35,000 क्रेट का अगड़ापार कर चुपी थी। इस चित को देख रहे हैं यहां आपका भारत है। दिख रहा है भारत। एक कोलकाता है चीन होगा है, केंटन यह आपका इंगलेंड लंदन होगा है। ते कोड़ी अब आप ब्यापार। अंग्रेज ब्यापारी इभारत से अफीम ले जाकर चीन में बेंच थी और चीन से इंगलेंड को चाहे का निर्यात करते थी। बाहरत और इंगलेंड की बीच दो तरफ का ब्यापार होता था। 19 सदी के आरव में भारत ने इंग्लेंड को होने वाले हत्कर का निर्याद में गरावट आने लगी इसके इस्थान पर कच्छे माल यानी की रेशम का पास तथा खाद्यानों का निर्याद बढ़ने लगा इंग्लेंड भारत में अपने निर्मित माल जिसके पैडाम सरूब भारत के दस्तकारी उत्वादों का इराश होने लगा या आपका ये सिया है ये अपीक का है मादिवा ये चित दिख रहा होगा आपको ये चीन से आता भारत चीन से भारत आये जहाज का चित था। थॉमस डैनियल की किरती है डैनियल अपने बातीजे बिलियम डैनियल के साथ 1786 में भारत आये थी वे दोनों पहले चीन गए थी वहां कुछ समय बिताने के बाद वे कैंटन दच्च चीन से भारत पहुंचे थी उनका जहाज भारत के एक बंदरगा और पंजीगित था लेक किया जाता था यह आपका पॉइंट है इसे भी देख लेते हैं 1849 में चीन के साथ सकने लिन जेसू को केंटन के विशिस आयुक्त किया लिन जेसू को अफीम का व्यापार रोकने की जिम्मेदारी देगी वह ए 1849 के वसंत में केंटन पहुंचा जेसू ने पत समालते ही अफ 1600 लोगों को विरापतार करके करने के आदिश दिये और 1100 पॉण्ड अफीम जप्त कर लिए इसके बाद लिन जेसू ने विदेशी फैक्टरियों को अफीम का इस्टॉक खाली करने की हिजायत भी दी इस कारवाई के तहद अफीम के दो हजार सौरी 20,000 केट नश्ट किये गए जेसू के केंटन में विदेशी ब्यापार पो रोग लगाने से इंगलेंड ने चीन के खलाव योद की पुरुषन कर दी अफीम यूद जिसे आप लोग अफीम यूद के नाम से जानते हैं यह आपका 1837 से 1842 तक चला मैं चीन को मही की खानी पड़ी यानि कि चीन इसमें पराफित हो गया उसे एक अपमाजनक संदी सुईकार करनी पड़ी संदी की सर्तों के अंसार अफीम के व्यापार को कानून दे दी गए चीन के दरवाजे विदेशी ब्यापार के लिए खोल दे गए इसे उद्ध के बाद यह उद्ध से पहले लिंड ने इंगलेंड की महरानी वेक्टोरिया को एक पत्त लिखा था जिसमें अफीम के व्यापार की भर्दसना की गई ती यानि की बुराई की गई त पत्त का एक अंस पिस्तुत है चीन में जो लोग अफीम की खरीद परोप करते हैं या उसका सेवन करते हैं उन्हें मित्तिवधन दिया जाना चाहिए अगर हम अफीम बैंचने वाले इन बरवर लोगों के अपरादों की जाज करें तो उनकी हरकतों से देश को ओने वाली न एक मील के बराबर होती थी इस इन बर वर लोगों के जाज अफीम के व्यापार की चीन में आते हैं और भारी मुनाफा कमाते हैं चीन के संपत्ती का इस बरवर ब्यापारी अपने हिद्वन कर रहे हैं इसका मतलब है कि इन बरबर ब्यापारियों को द्वारा कमाया गया धन बास्तों में चीन की संपत्ति है इन लोगों को इस बात का कोई अधिकार नहीं है कि इस ब्यापार्ज की बदले बेचीन की जंदा को ये खतनाक नसीली दवात खिलाने मैं पूचना चाहता हूँ कि आपकी नतिकता कहा चलीगे मैंने सुना हैं कि इंग्लेड में अफ्यम के सेवन पर सकत रोक है इसका कारण यह है कि आपका अधिस अफ्यम के खतरों को समझता है यदि आप अपने देश का नुपसान नहीं करना चाहते हैं तो दूसरे देशों का नुक्सान करने है का आप भी आपको कोई अधिकार नहीं है भला चीन इस बला का सिकार क्यों है यह आपका लिया गए सुयू तिंग और जॉन फियर बेंक चाइनीज रिस्पॉंस टू दाव बेश्ट उननीस सो चम्मल के पद से ठीक है बूरा पहरा ग्राव इस तरह यह हुगा कि जहां इंगलेंड में चीन से आयर की गई चाय लोगों की जमान पर चड़ लेगी वहीं चीन की जन्ता अपीम की लग का सिकार होने लगी यह लग समाज की सभी वर्गों दुकानदार सरकारी करमचारी सेना के लोग वह चवर्ग वह बिकारीयों में फैल भीती आपने देखा होगा कई ही मा अपने बच्चों को भी अखीम खिलाती थी कि वह सो जाए यानि की उन्हें परिसान ना करें और वह अपना काम कर सकें यह गरीमी में अधिकतर बार होता था क्योंकि उनके पास उस बच्चे को देने के लिए कुंछ पोसण होता नहीं था तो वह इसी का सेवन करवा दिते थी इससे क्या होता था कि बच्ची का सेवन कर रहे हैं केंटन में रहने वाले एक अंग्रेग डॉक्टर के मुताबिक लगवर एक करोड बीस लाख लोग अफीम की लग्की आधी हो चुपे हैं एक तरह जहां चीन अफीम अफीमचीयों का देश बन गया वहीं इंगलेंड का चार ब्यापारी दिनों दिन प्रक अपने यह जो सोना चांदी था उससे देने की जरूर्वत नहीं बढ़ती यहीं से वह मुनाफा कमाते थे यहीं से चाई ऒरीद कर अपने तेस बैशती थी फिर आपका अंग्रेज ब्यापारी अफीम कहां से प्राप्त करते थे अफीम के ब्यापार में भारतिय किसानों की भूमिका यहीं से सुरू हुईती है बंगाल विजय के बाद अंग्रेजों ने अपने कपचे की जमी पर अफीम की कहती सुरू की जैसे जैसे चेन में अफिम का बाजार बढ़ता गया, बैसे बैसे बंगाल के बंदरगाहों से अफिम का निरयात बढ़ने लगा, बताया था ना कि मांग और पूर्थी दो फेक्टर होते हैं किसी वस्तों के, यानि कि मांग बढ़ेगी तो उसका उतबादन बढ़ाना मन की अगर बात करें तो मन भार की माप होती है, एक मन में आपके 40 किलो होती है, एक सेर में 1 किलो में, ग्राम से कुछ कम होता है, लगवग आपका 40 किलो होता है, एक मन ठीक है, तिर्फ चार वर्सों के बीतर या मात्रा 3 गुना बढ़ गी, 100 वर्स बाद अर्था, 1870 तक आत 50,000 पेटी अफीम का निर्याद करने लगी थी समय, दिनों दिन बढ़ते ब्यापार को कायम रखने के लिए, अफीम की मान को बढ़ाना आवस्क था, लेकिन यह काम आसान नहीं था, आकिर किसानों को अफीम की खेती के लिए कैसे तियार किया जा सकता था, किसान अफीम के बोने के लिए तियार नहीं थी, इसके कई कारण थी, सबसे पहले किसानों को अफीम की खेती सबसे उरबर जमीन पर करनी पड़ती थी, यानि कि जो सबसे अच्छी पूनी ही गुगा करती थी, उसी पर ये खेती अफीम की खेती होती थी, खास तोर पर ऐसी जमीन पर जो ग जमीन का इस्तिमाल करना पड़ रहा था खराब जमीन में डालों का उतपादन ना के बल अनिश्चित रहता था बलकि उसकी पैदाबार भी काफी कम रहती थी दूसरी बहुत सारी किसानों के पास जमीन थी ही नहीं अफीम की खेती के लिए ऐसे किसानों को भूस्वामी को लगान देना पड़ता था बेन भूम स्वामियों से बठाई पर लीके जमीन पर अफीम होगाते थी गाओं के पास की जमीन की लगान दर बहुत उची रहती थी अफीम बौने के बाद किसान दूसरी मसलों पर धियान नहीं देपाते थे। अंत में सरकार अफीम बौने के बदले किसानों को बहुत कम दान देती थी। किसानों के लिए सरकारी मूल पर अफीम पैदा करना घार्टे का सबाव होताता है। यानि कि जब आपको फायदा ना हो तो आप वो खेती किस लिए करेंगे तो यही समझ जाती है तो आपका किसानों को अफिम की खेती के लिए कैसे मनाएगे आखे किसानों को अफिम की केती करने के लिए अग्यम रकम दी जाती थी यानि कि पहले ही रकम दी जाती थी बंगाल और बिहार की गरामीट चित्रों में गरीब किसानों की एक बड़ी जमात हैसी थी जो हर समय आर्थिक संटकट में घिरी रहती थी बुस्वामी का कर चुकाने या अपने लिए भोजयान और वस्त का प्रवंदर करना उनके लिए हमेशा मुस्किल रहता था 1870 के बाद गाओं के मुकिया इन केसानों को अफिम पैदा करने के लिए अग्यम रकम पेश करने लगे और क्या हुआ करता था कि ये मुकिया अंग्रेजों से मिले रहती थे आपकी रेड की सुग्धा इन केसानों के लिए बड़ी राहत बन गई कराई रेड की सुग्धा के चलते किसान ना किवल अपनी ततकालिक जरूरतों को पूरा करबाते थे बलकि पहले से लिए करज को भी अदा करने की हालत में आ जाते थे लेकिन इस रेड विवस्था की कार साथ एक खराब बात या जुड़ी हुई थी कि रेड लेते ही किसान गाओं के पिदान वो सरकार के बदुगा हो जाते थे अगर आप किसी से रेड लेंगे तो आप तो वही करेंगे ना जो वो बोलेगा सामने वाला तो यही हाल किसानों का हुआ करता थे हमारे इन किसानों तक यह रखम अफीम के सरकारी एजन्टों के जरीए पहुंचती थी यह ऐजन्ट गाओं के पिधान को अग्जिम रखम देधि थे और गाओं का पिधान इन किसानों को एक बार रेड लेने के बाद किसान अफीम बोने से मोकर नहीं सकते थे इस विववस्था के तहर किसानों के एक निश्चित छेटफल में अफीम बोनी पड़ती थी फसल अफीम के एजन्टों द्वारा काटी जाती थी एक बार फसल वोने के बाद उस पर किसान का कोई अधिकार नहीं रह जाता था वैस इस जमीर पर कोई दूस्टी फसल भी नहीं हुआ सकता था इसे उस फसल को कहीं और बेंच्टें की आजादी भी नहीं थी साथ ही फसल की दाव एजन्टों द्वारा तै किया जाते थे ए दाव हमेशा ही बहुत कम होते थे एस्थिती आप ग्रामीट छित में देख सकते थे जो साहूपकार हुआ करते थे तो खिसान उनसे रड़ लिया करते थे उसके बात क्या हुआ करता था कि फसल उनी को बैचनी पड़ती थे आपका जो भी अनाजी होता था उनसे साहूपकार खरीटते थे और सभाविक सी बात है कि वह बहुत कम रेट खरीटते थे अगर बाजार में आपका अन्य जगे 20 का विगराए तो वह 10-12-15 का लेती थे कि लो ठीकर समझ सकते हैं जहां तक अपीम की खेती से होने वाली कम आये का सवाल है तो अपीम के दाम बढ़ाने से दूर की जासिती थे लेकिन इस मामले में सरकार का रवय या सखारादमत नहीं था वह एकपद इस बात की पक्ष में थी कि अपीम का उतादन कम से कम लागत पर किया ला है और कलकत्ता के अपीम एजेंटों को एपीम उंचे दाम पर मेंची जाए कलकत्ता इस ते एजेंट इस अपीम को चीन बेजने की विवस्ता करते थे अपीम के इस क्रय और विक्रय तांतर सरकार के खातों में जाता था दूसरे सब्दों में यही सरकार का अग्यम्त पेशगी लेने से इंकार करने लगती। बनारश के अस충 चित में अभीम पैता हुदा करने वाले किसानों शde nات अकर इसकी खेते ही बंद कर दी। इसके बदलने उन्होंने गन्य और आलू की केती अपना लेती। बहुत सारी किसानों अपनी पसलों को गुमंत्यू ब्याबारियों को बैंट डाला था यह ब्याबारी किसानों को बहतर दान देती है यहां आपका point है सिवी दिख लीजिए 1833 में इलावाद के सहाए एक अपहीम एजेंट ने लिखा बोर्ड मानता है कि किसान अपहीम पैदा नहीं करना चाहिए पिछले दो बरसों के दोरान मैं जमुना के दच्छडी जिलों में रहने वाली किसानों के संपरक में रहा हूँ मैंने यह बात महसूस की है कि यहां के सभी किसान इस बेवस्था से ना राज है वेसे कती पसंद नहीं करते हैं इस मामले में मैंने कई जगे बढ़ताल किये और मेना मेरा अनुभा है कि अफ्हेम की खेती को किसान अभी साफ मानते हैं बे अपिम की केती अपनी मर्जे से नहीं बलकि डंडे के जोड़ पर कलते हैं। या केती कलेक्टर के आदेश्ट कित है शुरूप की गई थी। लोग बाग बताते हैं कि उनके साथ चपरासी बत्तमीजी से पेश आते हैं। और उनसे गाली-गलज भी कलते हैं। किसानों की राइड अपिम की केती में उन्होंने नुकसान हुआ है। यह आपका लिया गया है बेनवाज चौधरी की पुस्तर ग्रोफ और कर्मिर्सियल अग्रिकल्चर इन बंगाल से। यह पूरा ही बाग था। 1773 तक बंगाल सरकार ने अफिम के वैपार पर अधीपत जमा लिया था। सरकार के अलावा कोई बाहरी वेक्ती यह बैबार नहीं कर सकता था। यानि कि इकादीकार हुआ करता था। आपने देखा हुआ कि जाकि 1813 में इकादीकार खतम होता है। और आपका चाय और चीन को छोड़कर उसके बाद आपका 1823 में जाकर पूरी तरह से इकादीकार कतम होता है कंपिनी का। 1820 के दसर में अंग्रेज सरकार ने पाया कि उनके चेत्र में अफिम का उत्पादन घठने लगा। जबकि गेरवेटिस इलापों में अफिम की खेती खोग फलपूर रही थी। मदभारत और राजस्थान जैसे गेरवेटिस चेत्रों में अफिम का उत्पादन बदिस्तोर जारियत था। इन चेत्रों में इस्थानिय ब्यापारी किसानों को बेतर मूल देते थी। और 1820 के दसक में यह ब्यापारी ससक्त दल बल के साथ ब्यापार करते थी। अंग्रेजों की द्रिश्टी में यह ब्यापार अपयत था। बेसे तसकरी मानते थे। इस पर रोक लगाना चाहते थे। सरकार अफिम पर अपना अधिवत बनाय रखना चाहते थे। इसलिए उन्होंने रियासतों में देनाथ अपने एजेंटों को इन ब्यापारियों की अफीम जर्द करने और फसलों को नष्ट करने की आदिश दिए। जब तक अफीम का उत्पार्ण जारी रहा तब तक बैटे साइकार, किसानों और इस्तानिय व्यापारियों कि भी यह टकराव चलता है। लेकिन इसलिय हमें यह अर्थ नहीं निकालना चाहिए। जीए एक अलग अध्याय में बात करेंगी। यानी कि सीधा सा मतलब था कि उन्हें सीधा सा अपना मतलब निकाला था, अंग्रेज़ों को. फिर चाहे उसके पीछे किसानों की कोई भी दो दतासार क्यों न हो। इसमेंन इस्कर्स तरह क्या कहा जा सकता है? इस अध्याय में आपने पढ़ाने कि आधुनी काल में विस्त के बिविन गरामीड चित्रों में मत्पून परिवत्तन आये। इन बदलायों पर नजर डालती समय हम इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ये बदलाव हर जगे एक जैसे नहीं थे। गरामीड चित्र के सभी बर्वों में इन परिवर्पनों का प्रवाव एक समान नहीं था। इन बदलायों से कुछ बर्वों के कुलाव हुगा, कुछ को नुकसान हुगा। और आधुनी की करन का यह है इत्यास त्रिव बैभाव पून ही नहीं था। इसे के वल बुद्ध विद्धी और विकास की एक सांदर कहानी बन नहीं कहा दे सकता है। इस काल में लोगों को अपनी मोल जगय छोड़कर अजीवका की तलास में अन्निस्थानों का रोप करना पड़ा। यह काल गरीबी, पर्यावणिय संकट, सामाजिक विद्रो, उपनिवेसिक, निवेसी करन और गमन का काल भी था। हमें इन बदलायों के विभिन पक्षों को समन्ने का प्रयास करना चाहिए। क्योंकि आदोनिक विद्रों में खे दिया जन्ता, किसानों ने इस इस्तिती का मुकाबला अलग-अलग धंसी किया था। यह आप देख रहेंगे, उननीस भी सदी में अफिम की फैक्टरी को गाजीप रेल्वे स्टेशन ले जाती किसान है। कौने, किसान है आपके। तो यह आपका अध्याय था छटवा, किसान और कास्तिकार। यह आपके कुश्चन्स दिये गए हैं, ने देख सकती हैं। टेलीगराम आपकी सभी पीडियाप हैं। टेलीगराम पर डलीवी हैं। वहां से डाख यहाखा, डाउमलोड करके रखने हैं। ठीक है। साथवा चेप्टर हों का अंगला हमारा इतिहास और खेल के बारे में। के बारे में। ठीक है। नवस्काल दूस्तिमा। तो चली हम लोग बात कर रहे हैं। NCRT कच्छा नौवी की बादत और समकारी इंग्रिस्तर एक के नाम से यह आपकी वे बुक्स है। उसके अब लोग अभी तक आपके छे चेप्टर कतंग सुखे थी। लाट चटवा चप्टर देखा था हम लोग ने किसान और कास्त कार के बारे में। टिक। आज हम देखेंगे इतिहास और खेव किरकिट की कहानी। एक बात आप लोग हमेशा यादर किए। कि अगर आपके श्टेट पीसियर्ट प्रियाज सेविल सर्विस यानि EIS की तैयारी कर लोएं। तो आपको NCRT पढ़ना जरूए है। इसका दूसरा कोई देखेंग नहीं है आपके पास। इसलिए पूरा कर लिजे। क्योंकि आगर आपके पास दूसरा देखका होता है तो इंतजार करने का कोई और ले सकते थी आप या दित्जान कोई भी ले सकते थी। लेकिने यहां आपको एक ही ओप्सन है, वो है MCEIT, ठीक है तो इन्हें पढ़ लीदे समय रहते हुए, तो चलिए हम लोग बात करते हैं अब ध्यार के बारे में, बने रही है आप लोग बस समझ में सब कुछ आ जाएगा आपको, बस आपको बड़े ध्यार के साथ सुनना है, किरिकिट इंग्लेंड में 500 साल पहली अलग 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 नीमों के तहित खेला, खेले जा रहे एक गयन डंडों की खेलों से पैदा हुआ, बैट अंग्रेगी का एक पुरान सब्द है, जिसका सीधा अलत होता है डंडा या पर कुंदा, सत्तरहवी सदी में एक खेल के रूम में क्रिकिट की आम पहचान बन चुकी थी, वह एतना लोग पिरिये हो चुका था, कि रविबार को चर्च ना जाकर मैच केलने के लिए इसके दीवानों पर जुर्माना लगा जाता था, अठारेवी सदी के मदद तक बल्ली की वनावट होकी स्टिक की तरह नीचे से मुड़ी होती थी, इसकी सीधी सी पज़ब में ए थी कि वाल लोड़का कर अंडर आम फेकी जाती थी, और बैट के नीचे सिरे कभुमाव बल्लेवाज को गयन से संपर्व साथने में मदद करत यह आप देख रहे होंगे, आज मुदू सबसे पुराना बल्ला, इसके मुड़े हुई सिरे को देखें, जो होकी स्टिक जैसा आपको दिखाई देता है, और आज तब आप देखते हैं कितने दीवाने हैं इसके के किर्किट के, इंग्लेंड के गाउं से उठकर यह खेल, कैसे और बड़ी सहरों कि विसाल स्टेडियम में खेला जाने वाला आदमी खेल बन गया, या इतिहास का एक दिंचर भी सहर, क्योंकि इतिहास का एक इस्तिमाल तो यही है कि वह हमें बरत्मान के बनने की कहानी बताए, खेल हमारी मुझूद्धा जिन्दगी का एक एहम हिसा है, इसके जरिये हम अपना मनुरंजन करते हैं, एक दूसरे से खोड़ लेते हैं, खुद को फिट भी रखते हैं, और अपनी सामाजी तरफदारी भी बैक्त करते हैं, अगर आज के दिन लाकों करोनों हिंदोस्तानी, सब कुछ चाड़कर भारतिय टेम को टेश्ट या फिर एक दिवसी मैच खिलते हैं, देखने में जुट जाते हैं, तो यहां जानना जरूरी लगता है हमें, कि दस्षडपूर में इंग्लेंड में खुजा गया, या गैंदरंडे का खेल आखिर भारतिय और महादीप का जुनून कैस क्योंकि एक और जहां ओपनेवेस बात, भाराष्ट बात की बड़ी कहानी इससे जुड़ी है, तो दूसरी ओर धरम बज्याती की राजनीती से भी ने भी एक हत तक इसका सुरूम गड़ा है, आप समझ सकते हैं, कि जहां से मुझे लगता है यह सुरूम हुआ, उहां इतनी दिलचस्वी नहीं है इसमें, एंग्लेंड वे, लेकिन अपने भालतिये में देखिए, कि एक दिवसीय खिला जाते हैं, उसके बाद आपकी वन दे, एक दिवसीय होई, पर टी-टी-टी, फिर विस्व कब, और जब यह विस्व कब होता है, तो उस सफ़ाई तो मुझे वेकार टैंक खराब करने के अंजरीया है, तो अब जो भी हो सकता है, लेकिन नहीं किला जाता है, अभी चर्चा चल गई है लेकिन उसे सामिट करने की, किर्किट के सित्यास में पहले हम एंग्लेंड में इसके विकास को देखेंगे, और उस समय पिछले सारीरी की चुस्ती और पिसीक्षण की संस्किती का भी जाजा लेंगे, तब हम भारत करो करते हुए किर्किट को यां अपनाय जाने से लेकर इसमें हुए आदमनीक बदलाओ तक की चर्चा करेंगे, हारेड खंड हम देखेंगे, इकेल का तियास किस तरह सामाजी की तियास थी, नथा गुथा लॉट्स, इंग्लेंड किर्किट मेंदान का द्वारा बनाएगा चित, यह आपका 18 से 21 में बनाए गया था, देख रहे हैं आप तो, इसी तरह अत्यवाज आशकल आप देख देखते हैं इंग्लेंड में खेल के रूम में किर्किट का इतियास थी, विकास कैसे हुए उसे देख लिए 18 वी 19 सदी के इंग्लेंड के सामाजी को राजने तिक, इतियास ने किर्किट को उसका अनौखा स्वरोग पिदान किया क्योंकि यह किर्किट का सुरुवाती दौर था, मिसाल के तौर पर यह सरफ टेस्ट किर्किट का ही अजूबा है खेल पात दिन तक लगाता चले और कोई नतीजा ना निकले किसी भी अन आधुनिक खेल के तम होने में इसके इससे आधा बक्त भी नहीं लगता है फोटवाल मैच करीब डेड़ गंटे चलता है ग्यानदबा बल्ले से खेले जाने वाले बैसबॉल जैसे आधुनिक जबाने के लिहाज से अपिक्छा के लंबिस खेल भी उतने समय में नौ पारियां हो जाती है जितने में आपके क्रिकेट के लगू संसकन यानि की एक देबस ही है मैच की एक पारी हो पाती है समझ रहे हैं मतलब एक पारी जितनी खेली जाती है क्रिकेट की जितने समय में उतने में आपके तही खेल खतम हो जाते हैं पूरी तह से मतलब इतना टाइम लगता है इसमें किरकेट एक की एक और दिल चस्व खास्तियत है कि पिच की लंबाई तो तेह 22 गज होती है पर मैदान का कार पिकार एक सा नहीं होता है हौकी फुटवाल जैसे दूसरी टीम खेलों में मैदान के आयाम तेह होते हैं किरकेट में नहीं एडी लेड ओवल की तरह मैदान अंडाकार हो सकता है तो चैनली में चैपोक की तरह लगबाग गोल भी हो सकता है मैलवन के ग्राउंड में चैका होने के लिए गैंद को काफी दूरी तै करनी पड़ती है जबकि दिल्डीर में के फ्रोज साहे कोडला में थोड़े प्रियास में ही गैंदाकी सीवा पार कर जाती है यानि के कहीं के ग्राउंड बड़े हैं कहीं के छोटे हैं इसका सीधा सा मतलब है कहीं चक्का की दूरी दूर रहती है चक्का जाने कि कहीं पास चौका में भी ऐसा ही रहता हुआ इन दोनों अजूभों के पीचे इतिहासिक कारण है काईदा कानूं से बनने बाले के खेलों में किर्किट का रंबर अबबल था यानि सौकर बहुकी जैसे बाकी खेलों के मकावले में किर्किट ने सबसे पहले अपने लिए नियम बनाये और बरदिया भी अपनाये आप लोग देखते हैं भारत की बड़ी अलग, इंगलेंड की अलग, आपके पाकिस्तानों की अलग होती हैं, उसी की बात की जारी है, किरकेट के कान पहले पहल 1744 में लेखे गए, उनकी मताबिक हाजी शरीफों मैंसे दोनों प्रेंसिपल, कप्तान, दो आएंपायर चुनें जने किसी भी विवाद को निप्टाने का अंतिम अधिकार होगा, यानि कि अगर नो वॉल नहीं मान रहा है, कोई चौका नहीं मान रहा है, इस तरह कि जोगी विववाद रहते थे, एंपायर ही निप्टाने का काम किया करते थे, इन्हें ही अधिकार होगा करता था, इस ट में रोबा आकार का कोई पावंदी नहीं थी इस समय ऐसा लगता है कि 40 नौच यानि की रन का स्कोर काफी बड़ा होता था साथ इसलिए गैंदबाद तेजी से बन्दिवाच की डंगे पैडर रहे पिंडलियों पर गैंद थेखते थी दुनिया का पहला किर्किट क्लब हैमिल्डन में 1760 के दर्सट में बना और मेरी लिवॉन किर्किट क्लब एम सीसी की इस थापना 1787 में इस तरह के पॉइंट भी आप लोगे याद रखा करिएगा क्योंकि इंटर्वी में कई बार पूंच लेता है ठीक है यह आप देख रहे ह साल ही एम सीसी ने गिर्किट के नेमों में सुधार किये और उनका अभीभावक बन बैठा एम सीसी के सुधारों से खेल के रंग रंग में डेव सारी परिवर्तन हुए जैने अठारवी सदी के दूसरे हिस्ते में लागू किया गया आपका हुए 1760 के दसक में जमीन पर लुड़का आने की जगे गयन को हवा में लहरा कर आंगे पटकने का चलन हो गया इससे गयन बाद को गयन की लंबाई का विकल्प तो मिला ही वे अब हवा में चक्मा भी दे सकते थे और पहले से कहीं तेज गयन फेक भी सकते थे इस पे स्पिंड और सेंग के लिए नए दर्वाजे खुले जवाब में बल्लेवाजियों को अपनी टाइमिंग बस सौट चैन का परमाहरत रत हांसिल करनी थी एक नतीजा तो फोरण यह हुआ कि मुड़े हुए बल्ले की जगे सीधे बल्ले ने ले दी इन सबकी बज़े से हुनर बद्तकनी मंत्कूर हो गए जबकि ओबर खाबर मैदान या फिर सुद्ध दागत की गूंचा कम हो गए गैन का बजन अब साड़े पास से पौने च्छे औंस तक हो गया बल्ले की चोड़ाई चार इंच कर दी गए यह तब हुआ जब एक बल्ले बाज ने पनी पूरी पारी क्रिकिट इतने चोड़े बल्ले से खिले खिल डाली पहला लीग बिपोर बिकिट पगबादा नियम सत्रेसो चोड़र में पिकासित आपका हुआ लगबग उसी समय तीसरे इस्टाम का चलन भी आपका हुआ सत्रेसो असी तक बड़े मैचों की अब्दी तीन दिन की यह हो गई थी और इसी साल छे सीवन बाली क्रिकिट बॉल भी अस्तित में आपकी आज चुपी थी यह आप देख रहे हैं कुछ आपको दिख दिखी नहीं रहा हुआ यह MCC द्वारा निर्धारे तौर संसुदिथ होने बाले क्रिकिट नेमों को इस रूम में नेमित रूप से पिकासित किया जाता था बल्लेवाजी के नेमों को भी उप्चारिक रूप से टाई किया जाता समय उन्नीस भी सदी में डेर सारे बदला हुए इसमें वाइड बॉल का धियम लागुए वाइड गेंद का सटीक व्यास्ताय किया गया है चोड से बचाने के लिए पैड और दस्तानी जैसे हिपाज यती पुक्केण उपलंद हुए बाउंडी की शुरुवाद भी इसी समय जबकि पहले हर एक रन दोड़ कर लेना पड़ता था और सबसे एहम बात थी ओवर आम बॉनिंग कानूनी ठहराई गई पर 18 सदी में विकेट किर्केट पूरु उद्धोगे खेल रहा है जिसे परीपक होने के लिए उद्धोगे क्रांती यानि कि 19 सदी के दूसरे हिस्तिक करना पड़ा है अपने सखात इतिहास के चलते किर्केट में भूर बर्तमाद दौनों की विसेश्ता है आपकी सामय है यानि कुछ पुरानी ही है और कुछ इसमें नई भी जोड़ती गई है किर्केट की किरामीर जड़ों की कुष्टी टेस्ट मैच की यवदी से भी हो जात यह आपका 10 ओबर, 50 ओबर, 20 ओबर इस तरह का कोई सिस्टम नहीं था इस समय यानि कि आपको एक पूरी टीम को आउट करना पड़ता था फिर चाहिए उसमें 10 दिन लग जाया कि 2 दिन लगना फिर एक तिन लग तर वो दूसरी टीम को आउट करेगी इस तरह का सिस्टम चन मिंटे, दिहाडी या पर हफ्ते के इसाब से काम के पैसे मिलते हैं फोडवाल या होकी जैसे खेलों की सहता है और दोगिक किरांती के बाद बनी लिया आजा उनकी कट्वोर समय सिमाएं और दोगिक सहरी जिंदगी की रूटीन को दिहान में रख कर बनाएंगे जापके सहता, इसपर्ट रूप से निर्दार नेमों और कानूनों को उप्चारिक रूप से सूची बते यानि कि सूच बद्ध कर देना क्या कहलाता है सहता आगे हैं उसी तरह किर्किट में मैदान के आकार का इस पष्ट होना उसकी ग्रामीर तुरुवात का सबूत है किर्किट मूलता है गाउं में कॉमंस में खिल खिला जाता था कॉमंस ऐसे सारवजनिक और खोले मैदान थी जिन पर पूरे संगदाय का साज़ा हुआ करता था कॉमंस का अगार हर एक गाउंस में अलग-अलग होता था इसलिए ना तो बाउंटरी तैती और ना ही चौके जब गैंद बीड में गुष जाती तो लोग छेत रख्चग या घिल्डर के लिए राच्ता बना देते ताकि वहाकर गैंद मापस ले जाए जब सीमा रेखा किर्किट की नेमा मली कहिस्सा बनी तब भी कि बिर्किट शेव उसकी दूरी तै नहीं किगे नेम सर्फ यह कहता है कि आएमपायर दोनों कप्तानों से सलाय करके खेल के इलागे की सीमा तै करेगा अब आपके लिए उगना ही दूरी पड़ेगा उसके लिए उस टीम के लिए भी दूरी पड़ेगा तो इसमें कोई लड़ाई जगने का काम भी नहीं है विरोद का क्यो तो पता चलता है कि वक्त के साथ बदलने के भाचूत क्रिकेट अपनी ग्रामीट एंगलेंड की जड़ों के पिती बफादा रहा है क्रिकेट के सबसे जरूरी उपकान प्रक्किती में अपलब्द पूरो उद्धोगिक सामत्री से बने यानि कि बल्ला इस्टम्प और गिल इसकेटी सामत्री अलवगतता बबत्त के साथ बनली है वेल्सकाट एक बनारे में इसे लकडी की एक साबूत तुक्डए से बना जाता था लेकिन अपस में दो हिससे होते हैं बलेड और फटता जो बिलो नामक पेड से बनता है बेद नामक पेड से और हत्ता जो बैंत से बनता है आकर बैंत तब जाकर उखलब्द हुई जब इरोपिया उपने विश्कारों बाद कम्पिनियों ने खुद को एसिया में जमाए गोल्प और टैनिस के विपरीद किरकेट ने पिलास्टिक फाइबर सीसा या फिर दातू जैसी उद्दोगेक या किंतिम सामगरी के इस्तेमाल कुछ सरे से नकारा है जब ऑस्टेलियाई क्रिकेटर डैनिस लेली ने एल्यूमिनियम के बल्ले से खेलने की कौशिश की तो आंपायर ने उसे अवैर करा दिया दूसरी और हेपाज़ती समान साथ समान परतक्नी की बदलाओ का सीधा असर बढ़ा बलके नाइट रवड की कोश के बाद पैड पहिंने का रिवाज 1848 में चले जल्दी ही आपके दस्ताने भी बने और धातू सैंथेटिक बाहलकी समगरी से बने हेलवेट के बिना तो आदुनी किर्किट की कलपना ही कलपना भी संभू नहीं कि आपने देखा हुए हैं कितने और रांडर आचुके हैं कितनी खत्रनाख गैन फिकने वाली आचुके हैं तो समझ सकते हैं क्या हालत हो सकती हैं इस चित को आप देख रहे होगे किर्किट लौर्ड ग्राउंड इस पोस्टर में लौर्स में 1849 में होने बाले एक मैच का एलान किया गया जाए है पोस्टर में सौफिया और पैसेवर खिलाडियों को जेंटलमेन और पिलेयर्स कहे कर सम्भूदित किया गया उननीस भी सदापदी में होने बाले मैचों के बिढ़्यापन रंगमंच के पोस्टरों जैसे लगते थे उनसे इस खेल के नाटके सुरूप का पता चलता था आपका इसे देख रहे हैं आप लोग महार बल्लेमाज WC WG Grace बल्लेबाजी के लिए आते हुए लॉर्स अठारे सो पंचानवे की बाते हैं वोई पिलेयर्स के खिलाब जेंडलमेंट के लिए खिलते थे अब चलते हैं लोग किर्केट और विक्टोरियाई इंग्लेंड की बाते हैं इंग्लेंड में किर्केट के आएजन पर अंग्रेजी समाज की साफ चाफ साफ हैं अमीरों को जो मजे के लिए किर्केट खिलते थे सौकिया खिलाडी कहा गया और अपनी रोजी रोटी के लिए खिलने वाले गरीबूं को बेसेबर यानी कि प्रोफेस्टनल कहा गया दूसरे खेल में अमीरों को लोबा सकने लायक पैसा भी नहीं था। पेसे बर खिलाडियों का महनताना बजीफा चंदे या फिर गेट पर इखटा किये के पैसों से ही दिया ज़ता था। मौसमी होने के कारण खेल से सालवर का रोजगा तो नहीं मिल सकता था। जाड़े के महिनों यानि की आउप सीजन में जांदतर पेसे बर खिलाड़ी ख़दानों में काम करते थे या फिर कहीं और मर्तूरी किया करते थे। चंदा क्या होता है। किसी खास उद्धेश जैसे करिकट के लिए एकटा की जाने वाली रास्तिया मतलब आपकी चंदा पहलाती है। आप देखती हूँगे। निससे भी किसी काम के लिए चंदा एकटा किया जाता है। जाहें आप लोग कोई धार्मिक काम कर रहे हों या सामाजी किसके लिए भी चंदा एकटा होता रहता है ठीक हो वाई है सौकीनों की सामाजी क्सेश्क्तित्ता किर्कित भी परंपरा का हिस्सा बन गई सौकीनों को जहां जेंटलमेन के उपादी दी गई वहीं पेसेवरों को खिलाडी यानि कि प्लेस के अधना सानाम मिला थे मैदान में घुषने के लिए उनके प्रवेस्टवार भी अलग-अलग थे सौकीन जहां बल्लिवाज सुगा करते थे वहीं खेल में असली मसकत और उज्जा वाले काम जैसे तेज गयंदबाजी खिलाडियों के खिलाडियों के हिस्स्तियात थे किर्किट में संदेह का लाप यानि कि benefit of doubt हम इसे बल्लिवाज को क्यों मिलता है उसकी एक बज़य यह भी थी किर्किट बल्लिवाज का ही खिल इसलिए बना क्योंकि नियम बनाते समय बल्लिवाज जी करने वाले gentleman कुटतह तरजीह दी गई कि संकिया किलाडियों की सामाजी दिफ्टा का ही नतीजा था कि टीम का कप्तान पारंप्रिक तो बल्लिवाज ही होता था इसलिए नहीं कि बल्लिवाज कुदर्ती तोर पर बेहतर कप्तान होते थे बल्कि इसलिए कि बल्लिवाज तो आम तोर पर gentleman ही होते थे चाहे किलब की टीम हो या फिर राष्टी टीम, कफ्तान तो सौपिया खिलाडी ही होता था, 1930 के दसक में जा कर पहली बार अंग्रेजी टीम की, कफ्तानी किसी पेशवर खिलाडी, यानि की योक, योक, सायर के बल्ली बार, लेन, हटनने की, यानि की सीज़ें सा मतलब था कि आप देखते हैं कि जो बड़े सामाजी क्रिस्तिती में जो बड़े लोग होते हैं, या फिर आप्ष्टी क्रिस्तिती में बड़े लोग होते हैं, उन्हें तहजी दी जाती हैं, कहीं भी आप देखते हैं, गरीबों को हाँ, कोई तहजी नहीं दी जाती है, इस तरह की, तो यहां भी वही सम एक सभलता का राज, उसके पबलिक इस्कूल के बच्चों को सिखाए गए मूल्लेव में था, अंग्रेजी आवासिये विद्यालाय में अंग्रेज लड़कों को साही इलेंड के तीन अहम सस्थानों, सेना, पिसासनिक सिवा, बश्चर्च में कारियर के लिए पिसीक्षित कि आजाता था, उननीसवी सदी की सुर्वात तक टॉमस अर्नार्ड जो आपके मसूर रगभी स्कूल के हेडमास्टर होने के साथ, आधुनीक पबलिक स्कूल पेणाली के पेड़ेता भी थे, रगभी बाग किर्केट जैसे खेलों को महज मैदानी खेल नहीं मालते थे, बल्क इनी गुड़ों पर तो बितानी समराज को बनाने और चलाने का दारोंदार था, बैक्टोरियाई समराज निर्माता, दूसरे देशों को जीतना निस्वाल समास्रीवा मालते थे, क्योंकि उनसे हारने के बाद ही, तो पिछडे समाज बितानी कानून बहपश्चमी ज्यान क के संबक में आकर सब्बता का सबक सीख सकते थे, क्रिकिट ने अभिजात अंग्रेज्यों कि इस आत्म सभी को पुष्ट करने में मदद की, ऐसा संखिया खेल को बात और आदर स्पेस करके हुआ, यानि खेल जहाँ फायदे या जीत के लिए ना होकर, सिर्फ खेलने और खेला जाता हुआ, इसे आप लोग एक समय ऐसा समझ सकते हैं, कि एक तरह बात देखते हैं कि कोई काम, इसलिए महनद करता है कि उसे पैसे की दिरूरत है, मजदूरी के लिए, कई लोग ऐसे भी होते हैं, जो इसलिए महनद करते हैं, कि उनका सरीर थड़ा होष्ट बना रह सच्ची बाद तो यह है, कि नैपोलियन के खलाब लडाई इसलिए हो जीती, जा सकी, कि स्कॉटलेंड वा बैल्स के लोग उद्ध्यों, लंका सायरक भी मिलों, बस सिटी ओप लंदन के वित्तिय घरानों से बर्ग को सही गुमला, इंगलेंड के व्यापार उद्ध्यों को आगे होने की चलते बेटन विस्ट की सबसे बड़ी तागत बन गया था, लेकिन अंग्रेज सासक बढ़ को यही खयाल अच्छा लगता था, कि दुनिया में वो उनकी सिर्ष्टा के पीचे आवासिय विद्ध्यालेयों में बढ़कर त्यार हुए और सरीपों का खेल के क्र क्रिकिट खेलने वाली युवाबर्ण का चरित की है, इसे देख रहे हैं आप लों इस जित को, इस लॉट्स पर इटन और हेरो नामक मसूर पबलिक स्कूल के बीच का क्रिकट का में चान है, यह खेल तो सब जगे एक जैसा लगता है, लेकिन उसमें देखने के लिए कुछ बल यह सामाजी चरित साथ दिखाई देता है, इल इस्टेडेट लंदन यूज यह आपका 20 जुलाई 1872 से लिया गया है, समाज सकते हैं, यानि कि सामाजी भेदभाव हर यगे ब्यात था, यहां आपके कुछ पॉइंट हैं, इसे भी देख ली थे, टॉमस ह्यूज, 18 1892 से 1896 इनका जीवन काल रहते हैं, इनों ने उस समय रगभी स्कूल में पढ़ाई की थी, जिस समय थॉमस अर्णार्ड वहां की पिद्धाना चालते, अपने स्कूली अनवाओं के आधार परों ने एक पंद्यास लिखा, जिसका सीख था, टॉम ब्राउंस, इस्कूल इसाईय की प्रसाद में मदद भी मिली, इसाई धरम इस तहरा का मानना था कि स्वस्त नागरेक को इसाई अधर साओं खेलों के जरिये ढाला जाना चालिए, इस पुछ तक में टॉम ब्राउंड घर की याद में कोई रहने वाले और मुर्जाय से लड़के की जगे एक कद् और मर्दान अविध्यारती बन जाता है, उसे नायकों जैसी ख्याती मिलती है, और सारीरिक साथ, खिलाडीपन, वफादारी और देशवक्ती की बहवना के लिए सब उसकी चर्चा करते हैं, यह रूपांतर उस पबलिक स्कूल के अनुसासन और खेल संस्किती से पैदा हु करती है, और क्या सालीन खेले है, है है की, है की नहीं, लेकिन यह सरफ खेल नहीं है, टॉमस ने का, बिल्कूर आर्टन ने का, बैटिस जवानों से लेकर बूरों का, जनमसिद्ध अधिकार जैसे की बंदी, पित्यक्षी करन, और विक्किरिया सम्मत नयाय हर बैटिस का में अनुसासन और पारसपरिक निर्वर्ता की, जो सीख मिलती है, वह हैं मोड है, मार्टन ने करना जारी रखा, मुझे लगता है कि इस खेल कोई इतना ही निस्वारती होना चाहिए, यहां बैक्ती 11 में बिल जाता है, वह इसलिए नहीं खेलता कि वह जीते, बल्कि उसकी टीम जीते, यह बिल्कुल सही है कि टॉमस ने का, और इसलिए पुटवाल और किकिट पुराने परमपरी खेलों के मुकाबले जानदा लोग पर दिया है, क्योंकि बाकी खेलों में इंसान अपनी जीत के लिए खेलता है, ना कि अपने पक्च की जीत के लिए, फिर एकादस के कप्तान को क्या कहने, मास्टर ने का, हमारी स्कूल, स्कूली दुनिया में कैसी गर्म्या इस पत्पत की, इसलिए भुनर भी चाहिए, बधिता हो सकती भी, और ना जाने कितने सारे और वो, टॉमस ह्यूज, टॉम ब्राउंस स्कूल डेश से उद्धर, यानी की लिए आ यह पूरा प्राविया, ठीक है, अब चलते हैं हम लोग आमे, एच्चित आप देख रहे हैं, औरतों के लिए क्रिकेट नहीं बल्कि कोक्रेट होता था, औरतों के लिए कट्ठिन और पितीस पर्दी खेल अच्छा नहीं माने जाता था, इसमेश, कोक्रेट एक धीमी गति वाली सौम में खेल था, जैसे औरतों के लिए, खास्तोर से उच्चवरगी ये औरतों के लिए अच्छा माने जाता था, खेलाडियों के लंबे ग्राउन, गाउन, जालनों और टोपियों से उनकी खेलों के सरूप की जलक मिलती है, एल एक्टेट लंदन यूज, 22 नहीं था, लेकिन 1858 से 1906 तक, चैल टैनहेम नेडीज कॉलिज की पिधानाचार रही, डेरोथी बीले ने स्कूल की जाचाय को बताया था, कि लड़कों को करकेट आधी खेलने से, जो सारी रिग ब्याय मिलता है, उसके इस्थान पर लग्कियों के लिए पैदल चाल, वो एथलीन, ई-मेक्ट्रोने, पिले अप, पिले अप, एंड पिले दा गैम, इस्पोर्ट एट दा लेट, विक्टोरियन गल्स पब्लिक स्कूल से लिया रहे हैं, अठारे सु नब्बे की दसक तक, पहुंचते पहुंचते, इस्कूल को खेल के मैदान आधी मिलने लगे, और खेल की उम्मीर अब भी नहीं की जाते थी, डोरोती, बेले, ने 1893 से 1894 में, इस्कूल पजचत को बताया, कि मैं मानती हूं कि लड़कियों को, अपने सरीर पर जरूर से जाना जोर नहीं दाना चाहिए, नहीं उन्हें एथलेटिक, इती द्वेंदिता में डूप जाना चा वो गर्व सास्थ आदी में दिल्चस्थी लेनी चाहिए, यह आपका कैथलीन ई मैक्रो ने पिले अप, पिले अप, पिले अप, एंड पिले दाग्यम से लिया गया है, एक बात आप लोग हमें से याद रखे, लेकिन आप किसी भी छित में आप देख सकते हैं, लड़किया पुटवाल जैसे टीम खेल, तो अंताराष्टी बन गए, पर किर्खिट ओप नवेसे खेल जी बना रहा, यानि कि यह उन्ही देशों तक सीमत रहा, जो कभी बेटे समराज की अंग थे, किर्खिट की पूर गुद्धोगी बिचित था, ये कारंट्स का निर्याद होना मु जेट इन दीज और केनिया, मैं किर्किट इसलिए लोग पुरिया खेल बन पाया, क्योंकि गोरे बसिंदों ने इसे अपनाया, या फिर यहां इस्थानी अभिजाद पर ने अपने ओपने वेस, निवेसिक मालिकों की आत्तों की नकल करने की कॉसिच की, जैसी की भारत में, आज समझ सकते हैं, इसका सीधा सा मतलब निकाल लीजिए आप लो, कि आप देखते हैं, आपके गर में कोई नौकर है, तो आप भी स्टाइल से रहेंगे, तो वो भी थोड़ा कॉफी करने लगया, समझ सकते हैं, उसी जैसी हैं, दूसरी की कॉफी करना, हाला कि वेट साही अफसर उपनिवेसे हुएं, या खेल लेकर जरूर आए, पर इसके पिसार के लिए खासतोर पर, बेश्ट इंडीज और हिंदोस्तान जैसे गैर गोरे उपनिवेसों में, उन्होंने साइधी कोई प्रयास किया, किर्कट खेलना यहां सामाजिक बंदसली, स्तेश्कता का पि वेस्ट इंडीज में पहला गैर गोरा किलब 19 सदी के अंत्वे बना, यहा भी सदक हलके रंग वाले मुलेटो समधाय के थे, इस तरह काली रंग की लोग समुद्री, बीचों पर शुनसान गलियों और पार्कों में बड़ी संख्या में किर्कट खेल दे थे, लेकिन किलब क पर 1930 के तरसक तक गोरी अभी जनों का इवर्चस बना रहा है, इस चित्त को आप लोग देख रहे हैं, ओपने वेसिक भारत के मैदान में दोपर बात टैनिस, यहा चितकार ने यह दरसानी का प्रियास किया है कि एक खेल मनुरण्यन और ब्यायम दोनों लिहास से उप्योग लिए था, औरद मर्द पितीस बदा के लिए नहीं बलकि मनुरण्यन के लिए साथ साथ खेल सकते थे, गिराफिक फरवरी यह आपका 1880 से लिया गया है, ठीक है, इचित देख रहे होगे आप लो, हिमाले की पिष्टभूमी में मौल मस्ती के लिए चलना खेला है, इस तस् को कहते हैं, इस चिते को देख रहे होगे आप लो, हिमाले के गाओं में लोग काम चलाओ अंदाज में क्रिकट खेल लाए, अठारे सो चौरानवे की बात है, चित दस्ट के विपरी यहां खिलाडी हाथ की बनी पिकटों और बल्लों से ही खेल लाए, उन्हें लकडी की समा नहीं होता था खरीदने के लिए, तो आपने कुछ से बनाया लगडी बात कर और विकट भी आपने कुछ से बनाया, और खेलने लग गए, बैस्ट इंडीच, मैं अभी जाद गुरों की विशिष्टा बादी, नेतियों के बाब जूत कहरी वियाई दूई समू में, जैसे नेताओं ने किरिकट में आत्मसमान और अंतरष्टी पितिष्टा की संभावना देखी, जब वेस्ट इंडीच ने 1950 के दसक में, इंग्लेड के खलाब अपनी पहली टेस्ट सिंखला जीती, तो राष्टी उत्सव मन आये गया, मानो वेस्ट इंडीच ने दिखातिय उसने बारत पर नापांच के अमेरिका में पहुंच गए, उसने एक बेस्ट इंडीच एक जगे की खुच की, उसे बेस्ट इंडीच नाम दे लिया गया, यानि कि भारती यह ही है, वो मानने के लिए तयार ही नहीं था कि यह भारत नहीं है, तो उसी नाम पर आप भी इसका नाम पर आप समाज रहेंगी, पहला किरिकिर बेस्ट इंडीच और इंग्लोंड के वीच विच खिला कैip, जिसे में आपका बेस्ट इंडीच नहीं जीत हासित कियुक्क। इस महान जीत में दो बिड़म मनाये थी, पहली बिजयी बेस्ट इंडीज की टीम का कपतान एक कोरा ही थी, याद रही कि 1960 में पहली वाल इसी आस्वेट फैंक बोरेल कुनितित समालने का मौका मिला, दूसरी बेस्ट इंडीज की टीम किसी एक देश की नहीं थी, बल्कि उसम में सुतंत देश बनी, मज़ेदार बात है कि करीवियाइचित की नुमायंदगी करने वाले बेस्ट इंडीज टीम, बेस्ट इंडीज एक तक इस तमाम आसफल प्रयासों का युक्मात अबताः, अबवाद है आपका, किर्किट के फैंच जानते हैं कि किर्किट खेंच दे इत्मूल देल्जस भी दिखा सकते हैं रनजी ड्रापि मैच जब देल्डी का मुंबरी से मुकाबला हो तो दर्सक की बखातारी इस पर निर्भर करती है कि वह किस सहर का है या फिर वह किसका साथ दिरा है जब भारत बनाम पाकिस्तान हो तो भोपाल या चैन्नी में टेलिवीजन पर मैच देटें देखते दर्सकों की संभावनाय राष्टी निष्टाओं से तह होती है लेकिन भारतिये पित्थम सेड़ी किर्किट के तुरुआती इत्यास में टीमों को बहुगलिक आगारों पर नहीं बाटा जाता था बल्कि यह जानना दिर्चस्प है कि 1932 के पहले किसी टीम को टेस्ट मैच में राष्टी नमायंदगी काधिकार नहीं मिला था तो टीम बनती कैसे थी और राष्टी और चेत्रिय टीमों की नहीं होने की सिद्धी में फैन अपनी तरफदारी कैसे तैय करते थे आईए देखें कि इत्यास के पास इस सवालों का जवाब क्या है देखें कि भारत में किर्किट कैसे पनपार और कौन सी बखादारियां वि इस पर से दिख लाडियों में से थेक हैं आपकी समझ रहें आप यह सट्टा भी इसमें बहुत कुछ खिला जाता है यानि कि एक जुगा का माध्य में बन चुका है आपका किर्किट सट्टा एक बहुत बड़ी सट्टे वाजी होती है अपने हैं किर्किट और नसल और धरम डॉमिनियन बैटे समराज के इंतरगत आने वाली सौसासी चित्ट को अप लोग डॉमिनियन कहते हैं आपने सुना होगा यह उस समय गांदी के समय डॉमिनियन स्टेटर्स की मांग की जाती थी तो यह हुए यह है उपने विसिक बहारत में किर्किट नसल और धरम के आधार गभारत में गवरत में अकर्कित का पहला सबूत हमें 1721 से मिला जो लेज जहांजीओं द्वारा केमबी में खेले गए मैस का पहला भारति क्लब कलकत्ता क्लब 792 में ना कव 1792 में पूरी एठारवी सदी में कर्केट भारत में बैटिस सैनिकों सैनिक बाद सिविल सर्वेंट द्वारा सिर्फ गोरिक किलबों बाद जिम खानों में खेला जाने वाला खेल रहा हैं इन कलवों की निजी चार दिवारियां की अंदर किटकिट खेलने में मजा तो था या अंग्रेजियों की भार के प्रवास के खत्रों बहुत मुश्किलों से राहत बाद पलायन का सामना भी था हिंदुस्तानियों में इस खेल के लिए जरूरी हुनर की कमी समझी जाती थी सबलोगें पड़े लेके नहीं तो आपको कभी अंदर मतलब अपने आपसे नीचा दिखाने के लिए कुछ भी करते रहते रहे आ पुम्चा पद नहीं दिया जाते था जा तहां कि आप में योगता नहीं समाज शकते हैं आज भी हम लोग अपनाते रहते हैं, दूसरे को जब नीचा दखाना होता है, तो हम भी अपनी हदयन लांगते रहते हैं, समझ रहे हैं, ये वही हाल है हिंदोंस्थानी क्रिकित यानी हिंदोंस्थान्यों द्वारा क्रिकित की शुरात कसा रे बंभई के जर तूस्तियों यानी फालकियों के चोटी से समधाय को जाता है ब्यापार की चलती सबसे पहले अंग dependency के समपक में आई और पश्चमी के थौने वाले पहले बार थी समधाय की रूखत पार्सी वने 1838 में पहले किर्केट किलब की स्थापना आपकी बंबई में की जिसका नाम था ओरियंटल किर्केट किलब याद रखना 1848 में पार्सी किलबों के प्रायोजक और वित्थ हो सकते टाटा वाडिया जैसे पार्सी व्योसाई किर्केट खेलने वाले गोरे प्रभुबर्ग ने उतसाही पार्सीयों की कोई मदद नहीं की उल्टे गोरों के बौंबे जिम कहना के लाउ पार्सी क्रिकेटरों के बीच पार्क के इस्तेमाल को लेकर एक जगडा भी हुआ पार्सियों ने सिकायद की कि Bombay Gymkhana की फोलो टीम के गोड़ों दोरा रोंदे जाने के अद मैदान क्रिकिट खेलने लायक नहीं रहे गया जब इस साफ हो गया कि कोपने वेसिक अधिकारी अपने देश बार्सियों का पक्ष ले रहें तो पार्सियों ने किर्किट खेलने के लिए अनगुद का जिमखाना बनाए पर पार्सियों बाद नसल बादी Bombay Gymkhana के वीच कि इस परदाकंद अच्छा हुआ पार्सियों की एक टीम ने Bombay Gymkhana को 1889 में हरा दिया यह भारती राष्टिय कॉंग्रेस की स्थाफना के 4 साल बाद गया था जैसा कि आप सभी को पता होगा कि राष्टिय कॉंग्रेस की स्थाफना होती है आपकी 1885 से और दिर्चस्प बात यह है कि इस संस्था के मूल नेताओं में एक थे आपके दादाभाई नौरो जी जो अपने बक्त के महालादी में था बुद्धी जी भी थे और यह पार्सी जी थी इस टीम को देख रहे है आप पार्सी की टीम है पहली बारती किर्केट टीम जिसने 1886 में एंगलेंड का दोरा किया था परामपर अगर किर्केट पोसाग के साथ पार्सी टोपी भी पहिंदे थे यह लोग कि पार्सी इमखाना किलब की स्थाफना ने एस जैसे एक नई परा डाल दी दूसरे भारतीयों में भी धरम के आधर पर किलब बनाने चालू कर दी हिंदु बा मुसल्वान दोनों की दोनों ही 1890 के दसक में हिंदु बाइसलाम जिम खाना की यह पैसे इकटे करते दिखाई देगी बैटी सोपने भी सिक भारत को राष्ट नहीं मांगते थे उ 19-वी सदी के रंत में कई हिंदुस्तानी संस्ताय बा अंदोलन जाती धरम के आधार पर भी बने क्योंकि उपनेवेसिक सरकार भी इन बटवारों को बढ़ावा देती थी समदायक संस्ता को बहरन मानता मिल जाती थी मिसाल के तोर पर इसलाम जमखाना द्वारा बंबई के समुद्री इलाके के पास बारी जमीन की अर्जी पर विचार करती हुए बॉंबी प्रिष्टी टैंस के गवणनर ने लिखा कि हम मानकर चलना चाहिए कि बहुत जल्द हमारे पास हिंदू किसी हिंदू जमखाना के लिए ऐसी ही अर्जी आई इन अर्जीयों के कुण नामजूर करने का कुई उपाय मेरे पास नही लेकिन मैं अर्दार्टी है था कि जमखाने की स्थापना के बाद आंगे के आपके दिनों को सुईकार नहीं करूँगा जोर हमारा इस पत्र से जाहरे की उपनेविसिक अपसर हर एक धार्मिक संदाय को अलग राख्टी है ता मानते थे या विसाप है कि धार्मिक पितिन्य संदित्र के नाम पर सुईकिती की गुंजायस जैदा थी समय जिम खाना क्रिकट की इतिहास ने पित्थम सेड़ी के क्रिकट को संपदाय एक तर बनसली आधार पर अंगटित करने की लिवाट टाली कोपने वेसिक हिंदोस्तान में सबसे मस्गूर के किट टूनामेंट खिलने वाली टीम टीमें छित के आधार पर नहीं बनती थी जैसा कि आजकिल रड़ी ट्रॉपी में और वलकी धार में एक संदाय की बनती थी आप समझ सकते हैं और समय अगर नसल वेद धरम इसी के आध इस टूनामेंट को सुरू-सुरू में क्वाय डिंगी गुलर या फिर चत्तोस कॉड़ी है कहा गया क्योंकि इसमें चार टीमें यूरोपय, पार्सी और हिंदू, मुसल्मान खिलती थी बाद में पैंटा की गुलर याकनी की पांच कॉड़ी हो गया दारेष्ट नाम की नई टीम में भारती इसाई जैसे बची कुछे संपधायों को नुमाइंदगी दी गए, मिसाल के तौर पर विजयर है जारी जो इसाई थी दारेष्ट के लिए खेलते थे आपके पत्यकारों क्रिकेटरों बार राजमनिताओं ने उन्नी सो तीस चालीज के दे सकते इस पांच मोड़ी ये टूनामेंट की नसलबादी बस संपधायिक बुन्यादी पर सभाल उठाने शुरूं कर दी बॉंबे क्रोनिकल नाम कपवार के मस्भूर संपादग एसे बरेलवी लेडियो कमेंटर कमेंटर ए एफ एस तालियार खान भारत के सबसे लोग प्रियर राजमनिता आपकी महतमा गांदी ने पैंटागी यूलर को समधाय क्यातार पर बातने वाला बता कर इसकी निंदागी उनका कहना था कि ऐसे समय में जब राष्टवादी हिंदोस्तानी से नामा की नए टूनामेंट का विजन सुरूमगा जिसे बाद में रटगी ट्राफी कहा गया आपकाring लेकिन पाँच कौण ये टूनामेंट की जगए लेने के लिए इसे आजादी कंतिगार करना पड़ा, पाँच कौण ये टूनामेंट की नियू में, बितानी सरकार की फूट डालो राज्टरो की नीती थे, या एक उपनेवेसे टूनामेंट था, जो बेटे सराज के साथ खत पालामंकर बालू, 1944, अबूद्पूर्ट खेल योगता के धनी बालू को टीम से बाहर तो नहीं रखा जा सकता था, लेकिन दलित जाती से होने के कालों ने कभी टीम का कप्तान नहीं बनाए गया, इसे पेरागराफ दिया गया, इसे देख लिए जाती और किरके, पालामंक बालू, दीमीगती की गयादबादी, मैं अपने समय के बहतरीन गयादबाश थी, वालू, बालू, अपने विसे काल के सबसे बड़े भालती है, किरके मुकाबले, क्वाइन डेगी लिएर में हिंदूज, टीम की तरप से खेलते थे, अपने टीम का सबसे अच्छा खिलाड बिठल को हिंदूज टीम की कफ्तानी कमों कमला, यूरोपे एक लाड़ियों के खिलाब कही सफलताओं में, उन्होंने अपनी टीम की नेदत किया, एक अखबार की नाम बेजे गए पत्त में, किरकेट की पिसंसक ने हिंदूज टीम की जीत, और आज़ पस्ता की विरूत ग स्री बलु भाई, बालु भाई के बिठल को हिंदूज टीम का कफ्तान युक्त किया है, जो की अचूद वर्ट से आते हैं, हिंदूज की जीत से यही सवक निकलता है, कि चुवा अचूद के खात में से ही सुराज का रास्त अपलीगा, जो मातमा जी को बिभाविस माड़ी मातमा जी की, यानि की मातमा गाम दीखे लिए, बर वाड़ी, राम चूद गवा, एक ओनर ओपता एक फॉरेंट फिल्ड़ से लिया गया है, यह आपका प्याराट है, तो समझ में आया आए आपको, कि बेदभाव समझे, इस समय आपकी जो बेदभाव की निक खतम हुई है यह अभी हुई है, वरना बहुत बेदभाव करता था, तारमेकार, थिक सामाजी, अब हम बात करते हैं खेल के आदुनी बदलाव की बात, आदुनी किर्केट में टेस्ट और एक दिवसी इंटरनेस्टनल का बर्चर से, जने राट्किये टीमों की भी खेला जाता है, मसूर कोड़िये मैचों की दौर मिंशे, उनी खेलाणियों को हिंदुस्तानी फैन याद करते हैं, जिनने टेस्ट किर्केट खेलने का सवबात पराफ हुआ है, अपने समय के बहतरीन बल्लेवाद, सीखे नायडू को, तो आप लोग भी याद करते हैं, जबकि पालाउंकर बिठ टेस्ट किर्केट किल्दे के बग्त तक सर्क्रिये नहीं रहें, अलाकि नायडू भी इंगलेड के खिलाव 1932 में शुरू होने वाला, पहले किर्केट मैच तक अपने पुराने फॉर्ण में नहीं थी, पर देश के पहले टेस्ट कप्तान की रूम में इतियास मुन का नाम रखा जाता है सीनी नायडू साब का, इससे देख लीजे मातमा गांधी और ओपनेविसिक खेल, मातमा गांधी देह और दिमार के भी संत्वलन बनाये रखने के लिए खेल कून को बहुत मात्वून मानते थे, लेकिन वह या बात भी अफसर, कहते थी किर्केट और होकी जै रखे जा रहे हैं, उनका मानना है कि क्रिकेट होकी फुटवाल, टैनिस जैसे खेल, संपन बर्वों के खेल हैं, इन खेलों में उपनेविसिक मनोदसा की दर्सन होते हैं, और इक खेल हमारी अपनी मिट्टी से उपजे, साधारन बयामों के मुकाबले, कम प्रभाबी अशाई देख पाते थे, ऐसा उनका मानना था, इसमें आपने लोग दवरा भी नहीं रख सकते हैं कि गलत हैं, आप समझ करते हैं कि ये टाइम की बरवादी एक तरह से कर सकते हैं, हाँ फायदा है, आर्थिक फायदा हो सकता है, लेकिन आप बाकी देख सकते हैं टाइम ही टाइम की बरवादी है, मातमा गांदी की खेलों, लेकों में से लिए गए इन तीन अन्सों को पड़िये, टॉमस अर्णाल हीूज, द्वारा सिक्षा और खेल फूंग के पारे में, बैत किये गए बिचारों से उसकी तुलना के लिए, आईए अब सरीर की उर्ण दर्टी पर फूंगश से उंक्त हैं किन्ती बात करें, हर और यह गन्ता टैनिस, फूटबाल, तरफ़ा क्रिकट खेल, क्रिकट केल, क्रिक खेल लेने से क्या हम सरीर को सिक्षित हुआ कहने सकते हैं, यह सच है, कि सरीर में इसमें मजबूत होता है, लेकिन जैसे जंगल में मन माना द दोडने हैं फेडने वाले भुड़ों का सरीर मजबूत तो कहा जा सकता है किन्तु सिक्षित नहीं कहा जा सकता है उसी विकार ऐसा सरीर मजबूत होते हुई सिक्षित नहीं कहा दसता है सिक्षित तरी निरोग होता है मजबूत होता है कसा हुआ होता है उसके हाथ पेर आदी भी एक्षित कार कर सकते हैं उसके हाथों में कुदाली, भावला, हतोडा आदी सोसोवित होते हैं और यहाँ इन सब के सबका उपयों भी कर सकते हैं तीस मील की यात्रा करते हुए सिक्षित सरीर ठकेगा नहीं ऐसा सारीरिक सिक्षा क्यासे मिलती है हम कह सकते हैं कि आधुनिक पाटकरम में इस द्रिष्टे से सारीरिक सिक्षा नहीं दिलाती है सच्ची सिक्षा क्या है, फरवरी 1926 में संपूर गांधी वाइड में खंड तीस के लिए आगे, लेकिन अगर यह अखीगत हो, इस पवित हूमी पर किर्केट और फुटबाल का चलन होने से पहले, आपके अपने राक्टी खेल हूंत तो, मैं आपसे इन्रोद करूँगा कि आ नोचक और उत्सावर्तक ही है, उनमें खत्री भी उतना ही रहते हैं, उपर से उनकी एक खुबी यह है, कि वे बेव साथ नहीं होते हैं, क्योंकि उपर लगवा कोई ख्रच नहीं होता है, यह आपका महिंद कॉलेज गैल में भासट, 24 नवंबर 1927 को संपूर गांधी वाड मैं खंड पैंसी से लिया गया, मेरी दिष्टी में सौस्त सरीर हुए है, जो आत्मा का खुष मांता है, उसकी सिवा के साधन किरूमत सदार तेयार रहता है, मेरी गाह में ऐसे सरीर फोटवाल की मैदान में नहीं बनाय जाती है, बेतो अनाच के खेतों फार्वों में बनाय जाती है, मेरा आपसे अनरोध है कि आप इस सम्मद्ध में विचार करें, और आपको मैंने जो कुछ कहा है, उसकी सचाई के समर्थन में असंक उधारन मिल जाएं, हमारे उपनिवेसों में उत्पन भारतिय पडवाल और किटकिट के इस उन बात के प्रवार में बह जाती है कुछ विशे स्थितियों में इन खेलों का अपना महत्त हो सकता है, अब इस सीधी साधी बात पर विचार क्यों नहीं चाथी, कि मानोजाती का बहुत बड़ा बात, जिनके सरीर और मस्तिस सकती साली है, सिर्फ किसान ही है, बेन खेलों को जानते तक नहीं है, बेही संसार मे तरफ स्टेश्ट है यह आपका पत्त लाजरस को 17 अपरेल 1915 को संपूर गांदी वाड में खंट 13 से लिए यानि कि लखाता गांदी जे आंगे चलते हैं लोग इस तरह भारत ने आजाद होने की डेर दसक पहली टेस्ट किर्केट में पिरविश ले लिया था ऐसा इसलिए सब आजा था ना कि सम्कुर्व राष्टों की बीच पहला टेस्ट आपका ऑस्टिलिया वा इंगलेंड की बीच जब खेला गया है तब ऑस्टिलिया गोरों का उपनेस्ट भल था सौसासी डॉमिनियन राज भी नहीं था उसी तरह बैस्ट इंडीज के नाम से जाने जाने वाल इस तरह ये भी आपके कुश्चिन से बनते रहते हैं एस्टिलिट भी सीएस में खेल और वी ओपनेविशी करन ये उवरोपिये हमराच्यों से आजादी हासिल कर सुतंतराष्टों के बनने की पिक्रिया को कुभी ओपनेविशी करन कहा जाता है सन 1947 में भारत की आजादी से शुरू होकर ये सिल्सला अंगली आधी सदी पर चलता रहा इन सिल्सले का असर व्यापार, वडिच, सैनचित, अंतराष्टी राजनीती और अंतरता खेल में बैटेन के पतन से के रूम में हुआ लेकिन ये सब एक बारगी नहीं हुआ किर्केट संगेटन में उत्तर समराजवादी बैटेन के फिर्वाव को कम होने में अच्छा खासा बक्त लगा भारत की आजादी से बीतानी समराज की खातमी का भी गुल तो बज़ गया था पर किर्केट के अंतराष्टी आईज़न पर समराजवादी किर्केट का नियतन बरकरा रहा है ICC पर जिसका 1965 में डाम बदल कर International Cricket Conference हो गया इसके संस्थापक सदसों का वर्चस रहा उनी के हाथ में कारिकलाब के बीटो अधिका रहे England बाउट के लिए कि विस्थे सदिकार 1989 में जाकर कतम हुए बेख सामान सदस रहे गए पिछली सदि के 50 से 60 के दसक में विस्थ करिकेट के मिजाज का पता इस बास से मिलता है कि England थना Commonwealth के दूसरे दिसों और अश्टे लिया मनिवजी लेंड ने दच्छडपीका जैसे देसों के साथ करिकेट खेलना जारी रखा जां सरिफ नीतीगत तोर पर नसली भित्वाव बरता जाता था बलकि टेस्ट मैचों मैं आस्वेतों यानि कि दच्छडपीका की बहुत बहुत आता था आबादी को खेलने की मनाई थी भारत पाकिस्तान बाइट वेस्ट इंडिज ने हाला कि दच्छडपीका का बहिस्कार किया लेकिन अंतरश्ट की किर्खेट परिश्ट यानि की ICC में उनकी इतनी तागर नहीं थी कि उसे खेल से पिती बंदिर कर दे यह तभी वो पाया जब भेसिया बापीका में कोपनी वेस्बाद से नए आजा दूए देशों ने और साथ में बेटेंट की उधारबादी हवा ने अंग्रेजी किर्खेट अधिकारियों पर दभाव डालकर 1970 में बेटेंट के दच्छडपीकी दौरे को रद्द करवाने में कामयाभी पाई यानि कि आसोरितों को लेकर भी बेदभाव बना रहता था आज के दोर में ब्यापार, मीडिया और किर्केट इसे भी देख लिजे किर्केट आपका 1970 की दसक में काफी बदल गया यह ऐसा दोर था जिसमें इस पारंपरी खेल में बदलते जमाने के साथ खुद को ढाल लिया अगर 1970 में दच्छडपीका को किर्केट से 22 कित किया गया तो 1971 को इसलिए याद किया जाएगा क्योंकि इस साल इंग्लेंड वा उस्टेलिया के बीच सबसे पहला एक दिवस्य मैच मैलबन में खेला गया कहां मैलबन में क्रिकट का या छोड़ा से संसकंड इतना लोग पर लिये हुआ कि 1975 में पहला विस्ट कब खेला गया और सफन ना आई पर 1977 में जब क्रिकट टेश्क मैचों की सौवी चैनती मना रहा था तो खेल हमेशा के लिए बदल गया इस बदलावा में किसी खलाड़ी या पिसासका नहीं बलकि एक बेवसाई का हाँ था केरी पेकर और टेलियाई टेलीविजन मुगल ने किरिकट के पिसारन की बाजारी संभावना को माप कर दुनिया के इंक्यावन बेतरे इंक लाड़ियों को उनके बोड की मर्जी के खलाब अनुबंद पर ले लिया और दो सालों तक बल्ड सेरिज किरिकट के नाम से समानतर और गयर अधिके टेश्ट बाटिक दिवसी है खेलों का आयोजिन किया गया पैकर का यह सरकस इसे तब यही कहा जाता था कि दो सालों के बाद पैक हो गया लेकिन टेलीविजन दर्सकों को लोगाने के लिए उसके द्वारा किये गए बदला और इसका ही साबित हुए और इ इसे भी आप एक बिर्साय बनाते हैं रंगीन बदी हिवाजिती हेलमेट हेलमेट छेत रक्षन की पावंदिया रोसनी जलाकर आपको किर्केट किरना आदी कुछ ऐसी चीजे है कि जो पैकर के बाद किर्केट का इस्थाई एसा बन गया है सबसे एहम बात यह है कि पैकर ने टेलिवेजन कंपनियों ने विग्जाबन समय बेवसाय कंपनियों को बैचे जिने इतना बड़ा दर्सक संगू और कहां मिलता नेंतर टेवी कबरेज के बाद किर्केट टेलिवेटी बन गए उनने अपने किर्केट बोर्ट से तो जाना बेतन मिलने ही लगा पर इससे भी बड़ी कमाई के साधन टायल से लेकर कोला तक की टीवी विग्या बन हो रहे हैं आप समझ सकते हैं किर्केट में अगर लोग जहां भी लोग जाना जो भी साधन से जुड़ें तो वहां एड़ देने लगते हैं समझ आपते हैं देश से क्या होता है कि उनका एड़ हो जाता लेकर किर्केट बदल गया इसके जरीए क्रिकट की पंच छोटे चाहरों और गाओं के दसकों तक पहुँचे दसकों तक क्रिकट का सामाजी काधार भी ब्यापक होगा है महानगरों से दूर रहने वाले बच्चे को कभी बड़े मैच नहीं देख पाते थे अब अपने ना किरिकेट का बैस्वी बाजाद बन गया। सिडनी में चल रही मैच को अपसीरे सूरत में देखा जा सकता था। इस मामूली बात ने किरिकेट की सत्ता का केंद ही बदल दिया। जिस पिक्रिया की सुरुआत बैटे समराज के पतन से हुई थी। वह बैस्वी केंड में अपने तारिकिक अंजाम तक पहुंची। चुकि भारत में खेल के सबसे जाना दर्सक थी। वह किरिकेट खेलने वाली देशों में सबसे बड़ा बाजा भी थी। इसलिए खेल का गुरुत केंद दच्छे डेशिया हो गया। इती कात्मक तोर पर ICC मुख्याले का लंदन से टेक किर्किट शुरू होता है तो पूरा काम छोड़ देंगे खाना भी नहीं लेकिन किर्किट पर नज्ञें गड़ा के बैठ जाएंगे। तो एक प्रेयम है। अंग्रेजी वक्तिलियाई धुरी से गुरुत केंद के सकने किये और निसानी एद है कि हाल के वर्सों में किर्किट के नए तक्निकी प्रेयोग भार्तियों महादीप के खिल्याडियों ने सुरू किये। पाकिस्तान ने गेंदबाजी को दूसरा बार रिवर्सों नाम के दो एहम हधियार दिये। ये दोनों इजाद महादीपिये इस्तितिक की उपज है। दूसरा इसलिए भी भारी बल्लों से आक्रमक बल्लेवाजी करने वाली ख्राडी उंगलियों की स्पिन को बेकार सावित किये दे रहे थे। और रिवर्स्वेंग इसलिए भी खुली धूम में धूल उडाती बेजान पिचों पर तेज गेंदी गुमाई जा सके। इन दोनों प्रिवयोगों को सुरू सुरू में इंगलेंड और ऑस्टेलिया जैसे देशों ने सकी नजर से देखा। उन्हें लगा कि ये तो चोरी चिपी क्रिकेट के नीवों के साथ खिलबाड किया रहा है। बक्ति के साथ ये मान लिया गया कि क्रिकेट के कानूं सरिफ और अंग्रेजी इस्तितियों के मताविक नहीं बनाई जा सकते। इन जुगाड़ों को पूरी दुनिया के केंदबाज्यों ने अपनाया। लगबक 150 साल पहले बारत के अगणी किरकेटर पार्सियों को खेल के मैदान के लिए संगस करना पड़ा था। आज बैस भी बाजार ने हिंदोस्तानी किरकेटों को खेल का सबसे मसूर और अमीर खिलाडी बना दिया। पूरी दुनिया जैसे अब उनका रंगमंच हो गया। इस इतियासिक बदलाव के पीछे कुछ छोटे मोटे कारण भी थी। सौपिया जेंटलमेंट की जगे बेतन भूगी पेसरों का आना लोग प्रियता में टेस्ट मेंच किरकेट का रिक दिवसी है मैंचों द्वारा पचाड दिया जाना। और वेस्टविक वार्डेज जब आप प्रुद्धोग की में एहम बदलाव होना और बक्त के साथ परिवतन को समझना ही इतियास का काम है। इस अध्यायå में हमने इक अपनिवेस्ट खेलक हितियास की है इसके विस्थार की समया है और यहाइब यहाइबी अपनिविस्थर जमाने में इस ने खुल को केचिए अगर यहां एक सब्दी उच किया गया है कोपनिवेश उत्तर आजादी के बाद के समय को आपनों कोपनिवेश उत्तर कहते हैं इसे भी देख लिए आपनों होकी भारत का रख्टी एक आधुनिक होकी का उदे एक जमाने में बेटिन में बड़े परमाने पर खेले जाने वाले परा कि बेंडी आईडिस हार्लिंग को होकी का पूर्वज माना जा सकता है बहुत सारी दूसरे आज़नी खेलों की तरह हमारे यहां भी होकी की स्वर्वात ओपने वेशे काल में बैटिस थेना द्वारां की गी थी पहली होकी कलब की स्थापना 1888 में आपकी कलकत्ता में भी थी कॉंग्रेस की स्थापना भी उसी समय की बात की जा रही है ओलंपिक खेलों की होकी पितिश फर्दा में भारत को पहली बार 1923 में सामिल किया गया कव 1923 में इस पितिश फर्दा में ओष्टिया जरुनी डेन्मार्ट और सुईजेलंड को है एक भारत फाइनल तक जा पहुं पीछणा ने हमारे देश को ओलम्पिक की कई स्वर्ण पदक दिलाए। 1928 से 1956 की वीच भारती तीम ने लगातार 6 ओलम्पिक खिलों में स्वर्ण पदक भीता था। होकी की दुनिया में भारती वर्चुस से के स्यूग में भारत ने ओलम्पिक में कुल 24 मैच खिली। वो सभी में सभलता आपकी प्राप्त की। इस मैचों में भारती लाड़ियों ने 178 गोल पिती मैच ऑस्तन साथ 2.43 गोल दागी। और विपपची टीम उनके खिलाब के बद साथ ही गोल कर पाई। होकी में भारत को दो बाकी सौट पतक, 1964 के टोकी उलम्पिक और 1980 के मास्कू उलम्पिक में प्राप्ती। एक बात आप लोग हम इसे याद रखिए कि 29 अगस्त को खेल दिवा सुनाया जाता है। किस कारण जादूगा ध्यान चंद की इस मीती में। क्योंकि यह वे कुष्टन्स आपका MPPSC करेलं समय बहुत फैबरेट कुष्टन से का कई बार पूंच लीता है। तो इस तरह के भी याद रख लिया करिया है। बॉक्स 3 पोलों को सेना और भागदौर के महारी नौजवानों लिए अच्छा खेल माने जाते है। इंग्लेंड के पुराने खेलों में से एक काविसलेशन करती हुए। इल टेटेट लंदल जनी उनने दावा किया था कि कस्वत के तौर पर इस साहिक सिख और गारिमा फूंट खेल से सैनकों को बलना, बतलवार की या अन सैन अधियारों के इस्तेमाल में और जान्द धक्षिता प्राप्त हो सकती है। इसके साथ ही उन्हें रकाब में और मजबूती से जमे रहने। तथा पलक जपकते दायने वपाय मोरदें का अभ्यास भी होगा। जो कि युद्द के मोरचे पर बेहाद उपयोगी भी थाविद्ध होगा। इससे देख रहे है आपका पोलो। पोलो। पोलो का खेल भी आपका ओपनेविस्तिक अधिकारियों ने भीक्सित किया था। जल्दी उसे बारी लोग के दिता मिलने लगी किर्केट बेटेन उसे भारत आया। जबकि पोलो जैसे कुछ खेल ओपनेविसों में बेक्सित हुए। बात में उन्हें बेटेन में भी खेलने खेला जाने लगा। जिसे वहां के केलों का स्वरूख भी तरभावित हुआ। पोलो। इस तरह से आपका अध्याय साथ भी कतम होता है। यह आपके questions दिये गए हैं। इन्हें भी देख लिए न। और पता है आपकी PDF सभी टेलीग्राम पर डाल दिये हैं। जो भी अभी तक NCEIT कतम होई हैं चटवील से वह सभी वहीं डाल दिये हैं। इसमें लाश्ट अत्याय गुश्ता है कब पहनवे का सामाजिक इत्यास। तो उस पर हम लोग बात करेंगे पहनवे का सामाजिक इत्यास। नवस्कार दोस्तों। तो चली हम लोग बात कर रहे थे आपके NCEIT बुक्स कच्छनव की भारत और समकालीन विस एक के नाम से जो भुक्स हैं। उसी के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। तो इसमें आपके साथ चैप्टर कतम कर चुए हैं। लट। चैप्टर शात बागों ने दिखित रहे इतिहास और खेल के बारे में। किर्किट की एक कहानी देखी दें। आजके इस चैप्टर में हम लोग बात करेंगे। पहिनाबे का सामाजी इतिहास क्या रहा है उसके बारे में। एक बात के लिए आप लोगों से माफी चाहता हूं कि जो NCEIT का फिरो पर पार्ट है यानि की अध्याय है कच्छार्ट वो आपका इंग्लिस में लिखा गया है और साइड मैं उतनी अच्छी तरह से हिंदी में ना समझा पाता आप लोगों को यतना हिंदी में समझा सकता हूं इसलिए मैंने कहीं से एक निजकर लिया इसका किसी और की बुक्स से तो है बैसा ही आपका सभी रहेगा उसका एक निस्कस कर लेगे अगर हो सकता है कि अभी मैं दूर हूँ मेरे पास NCERT अपनी खुद की जो NCERT है वो भी मेरे पास नहीं है उस समय रहते हैं आगे हम लोग बात कर लेंगे उसके बारे में भी तो याद रखिए कोई जानदा उसमें फरक भी नहीं है क्योंकि आंगे आम लोगोंने पीछे भी पढ़ चुके हैं तो इसके बारे में जादा TENSION मत लीजिए यह निसकर से से ही पढ़ लीजिए आपका काम चल जाए तो इससे देख लेते हैं पहिनाबय का सामाजी कितियास क आपको लाठी चेप्टरवेस का भारत और संकारी रिष्व भश्टा इसके बाद हम लोग करच्छा नौपी जिग्ञान के बारे में जैसे ही आपकी विज्ञानी कतम होती है, कक्षा चटवी से कक्षा नौवी तब की सभी एंदी याइटी आपकी कबर हो जाती है, प्रवश्टी आपकी कक्षा दस ग्यारे बारे की, उनिके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं, बस आपको एड पित्री एकोड, पिकाल और लागर से निर्मित था, लोग तांत्री कादर्स की फैलाओं ने ट्रेरिसिंग की तरीपी को बदल दिया, आप लोग समझ सकते हैं कि पहले सबसे पहले आपके लोग बंदरों की धरह रहा करते थे, उनके बाद उन्होंने पेडों की छाल या फ लोग 21 सदी में पहुंच गए, इस तरह आप लोग variety variety के कपड़े पहन सकते हैं, लेकिन इस तरह का संस्किती हमारे यहां से बदलती जा रही है, तरह तरह की कपड़े आते जा रहे है, अपनी जो संस्किती थी वही साड़ी वाली, आप देखते हैं विदेसी अभी भी साड लेकिन जो हमारे यहां की संस्किती को अपना रहे हैं, लेकिन जो हमारे यहां की संस्किती है, उसे हमारे यहां की लोग छोड़ रहे हैं, उसे खराब समझने लगे हैं, और हम लोग विदेसी को अपना रहे हैं, विदेसी हम लोगों को अपना रहे हैं, समझ रहे हैं, बैक कि इनके इन्हें रोकने के लिए कुछ पिती बंद नहीं लग जाते हैं उन्हीं की बात किल जाए पिती बस खरी देगे कपड़ों की संख्यार आये और सामाजी क्रेंकों द्वारा बेनेमित की गए है तो रोयल कक्छाओं का पहनावा इर्मिना फर रेसम मकबल ब्रोकेड या कि ऐसेर आतिक इस्तिती में भी पड़ी है यानि कि पैसे की मामले में आपसे मुचे हैं उनकी बात कर रहा हूं जैक बिन के लोग के सदसों ने खुद को सैंस कुलोट सन कहा जो खुद को अभिजात बर्ग से अलग करने के लिए फैसनेवल छोटी पतलून पहनते थी प्रा प्रांस के लोग हैं ये रंग लोग प्रिय हो गये नीले सफेद और लार रंग का प्योग करने लिए राजनेते पिती स्तुतंता की लाड़ टोपी लंबी पतलून और किरांतिकारी टोपी का तोना पिंग इसे भी आप लोग देखते रहते थे आंदोलन के समय अभिजाद बर मैलाएं कबच पहनती थी और सवयं को धखते थे 19 भी सदी के इंगलेंड मकबल टोपी फ्रांस इटली से आयात की गई समगरी के साथ बनाए गया थे इंगलेंड ने कानून पारित किया जिसने 6 साल से अधिकायू के सभी व्यक्तियों को वो चिस्तिती के अलाबार बनाने में बहुत अभय होगी हुआ क्या हुगा करता था एंग्रेजों को अपने वाजयार को अपने अपने यहार के इंड़क्ति को बढ़ाने के लिए जो भी कानून लागू करने पड़ते थे उन्हें लागू करते थे अब सोचिए कि अगर वनके यहां की टोपी उनके दुकान से खरीबना की जरूरत पड़ेगी सामा, तो यह वैसे ही इस्तिती थी, ब्यायवेसे कानुन कांत, ड्रेश कोड और कानुनों में परिवतन अब लोगों को विशिश तरीके से तियार करने के लिए बात नहीं किया गया, पोर्सों को गंभी मजबूत, सुतन्त और आक करमक होने की उमीत थी, मायलाओं को तुछ नाजुक निस्करियर और बिनम रोप से मैं देखा गया, तो यह तो आपसे लोग सुरू से ही देखते हैं, मायलाओं को कम ही अक्तर जाता, मायलाओं की कमर कम होनी चाहिए, पीड़त होना चाहिए, बिनम होना चाहिए, लेकिन 1830 महिला इसके खलाब उत्तेजित हो गई एक अपड़े शरीर विद्धी को रोपते हैं रक्त परी संचन में बादा डालते हैं मास्पेशियां अभीष्ट सित रहती हैं वो इस्पाइन का जुका रहता है 1870 के दर्सक में स्रीमत्ती इस्टेंटन की अधिश्टा में राष्टी महिला मताधिकार इसोसीयसन की नित्त में लोसी इस्टॉन ने ड्रेस दार के लिए प्रचार किया तरक्ता की पोसाग को आसान बनाने इसकर्टों को छोटा करना और पोसाट छोड़ना समझ रहे हैं आप लों यानि कि पहले मैलाओं को एक अलग तरह के कपने के लिए पहनने के लिए बातिकारी किया जाता था तरह उसके बाद 1870 में कुछ आपके करांतिकारी आंदोलन हुए उसके बाद कुछ छोट देगी अमेलिया विलूमर एक अमेल की ठकने की लंबी पतलूम का पहनने वाला पहनने जाने वाले धिलेट्त्ट्यूनिक्स को लॉंच करने वाला पहला ड्रे उन्हार रखता था पतलून को बिलूमर रासंसल या फिर किचरो वॉकर के नाम से जाना जाता था वाजित ड्रे सोसाइटी 1881 में अंगलेन में शुरू किया गया रोडी वादी ने बदलाओ का विरोद किया परिवतन नई सामक्री और पुरोद्दुगी की किरूं में आया सत्रहवी सताप्दी से पहले साधारन महलाओं के पास सनी का कपड़ा उन या फिर सन था 1600 के बाद और भारत ब्यापार के साथ भारती चिंट्स यानि कि फोलों की स्तूती कपड़ा कई भौचे और दोगे किरांती के दोरान कपास का दिर्मान निर्माज सुनुक होगा और कई लोगों के लिए सुलम हो गया बीस भी सताप्दी की सुरुआत से किंटिम फाइवर ने कपड़े दोने बनाये रखने के लिए अभी भी रास्ता सस्ता और आसान मनाया कपड़े हलके छोटे सरंग हो देते समय उननीस सो अठारे सुरी उननीस सो चौदे तक कपड़े टकने की लंबाई थी क्योंकि तेरे भी सताप्दी के बास्ते थे 1915 तक इसकाट की हमलाइन नाट की रूप से बूट के लिए बड़ी थे योद में परिवतन महलाओं ने गहने और सांदर कपड़े पहना बंद कर दिया गोला वालूप कारखानों में योद प्रोजगार की आवसक्तिकार आवसक्ताओं की कारण वर्ल वार फर्ष्ट में कपड़े कम हो गए तेज रहों को सांतरम बंद वारा बलत दिया गया इसकारट कम हो गया कपड़े आराम और सुग्धा जयनक सुग्धा के लिए सरल हो गए ख्रयापका ओपनेविस्टिक भारत में परिवतन बारत की परंपराओं के साथ पश्चिम कफरवाओं लोगों ने पश्चिमी कपड़ों को सामिल किया बैगी पतलों और फीनता यानी ही टोपी कोलंबी समय तक कोलरलेस कोट में जोड़ा गया जूते और एक गुमने वाली छड़ी के साथ सज्जनों जैसा देखने के लिए मुकरूप से इसाई धरम में परिवरते दलतों के लिए आकस है यह आपने देखा होगा मूवियों में आप देखते हैं इस तरह की गुमने वाली ठड़ी और जूते और एक कॉलरलेस कोट पहले की मूवियों आप बहुत देखते हैं पश्चमी कबड़े के खिलाप और पश्चमी पोसाक के साथ बंगाली बागुलों का मजाक बनाए गया पश्चमी का मिस्रन कामपत पारंपरी घर पर भी देखने को में मिला बारत में पूजन और भोसाक के अपने सक्त सामाजी कूर थे यानि कि गानून थे मई 1822 में सार यानि कि नारार और जाती अधिनस्त के महलाओं को दच्छडी रियासत तैवन कूर में सामाजी के स्थानों पर नाय ने अपनी उपरी हिस्थे में कपड़ा पहनने के लिए हमला दिया और पोर में गुलामी का मूलान हुआ आकिरकाल सरकार ने एक और गोशना जारी कि जो सार महला चाहे पीशाईकर हिंदू एक जैकेट पहने या उनके उपरी वाग को कबर करने की अनुवतित दी गए पगड़ी जूते पगड़ी गर्मी से सुरक्षा और संबान का संकिर थ अधिकारियों से पहले अगर भारतियों में उपने वेस्तिक अधिकारियों से मिलने के लिए समय उनकी भगड़ी नहीं अटाया तो अंग्रेज अक्षन नाराज हो जाते थे आप लोग उसी सिदमें समझ सकते हैं कि अगर आपकी गाउं में कोई ठागुल साहब रहते थे तो वांकी मैलाओ ने अगर अपने चपल हांत में नहीं लिए उतार के पैस में तो वो नाराज हो जाया करते थे यानि कि बहुत बेदभाव किया जाता था मैंने तो अभी भी देखा है कई यगे इस तरह की पिता को दूसरी तरफ कई भारतिये अपने चित्रिये या राष आती कपड़े पहनने से मना किया गया ताकि सफेद मास्टर की सांथकेती पहचान कब ना हो सके 1824 से 28 के बीच गवर्नर जनल एम हर्ट ने जोड़ देकर कहा कि जब उनके सामने पेस हों तब भारतियों को उनके संभान के रूम में उनके जूते उतारने होगे लेकिन यह बता रहें ने आपको उसी जैसी उतारी निस्वी सदी के मद्द तक लॉर्ड डलवजी गवर्नर जनल थे जूता संभान को कर्थोर बनाए गया और किसी भी सरकारी संस्थार में प्रवेश्ट करने पर भारतियों को अपने जूते उतारने के लिए कहा गया था किबल जो ल प्रियम की आउहिलना का एक पिसित मामला था सूरत पहुचदारी एड बलड में एक निर्धारत मनों की कौसाजी एंड टी ने सत्त नियादीस के अलालत में अपने जूते उतारने से इंकार कर दिया नियादीसों ने जूता हटाने का आखरा किया लेकिन वाय द्रड़ा त भारत में खुले इलाके में गंदिगी की कारण जूतों को हटा दिया गया था जो कि तिदुसन की रूम में जूतों को सार्जने की स्थारों में नहीं हटाया जाना चाहिए था अब राश्टी पोसाग डेजाइनिंग की बात करें हम लो रवेनाट टेगोर ने सुझाओ दिया कि भारतिये और यूरोपे पोसाग की सायोजन के वज़ाए बारत की राश्टी पोसाग को हिंदू और मुसलिम पोसाग की तत्तों से जोड़ना चाहिए चपकड एक लंबे बटन वाला कोट पोरसों के लिए सबसे उप्यूक्त कोसाग माना जाता था इस समय अठाए सो सत्तर के अंत में आई सी एस के पहले बारती सदस्तत्य नाट टेगोर की पत्नी ग्यानादनी देवी मुंबई में मुंबई से कलकत्ता लोटे उसने एक ब्र लाउच और जूते के साथ पहना बात में ब्रमो समाधी महलाओं ने अपना ऐसे और ब्रमण साडी के रूम में जाना जाना लग ऐसे आप लोगों को पता होगा अगर से लिए अभी या या दिकतर पोसाग देखी हूगी आपने गुजरात पुडागु और केरव और असम क कि महलाओं विबन प्रेकार की साड़ी पहने पहनते रहें पर आपका सौदेशी आंदोलन सत्तरहवी सताप्दी में दुनिया के वीडिन पर बस्त्मों में भारत का एक बटेश चार भाग था यानि कि भारत के बस्त बहुत पहमस थे शुरू में अठारेवी सताप्दी के मद्द में अकेले बंगाल में एक लाख गुन कर थे और आपके यह जो बिदेशी आये यांगरी की अंग्रेय जाये एसी को देखकर तो आया थे मसाले इस तरह की सामानों को और सूथी वस्तों को क्योंकि इस समय आपका इंगलेंड की तरफ हमारे आपके जो साही घराने थे वो भी हमारे यहां की वस्तों का उप्रियुक किया करते थे समझ रहे हैं आपको बैटेंड में उद्दो के क्रांती में यांत्रिक कताई बुनाई और कपास और इंडगो जैसे कच्छे माल की मांग में भारी बिद्धी हुई जो बिद्धी यर् इंडगो को बढ़ाने के लिए मजबूर किया गया था और कई भारति बुनकर बिना काम की चले गया लोगों में बैटे सावान का बहिश्कार किया गया और खादी को अपनाए गया खराब महिंगे उप्राप्त करने में मुश्किल भी खादी का उप्यूग देशवक्ती का कदब बन गया महलाओं को अपने रेसम और काच की चूडियां फेकने और साधारन संक बहिंने कंगन बहिंने का करे किया गया और आप हॉम फुन को लोग पिये बनाने के लिए गाने और कविताओं का महिमा मंदल भी किया गया आपने दिखा होगा हमेशा आपके गांदी की भी खादी उद्दिव को बढ़ावा देने के लिए खादी के बने कपड़ों की बात करते रहे हैं हमेशा मात्मा गांदी उन्होंने कताही भील वच्चरखा हॉम पुन यान से कपड़ा बनाया गुजराती बानिया जुदूती और पज्यामा पहनते थे समय जब आध्यान करने के लिए इंग्लेंड गए और बाद में वकील के तोर पर दच्चर पेका तक तपश्ची में पुषाख पहनते थे गांदी जी 1913 में डर्वन में गांदी पहली बाद एक लूंगी और साथ कुर्था में दिखाई दिया उसके साथ बारती एक कुवेला खनेकों की सोटिंग का विरोध करने के लिए सोक के संकेत की रूम में उनका सिर्थ मोडवा दिया गे उन्नी सो बंदरे में भारत लोटने पर उसने एक काटिया वाड़ी किसान की तरह फोसाथ करने का पैसल लगिया आप देखते होंगे प्रगांदी वी को केबल 1921 में उन्होंने छोटी दोती को अपनाने दिया उनकी मौद तक भी इस तरह की कपड़े पहिंती रहे दोती और डणना लिपेज चलती रहे इसी तरह उन्हो उनके लिए सुद्धता आपसाधिगी और गरीवी का संकित था उन्होंने 1931 में गोल में सम्मिलन में और बर्मिंगन पैलेस में किम जॉम जॉर्ज भी सामने भी लंगोटी ही पहिंनी थी यानि कि उसी पोसाथ में वो मिलते रहते थे सभी से इलावाद के सफल बरिष्टर मौतिला नहरु ने अपने महेंगे पश्चमी सैली सूट को छोड़ दिया और भारतिय दूती और खुलता को अपनाया लेकिन खराब कपड़े नहीं थी ये लोग बाबा साहब अमवेडकर ने पश्चमी सैली की सूट को कभी नहीं छोड़ा कई दलतों ने 1910 के दसक के सु में तीन टुकड़ों के सूट पहनने सुरूं कर दिया और सभी सारवजनी कप्तरों पर जूते और मूजी पहना सुरूं कर दिया क्यांको आपने देखा हुगा अबाबा साहब हमेशा सूट टाइम में रहा करते थे उनकी वही पिक्सित देखी हुई आपने सरवजनी नायटू और कबना लहनू डिजाइन के साथ रंगी साड़ी पहन दी थी समय गांधी ने पगड़ी को कस्मीरी टोपी तक दे लिया और अंतमेट गांधी टोपी प्रिथम विस्योदी के बसों के बाद खिलापत अंदूलन के उदय के साथ फ्रेज एक चदम तु की पहचान बनेगे इस तरह से आपका ये चेप्टर था पहन पहनावी का सामजिक इतियात रहा है इसके बारे हम लोग अगर आगे टायम मिलता है और जब मेरे पास बुक्स आ जाएगी तो मैं उसे भी कवर कर दूगा आपका ठीक है लेकिन इससे भी आप लोग काम चला सक करते हैं तो जादा कुछ नहीं है बीचे भी पड़ते रहते हैं लोग इस तरह के तो जादा कोई परक नहीं पड़ेगा आपको तो इस तरह आपकी कच्छा चटवी से कच्छा नौवी तक की बुक्स लगवा कंपलेट हो गई एक बुक्स को चोड़ता केवल साइंस